जोगंदर सिंग शेखावत वैलकम यौल ऑन दिस चैनल निम्मस लेनिंग पावड़ वावड़ इंजिनिस अकैडमी आप सबका स्वागत है जहीं इन महुत्सों में जो खास आप लोगों के लिए बनाया गया इस बार पीन तारिक से लेके आपके एससी के एकजाम तक तो पटाफट से थमसब करके बताएए फटाफट से बताएए बटा इवनिंग गुड़ इवनिंग गुड़ इवनिंग टॉल ऑफ यू फटाफट से सबी लोग आ जाईए और शेयर कर दीजे सेशन को ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों के लिए बैनेफेशल हो सके तो आप आपका इंतजार है फटाफट लाइव आईए अभी तक 83 का अकाउंट पहुचा है बढ़ाएए बढ़ाएए और जैसे ही सेकड़ा आता है 100 क्रॉस करते ही और आज तो उस आंखिडे तक जाना है जो मैक्सिमम हो सकता है आज तक की क्लास जब तक रही है उससे भी हाइस पि अफ़े भी इसी तरह से बने रहेंगे ये उम्मीद करते हैं सो मैं पूरे इंजिनियर्स अकैडमी परिवार की तरफ से आप सबका वेलकम करता हूं आज की क्लास में आज की मैरथल क्लास में जो की है आपका इलेक्ट्रिकल मशीन संपूर्ण भागे ये कह सकते हैं पार्ट तेराज मिसिंग बहुत अच्छे बच्छा आप लोगों का सब जगसी बैतरीन प्यार मिलता है और लाइव क्लासेज में तो हमेशा आप लोग आते ही हैं तो आजाई ये फटाफट से आजाई एक्सेक्ट लोग आचुके फटाफट लाइक कर दीजिए जो लोग लाइव हैं सुबिच सर सभी लोग आचके चलिए बैतरीन सुबिच सर का विंदजा रहेगा आने वाले दिनों में कैसे हैं सभी लोग ये बताईए फटाफट से आप जी गुड़िवनिंग गुड़िवनिंग चंदन कुमार क्या चंदन बेटा ड्रेस चींज कर लीजिए कोई बात नहीं मशीन अच्छा होना थी कोई नहीं इन चीजों से कोई फटाफट से लाइव आजए फटाफट आजए ये ताकि अपनी सेशन को शुरू करते एक बार फिर से मैं आपको बतायता हूँ हम किसले म से पढ़ें और आज की क्लास भी इतनी ही लंबी होने वाली है जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं इलेक्टिकल मशीन एक बहुत ही इंपोर्टन सब्जेक्ट है आपको पता है और आपका रग जोड़ी रहती है कह सकते हैं सीधे दिल तक अगर पन कहें क्योंकि हर एक कौन सा वो सेक्षन लेक्या हैं कौन सा पाट मशीन का भी पढ़ेंगे हम इसे रिविल करते हैं बराद ही जल्दी फटावट से लाइव आजएगे हाँ कुलदीप सिंग कह रहे है मशीन मन में क्या कुछ होगा सिगंदरा कहें पटना से पटना से बिलकुल प्यागराज की सबी सबी जगे से बच्चे आ चुके हैं चलिए शेयर कर दीजे इसको अभी भी कोई बच गया है तो उसका भी नुक्सान नहीं हो सबी लोग आके से फटा फट से शेशन को शेयर करें ताकि सबी मिलकर एंज़ॉय करते हम इलेक्टिकल मशीन को इलेक्टिकल मशीन दयानन धन्यवाद वेटा, चलिए, शेयर कर दिया है, बहुत अच्छे, अभी भी एक विहारी छट पुजा आव हो गया, वेटा, चार दिनों छट पुजा के बाद मुझे लगता है, शायद अब सभी लोग आ गया होंगे, करें शरूर, तो क्या कुछ पढ़ने वाले हैं, हाँ, ब synchronous और induction machine, यह चार सेग्मेंट अबन पढ़ते हैं, जिनमें लगबग equal सा weightage होता है, कोई if but नहीं है कि भी कौन जादा आता है, कौन कम, it depends on people, जो set करता है, examiner ही कि आओ, कहां से थोड़ा वह तक्स्टा पूछ ले, बाकि equal सा weightage है, equal importance है, कोई differentiate नहीं कर सकता है, इन चारों मे हम rotating machine के concept को आज लेका हैं, जिसको अपन details से पढ़ेंगे, इस पूरी class में, इस में राथन में, एक एक concept को, एक चाहे speed control, चाहे voltage regulation हो, सबी चीजों को हम देखने वाले हैं, आज की class में, चलिए, बहुत अच्छे, फटा फट से, फटा फट से आ जाईए, शुरू करेंगे, फुल energy के साथ, बिल्कुल required energy, बिल्कुल पूरी energy required है, बिल्कुल सही कह रहें, पूरी energy के साथ लग जाईए और आके शुरू करते हैं, आज के session को अपनी कह सकते हैं, देखे बिड़ा, electrical machine हम आज के session में शुरू करेंगे, थोड़ा सा अपन इसकी बात कर लेते हैं, क्या होता है machine, सबसे पहले अपन इसी बात को discuss कर लें, सबसे प्मॉर्टेट चीज़ है, देखे, 50 plus करना है आज, हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, 50 plus, चले, देखे, अगर हम कहें, अगर हम कहें, electrical machine में की machine word की पिछली की क्या response है, क्या theory है, तो इसको थोड़ा सा जाल लेजे, कोई भी machine तब machine कहलाता है, when it is capable of converting, electromechanical conversion के लिए capable हो, इसके लिए required है, कि उसमें minimum से minimum कोई एक mechanical या rotating part हो, अगर rotating component है, तब ही वो continuous electromechanical conversion कर पाएगा, और इसी sense पे अपन कहते हैं, उसे अपन machine भी कह पाएगे, फिर मन में यह आता है, फिर transformer के साथ ऐसा क्यों, transformer क्यों है अपन machines के साथ पढ़ते हैं, तो transformer is somehow similar to electrical machine on the basis of working principle, यह पूरा का induction based है, और इतना similar है कि अपन induction motor को rotating transformer तक भी कह देते हैं, इस वज़े से भी अपन बोलते हैं, it is somehow similar to, closely related to electrical machine, इसलिए हम इसे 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 इस्तमाल करते हैं, तो आज की class में अपन कह सकते हैं, electrical machine में हमें वो camera के सामने नहीं आ रहा है, okay, clear नहीं अभी camera के सामने, sir, approach कितने बज़े तक class चलेगा, देखे बड़ा, अभी अभी यह शुरू करते हैं, जब तक चलता जाएगा, अपन इसे चलाते जाएगे, ठीक है, अभी approach तो जो अभी पिछले दो दिन से set हो रहा है, तो machine के बहाब पर अपन कह सकते हैं, कैसा होने वाला है, क्या होने वाला देखे, normally अगर अगर अपन कहें कि किस तरह का aspect रहता है, electrical machine में वेटेज की बहाब पर बात करें, तो अपने पास मैंने कहा चार अपने पास important unit होते हैं चार अपने पास important unit है जिनको अपने देखेंगे एक अपन कह सकते हैं that is transformer एक हमारे पास है that is transformer इसके बाद अपन बात करें तो DC machine then further हम बात करें तो induction induction, induction machine, induction motor के regarding अपने इसे पूरा पढ़ते हैं और last अगर अपन बोलें that is synchronous machine synchronous machine इसमें normally चार unit अपने पास है थोड़ा समय इसको अपने class को start कर देंगे one by one topics के according circle all India mock test है जल्दी उठना है सुबर सोच के चलिए हाँ हाँ कोई दिक्कर नहीं है all India test है आप पूरे दिन दे सकते हैं वेटा ऐसा कोई नहीं है चलिए खोश रहें वेटां खोश रहें सभी और मेरी आशा है कि आप सबका selection हो जल्दी से जल्दी और उसी के साथ जिसका हमें सबसे आदा wait रहता है फोन करें और कहें सर हमारा नंबर आ गया उससे बहतर कुछी मुझे कभी नहीं होगी इस कराव चलिए कोश रही हो और स्टार्ट करते हैं आजो फड़ावट जो लोग आ चुके हैं जो लोग आ चुके हैं इस सेशन को क्या कर लिजे शेयर कर दें और एक बाल लाइक जरू अज की क्लास पर हम जिस पर पढ़ने वाले हैं जिसके बारे में बात करने वाले हैं डीटेल से जो की मशीन का भागवन रखा गया है उसको अपन कंप्लीटली पढ़ेंगे वो है आज का टॉपिक अपना that is DC मशीन और आप पहेंगे सिंक्रोनस मशीन इन दोनों का पुरा आप पूरा का पूरा रिवीजन पूरा का पूरा आप कह सकते हैं इसे अपन करने वाले सौरब सिंक्रों कि सो मच बेटा करिए तो स्टार्ट कर दें सभी तयार हैं ओके तो हम भी तयार हैं चली कोई इश्यो नहीं और आज तो आपकी पसंदिदा शहर जहां हमेशा ही कहते हैं और सबसे खास बात सबसे खास बात कि आज तो पटना से लाई होने का मौका मिला है तो बहुत अच्छे नया स्टूडियो सब कुछ पहले बार ओके मशीन दो दिन चलेगी बिल्कुल सिकंदर दो दिन मशीन के दो भाग हैं पार्ट बन पार्ट टू बड़ा काज और एक आपका इस मौक टेस्ट के बाद बुड़ इवनिंग आज हम करने वाले हैं किसे डी सी मशीन को और सिंक्रोनस मशीन को बेटा सिंक्रोनस मशीन और डी सी मशीन मैं हमेशा कहता भी हूँ पंद्रा को कौन सा एक्जाम दे सर्फ्रीज बताओ संजे वेटा आप मुझे मैसेज ड्रॉप कर दे या फिर आप मुझसे टाइम लेके फोन कर दे थोड़ा सपन टेलिफॉनिक कन्वर्जिजम में इस इसको क्लियर कर लेंगे कोई बी ऐसा डाउट हो पटना विहार बिलक इसकी मशीन इंडक्शन से इंगोनस जब भी हम बोलते हैं कि कौन क्लोस लिटेज जब हम ट्रास्फॉर्मर स्कडी करते हैं तो उसके अंदर हमेशा अपन यह बात कहते हैं कि ट्रास्फॉर्मर ट्रास्फॉर्मर एक्स्टैटिक डिवाइस है जिसमें होता है इसके अलावा अगर हम कहीं स्टेटर इस्टाव सिमिलर टू प्राइमरी वाइंडिंग ऑफ्रास्फॉर्मर और आप कह सकते हैं रोटर जो है कुछ सेकेंडरी के अनलोगी पर इवन कई बार हम यह भी बोल देतें कि इंडक्शन मोटर जब जब शुरू होता है तो अगर हम कहें कि क्या कुछ खास है आज की क्लास में तो अपन कहेंगे DC मशीन और सिंक्रोनस हम पढ़ने वाले और उसी तो आज रुपना नहीं है और ठकना नहीं करते रहते हैं दैरनन इससे बुरा क्या होगा आप संटर पे मिल सकते बेटा दयादन, कोई दिक्कत नहीं है, आप आजेए, बिल्कुल. Self study करें, रूम पर, please suggest, coaching. अभी जितना अगर आपने topic पड़ ली हैं, तो अभी ये दिन आपके revision के बेटा हैं, अब आप revision करें अच्छे से और उसके बाद त्यारी करें. Clear है, फटा फट्स आज एक बार 300 क्रॉस कर दीजिए, उसके बाद मैं अपना पहला शब्द लिख देता हूँ, आप लोगों के लिए. Machine में, जिसको हम आज, हाँ, like कर दियें, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे. इतना इतना भारी बरकम, वैसे ही मैं हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इतनी इतनी वाते लिखने के नहीं है, आपको समझ आता है, आप लोगों का प्यार है, बस यही है, इसी मौके से बार बार मोटिविशन मिलता रहते हैं, बस, बिलकुल, बहुत अच्छे, चलिए काफी समय हो चुका है, आप लोग आ चुके हैं, और आप पटना सेंटर पर, चलिए, कोई दिक्कत नहीं जो छूटता है, हो जागा बड़ा, शुरू करें, क्योंकि आपका समय बड़ा कीमती मुझे पता है, इस समय लास्ट टाइम बचा है, तो अब बबन स्टार्ट कर द करते हैं, पॉलरीटी चेंज बहाफ आप दे क्वेशन होता है, उनको बताना, पॉलरीटी चेंज बहाफ बहाफ बिल्कुल करवा देंगे, जैसे भी क्वेशन से हैं, और session के बाद में आप अपने drop कर सकते हैं, मैं आपको number वैसे कर दूँगा, उस पर कोई भी queries है, आप ल स्टार्ट करते हैं, एक छोटा सा और, आठ जने और बच्चों फटा फटा आईए, तीन सुपर दमाके से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, चलिए, कॉमेंट पर सर ध्यान नहीं दिए, अभी शेक्ट्या कहरें बेटा, दीजिए, ओके, देखे, देखे, चल टू, टू, नाइ चलिए, स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल, आपका समय कीमती है, बिल्कुल, और अब हम शुरू कर देते हैं, डीजिए मशीन को अगर हम कभी प्रिवेसली अगर देखते हैं, तो सबसे पहले अपने मन में आता है कि दिखाई कैसा देता होगा, तो मन में बड़ा एक एक फैक मशीन को, तो कुछ इस तरह के सेक्शन से आपको डिखाई देगा, अगर आप गवर से देखे, तो एक DC मशीन आपके सामने है, हाँ, नहीं नहीं, डेफ्ट बेटा, मेरा थन है, सर बहुत लाल ची है, चलिए, नहीं, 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 ऐसा कुछ नहीं, बटा, देखे, सब को क्लियर दिख रहे है, हाँ, सबको क्लियर दिख रहे है, अब कर देशुरू, 298, 298, से शौट नोट से पढ़ा दीजिए, वो बेटा, मैं अपने हिसाब से पढ़ा दूँगा, आपको इंजॉय ही करेंगे, आपको पसंद ही होगा, बस उसी पे अपन कमेंट कर देए, चलि सबको क्लियर देख रहा है, तो क्या है, थोड़ा सा इसकी बात कर लेते हैं, अगर हम बोलें किसी DC मशीन को अगर ब्रिफली अपन देखें, तो उसमें बहुत सारे सेगमेंट या बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, जिनकी बात कर देए, बिल्कुल स्टार कर वेटा, सबसे इंपोर्टेंट है, कहांसे कॉशन आसे अगा हम बूलें, अगर हम कहें कि सबसे इंपोर्टेंट टॉपिक है वह है construction, पहला पॉइंट अगर मैं कहूं, तो हमें construction बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, construction से हर बार आपको एक कोशन देखने को मिल जाएगा, जिसको अपन अभी डिसकस करने वाले, क्या सब को clear दिख रहा है? हर एक वहाँ से, जहां से question बनता है, अगर हम कहें, construction, construction सबसे important element है, जिसको भी अपन discuss करेंगे, इसके अलावा अपन बोलता है, construction के बाद, जितने भी characteristic होते हैं, उनको अपन study करेंगे, कौन-कौन से characteristic हैं, system में, motor और generator दोनों की regarding, even आप कह सकते हैं, even अपन कह सकते हैं, चाहें वो generator हो, या फिर अपने पास motor हो, दोनों ही structure पर, हमारे लिए equally important है, अगर हम बात करें, characteristic के बाद, तो कौन-कौन से test perform किये जाते हैं, यहां से question काफी आता है, test के बाद, अगर कोई specific अपन बोलते हैं, types जो है, classification जो है, उसकी बात करते हैं, हमें classification जो है, उससे भी question अक्सर सब कुछे आते हैं, और classification and application, यह सबसे important part होता है, किसी भी machine के लिए construction, characteristic, testing, classification और application, अगर हम बोले, अगर हम कहें, हाँ, चले, ठीक है, clear, चले, start करते हैं, अब आज पूरी धीर धीर मशीन आप पढ़ते हैं, सुनते रहिए, हम पढ़ते चलेंगे, कि topic और धीर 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 ध सब्सक्राइब करते हैं, चले, शुरू करते हैं, like कर चुके हैं, share कर चुके हैं, तो बहुत बढ़िया, जो जो लोग आ चुके हैं, फड़ावड session को like और share कर दीजे, अब हम बूर के नहीं देखते हैं, पिछे start करें, देखो, constructional element की अगर बात करूं, तो किसी भी DC machine को, ह हम एक single construction पर, हम किसी भी एक single construction पर, हम दोनों machine की तरह यूज़ कर सकते हैं, चाहिए वो motor application हुई या पर generating application हो, और किसी DC machine में, यह बहुत important question मनता है, कि कौन से component को देखकर अपन DC machine की पहचान कर सकते हैं, अगर उसकी बात करें, तो हम बोलेंगे, वो होता है, कौन सा होता है फटा बट comment section में लिख दीजिए, चंदन कुमार comment पढ़िए, कियो फेक्टो पानी, पानी में पत्थर, यह उदास, देखकर जिल दीजा है, हाँ हाँ चंदन कुमार बेटा देख रहे हैं, चलिए, बहुत अच्छे आप सबके बड़ा ही प्यार है, हमेशा ही आप मुझे आदेते हैं, यह बहुत बैतर है, इससे motivation मिलता है और आप लोग आए हैं, तो आज कुछने कुछ revise करके ही जाएंगे, अपन machine का x, y, z, सब कुछ देखके जाते हैं, चलिए, camera थोड़ा दूर कर दीजिए, face बड़ा आ रहा है, ओके, अब clear है, आ जाईए, अब अगर अगर आपन कहें हैं, कि किसी DC machine में constructional property की बात करें, तो क्या कुछ होगा, constructional property पे अगर अगर अपन देखते हैं, तो commutator जो है, वो उसका सबसे necessary component है, जिसके बहाफ पर अपन उसको extinguish करते हैं, कहां भी, this machine is DC machine, अगर commutator नहीं है, तो उसका फिर view नहीं हो सकता है, अब in elements specific, यह जो question उनको किस तरह से commutator करते हैं, क्या part है, यह अक्सर पूछा जाता है, तो construction में, construction में अपने पास एक mathematical दू तरह के figure में आपको बताने वाला हूँ, एक अपने सामने हैं, यहां पर जो आप देख पारें, इसमें हम कहें सकते हैं, मशीन में क्या कुछ होता है, अगर लोगी है, यहां पर अपन winding structure को देख रहे हैं, जो अपने पास है, armature component पर, यहां हम commutator और बुर्श assembly की बात कर रहे हैं, और किस तरह से वो commutator करता है, उसके pulling panels की shaft पर attach होता है, यह इसका outer yoke frame है, जिस पर यह attached है, इन सब components को हम किस-किस तरह से questions पर पूछे आते हैं, बि उनको सबसे पहले अपन देख लेते हैं, तो construction property के भिहाफ पे, जो components है, उनको ही हम एक छोटा से working diagram लेते हैं, जो सबसे very first important component है, आप कह सकते हैं, इसके भिहाफ पे, अगर मैं कहूँ, क्या सबको clear है यहापे, यह visual है, बताईए, क्या सबको clear diagram दिखाई दे रहे हैं, एक ब पढ़ाना सर का काम है, चलिए, देखीगा, clear है तो बस सामने देखें और शुरू करें, किसी भी DC machine में जहां से questions बते हैं, उसका पहला element उठारे हैं पन, that is construction, clear, that is construction, चलो, अगर मैं कहूँ, constructional property के भिहाफ पे, हम किस-किस element को रेके करके उसके भिहाफ पे इन component को study करेंगे अगर हम बोलें, कि construction की बहाफ पे कौन-कौन से necessary component और क्या-क्या elements होते हैं, उनको हम यहां से one-by-one attach करते हुए और DC machine को revise करते हुए चलते हैं, किसी भी DC machine में construction में सबसे major part जिसका presence बहुत जरूरी है, that is commutator, अगर commutator नहीं होगा, तो आप कह सकते हैं, DC machine का working function possible नहीं है, इस reward पर यह काम करता है, किस पर based है, तो आपन कहा सकते हैं, it is generally based on, सबसे first अगर मैं बात बोलू, तो किस पर based होता बेटा, it is based on the working principle, जो इसका है, किस पर based है, that is, electro-mechanical conversion of energy, सबको idea is इसका, यह electro-mechanical conversion of energy पर based है, जिसके लिए हमारे पास एक component जो है, that is armature, जो अपने हाँ देख पा रहे हैं, armature इसका सबसे necessary component जिसके थूँ यह आप कह सकते हैं, जिस पर हम कह सकते हैं, armature की थूँ यह electro-mechanical conversion करता है, अगर हमारे पास machine है, motor, अगर machine है generator, बहुत basic question है, तो motoring principle पर अपन कहेंगे, electrical input अगर हम दें, उसे वो mechanical shaft output की तोर पर attach करेगा, अगर हम machine को as generating principle पर use करें, तो आप एंगे उसके shaft पर mechanical input हम prime over से देंगे, वो electrical output terminate करेगा, done, अगर इसी sense पर, sir, AC machines भी होगा, या only, नहीं, AC, DC दोनों बेटा, synchronous और DC, क्योंकि दोनों समाँ similar है, इन पूरे को अपन पढ़ने वाले हैं, ठीक है, चली, अब अगर हम बात करें, कि हम एक construction में कौन-कौन से element हैं, जिनको study किया जाता है, तो देखिए, one by one, अपन components के अगर बात करने वाले हैं, तो आपका ऐसे thing, two port network की तरह work करता है, basically, कोई भी DC machine एक two port network की तरह work करता है, अगर मैं कहूं, यह DC machine है, तो अगर मैं इस application में सबसे पहले बोलूँ कि, अगर हमने इसे, अ यहाँ पर यह as a generator की तरह work कर रहा है, जैसे हम कई बार dynamo, जैसे हम कई बार dynamo word से भी जानते हैं, यह भी पूछा जाता है, ठीक है, electromechanical conversion, हाँ, बिल्कुल, electromechanical device की बहाफ पर यह convert करेगा, और similarly, अगर मैं इसी block पर यह कहूं, अगर मैं similarly, इसी block पर यह कहूं, कि अगर यही DC machine है, और इस DC machine को, अगर हम input के दोर पे, इसे electricity, यानि कि एक electrical input अगर इसे दें, तो यह आपको एक mechanical अगर output convert करके देख, तो आप कह सकते हैं, इस बार यह बोला जाएगा, अगर mechanical output convert करता है, तो यह किसके तरह behave कर रहा है, अब हम कह सकते हैं, कि इस बार इसका behavior as a motor है, यहाँ पर इसका behavior as a motoring application की तरह है, तो यह तो बात भी कि electro mechanical conversion का base क्या होता है, अब कौन-कौन से component यहाँ पर इसको working को जरा यहाँ से समझ लीजिए, सामने हैं आपके पास, इस machine में, हाँ जी, इस machine में, अगर मैं बोलूं कि मे basically, जो आपको outer orbit पे बाहर दिख रहा है, इसे हम कह सकते हैं, यह work करता है as a, यह work करता है as a yoke, यह है आपके पास yoke, इस yoke का का काम क्या होता है, अगर कोई पूछे क्या function है yoke का, तो yoke जो functioning component है, outer part, इसका काम है, दो तीन function यह work function प्रवाइड करता है, एक तो installation of pool कह सकते है yoke के basis पे ही, हम physically in pool को क्या कर सकते हैं, place करते हैं, दूसरा अगर मैं कहूँ, दूसरा अगर मैं कहूँ कि और क्या work function है, तो yoke जो है, आपका एक mechanical structure भी create करता है, यानि mechanically इसे strong भी बनाता है, अगर mechanical failure अगर कुछ है, external protection भी provide करता है, अगर कोई mechanical failure इसके साथ आए, so it provides mechanical protection also, ठीक, थोड़ा fast, हाँ जी, protection is mechanical, हाँ हाँ सुनिल कुमार कड़ा रहे, बिल्कुल बस अभी speed up करते हैं, दीर दीरे, बिल्कुल सही करें, mechanical protection, योग की बात करूँ, तुम्हें यहाँ पर कह सकता हूँ, योग किसका बना होता है, आप कहेंगे cast iron, या फिर, आप कहेंगे cast steel का बना होता है, cast iron, cast steel से बना, और साथ-साथ अपन कहेंगे इसके work function अगर पूछें, कि योग का function क्या है, तो आप यह बोल सकते हैं, योग के function होते हैं अपने पास, योग के function होते हैं, एक तो आप कहेंगे mechanical, mechanical protection प्रोवाइड करना, दूसरा हम कह सकते हैं, एक आप बोलेंग का path भी provide करता है, it provides low, low reluctance path also, यह low reluctance path भी आपको provide करेगा, तो कहीं न कहीं, अगर योग का अगर आप से कोई importance पूछे, तो आप कह सकते हैं, यह तीनों work function इसके लिए कहे जाते हैं, योग, machine का outer orbit और इस पार्ट, अब बाकी के अगर components की बात करें, one by one, तो उनको भी के करक हैं, तो सबसे पहले योग के बाद number आता है, आपके बास field structure का, field, अगर मैं कहूँ इस पर जो field, field components से उनकी बात करते हैं, field component पे कई सारी बाते हैं, जिनको अपन ले सकते हैं, सबसे पहले अगर मैं बोलू, field में अपने पास, पहला component जो निकल के आता है, उसे अगर अगर field winding, एक है अपने पास, field winding, अब बताईए, इन तीनों component के अगर बात करते हैं, हाँ जी, पड़ा बट से, इन तीनों component के अगर बात करें, तो pole core जो है, pole core, pole shoe, इन सब का mechanical features और यह सब तो लिखना है, साथ-साथ अपन कहेंगे pole core, permanent magnet के अपन यूज करते हैं, हम यहाँ पे permanent magnet सब कर बनाते हैं, तो इसका function क्या है, इनका function होता है, mainly, एक magnetic field जो है, magnetic field जो है, उसे क्या करना है, establish करना, अगर magnetic field establish करते हैं, pole, और दूसरा आपन कह सकते हैं, यह field winding जो इसको install भी करते हैं, mainly magnetic field pole core के थुछ यह आपे establish कर आता है, pole shoe जो है, उसकी अगर बात करें, तो यह pole का tip होते हैं, एक तरह से आप कह सकते हैं, यह एक तरह से pole tip होते हैं, जो same material के बने होते हैं, लेकिन इनका जो main function है, वो क्या है, यह uniform, यह आपकी uniform, आप कह सकते हैं, field strength create करते हैं, uniformity provide करते हैं, एक uniform field जो है, वो आपका establish करते हैं, सासाथ pole shoe और pole core दोनों किसी ने किसी installation की भी ब प्रेडाउट करता है फिल्ड को यहां पर आप कहेंगे पूल शू का एक और फंक्शन प्रपन कह सकते हैं इसके थुरू आप बोलेंगे compensating compensating winding बहुत बार पुछा जाता है compensating winding जो है उसको क्या किया जाता है उसके installation के लिए भी क्या करता है काम करता है compensating winding इंस्टॉल करता है uniform field create करता है वो साथ में pull core की अगर बात करें तो आप वेंगे यह किसको install करता है यह install करता है आपके field winding को इंस्टॉल करता है एक तरह से आप कोल सकते है field windings को अब field winding सबसे important part है जहां से questions बन सकता है field winding के अगर बात करें तो आप केंगे यह basically आपके एक तरह से इसको हम हमेशे एक DC excitation provide करते है DC excitation provide करते है और साथ में अगर पन कहें तो दो तरह का field winding हो सकता है एक होता है अपने पास series field और दूसरा अपन कहेंगे तो यह होता है दूसरा आप कहेंगे यहाँ पर that is shunt field चलिए फड़ा पट से comment section बताइए series field जो है series field जो है और दूसरा अगर मैं कहूं shunt field shunt field जो है इनकी property क्या बेटा series field और shunt field की property क्या होगी बोली इफड़ा पट से series और shunt field का strength क्या है property क्या होने वाला है किस तरह का use करते है क्या use है field अगर हम नहीं लगाएं तो क्या होगा permanent क्या necessary है field winding लगाना नहीं field winding नहीं लगाएंगे तो permanent magnet का बनेगा क्या पूछा जाता है कि किस तरह का create करते है देखे का फटा फट से अगर आपको बोला जा रहे है कि shunt और series field कैसे होंगे तो आप कहते है shunt field और series field की जब बात की जा रही है series field हमेशा armature के series में लगने की वैसे low resistive होता है इसे अपन हमेशा कैसा बनाते है याद रखेगा यह हमेशा आप पहेंगे low resistive होता है अगर कोई चीज low resistive ले रहे इसका मतलब DC circuit में जहाँ reactance की बात अपन इसमें नहीं करते है turns के बिहाफ पे तो low resistive लेने पर अपन कहते है less number of turns या high number of turns फड़ा बड़ बताईए pen और thick बिल्कुल ठीक है यह question objective में आच चुका है आप कैसे से में यह वाला paper में question पूछा गया है low resistance अगर use करना है तो आप जानते है r जो होता है वेटा r proportional r equals to rho l upon a की property पर अगर मुझे इस resistance को कम या यादा करना है तो length और area अपना function है length और area की बहाफ पर क्या answer देंगे length और area पर क्या answer देंगे हम कहेंगे low resistive अगर लेना है low resistive लेना है तो length कम यानि कि less हम यहाँ जवाब देते हैं क्या अगर low resistive लेना है तो low resistive लेना है तो आप कहेंगे इसमें होगा less number of turn और साथ में वाइर कैसा होगा? ठिक वाइर, साथ में वाइर कैसा होगा? आप पहेंगे वेटा ठिक वाइर अपने यूज करते हैं लेस तरन एंठिक वाइर और अगर मैं बात कुरूँ शंट फिल्ड की तो जस्ट इसके उपोजट आप कर दीजे शंट फिल्ड हमेशा एक तरह से रिलेटिव ली आप पहेंगे हाई रजिस्टिव होता है और हाई रजिस्टिव प्रॉपर्टी पे अगर मैं कहूं तो बोला जाता है कि इसे हम लेंगे कैसा? और साथ में अपन बोलेंगे थिन वाइर ये क्वेशन काफी पूछा है तो बटा ये क्वेशन काफी रेपीट होता है किस तरह का अपन कम पोलेंगे? ये एक अपन कह सकते हैं क्वेशन हो गया है वाइर का स्ट्रेंथ कैसा होगा? साइज कैसा होगा? इस पर बात है ये हमेशा आर्मिशर के सिरीज में और ये आर्मिशर के पारलल में कनेक्ट होनी की वैसे ऐसा होगा तो एक क्वेशन अपन कह सेखने हैं? यहां से बनता है AC मशीन में ये क्वेशन कन्फ्यूज करता आपको जब आपन बात करते हैं किसकी जी बड़ते हैं आगे चलो इस चाहे सकते हैं जिसने हम बात करेंगे अगर ट्धोर अपने पढ़ लिया योग की बात कर लिए तो बात आती है किसकी आर्मेचरर की वेटार किसकी Al緑 ट्फेजिक कंपोणर्ड है एक तो हम कह सकते हैं आर्मेचर क्या होता है वहीं, core, और दूसरा अपन कहा सकते हैं, एक अपने पास है क्या, that is armature or winding, armature core and armature winding, दोनों से इस बढ़ी बहेंकर और अच्छे question आपको मिलेंगे, armature core और armature winding के अगर मात करें, main winding में, हाँ बिलकुल वहाँ पे उसकी strength इसके corresponding लिखे जाएगी, armature core औ armature winding के अगर बात करें, तो core की sense पर बताईए, core और winding के अगर बात करो, यहाँ पर क्या, दो तीन तरह की question winding पर भी अपने को मिलेंगे, और काफी सारे question भी, थोड़ा speed increase कीजिए, बिलकुल बिलकुल बिटा करते हैं, थोड़ा सा time दें, अभी just अभी देखिए, अभी increase कर द silicon steel और laminated क्या होता है, structure होता है, silicon steel और laminated structure होता है, armature बेसिकली जो है, एक तरह से आप बोल सकते है, machine का rotating part है, यह इस तरह से आप कहेंगे कि rotating part होता है, जिसके बिहाफ पी electro mechanical conversion होगा, और अगर मैं बोलूँ, तो किसी rotating part की theory पर, अगर हम कहें कि armature की basically size thickness क्या लेंगे, याद करिए फटा-फट से, speed में नहीं लिख पाएंगे, screenshot लेने दीजे, बड़े screenshot सारे, आपको PDF मिल जाएगा न, निशन रहिए, यह आपको PDF share कर दिया जाएगा, आप लिखने की tension ही मतलो, ठीक है, आप PDF की tension मतली जाएगा, बस आप पढ़ते रहिए, clear, बस आप पढ़ते रहि आपको PDF मिल जाएगा, attention free, ठीक, चलो, अब बात करते हैं, cylindrical rotating part है, drum shape होता है, अगर मैं winding की बात करो, winding, armature winding किसी भी machine का वो component है, it is that component जहाँ पे आपके induced EMF, आपके जहाँ पे induced EMF अपने को मिलेगा, वो part क्या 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 क्य रहें, ताकि इसको revise करते चले, short form में इसलिए पड़े हैं, ताकि फटा पड़ इन चीज़ों को revise करते चले, armature winding किसी armature component में वो part है, जिसमें आपन कह सकते हैं, working EMF induced करता है, बिल्कुल सही करें, खुश्भू, यहाँ पर अपने पास EMF induced करेगा, और इस winding के अगर मैं बात करूँ, तो specifically हम यहाँ पर दो तरह की winding इस्तमाल करते हैं, कौन कौन सी, आप हैंगे, तो lap और दूसरा अपन कहते हैं, wave winding, यहाँ से question आपके exam में पनेगा, lap और विल्कुल प्रशान, आप PDF आपको telegram group पे मिल जाएगा, share कर दिया जाएगा, नहीं मिले ता, मुझे message कर देन ठीक है, मैं आपको one to one send कर दूँगा, done, बिल्कुल, induced EMF, lap और wave winding, two types of winding, अब lap और wave पे question कैसे बनते हैं, बताओ गटा, lap और wave winding पर अगर हम कहें, तो किस तरह के question बनते हैं, अगर आपको पूछा जाए, तो winding base पे, कई बार आपने देखा होगा, कई winding में बहुत सारे basic topic होत हैं, उनको अपन अक्सर पढ़ते हैं, armature की winding की type के अगर बात करें, तो बताइए, फटावट से मुझे बताइए, हाँ, बताइए, फटावट से बताइए, अगर मैं कहूँ, armature winding की मैं बात करूँ, तो फटावट से बताइएगा, कि किस तरह की winding हम DC machine में prefer करते हैं, question duplex, duplex, यह सब तो type हैं हैं बिटा, किस तरह की winding यूज़ करते हैं, double layer और single layer, पड़ा पड़ बताइए मुझे, double layer और single layer, क्या कहेंगे, बिल्कुल answer आच चुका है, देखो, electrical mantra ने answer दे चुका है, हम यहाँ पर prefer करते हैं, that is, closed double layer winding, बिल्कुल यह question पूछा गया, SSC में, हम यहाँ पर, closed double layer, हम यहाँ, closed double layer, winding जो है, वो prefer करते हैं, closed double layer winding, will be preferred in this armature, क्यों हो वई, closed double layer क्यों, सबको याद है के नहीं, double layer winding कौन सी होती है, बड़ा बड़ से बताइए मुझे, double layer winding किसे कहते हैं, double layer winding वो है, जिसमें, keywords याद होने सी, exam में पूछा गया है, यह double layer वाला ज double layer वो है, जिसमें, जिसमें, क्या कहा था अपने, जिसमें, one slot, one slot having, one slot having, क्या कहा जाएगा, there are two coil side, one slot having two coil side, और आप कह सकते हैं, one slot having one individual coil, opposite size भी हो सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, one slot having two coil side, अगर हम ऐसा यूज़ करते हैं, उससे अपन double layer winding की preference पे बात करेंगी, ऐसा इस slots double लगाने पड़ेंगे, और by default अगर कभी कहा जाता हो, तो अपन यहीं कहते हैं, कि उसके लिए double layer winding must be preferred, clear, इसी तरह के और भी कई terminology अपन armature winding में use करते हैं, उनकी बात कर लेते हैं, चलो, फटाबट से revise करें, lap और wave के लिए, सब नहीं चल रहा था, आजो बटा, आजो, फ study करें, तो फटाबट से देखिए, क्या मतलब था इसका, lap और wave winding को कैसे अपन differentiate कर सकने, यह question बहुत बहुत पूछा जाता है, lap और wave में बहुत यह question पूछा, why closed double, बटा, why closed double का answer यह है RK, अगर हम double layer use करेंगे, तो one slot having two coil side, relatively half slot में ही machine को क्या कर देगा, design करेगा, जिससे size, shape सभी पर अपने पास फरक पड़ेगा, अगर हम single layer use करतें, close तो structure होता ही है, formation के लिए, और दूसा अपन कहेंगे, इसी बेस पर, ठिक, अगर हम कहें, lap और wave winding दोनों को differentiate करना है, तो यहाँ पर फरक बड़ा है, interesting है, अगर याद नहीं है, तो फटा बट से देख लिजे, क् कौन सदा, lap winding के लिए कहा जाता है, कि इसमें हमेशा, parallel path जो है, यहाँ पर जो number of, यहाँ पर number of के पहचान ही कह, number of parallel path जो है, वो किसके बराबर होंगे, number of parallel path को represent करते हैं, A से यह बराबर होते हैं, polls के, जबकि अगर इधर बात की जाए, तो number of parallel path किसके बराबर होंगे, बे जाद करें और बताइए, progressive, retro, progressive तो किसी में भी बन नहीं, progressive दयानन कभी ऐसा नहीं कि कोई condition है कि ऐसा ही होना चे नहीं, दोनों तरह से बना सकते हैं, वो depend करेगा, उस structure पर अपन कैसा लिया है, हम किस तरह का winding prefer कर रहे हैं, बड़ अगर मैं different scenario पर कहूं, तो series और parallel का एक पर होता है, most of the conductor जितने भी हैं, उनको series में किस में जुड़ा जाता है, फटापड comment section में बता दीजे, ये question भी काफी पूछा जाता है, हाँ, बिलकुल दोनों बन सकता है, बोलो, बोलो, फटापड से answer दीजे, किस में पूछा जाता है, क्या कहेंगे, most of the conductor series में किस में जुड को connect करते हैं, तो माले जी 100 conductors हैं, दो ही path है, तो 50-50 conductors जाएंगे, इसलिए हम हमेशा कहते हैं, कि most of the conductor connected in series, किस में होता है, wave में, इसलिए हम कहते हैं, ये difference भी बहुत बार paper में आया है, कि wave winding में most of the conductor connected in series only, यहाँ पर अपना नाम क्या था, हम इसे prefer करते हैं, किस नाम से, इ that is series winding, इसे हम series winding भी बोलते हैं, और इधर जो अपने पास है, lab, उसके लिए अपन कहते हैं, इसमें parallel paths जाता है, pole के बराबर, तो इसे अपन एक तरह से shunt या फिर आप पहेंगे, that is parallel winding भी बोला जाता है, parallel winding भी इसको बोला जाता है, तीसरा difference जो यहाँ पर पूछा जा सकता है, वो किस बहाफ पे, application, कहां पर इसे इस्तमाल करते हैं, कहां पर इसे इस्तमाल करते हैं, यह भी याद होगा, lab winding कहां इस्तमाल की जाती है, यह summary है, बिल्कुल, revise में अपन वही चीज़ देते हैं, जासे questions बनेगा, बाकी चीज़ अपन पढ़ चुके हैं, जहां पर series winding है है, वहाँ पे हमेशा voltage बढ़ेगा, और जहां parallel parts ज्यादा है, वहाँ पे हमेशा current बढ़ेगा, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब parallel parts ज्यादा है, तो यहाँ पर किसे use करेंगे, इसे हम इस्तमाल करते हैं, high current, इसे हम इस्तमाल करते हैं, high current में, और साथ में बोलेंगे क्य इसमें low लो तो होगा बेटा इसमें current लो तो होगा current और high कैसा होगा voltage और high कैसा होगा voltage यह फरक है दोनों में आप में पढ़ा होगा और यहाद भी होगा कहां से wave winding में अगर conductor series में तो voltage increase कर जाएगा और इधेर आपका decrease करेगा यह basic difference अपन आप सब लोग बिल्कुल सही answer कर रह को डाउट तो नहीं है क्योंकि यह question बहुत पूछा जाता है done बड़े आगे और अगला difference क्या है बताइए lap और wave में आगे का difference और क्या ले एक हमने पढ़ा होगा dummy coils याद है कि नहीं है क्या याद क्या पढ़ा था बताइए dummy coils की बात की थी dummy coils किसमें चड़ी है और किसमें नहीं dummy coils जो केवल और केवल किसमें use की जाती है फड़ावड से बताइए lap winding और wave winding में जो basic difference है उसमें अपन जानते हैं कि dummy is use की जाती है wave में क्योंकि वहाँ पे balancing के लिए लगा जाती है सो यहाँ पर अपन बोलेंगे कि dummy जो coil है उसे इस्तमाल किया आता है यह use होती है पर इस तरह अपन कहेंगे not used यह क्या है not used not used क्यों हो वही क्योंकि यहाँ पर dummy coil क्यों use की जाती है अगर कोई dummy coil का strength क्यों होता है तो यह भी अपने को पता है dummy coils जो है basically machine को एक mechanical एक machine को mechanical protection जो प्रोवाइड करती है मशीन को एक mechanical balance प्रोवाइड करती है उसके लिए पन देते है mechanical balancing के लिए इसे प्रोवाइड किया जाता है यही तीन चार डिफरेंस जो जातर question में आपको मिलेंगे अगर हम बात करें इसके बाद किस तरह के necessary component पर यह questions कुछे आते हैं तो कई बार अप पड़ापट से आगे बढ़ते हैं questions हम खूब करते हैं class में उसी तरह के पिछ related कई सारे questions equalizer link बिल्कुल सही करें equalizer ring का भी बिल्कुल सही बोल रहे है बिल्कुल है यहाँ पर यूज किया जाता है बिल्कुल ठीक करें लैप winding में हम कहते हैं क्या इस्तमाल करते हैं यूज equalizer यूज equalizer ring यहाँ पर अपन यूज करेंगे जबकि इधर नहीं होता है ठीक चली armature resistance wave में लैप से जाता है बिल्कुल सही कह रहे हैं वो भी question है क्योंकि resistance का sense अपन यहाँ पर बना सकते हैं lap और wave की points के बाद अगर हम बात करें आगे तो आप जानते हैं winding में कुछ topic अपने पास थे basics पे उनको अपन study कर लेते हैं चले कुछ pitch अपन डिसाइड करते हैं हाँ पर कई सारे आपने point पढ़े होंगे pitch related तो पड़ापट से मुझे बता दीजिए कि आपने यह सब नाम पढ़ रखे हैं न हम बात कर रहे हैं yf की इसके बाद हम बात कर रहे हैं yb की फिर अगर हम बात कर रहें किसकी yr की और इसक चारो नाम सबको याद हैं अगर वेव वैंडिंग हाँ वो उसका application वेटा वो उसका application है अगर हम इसे कहें तो यह कौन सा हो गया yf मतलब आप कहेंगे this is simply front pitch अगर हम front pitch की definition और अगर हम बात करें back pitch की definition इन सब को अपन study करने वाले front pitch back pitch यह आपका हो गया resultant pitch की definition अगर हम बोलें और यहां पर अपनाता है commutator pitch के अगर बात करें इनका मैं एक बार आपको थोड़ा सा वर्वली बतायता हूं जो पूछा जाता अक्सर front pitch, back pitch, resultant pitch और commutator pitch यह सब in terms of armature slot और दी बेटा front pitch अगर अपन याद करें तो किसे कहते थे, आप कहते हैं front pitch वो basic distance है किसी conductors की बीच में या फिर armature slots की terms में वो particular distance front pitch होती है जो किसी एक ही commutator segment पर जोड़ी opposite coil side की बीच में होता है, अगर किसी एक ही segment पर हाँ बिल्कुल कह सकते हैं, तो opposite coil side की बीच का जो distance था, उसे अपन किस से represent करते थे, एक ही commutator segment पर जो opposite coil side है, उनके बीच का distance front pitch होता है, याद है सब को comment section में बता पा रहें, कितने और चलेगा class, बिल बस देखते वें चलते हैं, हाँ बिल्कुल, distance between two coil side at the same commutator end, बिल्कुल सही करें, at the common commutator end, जो distance होता है, उसे पन front pitch करते हैं, back pitch कौन सा होता है, back pitch याद करो, back pitch अपन बोलते हैं, किसी भी winding के लिए, देखो, lap और wave का अगर इचीज समझना है, तो थोड़ा सा अपने को थो कर लेते हैं, अगर मैं कहूं, यह commutator segments है, इन commutator segment में, अगर हम winding बनाएं, तो आप इन segment पर armature conductors को कुछ इस तरह से, lap की भी हाफ में मैं दिखा देता हूं, तकि अपन पूरी बात समझ जाएं, अगर lap winding है, तो कुछ इस तरह से पन प्लॉट करते हैं, conductor को, यह इसका front pitch हो इस तरह से, यह अपने पास एक lap winding का मैंने diagram आपको बोला, हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, सर, आज complete, बिल्कुल, बिल्कुल हो जाएगा, विच-विच में motivating बातें कीजिए, आनन, बिल्कुल वेडा, यहाँ पर अपन कहते हैं, front और back, तो अगर अपन कहते हैं, किसी एक commutator segment पर, इसको मान लिए, यह common commutator segment अपने लिया, इस वाले को, इस पर दो coil side आपको दिख रही है, एक front और एक back, तो आप वेगे, इनके बीच का जो distance है, यह कौन है वई, यह कौन है, YF है, और अगर मैं कहते हैं, किसी भी एक coil की, इस coil की यह जो दोनों है, इनके बी progressive, retrogressive था, अगर यह left shift कर रहा है, तो retro है, तो आप कहेंगे, यहाँ पर, YR जो है, वो दो तरह से लिखा जाता है, तो वेटा याद करो, this is YB plus minus YF, याद है, तो बताइए, मुझे ज़रा फटाबट comment section में positive किसके लिए लेते हैं, और negative किसके लिए लेते हैं, sign, अगर अप plus minus YF में, progressive, retrogressive, positive use किया है, तो आप कहेंगे, यह होता है, किसके लिए, that is for progressive, और यह अपन कहेंगे, किसके लिए, that is for retrogressive, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, यह अपने पास दो तरह के sense है, progressive and retrogressive, done, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगर अपन आगे बढ़ते हैं, तो आप को अपने लिए, coil 2 को माल देजे, इसकी जो दोनों coil set दिखने हैं, आपको यहां और यहां, यह किस पर connected है, किसी भी एक coil की दोनों coil set जहां पर connected, इसका है, यह end, इसका end, इनके बीच का जो distance होता है, यह क्या कराता है, आपका YC computer pitch, हाँ, यह नहीं समझ भाए हैं, बटाइ में कहें, तो last segment जहां से start क्या था, उसके अगर left shift कर जाए, तो अपन कहते हैं, क्या होगा, retrogressive, और एगर right shift कर जाए, तो क्या होगा, progressive, progressive जो होता है, उसमें हमेशा क्या होगा, आगे की तरफ, यानि इसमें याद कर लिना, इसे कहा जाता है, reference के बिहाफ पे, अगर यह right direction में, अगर यह क्या करेगा, shift करेगा, और अगर मैं कहूं, reference, reference की बहाफ पे, अगर यह left की तरफ क्या करेगा, shift करेगा, इस बहाफ पे अपन कह सकते हैं, app पर होगा, youtube पर, बल्कुल, यह अपने पास एक winding का base था, जो अपन यहाँ पर, इस तरह से deliver कर सकते हैं, clear, कुछ और और टाम अपन जानते हैं, जिनको और discuss कर लेते हैं, देखीगा, अगर मैं कहूं आपसे, एक टाम आपने एकसर पढ़ा होगा, वेटा, कौन सा, full pitch और short pitch की बात कर रहा हूं, बताइए मुझे, क्या हमने यह चीज पढ़ रखी है, full pitch, full pitch and, full pitch and short pitch, full pitch and short pitch winding, full pitch and short pitch winding, हां जी, बात करें, तो full pitch winding और short pitch winding, एक ही चीज़ का difference है, वो यह है, यह पर कहा जाता है, कि जो कोईल स्पैन है यहां पर कहा जाता है जो कोईल का आपका स्पैन है कोईल स्पैन जो हो किसके बराबर होगा यह बराबर होगा बैटा पूल पिछ के यह पूल पिछ के बराबर होगा और अगर मैं कहूं कि शॉट पिछ वांडिंग की बात करूंगा तो हमेशां जो आपका क्या होता है अगर मुझे कोई पूछता है कि बताइए सर पूल पिच किसे कहेंगे पड़ा रखा मैंने बहुत बार आपको वाट इस दे बेसिक डिफरेंस ऑफ पूल पिच कैब बोलें ट्रिक से बताएं प्लीज सर हाँ ट्रिक ये है पूल पिच जो है और शॉट पूल पिच और आप कोईल का डिफरेंस के अगर बात कर तो पूल पिच हमेशा आप किए ओड़ा पारेंगे किसी भी किसी भी मशीन में जो आपका डिस्टेंस होता कि नहीं दो और यह है pole pitch, तो pole pitch के लिए कई सारी definitions अपन देते हैं, आप एंगे cumulative या consecutive, आप एंगे consecutive जो distance है, consecutive distance आप एंगे किसके बीच में, distance between, distance between consecutive north and south, इन दोनों के बीच का जो distance है वो कहलाता है, इसके अलाव अगर वो नहीं, तो pole pitch को अपन किस से represent कर सकते हैं, slot पर pole से भी अपन represent करत है बेटा, और इसके अलाव अपन कहें, तो सबसे important, that is, it is always, it is always 180 degree electrical, याद है की नहीं है, it is always 180 degree electrical, यह हमेशा होगा, इसका जो हमेशा value है, वो कितना होगा, 180 degree electrical होगा, यह तीनों distance, तीनों definitions अपन pole पिछ के लिए इस भी हाफ पर, ठीक, हाँ, बिल्कुल, कितना भी आपका machine में pole हो, इसके value 180 degree electrical, यह 180 degree electrical की बात हो रही है, और लगे हाथ electrical और mechanical angle का angle भी अपन देख लेते हैं, ताकि चीज़े revise हो जाए, क्या था, थीटा M equals to 2 by P into theta E, यह question भी बार-बार paper में repeat होता है, जिस तरह के examination अभी पूछे जा रहे हैं, उनमें बार-बार यह मिलेगा आपको mechanical or electrical angle की बीच का relation क्या है, यह वाला relation है, mechanical or electrical angle में theta M equals to 2 by P theta E, तो अगर कोई पूछता है कि किस बिहाफ पे होगा तो आप याद रखेगा, theta M is always less than equals to theta E होगा, less than equals to theta E होगा, यह ध्यान रखेगा, mechanical or electrical angle में relation हमेशा maintain किया जाता है, done, यह अपन कह सकते है mechanical electrical के लिए, चली, ब goal pitch और coil span जो है, basically, coil span के बात करें तो एक तरह से verbal distance है, अगर मैं coil span की बात करूँ, तो वो एक basically verbal distance है, किनी भी दो consecutive आप कहीं यह winding के बहाफ पे statement आपन देते हैं, coil span यहीं पर define कर देते हैं, simply, अगर मैं कहूं coil span क्या है, तो इसको एक example से समझ लीजे, coil span के लिए का जाते है, मान लो आपको बोला गया है, कि किसी coil का जो आपका पहलाव है, या span है, वो बोला गया कि from, आपको बोलेगा from slot from slot 2 to 9, ऐसा आपको बोला गया, from slot number 2 to 9 number slot, तो यहाँ पर रगए वो कहें कितना होगा, तो आप कहेंगे इसका distance हो जाएगा, it is basically distance, आप कहेंगे span कितना हुआ, so this is 9 minus 2 equal to 7 slots, आप इस तरह से define कर सकते हैं, कहां से कहां तक फैला हुआ है, इस सीज को भी अपन यहाँ पर बोल पाएंगे, 7, coil span क्या हो जाएगा, 7, depend करता है कि machine में किस तरह का आपको उसने perception दिया है और क्या पूछ रहा है, clear है, बढ़ें आगे, चलो, clear, आगे बढ़ते हैं, अब यह बताईए मुझे कि commutator के अगर बात करें तो क्या कहेंगे, देखेगा, क्या कह रहा है अपन, that is commutator, commutator पर किस तरह के questions पूछ सकता है, वो क्या होते हैं, commutator, necessary component अगर अगर अपन कहें तो यह है, और इसके लिए जो सबसे पहली path की जाती है, वो बता दीज है, जो कि दो तरह से work कर सकता है, हाँ जी, pole बढ़ाने पर, बिलकुल pole बढ़ाएंगे, तो आपका electrical angle, नहीं, theta m equals to 2 by p, mechanical angle तो आपका change करेगा न, बेटा, electrical fix रहेगा, हाँ, पावन, बेटा, electrical तो fix रहेगा, पावन क्या पूछ रहे हैं, pole बढ़ाने पर electrical, theta m जो है, वो 2 by p है, तो अगर pole ज्यादा है, तो उतना ही multiplier होगा, it will always, electrically अपन कहते है, 180 degree है, तो mechanical change करेगा न, अब इसके लिए क्या कुछ पूछ रहा सकता है, चलो, computer revise कर लेते हैं, ये एक तरह का mechanical part है, आप एंगे, rotational और mechanical part है, और mechanical part होनी के वैसे, इसे दो नामों से अपन जानते हैं, य mechanical part है, rotating part है, generator के लिए इसका work function होता है, और motor के लिए इसका work function होता है, अगर अपन कहें, तो generator में यूज किया जाता है, किस के तरह है, as a, as, आप गह सकते है, as, rectifier, और यहाँ पर अपन कह सकते है, use किया जाता है, as, आप गहेंगे, inverter application, इन दोनों की, as a mechanical rectifier और as a inverter, इन दोन function को कैसे happen करते हैं, तो आपने की commutator work करता है, rotational equipment की तरह है, जो convert कर देगा, जब कभी पूछा जाए, हाँ तो rectifier के, अगर मैं बात कर रहा हो, तो क्या कर रहा है, simply AC to DC, और अगर अपन यहाँ पर कहें, तो किस के तरह है, simply DC to AC, normal अपन कहते है, commutator के लिए यह भी point आता है, कि यह एक तरह से, यह एक तरह से आप कहेंगे, machine को unidirectional, machine को unidirectional, torque जो है, वो भी क्या करता है, provide करता है, machine को unidirectional torque provide करने का काम भी इसी का है, senior section engineer का paper का level कैसा रहेगा, expected, like, which exam, senior section और इन दोनों का moderate सा ही रहता है, बिलकुल, हाँ, बेटा, electrically connect नहीं करेगा, बिलकुल नहीं करेगा, बीच बीच में मैं आपके comments देख लूँगा, बाकि आप सब लोगों के सही answers आ रहे हैं, बस इसी maintain, इसी को बनाए रखना है, चाहें आप अपने इसका, continuous, lambis classes के बाद, थोड़ा सा hectic है, लेकिन कोई ब हूँ, एक commutator का work function क्या होगा, या किस तरह से process करेगा, फड़ा बढ़ मुझे बताइए, कि commutator basically जो objective में होता है, हाँ, वो सारे shapes होगे रहे दिखते हैं, commutator में basically क्या होता है, ये current को commutate करता है, कि voltage commutate करता है, एक question बढ़ी काफी बार पुछा गया है, ये question बहुत बा बिल्कुल, current को, voltage को, mixed जवाब है, याद रखेगा, commutator जो है, वो एक तरह से आप पहेंगे, current, ये एक तरह का क्या है, current reversal process है, याद रखेगा बिटा, current reversal process है, ये DMRC में have a question, current reversal, आप पहेंगे process है, याद रखेगा, किस को, current को commutate करता है, नहीं कि voltage को, हम क्या कहते है, commutator basically, एक short circuited coil में current का conversion है, उसी का splitting यहाँ पर define किया आता है, voltage नहीं होगा, senior section का SSC के जैसे, हाँ, कोई बहुत ज़्यादा नहीं, बिल्कुल, बहुत ज़्यादा नहीं है, फरक होता है, थोड़ा सा आप पहेंगे, कुछ, calculation based question कम होंगे, railway का moderate level ही होता है, इसी के behalf पे, ठीक ह अगर हम constructional property बेजाएं, एक commutator के लिए, ये तो सब बाते होंगे, अपने का basic पे, अगर हम construction based पे जाएं, तो क्या कह सकते हैं, बताइए, अगर हम constructional property पे जाएं, तो क्या क्या बोला जा सकता है, उसकी बात कर लेते हैं, constructional property के बिहाफ पे, हांजी, constructional property के बिहाफ पे अपन कहेंगे, commutator जो है, वो basically किसका बना होता है, hard drawn copper के segments का बना होता है, hard drawn copper segments है, अपने इसे बनाते हैं, जो की mica sheet से, हांजी, जो की mica की sheet से क्या होता है, insulated होता है, mica sheet से insulated होता है, size बता सकते हैं, paper में पूछा गिया है, mica की sheet का insulation कितना होता है, 0.52, हां बेटा, 0.52, 1 mm thickness अपन यहां पे लेते हैं, 0.52, 1 mm thickness की मोटाई के अपन mica sheet लेते हैं, यह भी अपन कहेंगे, constructional property है, और इसमें component और अपन इस्तमाल करते हैं, यह भी आपको ज्यान riser use की आते हैं, जो इस पर लग लगे होते हैं, connect करने के लिए, हम इसमें riser भी समाल करते हैं, shape wise भी अपन कह सकते हैं, इसे अपन basically, जब बनाते हैं तो आप कहेंगे, इसे basically V groove में, जा V shape में बनाया जाता है, क्यों बनाया जाता है, उसका कारण आपको पता है, क्या करने के आप कह सकते हैं, V shape बनाने का current के है, to reduce centrifugal force आप कह सकते हैं, इसे कम करने के लिए इसे V shape बनाते हैं, बिल्कुल, reversal of current है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, small time interval, बिल्कुल ठीक, ठीक है, clear, चलो, आगे बात करते हैं इसमें, चली बढ़ते हैं, इससे आगे बढ़ते हैं, next topic पे, अगर हम कहें, यह तो था अपने commutator के हैंप, अगर commutator की बात करें तो इतने questions आपने बोल पाएंगे, interpol क्या है, अभी आ रहे हैं, बिटा उस पर भी आते हैं, commutator के बाद, next assembly में अपन बोलते हैं कि भी construction में brush लिया जाता है, brushes क्या है, brushes आपके current commutation जो process है, उसे की सकते हैं, अगर आपका machine low rating है, low rating machines में आपके sparking level कम है, तो आप पहेंगे low rating में, हम अक्सर low rating के बात करें, तो low rating में अक्सर हम किसको यूज़ करते हैं, हम copper के brush यूज़ करते हैं, copper brushes क्योंकि इनका resistance क्या होता है, यह basically low resistance होते हैं, इसलिए इन्हें इस्तेमाल कर लिया जाता हैं, लेकिन machine की जैसे-जैसे rating बढ़ता है, और high rating we can use carbon और आप पहेंगे graphite जो है, उसको आप इस्तेमाल करते हैं, जो कि comparatively क्या है, कुछ high resistance होंगे इसके विहाफ पे, brushes को अगर हम कहें, कि basically function क्या है, यह कई बार question पूचा गया है, what are the basically functions of brush, brush के function क्या है, तो brush के functions में जुन-जुन-वाला जी क्या बोल रहे हैं, red नहीं लिखिए, okay, red नहीं लिखना है, ठीक-ठीक-ठीक, okay, done-done-done-done, बिल्कुल यह लिजिए हटा दिये बटा, red नहीं लिखेंगे, okay, चलो, ठीक है, तो कौन से work function इसके बन बात करें, functions of brush में, functions of brush में कई बातें शामिल की काम है, collection from, collection from commutator segment, commutator segment से collect करना, दूसरा आपन कह सकते हैं, यह as a terminal input और output, आप कहेंगे, एक तरह से terminal की तरह भी work करते हैं, एक हम कह सकते हैं, brush जह है, वो एक तरह का lubrication भी provide करता है, आप कहेंगे, it will also provide lubrication, it will also provide lubrication, और बताइगे, और क्या function हो सकता है, collection के बाद, lubrication provide करता है, यह पर function है, एक और point जो अकसर बात करते हैं, वो होता है, sparking आप जानते हैं, it will also reduce, reduce, sparking in commutation, यह commutation में sparking को भी reduce करता है, अगर इसे अपन कहें, commutation में sparking कम करेगा, sparking कम करेगा, यह भी अपन जानते हैं, एक तरह का resistance commutation इसी process को अपन बोलते हैं, अब यह बताएं, मुझे इन में से सबसे important function क्या है, तो आप पहेंगे, the main function regarding this, is there, अगर कभी question आजाएं, कि इन में से सबसे main function कौन साथ याद रखेगा, collection जो है, वही सबसे important function है, कैसी पुरुष का, तो यह तो सब basically, बेटा, current क्या कह रहे हैं, provide flowing current path, ठीक ठीक ठीक, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, यह सब आपके basically constructional property के आपने बात करी, अब हमाँ आते हैं, basically, DC machine के application sense पे कि क्या होगा, कैसे होगा, चलो, segment में आगे बढ़ते हैं आपन, किसके बिहाफ पे, generating principle पे, अब अगर अपन कहें, इसका DC, अगर मैं DC generator के view पे जाऊँ, generating principle के अगर बात करें, तो वो क्या है, बताएं, DC generating principle पे जाएं, तो यह क्या होता है, चलो, बात करते हैं, इससे, क्या होता है, DC generator का view क्या होगा, पढ़दार सर आगे हैं, चले, बिलकुल, like, share कर दीजिए, कोई कमे नहीं आने चाहिए, बात करते हैं, बेरिंग के बारें, बेरिंग के बारें, बिटा, बेरिंग जो होती है, वो आप तीन तरह से, बॉल बेरिंग, बुश बेरिंग और रोलर बेरिंग यूज़ करते हैं अगर, अगर हम बेरिंग की बारें, बेरिंग फ्रिक्शन को रिलीज करने के लिए, कम करने के लिए, यूज़ किया जानाला कंपोनेंट होता है, और कुछ नहीं, डन, चलो, अब हम अगर कहें, DC जनरेटर के व्यू में, तो आप जानते हैं, DC जनरेटिंग प्रिंसिपल प किसी आर्मिचर को, तो किसी मैगनेटिक फिल्ड में रोटर, आर्मिचर के रोटेट करने पर लगातार एक फ्लक्स कट करेगा, और फ्लक्स कटिंग जहां पे हो, वहां पर आप कह सेकने, एक डायनमिकली इंडियूस दियम अफ अपने को मिलने लगेगा, और इस डायनमिक प्रिंसिपल अगर अपने, तो इन शॉट अगर अपन कहें, हम जानते हैं कि किसी भी जनरेटर में, किसी भी जनरेटर में बिसिकली अपने पास अगर मैगनेटिक फिल्ड की बात करूं, तो आप खेंगे, नौर्थ और साहुथ इस तरह से अपने का एक मैगनेटिक पाद है इस armature की इसके axis की बहाब पर रूटेट करा हैं तो इस flux को लगातार क्या करता है इस magnetic flux को लगातार क्या करता है यह हो गया आपका permanent magnet का field और अगर armature भूमेगा तो इस flux को कट करेगा flux cutting की वज़े से armature conductors पर एक EMF establish करेगा तो आगे की assembly जो इसमें होती है उसमें हम कहेंगे armature conductors further किसी commutator पर हैं और commutator segment जो हैं उन पर आगे लगे हैं brushes और उन brushes के through open क्या कर सकते हैं output को collect कर सकते हैं तो आपकेंगे इस तरह से किसी working function में अगर कोई load है तो एक पर अपन कहेंगे इस load को outer orbit पर एक DC load को आपको यहाँ पर DC मिलता हैगा तो इस ACO DC function में अगर हम बात करें तो किस तरह से work कर रहा है बस यही देखना है normally किसी भी generator में input अपना था mechanical उस mechanical input को यह electrical output के तोर पर क्या कर रहा है तो हम कह सकते हैं कि इस machine में जो motion है वो किस तरह का है induced EMF बिल्कुल आप कहेंगे यहाँ पर machine में parades law से एक parades law से एक dynamic induced EMF मिलेगा parades law से एक dynamic induced EMF हमें है यहाँ पर मिलता है dynamic induced EMF की value क्या होगी अगर उसकी बात करें तो dynamic induced EMF जो हमें मिलता है किरती साही कह रहे है वो किस तरह का होगा parades law क्या कहता है एक magnetic field है conductor है किर इस से इससे लिखा जाता है E equals to VBL sin theta से और अगर मैं किसी rotating motion की बात करूँ अगर मैं किसी rotating motion में बात करूँ तो आप कहेंगे इसी EMF equation को लिखा जाता है E equals to 5 P N Z upon 60 A से clear है यह दो तरह के अपने पास work function मिलेंगे जिसे अपन यहाँ पर बोलता है नॉर्मली किसी भी machine में अगर generating principle है तो एक magnetic field को अगर armature इस तरह से rotate करके अगर armature को rotate करके हम इस flux को cut करें तो इस conductors के 0 पर EMF मिलेगा इस EMF की value जो है वो कैसी होती है आप केंगे AC जिसे commutator segment यह जो commutator segment है यह किस में करेंगे यह DC में convert कर देंगे यह ही अपना generating principle की बात कर रहे है हाँ मुझाफर बिलकुल बढ़ा रहे है अब बस gear लगाने वाले है तो यहाँ पर अपने पास linear और आप केंगे rotating motion में दो तरह की बात आती है EMF equation सबसे बड़ा आपके पास जो question बन सकता है वो किस से बनता है आपको पता है सबसे पहले जो question पूछा आता है वो आप पे EMF equation तो अगर मैं बोलू कि EMF equation क्या है EMF equation of DC generator EMF equation of DC generator DC machine में जो generated EMF है उसे लिखा जाता बेटा E equals to 5PNZ upon 60A इन सब के abbreviation पड़ावट सुने जिए 5 flux per pole, P number of pole, N speed in RPM, Z है number of conductors और आप बिलकुल बिटा वहीं पे हैं बिलकुल बिलकुल वहीं पे हैं वहीं पे हैं पटनाई चले 5PNZ60S में अपने पास जो components हमकिए अगर बात करें तो यह number of poles के वहाँ एक equation लिखने का तरीका यह होता है दूसरा अगर मैं इसे convert करूँ तो आप देख पारें N by 60 के बिहाब पे यहीं relation अपने पास आएगा यहाँ पे N by 60 हो गया है RPS में और इसी formula को एक और तरीके से भी आप जानते हैं यह होता है यह तीसरा अपना equation इनको अपन collectively के ए की रूप मे लिखते हैं तो यह equation आता इक्वल्स टू के ए फाई ओमेगा इन यह अपना तीसरा इम आफ एक्वेशन अपन कह सकते हैं तो यह तीनों ही अपने को याद होने चाहिए यह तीनों ही अपने को याद होने चाहिए आप देख पा रहें यहाँ पे एन जो है वो किसके अंदर है capital N अगर मैंने कहा है तो किसमे है यह होगे आपने पास revolution per minute में यानि एन है आपके पास rpm में small n की बात करूँगा तो यह है आपके पास rps में और अगर मैं बात करूँ को में गया इनकी तो यह अपने पास से किसमें आप बोलेंगे किसके अंदर हो गया radian per second के अंदर तो यह तीनों में ही अपने पास एक yam of equation है और इन सब से अपने को पता चल रहा है पवन कुमार सिंग्ग क्या कह रहे बेटा एवरेज फ्लक्स पोर ओके पवन कुमार सिंग लड्डू मिलेगा क्या बिहारी बाबु क्या बोलने बेटा हम लोगों किसे के टाइम पर नहीं आया पटना चले कोई नहीं पड़ लीजे आप लोगों को हमेशा मैंने online offline जब भी कोई डाउट है उसके लिए आप अविलिबल है चले कोई नहीं आपके selection में हमेशा मेरा अपनी तरफ से पूरा contribution देने की कोशिश करूंगा कोई भी डा आउट होता आप पूछ लिया करो उसके लिए तैयार खड़ें चलिए देखे बटा आगे बढ़ते हैं आगे देखते हैं फड़ा बट से आजए इस फंक्शन पर एक और चीज याद रखें कि जो EMF होता है इस पर बहुत बार आपको question मिलेगा कि जो EMF है वो किसके proportion होता ह is directly proportional to 5 into n बहुत से question तो आपके इस formula पर आपको मिल जाएंगे जितने भी numericals है मैं आपको selection series में important questions सारे करा चुका हूँ वहाँ से device कर सकते हैं basic theory को अपन लेते वे चलते हैं विल्कुल नितिन बिटा विल्कुल जल्दी ही आते हैं यह class attend करें next अगर आपन कहें EMF equation के बाद हाँ जी EMF equation वेगर कोई question है तो यहां से अपन relate कर सकते हैं अब हम आते हैं generator के different types पे that is types of आप कहेंगे DC generator types of DC generator में बताएए किस base पे अपन इसको differentiate करते हैं किस base पे अपन डिफ्रेंश करते हैं हाँ दीन दियाल विल्कुल वेटा लाइव आगे हैं आपके सकते हैं on the basis of excitation पहला classification यहां पर होता है जिसमें हम कह सकते हैं यह सबसे पहले आपन कहेंगे this is simply separately excited इसके बाद अगर मैं बात करूं तो आप कहेंगे यहां पर होता है आपक अपन कहते हैं किस basis में on the basis of on the basis of excitation अगर separately excited है तो इसमें हमेशा आप बोलेंगे residual magnetism यहां पर present नहीं होता है not present नहीं होता है या आप कह सकते हैं इतना capable नहीं कि flux पर धबलब कर सकते हैं यह present नहीं होता है जबकि यहां पर necessarily अपन कहेंगे आप कहेंगे necessarily यह requirement है कि residual magnetism होना चाहिए आप में it should be it should be present और साथ में proper आप कहेंगे proper polarity का होना चाहिए proper polarity का होना चाहिए यह basic requirement है अगर नहीं है तो फिर आप कहेंगे fulfill नहीं करेगा separately excited का कोई और classification आगे नहीं होता है बस यहीं है इसमें बोलते हैं कि machine का यह एक armature कर देते हैं separately जबकि जो armature circuit है generator का उसे अपन किसी इस फर्दर इदर लोड पर connect करते हैं तो यह बिल्कुल separate पर है self excited जो है self excited जो है इसको further classify किया जा सकता है आप जानते हैं एक तो होता है अपने पास shunt then आपन बात करते हैं किसकी series और फिर आपन कह सकते हैं किसकी compound generator shunt series और compound ठीक good news देंगे विल्कुल विल्कुल बहुत बहुत अच्छे camera ठीक कीजिए क्या हुआ बेटा camera में क्या issue है फटाफट से बताईए कृष्णा हां बोलिए ब्रणाम खुश रहिए प्रॉब्लम आ रही है यह video अटक रहा है 0.1 सेकंड क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या में कोई इश्यू बेटा ठीक है सब बताईए फटाफट से shunt series and compound self excited बिल्कुल बिल्कुल ठीक है ओके कोई इश्यू नहीं है related to camera चलने दीजिए चलो एक बार बेटा चेक कर लिजे अपने प्रिकाशन शंट series compound में अपन शंट series का कोई classification नहीं करते हैं लेकिन हमें पता है कि compound generator को फिर से अपन बाढ़ सकते हैं फर्दर compound को फिर से classify कर सकते हैं आप सब ने पढ़ा है इसको मैं क्यों short में इसको दे रहा हूं compound जो होता है उसे पन कहते हैं या तो होगा आप पहेंगे cumulative compound या फिर होगा आपके पास differential compound cumulative compound को फिर further classify किया जा सकता है आप जानते हैं इसे फिर से अपन over then flat और under इस तरह से अपने फर्दर classify कर सकते हैं differential का कोई further classification possible नहीं होता है यहाँ पर अपन over flat और under तीनो तरह के type में इसको classify कर सकते हैं एक property base और होता है वो भी अपने को ध्यान रखना है compound generic on the basis of connection हम long shunt और short shunt long shunt और short shunt दो तरह से बाढ़ सकते हैं यह भी आपको idea होगा long shunt and short shunt यह basic एक classification based अपने बनाया कि कौन-कौन से types अपने पास available हैं यह देख लेगे अब question कहां से आता है हम brief में सबकी बात कर लेते हैं देखे शंट series generator की अपने बात की थी किस तरह के हैं compound को cumulative differential इनको basically characteristic पर पूछा जाता है कि कौन किस तरह के characteristic और कैसे relate करेंगे देखे अच्छे से बता दीजिएगा sparking खुल्दीप सिंग क्या पूछने बेटा long and short shunt थोड़ा अच्छे से खुल्दीप longer short shunt पे तो numerical आता बेटा जातर इसमें कुछ और पुछा नहीं जाता numericals जातर question में पूछा गया है चलो कोई बात नहीं फिर भी देख लेते हैं separately excited में हम कहेंगे यहाँ पर इसी को यहीं relate कर देते है separately excited को अगर बता हूँ मुझे कहां पर use करते हैं पड़ापट से बताए separately excited कहां पर prefer किया जाता है separately excited कहां पर prefer किया जाता अंसर बता है application अगर पूछा जाए कहां प्रिफर करेंगे किन application में हम separately को इस्तमाल करते हैं बोलो पड़ापट से अंसर करें separately कहां यूज किया जाएगा बिल्कुल सही कह रहे है high current और supplying DC motor lab application बिल्कुल ठीक बिड़ा आप कहते हैं इसमें एक खास बात है वो यह है कि जो यहाँ पर armature current है वही सीधा अपन किसी load को terminate कर सकते हैं जो यहाँ पर load आपका है आप कहेंगे एक तो ही आता है कि इसे हम use कर सकते हैं हाई current application में और दूसरा अपन इसे कहते हैं इसे हम इस्तमाल करते हैं lab application में इन दोनों जगों को lab application की तरह हैं इसे बेसिकली हम electroplating और electroplating और जितने भी metal purification process उनमें अपन काम में लेते हैं electroplating और numerical भी हो सेम तो करा दिए numerical मैंने करा रखें बेटा सारे के सारे बिल्कुल उसक्राइब हैं हाँ separately wide new nerd system में separate excitation को prefer किया गया है अब बचे जो जनेटर से इनके अपन थोड़ा सा summarize कर लेते हैं फटा-फट से कि क्या होता है देखो अगर मैं बात करूँ separately के बाद अगर हम कहें shunt अगर हम बात करें कि पटा-फट से इनके application बता दीजिए मुझे shunt generator जो होता है इसका जो basic orientation हो कुछ इस तरह से दिखाते है आपको पता है armature circuit generator में armature circuit इसके साथ यह लगेगा अपना shunt filled winding और यहाँ पर अपन कह सकते हैं जो भी आपका output load है उस भी हाफ पे तो shunt generator में EMF जो है उसके corresponding series generator में पर अपने पास होगा field winding यह आपका armature circuit और इस तरह से आपकी output load characteristic तो अगर अपन इन दोनों generator को थोड़ा सा revive परें तो आपके सामने कुछ points होते थे properties based पर में उनको compare कर रहा हूं कौन कौन सी properties और कहां पर application है property based पर जानते है shunt को किस पर start करते है याद है कि नहीं है always started at shunt क क्या कहा था shunt generator जो होता है उसमें बोला गया है कि इसकी property है no load starting की इसे हमेशा no load पर क्या करते है अपन स्टार्ट करते हैं जबकि इसमें बोला जाता है हमेशा इसे हम स्टार्ट करते है always आप हैंगे always at load condition अगर load नहीं होगा तो यह फिल्ड एक्साइट ही नहीं कर पाएगा दूसरा अपने पास यहां property बेस पर होता था कि हमेशा constant आप हैंगे यह basically constant terminal voltage जो है वह as output के तौर पर देता है जबकि इधर ऐसा नहीं है constant terminal voltage और बहुत small variation है तो एक तरह से it has good it has good voltage regulation यह भी कहा गया इसके लिए लेकिन सीरीज में ऐसा कुछ नहीं होता है यह basically related to poor voltage regulation की बेश पर काम करता है क्योंकि यहां पर बहुत जल्दी घटता है इसी वज़े से इसके जो application है शंट के जो application है उनमें एक्सर पर कहते हैं इसे हम battery इसे हम battery charger या फिर आप कहेंगे power supply या फिर power supply इन सब जगह पर काम में लेते हैं जबकि series generator में हम अक्सर कहते हैं इसे कहाँ पर यूज किया आता है इसे इसे हम यूज करते हैं as booster इसे हम यूज करते हैं as booster in lines यह दोनों के basic application है कि इसको booster application में और यहाँ पर इसे battery के basic weapon काम लेते हैं अगर मैं equation sense पे कहूं तो आपको सबको पता ही है वैसे normally अपन standard equation की बात कर लेते हैं कि अगर यहाँ पर develop होगा तो क्या होगा E और इसके terminal पे क्या मिलता है V terminal voltage अगर यहा अपन हमेशा ही अपन कहेंगे load पर ही start होता है इसके लिए circuit है equation क्या होता था यहाँ पर E develop कर रहा है तो यह B की standard equation आप कह सकते है winding resistance RA this is RSE यहाँ पर भी winding resistance RA और यह होगा RSH अगर लिखें basic equation की बात करें तो दोनों में एक चीज़ का compare अपन कर पाएंगे क्या basic standard equation थी देख देजे shunt generator में और series generator में जो equation में difference था वो यह है shunt की जब equation की बात आती है तो अपने इसके लिए कहते हैं इसमें हमेशा होगा E equals to V plus आप कहेंगे I A RA plus brush drop plus brush drop यह अपने पास voltage equation है जबकि अगर मैं series की बात करूंगा तो इसमें हमेशा आपन कहेंगे E equals to V plus अब दोनों series में ह आपने का this is I A RA plus RSE plus आप कहें सकते हैं क्या होगा brush drop plus brush drop यहां पे लिया जाएगा तो basically कोई current output के case में नहीं है normally standard voltage equation यह लिखे जा सकते हैं दोनों के बेस पे अब दोनों voltages में booster की तरह अपने use करते हैं बिल्कुल ठीक कर रहे हैं as a exciter भी shunt generator को as an exciter आप कह सकते हैं as exciter भी use किसमें synchronous machine में in synchronous generator अपने कह सकते हैं इसे हम as a exciter भी इस्तमाल करते हैं basic दोनों के जो application है उस पे यह difference आप कहेंगे इन में होगा shunter series के अंदर अब अगर पन कहें अब अगर पन कहें कि दोनों में जो differences हैं इनके application sense पर इनके बाद अगर बोला जाए कि किसका regulation बहते रहे तो यह कुशन याद करिएगा बहुत बार कुछ आजाता है कि इसका voltage regulation इससे क्या होता है कुछ खराब होता है series का constant terminal voltage कौन प्रोवाइड कर सकता ह है आपके शन्ट प्रोवाइड कर सकता है किस तरह के application में इनको इस्तिमाल किया आता है यह भी अपने को यहाँ पर ध्यान रखना है आगे बढ़ते है next topic पर अब आता है compound generator गरपन कहें तो compounding जो है compound generator में हमारे पास है वही long shunt और आप जानते हैं short shunt इन पर आते है numerical जो कि मैं आपको पहले करा चुक रहा हूँ selection series में long shunt और short shunt में connection based का अंतर है long shunt अगर होगा तो आप कहेंगे armature circuit जो है उसके साथ series में है series field winding यह होगे अपने पास armature generator का armature और यह अपने पास shunt field winding इस तरह से अपने connect करते हैं और further आगे हम कहेंगे एक circuit पर अगर load आ जाए ठीक है इसकी question लिखना अपन सिखते हैं और short shunt अगो लगा तो यही distance आप कह सकते हैं इन short armature circuit के साथ लगाया जाता है इसमें अपन कहेंगे connect करते हैं armature circuit को यहाँ पर connect करेंगे जनेटर में और यह अपने पास आगया shunt field winding और यहाँ पर अपन connect करते हैं इसके बहाव पर लोग अब इन दोनों में जो फरक है वो किस बहाव पर हो समझ लेजे फरक होता है क्यों नेकी equation का उसके बहाव पर अपन फरक कर पाएंगे दोनों में फरक यह है कि यहाँ पर यह दोनों current common है armature current और आप कहेंगे series field current सेम है जबकि load और यह equal नहीं है this is il and this is आप कह सकते है ish this is ish यहाँ पर मैं बात करूँ तो आप कह सकते हैं इसमें आपके बास series field current और load current जो होता है वो सेम है बाखी का आपका separate होगा ish तो यह standard equations अपने को कई बार पूछी आती है आचुका एक question selection series कहा हुई है sir अमन उसमें मैंने question करवा रखें हम उसमें question करवा रखें आप चेक कर सकते हैं वहां से network problem screenshot लेना है बड़ा पूरा का पूरा आपको मिल जाएगा हाँ पूरा का पूरा पीडिएफ मिल जाएगा attention free रही है को बड़े हांगे ओके इन शंट और लॉंग शंट और शॉर्ट शंट में जो फरक है वो कई बार इस line का करता है तो equation कैसे लिखते हैं उसको थोड़ा सा देख लेते हैं जहां पर गड़बड अपने से होती है तो आप गहेंगे यहां पर अगर मैं बोलूँ कि यहां पर EMF है और this is terminal voltage तो मेरे पास इधर जो भी equation लिखूंगा तो E और V में तो कोई खास नहीं है वो सेम ही आता है this is E equal to V plus यहां पर common हो जाएगा आईए और यह होगा RA plus RSE plus brush drop जिसके अलिए हम अक्सर V भी लिखते हैं जबकि इस तरफ फरक क्या होगा इस बार E और V में फरक है वेट drop एक तो voltage equation में फरक है दूसरा आप हम कह सकते हैं इधर जो है हमेशा V equal to VSH होता है यहां पर जो VSH और V के बराबर है जबकि इस बार ऐसा नहीं है इस एक equation का फरक भी अक्सर पूछा जाता है यह वाला question कई बार आपके paper आपको मिलेगा VSH वाला इधर हम कहेंगे कि जो shunt winding ह उसके across जो voltage है वो है VSH जो की V के बराबर है VSH is always equivalent to V जबकि इस बार ऐसा नहीं होगा इधर हम कह सकते हैं VSH जो है वो बराबर नहीं होगा this is simply VSH जो है वो क्या होगा VSH minus this drop equal to V VSH जो है वो V plus ISE V plus आप कह सकते हैं ISE RSE के बराबर होगा ISE RSE के बराबर होगा यहां पर equation होती ठीक बिल्कुल PDF मिल जाएगा निशन रहिए PDF मिल जाएगा PDF सर जरूरी है हाँ आकाश बिल्कुल PDF मिल जाएगा निशन रहिए और कोई भी doubt हो कोई भी notes है तो आप मुझे message कर सकते हूं बता दूंग ठीक है यह अपने पास longer short के बिहाफ पे difference होता है एक difference जो अपन जानते ह अपन डिफरेंशिल और क्युमिलेटिव की बात करेंगे ठीक है वी प्लस आएसे यह जाए बिल्कुल वी प्लस आएसे यह जाए देखें नेक्स जो आता है वह आता है इंपॉर्टन टॉपिक अपने पास characteristic characteristic of DC generator, characteristic of DC generator, कौन-कौन से characteristic यहाँ पर होता है बताओ generator में, generator की जो different characteristics उसमें सबसे पहला आपने पास आता है that is OCC, open circuit characteristic इसके बाद आपन बात करतें कौन सा आता है that is internal, internal characteristic और तीसरा इसमें आता है that is external characteristic, that is external characteristic, मैं इन सब generator के characteristic को के एक ही, सर ज्यादा तर कौन यूज कर, सर पीडियोफ, पीडियोफ चाहिए, हाँ हाँ बेटा दे दे देंगे, पीडियोफ हो जाएगा, चले देखे आप तो OCC internal external की बात करें, तीनों तरह के characteristic कौन, किस-किस के बीच का relation है, फटा फट से बता दीजिए मजे, किसके बीच का relation है, OCC जो होता है, वो एक तरह का no load characteristic है, मैं shortman के सामने लिख रहा हूँ, सारे, हाँ, OCC जो है, वो एक तरह का कौन सा है, आपके एक तरह से no load characteristic है, ये कहा जाता है इसे, और पता ये, no load characteristic क्या लावा, इसे हम बोलते हैं, ये एक तरह से magnetizing characteristic भी क्यालाता है, इसके लावा अगर मैं कहूं, तो OCC magnetizing के लावा क्या है, ये एक तरह का constant, constant speed characteristic भी क्यालाता है, और किसके बीच का graph है, सबसे importantly, आप हेंगे, it is the graph between, आप हेंगे, graph between E and IF, field excitation और EMF के बीच का, short मैं अपन कह सकते हैं, चार पॉइंट, अगर हम internal की बात करें, तो internal characteristic किसके बीच का graph है, E and Ia, और external characteristic जो है, आपका terminal voltage, और आप कहेंगे, load current, ये तीन तरह के अपने point है, जो directly पुछे आते हैं, सर, class, कब तक चलेगी, दिलिप सिंग, बेटा class, काफी late तक, 12 विस तक, तो कम से कम मान के चलो, आप, चलते चलो, आप साथ साथ, पूरा का पूरा revise करना है, आपका video रुक रहा है, सर, point one second, एक बार बेटा चेक कर लिजे, हाँ, विलकुल, एक बार अपने connections, चेक कर लिजे चलो, अब अगर OCC की बात करें, magnetizing की बात करें, यह सभी के लिए common ही होता है, मैं OCC यहीं पर बना जेता हूं, simply, open circuit characteristic जो है, वो कहां से निकल के आता है, E equals तो आपको बता है, 5 P N Z upon 60 A था, यहां से अपन कह सकते हैं, अगर सारे parameter constant कर दूं, तो E proportional किसके हो जाएगा, 5 into N के और अगर मैं constant speed पर बना दूं, तो क्या हो जाएगा, E proportional किसके? 5 के, और हम यह भी जानते है, 5 किसके proportion होता है, IF के, तो अगर इन दोनों को एक साथ लिखें तो आप बोल पाएंगे, EMF is directly proportional to IF, यह अपने पास एक basic relation आगया, तो EMF का field excitation के साथ जो graph है, उसे अपन open circuit characteristic कहते ह और mostly एक तरह का magnetizing graph है, जिस तरह से किसी भी coil में current rise करता, OC base पर अपन कह सकते हैं, यह तरह का internal OCC अपना होता है, magnetizing characteristic किसी भी generator के लिए common से ही होते हैं, बस एक starting point का difference है, कैसे? आप यहाँ पर देखे, starting point का difference किस तरह से कह सकते हैं, जब भी हम OCC बनाते हैं, तो आप कहेंगे starting point का difference इस तरह से दिखाएंगे, कि अगर E है और IF है, तो अगर अपन graph को 0 से start करें, origin से, तब तो यह इस तरह के saturation characteristic पर जाएगा, यह अपने पास है किसके लिए, जो separately होते हैं उनमें, और अगर self excited है, तो यह यहीं से, ऊपर से शुरू हो जाएगा, और इसकी बात जाएग और अगर यह graph P, A, B, C है, तो अगर मैं O, A, B, C की बात कर रहा हूँ, अगर मैं वहाँ पे कहूं कि graph जो है, वह आपका O, A, B, C है और P, A, B, C है, तो O, A, B, C तो किसके लिए हो जाएगा, separately excited के लिए, और अगर मैं कहूं P, A, B, C किसके लिए हो जाएगा, आप कहेंगे self excited के लिए, यह दोनों में basic difference होता वेटा, इस characteristic में, किक है, इसके बीच का graph है, इसको यहाँ से अपन देख सकते है, residual की कम, सही चल रहा है, continue, okay, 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 चलो done, देखो, topic छोड़ नहीं सकते हैं, को भी और साथ-साथ करते चली, अपने आपको कि आज हमें किवल DC और यही दोनों करने, तो सारी चीज़े मैं सोचता हूँ, कि करके revise करते वेचले आगे, in short, सब के बारे में थोड़ा-थोड़ा पन revise करते वेचले, ठीक है, clear, चलो, अब अगर मैं बात करूँ, internal, external के, तो यह क्या होते हैं, basically बताइए, internal, external, characteristic के अगर बात करें, अगर हम कहीं, internal और external पे, किसी भी graph में, तो यह characteristic के sense पे जाते हैं, हम एक साथ नहीं बना पाएंगे, तो अपर उसको show कर देते हैं, किसी generator के regarding किस प्रकार के होगे, अगर हमेरे पास है, internal और external, separately का, self का, इन सब को अगर draw करें, तो एक तरह से आप बोलते हैं, कि internal और external को बनाने के लिए, हम load characteristic के समझेगा, इन सब के एक साथ अपन graph characteristic में बनाने वाले हैं, देखो, OCC तो अपने दिखा दिया, अगर हम यह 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 terminal voltage को, हम यह load के साथ अगर plot करें, तो आप हैंगे, separately excited जो होता है, हाँ, बिल्कुल, separately excited जो होता है, उसके अगर बात करेंगे, तो no load पर, उसे start कर सकते हैं तो maximum voltage पर चला यागा, और उसके बाद उसके graph जो है, वो इस baseline पर अगर बनाएं, तो separately, shunt, series, compound, इन सब के बात करें, over, under, flat, जिनके अपन तीन चनल, compound generator को देख लिजे, compound generator जो होता है, compound generator जो होता है, उसमें हम कहेंगे, दो property अपने पास है, एक अपने पास आता है, कौन सा cumulative, cumulative compound, और दूसरा इसमें निकल क्या आता है, that is differential, तो दोनों में एक खास फरक है, cumulative compound में अपने पास तीन characters तीन, over, flat, under, इसमें तीनों आपने बोले थे, कि एक होता है, कौन सा, over compound, दूसरा होता है, आप कहते है, flat compound, तीसरा होता है, अपने पास, under compound, लेकिन differential तो एक यह प् का, कोई reason बजा सकता है, क्यों ऐसा होता है, load increase करने के साथ, terminal voltage बहुत fast decrease क्यों करता है, कारण इसका यह है, load increment के साथ, terminal voltage का बहुत fast decrease करना, because यहाँ पर 5 equals to 5SH minus 5SH होता है, यहाँ पर compounding जह वो opposite होती है, तो total flux को reduce कर देगा, तो total को reduce कर देगा, then, ऐसे ही यहाँ हूँ, है वेटा, thank you, चलिए, पढ़ते ही अगर आपको को समझ में आता है, तो, अब इन तीनों के अगर बात करें, तो यहाँ पर इन तीनों में ही compounding कैसी additive है, so 5 equals to 5SH plus 5SH, यहाँ पर तीनों में फरक क्या है, over जो है, उसमें क्या करेगा, load के साथ increase, flat जो है, उसमें क्या रहेगा आप कहेंगे, यहाँ पर maintain करता है, constant, और under जो है, उसमें क्या करेगा, आप कह सकते हैं, इसमें करता है decrease, तो तीन तरह के characteristic के अपने load के साथ, जिनको अपनिया शो करें, एक एक करके सभी को देखिए, अगर हम plot करें, one by one, अगर हम plot करें, one by one, तो ऐसा बोल सकते हैं, कि वह इसके characteristic कुछ इस तरह से shuffle करेंगे, graph देखेंगे बटा, किस तरह से shuffle करेंगे, अगर हमारे पास है over compound, तो हमेशा no load पर v equal to e, maximum value पर उसके बाद graph इस तरह उपर की तरह price करता है, आगे फिर से decrease करेगा, अगर flat है, तो आप कहते हैं graph जो है, basically इस तरह आते हैं, अगर under compound है, त तीन graph तो यह अपने पास हमेशा होते हैं, अगर मैं कहूं, shunt series compounding पर हैं, और series generator तो series बिल्कुल सबसे अलग है, यहाँ से, आप कहा सकते हैं, उसकी rising characteristic है, तो यह series है, then further अगर मैं कहूं, यह तो होगे over, flat, under, यह है series generator जो load के साथ अपना terminal voltage बढ़ाता है, rising characteristic में, और अगर म बचे अपने पास separately और shunt, तो separately हमेशा इससे ऊपर ही रहेगा, shunt basically कुछ dominating nature पर reduce कर जाता है, तो यहाँ पर दो graph अपने पास ऐसे मिलते हैं, अगर याद हो, आप सब को तो इनके answer क्या थे, यह है अपने पास, that is over compound, यह है flat compound, यह होता था under compound, इसे अपन कहते थे, this is for series, यह यहाँ पर अगर आगे बात करूँ, तो इसमें कौन होगा, separately, यह कौन होगा, आपने का shunt, और last वाला जो है, यह किसके लिए होगा, अजी, यह किसके लिए, differential compound, यह आपके सारे के सारे characteristic है, एक ही plot पर, हाँ, बिल्कुल, सब से नीचे कौन आएगा, differential आएगा, यह अपने characteristic है, यह अपने characteristic है, जो अपने एक ही plot में, यहाँ पर सब साथ में, बना सकते हैं, दो point और अपन यहाँ देखते थी, आद करो, critical resistance के विहाँ पर, हाँ, बहुत depth में नहीं जा सकते हैं, revise नहीं कर पाएंगे, एक एक point को, इसलिए अपन थोड़ा सा, थोड़ा सा, फास चल अगर हम बोलें, कि किसके characteristic rising, अगर आपसे कोई पूछे, कि भई, दो तरह के अपने पास characteristic होते हैं यहाँ पर, अगर कोई कहे rising, rising किसके हैं, और अगर कोई कहता है, dropping किसके हैं, तो rising वो हैं, जिन में load increase करने के साथ, आपका terminal voltage बढ़ जाए, और अगर dropping की बात करता है, तो आपेंगे, वो हैं, जिन में load increase करने के साथ, terminal voltage घट जाए, दो तरह के difference है, हाँ, कैसे पूछेगा question, question बेटा यहाँ आता है, चंदन इस पे question कैसा आता है, आपको एक graph देके, यहाँ पर बोलता है, कोई भी 4-5 point देके कहेगा, match the following, यानि आपको बोलेगा, यहाँ पर खाल flat, under, separately, हाँ, इसमें क्या दिकत, separately हमेशा उपर रहता है, separately हमेशा उपर रहता है, series rising है, rising जो है, वो किसके होते हैं, over के और series किन के, हम, वो दे प्रकाश का कह रहे हैं बटा, buffering हो रहा है, series के हमेशा rising होते हैं, क्योंकि वो load के साथ अपने terminal voltage increase करता है, ठीक है, चले, कौन सा किसके बहाफ पे, initially सबसे अच्छा है, और कौन सा किस तरह का characteristic है, चलो, आगे बढ़ते हैं, loss पर, next point लेते हैं, generator के लिए, that is, loss and efficiency, loss and efficiency, loss and efficiency के बहाफ पे, कौन-कौन से losses किसी मशीन में होंगे, बताइए, cumulative कहा है, cumulative के तीन पार्ट बेटा, आप अले question की बात करें, अच्छा, अच्छा, वो, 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 वी आई characteristic का होता है, वो आई भी और वी आई characteristic की बात करता है, वो classes पर पढ़ा है, बेटा अपने, चलो, losses अगर मैं कहूं, तो किसी भी machine में, अगर rotating है, तो there are three types of loss, बिल्कुल, variable fix नहीं, बेटा, loss अगर अपन loss अगर अपन कहें, तो losses जो है basically किसी भी DC machine में अपने पास, तीन category में है, एक आप जानते हैं कौन से, या copper loss, then further अगर अपन कहें, तो आप पहेंगे iron loss या magnetic losses, और तीस आपन कहसे तने हाँ पे, एक तरह से जो आपके mechanical loss होते हैं, इन तीनों का perception, एक तरह से percentage आपको याद हो copper loss हो एक तरह से कौन से हैं, आपके ही जो winding में होने वाले I square R loss है, iron losses जो हैं जो एक तरह से machine के magnetic या फिर आप कह सकते हैं, core losses के भी हाफ पे बोले जाते हैं, और mechanical जो हैं वो आप कह सकते हैं एक तरह से, rotational या फिर इनको friction loss कहते हैं, rotational या फिर इनको friction loss कहा जाता है, done, अब I square R magnetic या friction, इनका percentage भी कई बार पुछा गया है, video problem आ रहा है, data problem, बिल्कुल, यह variable, variable, iron और mechanical, अब copper losses का percentage, यह यहां से objective question आता है, याद रखेगा, तिनों पे, यह जो हैं, वो हमेशा कितने होते हैं, 30 से 40%, आप गया से किन का perception होता है, 30% to 40%, 30 से 40%, 30 परसेंट तू, 40% of full load, of, आप पेंगे, full load, losses होते हैं हमेशा, अगर इनकी बात करोते हैं, अपने पास होते हैं, कितने, they are simply 20% to, आप पेंगे, 30% of full load losses, लास्स वालों के लिए कर कहें, तो यह होते हैं, आपके, 10% to 20% of full load losses, यह fraction कई बार पूछ लिए आता है, कि कितना कितना fraction, कहा कहा कितना होगा ठीक है, बैसिकली, यह वाला question आपके, एक बार पूछा गया है, iron losses के perception पे, iron loss का fraction कितना है, किस basis पे लिखा जाता है, losses का perception, mechanically, iron किस पर depend करता है, यह आप transformer के समय बैतर समझ पाएंगे, अब यह अपन सीधे चलते हैं, आगे, efficiency के हम बात कर रहे हैं, आपे, efficiency कैसे लिखें, तो किसी भी machine में, efficiency constant अगर अगर वो लें, तो basically यहाँ पे efficiency कही तरह के, generator के लिखें करें, तो 2-3 section पर बोला जा सकता है, normally, normally अगर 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 कहें, efficiency में, normally अगर efficiency define करें, तो motoring generating mode पर अपन लिखेंगे अभी, बट क्या होता है, efficiency इसको देख लेते हैं, नीटा हवेशा होता है आपके पास, that is, output upon input quantity पर, यह question भी आपके SSE में पूछा गया है, या फिर इसे अपन लिख सकते हैं, क्या, output जेह उसे लिखा जा सकता है, that is, input minus losses, upon आ पर इसे लिखा जा सकता है, that is, output upon output plus, आप कहेंगे losses, तो एक तरह से output upon output plus losses वाले जो formula है, यह सबसे ज़्यादा इस्तमाल कियाता है, अगर आपको percentage में निकालना हो, तो multiply कर दीजे, किस fraction से, 100 से, ठीक है, multiply कर दीजे, इसके fraction से, इंटर्न एक्सिनल के graph कैसे बनेगा, बिल्कुल बताते हैं उसे आलो, अभी बताते हैं, brush loss, बिल्कुल brushes को as a copper losses अपन consider करते हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, brush को as a copper losses अपन consider करेंगे, अब यहाँ पर keywords की तरह कौन-कौन से question पूचेगे हैं, revise करते हैं, यहाँ पर efficiency पे सब fraction क्या होगा, तो मैं कह सकता हूँ, efficiency जो है, उसको कुछ इस तरह से लिखा जाता है, neta equals 2 होता है, output यानि कि V into I, upon output यानि V into I, plus I square R, plus WC, यह आपके WC constant losses, stray loss का fraction है, अब यह जो efficiency fraction है, उसमें वो आपसे दूसरे नमर पे पूछता है कि condition क्या होगी, कि condition of maximum efficiency, condition of maximum efficiency क्या होगा तो condition of maximum efficiency क्या होता बेटा, बोलो, condition of maximum efficiency क्या होगा, आप कह सकते हैं, इस condition पर आप कहते हैं, constant loss जो है, वो किसके बराबर हो जाते हैं, आप बोलेंगे variable loss के बराबर हो जाते हैं, constant losses और variable losses हमेशा क्या होगे, equal होगे, किस पर, condition of maximum पर, constant losses और variable losses हमेशा बराबर हो जाएंगे, और यहां पर जिनको मैं constant लिख रहा हूँ यह WC यह भी तीसरा question पूछा गया WC में कौन कौन है WC में लिया गया है किसको iron plus आप कह सकते है mechanical loss को और इनको combinedly नाम दिया गया है क्या किने कहा जाता है that is stray loss यह भी कई बर question आयता है कि stray losses क्या है बस आप revise करते चलिए जो पढ़ रखा है वहाँ से question जो बनेगा आपन कर जाएंगे बस topic to topic आगे बढ़ते हैं वो देखते हैं क्या है so constant losses variable loss बराबर हो WC जो है वो stray losses कराते है iron plus mechanical इस perception में अपने कोई मिलेगा अब efficiency में अपने कहा था कि जब efficiency लिखते हैं एक block diagram में आपको कुछ relation और बताए थे आपको वो क्या था important point यह हो सकता है कि वही हमेशा efficiency जो है उसमें दो तीन तरह के perception थे एक generator के लिए motor के में इसका mechanical electrical की विहाब पर आप जानते हैं नीटा overall एक होता था यह किसके बराबर होगा याद रखें नीटा mechanical नीटा यह होता है नीटा mechanical efficiency होता है नीटा electrical efficiency इन दोनों के multiplication को यहाँ पर लिखा जाता है अगर अगर कभी पूछा जाए mechanical और electrical दे रखाओ तो दोनों को multiply कर दीजिए overall मिल जाएगा overall efficiency किसके बराबर अगर कोई formula पूछ ले तो याद रखेगा कि नीटा overall होता है machine के लिए mechanical output जो कि है कितना sorry electrical output अगर मैं कहूँ वो कितना है electrical output है V into IL और अगर कोई कहें mechanical कितना है तो आप कहेंगे जो भी आप shaft पर पावर दे रहे हैं VHP into 735.5 अगर इसने overall पुछा तो इसे multiply कर दीजिए 100 से अगर पूछता है mechanical क्या होगा तो mechanical efficiency को लिखा जाता है नीटा mechanical बराबर होता है वेटा इसके mechanical output upon mechanical input तो mechanical output क्या है बोलो mechanical output क्या है generate जो कर जाए that is mechanical developed power E into IA developed by लीचे divide किसे कर देंगे आप कहेंगे भी एचपी into 735.5 वाट अगर ये percentage में है तो multiplied by 100 और अगर पूछे कि electrical efficiency बताईए तो इसके लिए कहते हैं नीटा electrical जो होता है वो बराबर होगा किसके electrical output V into IA upon electrical input E into IA अगर percentage में पूछा इसको भी multiply कर दीजिए 100 से तीन relation अपने पास वहाँ आते हैं जिनके बारे में कई बार question पूछा गया है mechanical electrical और overall efficiency चेक कर लिजिए क्या यही तिन और रिलेशन है अब बताईए क्या यही तिन और रिलेशन पड़े हैं सब ने देख लिए एक पर फड़ाबट से चलो बहुत अच्छे अब बात करते हम आगे next topic पर दो important topic जहांसे question पूछे गए हैं कौन कौन से हैं एक generator और motor के लिए दो सबसे खास और important topic जो क्या आपके है armature reaction और आप कह सकते हैं armature reaction और commutation sir क्या पूछे सब net problem में क्यूटी कह रहे हैं net का क्या issue बेटा चेक करिए एक में पानी पी लेते हैं थोड़ा सा हाँ armature reaction और commutation की बात करेंगे बिलकुल यह पावर फ्लो ही मैंने बताया था भी पावर फ्लो में हमारे पास mechanical पावर है वो electrically क्या करता है intermittent power में आता है और फिर आगे ट्रांस्पिट कर जाता है उसमें यही तो अपना पावर फ्लो है अगर हम बात करें पावर फ्लो की तो यह पावर फ्लो बेटा यह था आपके पास developed क्या होता है mechanical यानि आपके पास BHP आपके पास एक तरह से BHP में क्या है into IL यानि electrical output इस तरह से पावर फ्लो होता है इसी इसी जैंस पे पने लिया है बिल्कुल 735.5 अमन दोनों ले सकते हैं बेटा 1HP के लिए दोनों रिलेशन करेक्ट है है 735.5 भी ले सकते हो और 746 भी ले सकते हो दोनों ही करेक्ट हूंगे एक matrix standard है और एक आपका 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 से अगला important topic that is armature reaction देखेंगे दान से क्या होता है यह भी आर्मिचर आर्मिचर रिएक्षिन क्या है आर्मिचर रिएक्षिन कैसे करते हैं हां जी आर्मिचर रिएक्षिन सोड़ा ब्रेक लीजिए गुरुजी तियार आर्मिचर रिएक्षिन की बात करें तो basically armature reaction is the effect of armature flux on main flux जो जहां से question आते हैं हम उनको short point में revise करते वे चलेंगे क्या होता है पटापट से देखते चलें आर्मिचर रिएक्षिन basically आप कह सकते हैं एक तरह से effect है क्या है आर्मिचर रिएक्षिन is basically the effect आप कहीं एक तरह से effect है किसका it is the effect of effect of phi a मैं short form में ऐसे रिकरा हूँ याद रहें phi a on phi m clear effect of phi a on phi m armature flux का main flux जो filled flux उस पर effect क्या कहलाता है armature reaction कहलाता है ठीक है अच्छा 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 no break time नहीं है ज़र हाँ हाँ बिलकुल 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 तो जब system armature का flux है वो main flux पर अगर act करेगा तो DC machine में specifically armature reaction की यहां पर दो तरह के component अपने को मिलता है आपके यहां पर दो तरह के component यह शो करता है एक component जो है वो कौन सा कहलाता है आप जानते हैं this is simply demagnetizing component और दूसरा अपन जानते हैं यहां पर कौन सा होता है that is cross magnetizing component क्या है अभी बात करते हैं इनकी armature reaction की दो बैसी component है जैसा आपन देख पने demagnetizing और cross magnetizing यह हमेशा dominating होता है इसी की वज़े से जो field आपका reduce कर जाता है वो कौन सा कराता है no sound क्या वो आवाज नहीं हा रहे कम करने के लिए interpol हाँ वो सारी चीज़ अपन बताएंगे बटा सभी ठीक है आ रही है ना हाँ बिल्कुल ठीक है ठीक ठीक डन अब हम कहते हैं armature reaction के दो कम दी magnetizing कर रहास तो क्या आप डी और cross magnetizing की बात कर रहे हैं तो यह basically जो है demagnetizing component जो है वो आपनेंगी जो main flux है उसका जो magnitude है आपनेंगी यह जो है उस main flux के magnitude को magnitude of of 5m जो है उसे क्या करता ह है रिड्यूज करता है उसे रिड्यूज करेगा और अगर अगर अपन cross magnetizing की बात करें तो यह क्या करता है it will distort it will distort the main flux distort the 5m आप कह सकते है resultant flux से उसको distortion लाएगा और यह अपन कह सकते हैं और यह ठीक ठीक done ओके यह main flux में distortion लाएगा और यह आप कह सकते हैं उसके magnitude को कम करेगा collectively अपने इन दोनों को अगर कहें collective लेकर कहें तो armature reaction basically जो है एक तरह का voltage drop होता है यह कह सकते हैं एक तरह का voltage drop है और इस voltage drop की वैसे अपन बोलते हैं finally हमारा terminal voltage कम होता है फिल्ड वीक होता है एक तरह से एक तो बोल सकते हैं कि आपका जो फिल्ड है वो क्या हो जाएगा वीक होगा और साथ में अपन बोल सकते हैं output जो है voltage, output जो voltage है, वो क्या होता है, reduce करेगा, तो दोनों ही एक तरह से drawback है, यह अपने बोल सकते हैं, दोनों ही drawback है, इस वज़े से, दोनों ही drawback है, इस वज़े से आपके लिए fruitful नहीं है, हमें कैसे भी करके इस effect को क्या करना पड़ता है, reduce करना पड़ता है, आपने गर शिरो armature reaction, कुछ भी नहीं होता है, लेकिन जैसे जैसे at load, हम कहेंगे जैसे जैसे at load, load पे अगर बात करें, तो simply कह सकते हैं कि load के बढ़ने के साथ, आप कहेंगे armature reaction का effect क्या करेगा, बढ़ना शिरू हो जाएगा, यहाँ पर यह इसके corresponding function है, यह इसके साथ लगातार इसको कम करेगा, ठीक, अब अगर अपन कहें, हाँ बिलकुल बिलकुल कह सकते हैं, अब अगर अपन कहें कि फिर क्या है, factor क्या है, होता क्या है, यहाँ पर दो components सबसे ज़्यादा पूछे आता है, वो कौन से होते हैं, बात करने उनकी भी, अजी, GNA और MNA, बताव बढ़न आता, GNA, MNA, यह objective में को कुछन आता है, GNA और MNA के थुरू अपन इस इसको explain कर सकते हैं, MNA, हाँ भी, फटाफट से like और share कर दो, करते हैं generator में de-magnetizing करने में, फटाफट से share कर दीजे, और बाकी लोगों के साथ भी, जो अगर नहीं जोड़ पाए अभी तक, वो भी जोड़ जाए, चली, अब हम बात करेंगे, अब हम बात करेंगे, GNA और MNA क्या, तो मिलाने वाली access है, इनको जो मिलाने वाली अपनी access है, वो क्या कहलाएगी, इनको मिलाने वाली access को अपन कह सकते हैं, यह जो है, इसे अपन बोलते हैं, यह कराता है, अपना magnetic access, इसे तो अपन है magnetic access बोल दिया, इस magnetic access के जो perpendicular है, इसके जो perpendicular access है, इसे हम कहेंगे, इसके हमेशा जो perpendicular bisector होता है, इसे हम क्या नाम देते हैं, यह होता है GNA, और जब machine no load पर है, अगर machine no load पर है, कोई armature reaction नहीं है, तो आप कहेंगे इस direction में अपना resultant flux है, और resultant flux के perpendicular axis पर ही क्या होते हैं, अपने पास brushes होते हैं, तो आप कहेंगे यह brushes अगर यहाँ हैं, तो यही क्या बन जात inside करते हैं, यह अपन बोल सकते हैं, आगे अगर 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 कहें कि फिर MNA move क्यों करता है, उसी इसके अगर बात करें, MNA move क्यों करता है, तो आपन कहेंगे MNA armature reaction के बहाफ पे एक variable axis है, जो की move करेगा, तो जब भी पूछा जाए, तो magnetic neutral axis की ही बात हमेशा की जाती है magnetic neutral axis इसलिए move करता है, आप सिंपली कैसे करें, दोनों के मैं perception साथ साथ लिखते चलता हूँ, तकि बात अपने को समझ में आती रहे, अगर GNA और MNA की बहाफ में मैं बोलू हूँ, तो आप ये बोलेंगे सबसे पहले, वेड़ा GNA की बात कर रहा हूँ, तो GNA की अगर बात fixed axis है वेटा, एक तरह का fixed axis है, कोई armature reaction का फरक इस पर नहीं पढ़ता है, ये cable system की geometry पे, ये machine को आप कह सकते हैं, एक तरह का क्या है ये, एक तरह का perpendicular bisector है, परpendicular bisector है किसका, magnetic axis का, तो हमेशा constant axis होता, fixed है, लेकिन अगर हम बात करेंगे MNA की, तो MNA की जो होता है, उसके variable axis है, depends on, it depends on armature reaction, और armature reaction के साथ सबसे important कि क्या है, किस पर depend करेगा, किस पर रहता है, तो आप कहेंगे, it is perpendicular, it is perpendicular to, perpendicular to 5R, 5R यहां पे कौन है, resultant axis, जो resultant axis है, उसके perpendicular हमेशा हो जाता है, तो resultant axis इस समय कहा थी, magnetic axis पे, तो आप कहेंगे, magnetic axis पर है, तो इसके perpendicular यही जिएन है, अगर armature reaction आएगा, तो इस पर 2-3 तरह के effect को consider करते हैं, आपन बात करते हैं, नॉर्मल यह अपन कहा सकते हैं, कि इस circuit में ही अगर अपन उसीज को सीखें, तो आप कहेंगे, यहां पर हमारे पास एक magnetic neutral axis जो है, वो इसलिए इस पर मिला, क्योंकि अभी इस field के perpendicular axis पर ही लेकिन अगर armature reaction होता, ऐसा समझें, अगर यह अपने पास है main flux, अगर इसको कोई चीज cross magnetize करें, अगर इसको कोई चीज, आप कहेंगे demagnetize करें, तो आप कहेंगे, यह इसके magnitude को reduce करता है, और यह इसकी direction को भी distort करता है, तो आप कहेंगे, resultant flux कहीं इधर shift हो जाएगा, इस property पर, resultant flux के shift होने कि इस property पर अपन कहते हैं, उसके perpendicular आपका MNA भी move कर जाता है, अपन इस तरह की एक line बना के कह सकते हैं, कि अगर system पर आपका armature reaction आए, तो आपका magnetic neutral axis vary कर जाता है, आप कह सकते हैं, this is new MNA, यह new MNA है, और जिस angle से move कर गया, इसे अपन brush shifting angle theta भी बोल देते है So MNA is a variable axis, basically पन कहते हैं, MNA आपका variable axis होता है, यह कहा जा सकता है, ठीक है? difference between an area of the code codes and lead course Okay बड़ा शेरी, this is all about electrical machine, you can ask about the electrical machine on this platform, okay? चले, यह हमने GNA और magnetic neutral axis का perception नहीं देखा कि किस तरह के हैं और कैसे vary करते हैं, अब अगर मैं बात करूँ, basically armature reaction की, उसको अपन देखेंगे, कि armature reaction का consider कैसे किया आता है, development क्या कहता है, क्यों armature reaction होगा और कैसे अपने इसे explain का सकते हैं, तो याद रखेगा हमेशा एक तरह से drawback की भी अगर बात करें, अगर हम कहें drawback की भी अगर बात करें, तो कौन बन से, क्या क्या disadvantage है, basically armature reaction में होता क्या, क्या disadvantage उसको समझेगा? हाँ, बिल्कुल अलग बनता है, आकाश इसका, इसमें current की direction, देखो, अगर मैं कहूँ, direction shift कैसे करेंगा, उसको अपन समझनेंगे, मने move करके, कैसे shift कर जाता है? अगर मैं कहूँ, इसको कैसे shift करते, इसको अगर समझना है, तो उसके लिए पहले, अपन magnetic neutral और geometric neutral की बात जो करेंगे, तो उसको explain कर देते हैं, किभी एक तो drawback है, और हो कैसे shift कर गया, उन सब बातों को समझने के लिए, हम basically armature reaction का development diagram देखते हैं, इससे अपने को पूरी शी clear आजाए, हाँ वे, देखो, नॉर्थ पूल, आपने कहा, ऐसी तरह से बूला, यह साउथ पूल, समझना है इसको अच्छे से, आपने कहा, यह अपना magnetic neutral, magnetic access है, ठीक, यह हमारे पास एक तरह से हो गया, magnetic access, इस magnetic access पर, perpendicular bisector आपने बूल दिया, यह लिजे, यह perpendicular bisector हो गया, ज initially, जब कोई system पर लोड नहीं है, तो आपने कहा, यह हो गया हमारा MNAB, जब शुरुवात में आपने कहा, जब कोई armature reaction नहीं है, no load पर, अब होता क्या है, main field जो है, उसी की direction में हम कहते हैं, इस तरह एक MMF create करता है, ऐसे, यह कौन है भी, आपने का main flux का FM, main field की direction में जो आप इस तरह एक है cross magnetizing component, इधर मैंने का एक है demagnetizing component, यह दोनों कहां से आ रहे हैं, इन दोनों का moment किसकी वज़े से मिल रहा है, अगर यह पुछा जाए तो आप कहेंगे, इनका जो आपका development है, वो मिल रहा है, इनके किसी basic component की वैसे, जो अपन मान लेते हैं सा, कि यहां कहीं, जो यह create करता है, इसे पन कहते हैं, this is fd, this is fc, और इसका dominant component है, fa का, उसका angle theta होता है, तब अपने पास तीन creation आए, fd, fc, fd, तब इस में से इसको अगर minus कर दूँ, तो यहां से यहां तक हमें क्या मिला, this is fm minus fd, अब fm minus fd और fc एक दूसरे के perpendicular हैं, अगर यह दोनों ए वज़े से हमें यहां पर एक resultant axis मिलेगा, इसा, यह कौन कहलाएगा, आपका fr, तो आप कहते है, resultant flux अगर move कर गया, अगर resultant flux जो आपके इस direction में था, अगर move कर गया, तो उसके corresponding, उसके corresponding, आपका perpendicular axis जो है, वो भी क्या कर जाएगा, move कर जाएगा, तो आपके brushes जो है, वो यहां से shift होंके इस पर आजाते है, तो अगर resultant आपका move कर गया, अगर fr इधर move कर गया, तो आपका जो magnetic neutral axis है, वो भी आप कहते है, shift हो जाता है, किसी angle पर, तो जो moment है, वो किदर change, अब अगर मैं कहूं, यहां पर मैंने जो दिखाया, यह MNA अगर मैं कह रहा हूं कि direction, direction of rotation, और MNA will move opposite, opposite to the, opposite to the DOR, direction of rotation के opposite, अगर direction of rotation में move करे, तो machine का behavior किस की तरह है, आप पहेंगे यह है, generator की तरह है, और अगर direction of rotation के opposite move करे, तो machine का behavior किस की तरह है, बेटा, motor की तरह है, और यह क्यों हुआ, यह आप पहेंगे, यह आप पहेंगे, आप पहेंगे, आप पहेंग पर होगा, इससे question कैसा बनेगा, हाँ भी बताते हैं, पहला question क्या सकता है, कि armature reaction है कैसका effect, यह पूछा, दूसरा वो पूछ सकता है, MNA किदर shift करेगा, this on no load, हाँ, MNA यहाँ पर, यहाँ पर है no load पर, यहाँ no load यहाँ जब आपका armature reaction zero, जैसे हम कहते हैं कि इस flux FM के corresponding, एक FD F से create करता है, तो आप कहते है, resultant जो हो यहाँ पर move कर जाता है, और resultant flux के perpendicular axis का हमेशा कौन होता है, यह चीज, इस लिए पन कहेंगे, इस तरह इसका moment आपका shift हो जाएगा, एक तो यह से आप कह सकते हैं, यही ahead रहेगा, तो generator और behind, वो ahead और behind जो है, उसकी property अपन, interpol में अप पास आया है, ठीक, आगे देखें, इसके बाद आगे बाद हैं, यह तो हो गया, इस से related case, अब अपने को पूछा जाता है, एक सर कि भी drawback क्या है, armature reaction तो चलो ठीक है, क्या disadvantage है, और कैसे overcome करते हैं, disadvantage, disadvantage क्या है, disadvantage of armature reaction क्या है, और कैसे आप इसे reduce कर सकते हैं, method, आपने की methods to reduce, methods to reduce armature reaction, दो चीज़े अपने को देखने, तो disadvantage के एकर मैं बात करूँ, disadvantage के अगर बात करूँ वेटा, तो कौन-कौन से disadvantage अभी अपने देखा, कि एक तो आप कहा सकते हैं कि drop जो है, आप पहेंगे एक तो simple voltage जो drop है, वो आपके increase करते हैं, तो आप पहेंगे एक तरह से, आपका जो regulation है, आपका poor, आप पहेंगे poor voltage regulation यहाँ पर आजाएगा, तीसरा field जो है, आप कहा सकते हैं, field जो है, वो weak होता है, और field weakening की वज़े से, यह एक drawback create करता है, अगर अपन बोले field weak होता है, तो कहीं न कहीं, output voltage भी तो घट रहा है, वो भी इसका एक drawback है, आर्मिचर reaction को कैसे reduce करें, अगर अपन यह कहीं, कहीं न कहीं, यह losses को भी आप कहीं सकत यह aspect भी create करता है, इन सब की बात, computation में sparking जो है, आप कह सकते हैं, sparking जो है, उसको भी क्या करता है, यह सब आपके drawback है, ठीक, इन सब drawback के बाद, अगर हम बोलें, इस तरफ shift करते हैं, कैसे कम कर सकते हैं, methods, तो सबसे पहला method, armitulation को reduction का आता है, आप कहेंगे, हम क्या provide करें brush shifting, सबसे पहला method आता है, that is by brush shifting, by brush shifting, एक तो यह कहा जाएगा, दूसरा अगर मैं method करूँ कि और कैसे provide कर सकते हैं, बताइए, brush shifting के अलावा, आप brush shifting के अलावा यूज़ करते हैं, extra, आप कहते हैं, by providing extra ampure turn, extra ampure turn, इसको मैं in short बताते चलता हूँ, extra ampure turn जो provide करेंगे, उसमें कहा जाता है, हमारे पास दो तरह की case हैं, एक होते बेटा, ATD, demagnetizing, और दूसरे होते, ATC, formula याद है, फटावड़ बताओ, ATD और ATC, demagnetizing ampure turn का formula क्या था, demagnetizing ampure turn, आप एंगे armature reaction के, उस component को reduce कर देगा, जो की वहाँ पर demagnetization create कर रहा है, और cross magnetizing ampure turn, उसके cross magnetizing component को reduce करता है, यहाँ पर demagnetizing का formula होता था, ZI, then theta M upon 360 degree, यहाँ पर theta M क्या है, brush shifting angle, I क्या है, armature current per conductor, Z है number of armature conductors, और अगर अपने इसी को ATC से निकाले तो यह होता है, total ampure turn में से, यानि ZI upon 2P में से, अगर हम minus कर दें किसको, इसी को, that is ATD को, तो अपना formula आ जाएगा, और यह SSA में द value होता है, ZI common ले लिजे, 1 upon 2P minus 3 time upon 360 degree, यहाँ पर अपन कह सकते हैं, इस cancer आजाएगा, ATC से, कि भी क्या होता है, ATD और क्या होता है, ATC, अब यहाँ पर जो important part था, वो क्या armature current क्या है, तो armature current जो है, उसको याद रखेगा, यह जो I है, वो हमेशा, IA upon parallel path के बराब होगा, यहाँ पर poles, और अगर wave winding कितने लेंगे हैं अपन, आप गया सिकना हमेशा दो, यह चीज हमेशा याद रखेगा, ठीक है, हाँ, बिल्कुल, चलिए आगे बढ़ते हैं, यह एक method अपने कहा, अगर brush shifting use करें, extra imputant use करें, इसके लावा और कौन-कौन से method हो सकते हैं, जिन से ह armature reaction को reduce करते हैं, बताइए, drawback पढ़े अपने disadvantage, now methods की बात करें, एक method होगे आपने पास, जिसमें हमने कहा, brush shifting, दूसा method है, extra imputant, now, next one, हाँ, इसके लावर कौन से method हैं, बिल्कुल सही answer दे रहे हैं, बिल्कुल, बिल्कुल सही answer दे रहे हैं, camford pole से use कर सकते हैं, pole punching से कर सकत हैं, compensating winding और interval, बिल्कुल, बहुत सही, बहुत अच्छे, next आपके जो method हैं, जिनको हम use करते हैं, मैं यहाँ पर mention कर देता हूँ, हम इस्तमाल करते हैं, यहाँ पे, सबसे पहले अपन कहेंगे, by using, by using compensating winding, by using compensating winding, compensating winding में compensation प्रोवाइड कर आता है, किसके लिए, अंजी, किसक compensate करता है, compensating winding, cross magnetizing reaction, armature reaction को, आप करते हैं, किसको रिक करता है, आप एंगे, to provide, the compensation against, cross magnetizing effect of armature reaction, जो dominating, और इसका formula कितना होता है, याद करो, कहाँ पर provide करते हैं, इसे, compensating winding को याद करो, इसके लिए, क्या-क्या question पूछे याते हैं, इसे provided करते हैं, कहाँ पर, pole shoe पर, और कैसे प्रोइड करते हैं, series, आप एंगे series with armature, pole super और series with armature winding, clear, और series with armature winding के साथ कैसे, field opposition में, flux, आपका क्या हो जाना चाहिए, opposite, field opposition में प्रोइड करते हैं, तीन point अपने पास पूछे आते हैं, और formula क्या होता था, बोलो compensating, winding उसके ampere turn, ampere turn compensating जो हैं, वो बराबर होते हैं, कितना, कुछ नहीं दिया जाए, तो 70%, 0.7 times of total ampere turn, this is zi upon 2p, इस formula पर direct question आचुका है आपके, तो zi, zi upon 2p, total ampere turns का कितना, आप कह सकते हैं, कितना होगा, यह होगा, zi upon 2p का 0.7, यह formula कई बार पूछे आता, याद रखे, mounted on pole shoe, series with armature, infield opposition, तीन बातें अपने पास है, next अगर मैं कहूँ, अगर इसमें आगे पन कहें, तो compensating winding के बाद, आप कह सकते हैं, और क्या किया जाता है, इसके अलावा, आप बोलेंगे, हम provide कर सकते हैं, by pole camphering, आप कह सकते हैं, by camphering of pole, by camphering of pole, pole camphering क्या होता भी, pole जो है, उसके tip पर, आप कहेंगे, pole जो है, उनमें कुछ इस तरह से, अपन कुछ pole में हम इस तरह से provide करते हैं, इस air gap को, कि pole camphering में हम कहते हैं, जो sides है, sides जो है, pole की, उन पर तो gap ज़्यादा, by camphering of pole में ही कहा जाता है, कि जो भी आपके mid में, आप एंगे mid part पर, और आप एंगे sides पर, दो part, mid पर, medium part पर, और sides पर, mid part पर, आप एंगे gap कम, यहाँ पर अपन air gap कम provide करते हैं, और side जो है, उसमें हम gap बढ़ा देते हैं, ऐसा use करने से, कहीं न कहीं, armature flux का magnitude कम हो जाता है, क्योंकि हम reluctance बढ़ा दे हैं, इसी sequence में एक और method भी होता है, वो भी आपने पढ़ा होगा, वो क्या होता है, by punching, by, by punching of pole core, by punching of pole core, pole core जो है, उसकी punching से अपन कर सकते हैं, punching में basically, हम holes provide करते हैं, holes provide करते हैं, और holes provide करके भी अपन कह सकते हैं, अगर हम core में gap बढ़ा दें, तो कहीं न कहीं armature का flux क्या हो जाएगा, कम, और कहीं न कहीं armature flux को बढ़ा कि अपन किसको reduce कर सकते हैं, armature reaction को reduce कर सकते हैं, ठीक, एक यह method अपने पास है, और last अगर अपन कहें, तो आप कह सकते हैं, by using interpol, by using, आ क्या यहां तक सबको clear है, बोलो फड़ावट से आगे बढ़ जाएं, सबको clear है, बढ़े आगे, चले ओके बेटा, चलो, यह तो armature reaction की बाद हुए, अब हम कहते हैं, next component पे, armature reaction की बाद अगर अपन कहें, तो आपने commutation को भी पढ़ा है, commutation को भी discuss कर लेते हैं commutation क्या process है, आप कह सकते हैं, commutation basically, सबसे important चीज़, it is a current, it is a current reversal process, it is a current reversal process, यह आप कह सकते हैं, दूसरा अगर मैं कहूं, तो यह तरह से current reversal के साथ साथ, इसे अपन यह भी कह सकते हैं, it is a switching process, switching process, through which AC और DC, DC to AC convert किया आता है, अब motor generator के लिए commutation process के दोनों aspect अलग लगें, लेकिन फिर भी अपन कहेंगे, commutation process जो है, basically इसमें आपके पास दो तरह के पार्ट होते हैं, दोनों नाम अगर आपको याद हैं, तो बताओ, एक होता है, एक होता है, आप पहते हैं, good commutation, और दूसरा कौन सा था भई, बताओ poor commutation, याद करो फट अपट से, good commutation और poor commutation में क्या difference है, इसमें अपन कहते हैं, यहाँ पे होती ही sparking, अगर अपन कहें, इसमें क्या कहा जाएगा, no sparking, यह भी पुछा गया paper में, no sparking at brush and commutator, और आपने यह कहलाता है, बेटा, that is spark full, spark full commutation at brush and commutator surface, clear, अब यहाँ पी छोटा सा question यह आता है, यह जो commutation है, चलो switching process इसलिए sparking होती है, लेकिन क्या reason क्या है, कई बार पुछा गया question, reason of sparking, हाँ जी, answer दीजे मुझे, reason behind sparking, दो तरह की category अपन पढ़ते थियाद करो, एक कहलाते हैं इसमें कौन से, mechanical reason, और दूसरा category कौन सा था, बोलो, यह कहलाते हैं आप आपके electrical reason, mechanical और electrical, mechanical reason, electrical reason, क्या difference है दोनों में, mechanical and electrical, क्या difference है दोनों में, mechanical reasons होते हैं, construction specific, और construction specific क्या point थे, अगर हम कहें, mechanically, तो सबसे पहला point, आप बोलेंगे, जो आपके brushes हैं, उनकी surface, non uniform, आप एंगे, uneven, एक तो हो सकता है, uneven surface, जो है, उसकी वज़े से हो जाए, खुर्दरी सतय हो, उसके अलाव आपन बोलेंगे, तो non uniform brush pressure हो जाए, brushes जो है, उनका pressure non uniform हो, आप एंगे non uniform, आप एंगे brush जो है, उसका pressure हो, इसकी वज़े से भी आपका mechanical sparking हो सकता है, यह सब इसके reason है, अगर आपन कहें, brushes में sparking के बीचे, non uniform हो और यह तीसरा holder जो है, उसमें आपका जो vibration होते हैं, आप एंगे विलकुल vibration जो है, उनकी वज़े से sparking होती है, यह सब mechanical engine को अपन construction property से सुदार सकते हैं, लेकिन अगर electrical reason की बात करें, तो क्या होंगे, आप एंगे, simply यहाँ पर पहला reason होता है, voltage induce करना, आप एंगे, voltage, voltage, voltage developed, आप एंगे, developed voltage between, voltage between commutator, commutator segment, इस वज़े से आपके sparking शुरू होता है, दूसरा इसके अलावा, electrical reason होता है, आपका current density जो है, आप एंगे, leading और trailing जो दोनों ब्रुशेज हैं, उन पर आपकी current density का बढ़ जाना, बताइए, क्या differences में आता है, किस end पर अपन current density की बात करते हैं, किस end पर current density की बात करते हैं, आपके बज़ जो trailing edge होता है, उस पर बोला जाता है, कि भई, trailing edge जो है, उसके ओपर आपका J जो है current density, trailing edge पर अगर हम कहें, उस पर आपका current density J का increase कर जाना, ये भी इसके पीछे reason है, इस वज़े से भी आपके sparking जो है, वो increase कर जाती और सबसे importantly, जो सबसे important part कह सकते हैं, आप बोलेंगे इसे कहा जाता है, that is main reason, जो मुख्ये कारण अपन कह सकते हैं, इस parking का, वो क्या है, it is simply the development of, it is simply the development of reactance, development of reactance voltage, का डवलप करना, इसके विज़े सबसे important decision है, इसके वैसे ऐसा होता है, reactance voltage का बनना कहीं न कहीं, reactance voltage का बनना कहीं न कहीं आपके सबसे important decision है, reactance voltage क्या होता है, पहला प्रशन ये बनता है, it is simply the development, ये reactance voltage है, short-circuited जो conductor है जो commutation process में उसमें short-circuited process में current reversal जब होता है तो उसमें जो current reverse करता है उस reversal process में कहीं न कहीं आप कह सकते हैं coil के self-inductance की वैसे एक EMF develop करता है और वो EMF short-circuited coil में के develop करेगा उसकी वज़े से अगर मैं कहूं लगातार वहाँ पर अगर sparking शुरू हो जाए क्योंकि sparking इसलिए हो रहा है क्योंकि short-circuited coil है उसमें induced current flow करेगा और लगातार उसके terminal क्या करेगा अपने short तो आपके सेखते हैं अगर हमें sparking यानि commutation को सुधार ना है sparking को reduce करना है तो कहीं न कहीं सीधे हम पहेंगे इस reactance voltage को commutate करना हमें ज़रू ही है अगर इसे commutate कर दिया अगर इसे commutate कर दिया तो आपका compensation इसी बहाँ पे हो जाएगा तो normally अपने पास सबसे important यही आता है कि commutation जो है उसको कैसे improve करें methods जो होते हैं आप कहसकते commutation वे sparking है ठीक है सब physical process भी अपन पढ़ते हैं उसमें भी यह चीज देखा जाता है इन सब के विहाफ पे ही मिलेगा तो commutation में जो questions पूछे जा सकते हैं commutation में अगर अगर अपन कहें तो जो questions पूछे जा सकते हैं वो आपके इसी प्रॉसेस हैं फिजिकल प्रॉसेस अपन यहाँ पर नहीं देख रहे हैं वो theoretical अपन जानते है current reversal process होता है normally अपन कहते है ER जो होता है सबसे पहले इसी को देख ले reactance voltage को ही आपका जो reactance voltage है अगर मूँ उसकी बात करूँ तो यह ER होता है इसका formula क्या था यह होता है L self self inductance L self और यहाँ पर आता है 2 times of IC यानि current reversal this is 2 IC upon क्या होता है DT और DT को कैसे लिखा जाता है TC से current coil में current और यहाँ पर TC यह आपके reactance voltage है अगर आप चाहते है objective में इस पर question कैसा आता है तो आप कहेंगे इस पर double कर दें इसे half कर दें change कर दें तो ER पर क्या फरक पड़ेगा अगर हम ER को zero कर दें तो sparking zero हो जाएगा यह सबसे पहले कहा जाता है now further अगर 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 अपन कहीं इसी point पे तो reactance voltage के अलावा जब इस point पे अपन commutate करें तो इसकी बिहाफ पे कुछ और हाँ interpol से भी करेंगे अभी देखते है उसे formula फिर से reactance voltage क्या है अभी न reactance voltage होता है जो commutator है commutation जब होता है उसमें अपन कहते हैं coil है उस coil में current reverse करता है plus IC से minus IC तक shift कर जाता है positive peak से negative peak physical commutation process के diagrams के दुरू इसको समझा जाता है तो इसकी आप regular classes में देख सकते है आपने class में पढ़ा भी इसे current अपने peak positive से peak negative तक क्या करता है shift करता है एक fixed time duration में तो इस current reversal process में हमेशा एक switching जो हो रहा है वो इसलिए हो रहा है क्योंकि आपका di upon dt हो रहा है उस reactance voltage को हम यहाँ पर represent करें कहां से आता है यह यह basic formula है l di upon dt से current में change ic plus ic to minus ic यह tc है commutation time er है reactance voltage यह coil का self inductance तो tc को यहाँ पर अपन इस से relate कर पार है commutation time से एक अपन कहते है methods कौन कौन से commutation के method जो है आप एंगे method of commutation methods of commutation में अपने पास दो category आती है एक category कहलाता है अपने पास that is resistance resistance commutation और दूसर कहलाता है अपने पास जो category that is voltage commutation resistance commutation के अपिटा comment section में बताएए उपड़ापट से what is resistance commutation क्या बोलेंगे resistance commutation क्या है फड़ापट से बताओ बिल्कुल सही कह रहे है resistance commutation का मतलब सीधा सा होता है इसमें हम बोलते हैं कि अगर हम brush अगर हम brush के resistance को बढ़ा दें अगर हम brush के resistance को बढ़ा दें तो आप पेंगे जो sparking है आपका जो sparking है वो क्या हो जाएगा reduce और कैसे बढ़ाते हैं आप पेंगे by using आप एंगे by using carbon brush अगर हम carbon के brush use कर ले copper को replace करके तो आपका सीधा method यहां से है और अगर अगर अपन इसी बात को voltage computation पे कहें तो आप कहते हैं इसमें बोला जाता है कि आप कैसे भी करके आप क्या करें आप यहां कहते हैं इस बार हम बोलेंगे हम इसमें to neutralize the effect of आप यहां कहेंगे reactance reactance जो voltage है reactance voltage जो है उसे क्या किया जाए इसे इसे neutralize किया जाए अगर इसे neutralize कर देंगे तो कौन से method कहलाएगा voltage commutation voltage commutation कैसे provide करते हैं मिटा बताओ कौन कौन से method है इसमें voltage commutation के लिए अपने पास कौन से method है हमारे पास दो सब method यहां पर होते हैं एक तो बनता है कौन that is brush shifting और दूसा कौन सा बनता है using दूसा बनता है using interpol दूसा बनता है using interpol यह दो method अपने पास है brush shifting और using interpol अब इनमे brush shifting तो normal सा है जो अपन जानते हैं कि अगर हम brushes को move कर दें तो अपने उस new position पे पहुंच जाता है जहां पे आपका armature reaction की वज़ए से जो sparking वगए उस अब neutralize करके EMF zero हो जाए तो इसमें अपन brush shifting के लिए अपन यूज करते हैं rocker arm और जो interpol है इसमें जरूर अपन कह सकते हैं interpolar method क्या कहता है अगर हम interpol लगा दें machine में अगर हम interpol लगा दें तो क्या होगा interpol पे दो चार कुछ question बनते हैं उनको देख लेते हैं अगर मैं बात करूं इंटर पूल के लिए interpol basically किसी भी machine में small pools होते हैं जिनका काम है सर्गिव 10 minute break 10 minute का break तो अभी नहीं कुमार अंचुर 10 minute तो ज्यादा वजी विटा बहुत लंबा से लेके चलना है सारे point अपन करवा रहे हैं कि point भी नहीं छोड़ेंगे तो थोड़ा सा थोड़ा सा hold करें पानी बानी पील लीजे कोई दिक्रत नहीं no need of break बिल्कुल सही when dc will done interpol के द्वारा rotational EMF neutralizing बिल्कुल ठीक के रहे हैं तो डिजर की बाद भी जिगा ओके बिड़ा चलिए बिसी खतम हो पांच मिनट बिल्कुल दे देंगे बिल्कुल दे देंगे निशिन रही है ठीक है और इसको पर पीडियेफ के तुरू या फिर स्क्रीन्स पर कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा खाते पीते रही है साथ में साथ बाकी टीचर्स खाते भी पढ़ा रहे थे कोई नहीं कोई कोई नहीं इससे पहले भी आज सुबसे मैं आठ वेंटे क्लास लेकि आपको पढ़ा रहा हूं तो उसकी चैन्शन मुत करिए फुल आफ एनरजी है अपन आपको पता है यहां स्टिल अभि य तक में एट आस province हो चुकी है अब उसके बद आप पढ़ रहे हैं बिल्कुल हिए इसी बाहने से आप जो पढ़ менее रिवाइस हो जाएगा अपका जितना भी है वह आपका रिवयाइस हो जाएगा इंशन लहां बिल्कुल चल रहे है बिलकुल चलिए पॉलरीटी की बात करेंगे अभी बता जेते हैं देखो इंटरपोल पर क्या क्या क्वेश्चन है चलो जब तक आपके इंटरेस्ट बना रहेगा तब तक सब्जेक्ट ऐसे चलता रहेगा चलिए बेलकुल बेटा आजएगे इंटरपोल्स के अगर बात करें तो आप कहेंगे स्मोल पोल्स होते हैं इक्वल ही होते हैं इनको सबसे पहले अपन क्या बोल सकते हैं इन्हें हम सबसे पहले तो इस नाम से जानते हैं Commuting Poles कहाता है याद होगा आपको सबको इसे अपन in short क्या बोलते हैं आम इन इन short Compolze कहते हैं क्योंकि Commutation के लिए required है यह Interpol क्या करता है Interpol में हमेशा बिल्कुल Compolze Interpol जो है उनमें चाहा जाता है कि जब भी अपन Interpol माउंट करते हैं, उन पर भी Interpol में जो आपके Winding है बिलकुल करना पढ़ेगा बिलकुल करना पढ़ेगा बिना करे मजा नहीं आएगा बिलकुल स्कोर करना पढ़ेगा चलिए, और आपको तो यह सारी छीज़ें इतने दिनों में पढ़ाते हैं तो आपको पता भी है, जो लोग पढ़ चुके हैं, बैतर जानते हैं, बहुत आराम से अपन पढ़ते हैं, बस revise करके चले जाएं, questions सारे notes में से आने हैं, कुछ भी नया नहीं होना है, ठीक, चले, हाँ भी, compuls कहते हैं, बिल्कुल ठीक है, मैं बिल्कुल मस्त हूँ देखे, compuls कहते हैं अपने ने, क्योंकि ये commutating करते हैं, commutation में required हैं, इनमें अपन बोलते हैं, जो इंटरपोलर वाइंडिंग है, इंटरपोल पे जो आप वाइंडिंग माउंट करते हैं, उसकी बागे बात करें, इंटरपोलर वाइंडिंग जो होती ये in field opposition, but in field opposition ही हमेशा होगा, field में opposite होता है, but series connected, तो हमेशा इसका oppose करता है, नौर्मल एक relation भी यहाँ पे होता है, that f of i is mostly 1.6, आप करते हैं, mostly कितना लेते हैं, 1.6 time of f of a, ये भी बोला जाता है, f of i इंटरपोल का mmf, armature का almost 1.6 time, ताकि वो saturate नहीं हो जाया, इसलिए air gap ज करते हैं, ठीक है, हम वहाँ पे क्या करते हैं, interpoles में जो gap है, वो भी main poles के ज्यादा लेते हैं, ये भी एक point है, जो पूछा जाता है, कि जो आपके पास interpoles है, उनमें जो air gap, interpoles के जो आपके gap provide करते हैं, वो हमेशा providing gap larger than, gap providing larger than, आप कहेंगे main poles से, क्योंब इसके पीछे क् ये भी आपके paper में आयवा question याद रखेगा, main poles से हम ज्यादा इसलिए लेते हैं, ताकि वो saturate ना कर जाए, इस वज़े से provide क्या जाता है, क्योंकि वो saturate ना कर जाए, saturation को avoid करने के लिए अपने ये हमेशा क्या करते हैं, interpoles में gap हमेशा ज्यादा लेंगे, to avoid, ये पुछा क करने के लिए सा किया जाता है, और दूसरी चीज़ अगर पुन कहें, तो एक mmf फ़ली बात याद रखेगा, एक polarity अपने पास important होता है, कि किस तरह से polarity mark करते हैं, वो भी सुन लिजिए, अगर मैं कहूं, कि इसकी polarity कैसे mark करेंगे, तो ये depend करता है, depend on machine, depend on machine type, एक तो ये कहेंगे, machine के type पे और direction of rotation पे भी, depend on machine type and direction of rotation, सर इसमें armature flux भी कम होगा, armature flux बहुत कम extent पर होगा, और वो saturation जो है, यानि campering की तरह इसमें इस तरह से avoid करते हैं, कि वो कि इंटर पूल के surrounding में कम हो, main poles पर ना हो, ये धियान रखें, चीक, polarity वाली जो type हो, वो पर डिसकस कर ल south, फिर से मैंने का ये north pole, और this is south pole, मालों ये चार main poles है, इनके बीच में हमने interpole mount किया, तो आपने का, ये आपके पास small interpoles है, ये अपने पास 4 interpoles है, फिक, अब इनकी polarity अपने को बतानी क्या होगी, तो सबसे पहले reference set करते हैं, हम कहेंगे ये जो है, ये आप पे है direction of rotation, तो दो बातें यहाँ पे होती है, कि polarity आप कहते हैं, इसमें बोला जाता है, that is polarity of interpole, polarity of interpole जो है, उसके लिए कहा जाएगा, वो दो तरह से दिया जा सकता है, अगर हम machine को use करें किसमे, as a generator, और आपने as हम use करें क्या motor, तो आपने जनेटर के लिए, जो interpole की polarity है, मालने it is always same as main pole, same as main pole in the direction of rotation, direction of rotation में आप कहेंगे just आगे बढ़े, is same as main pole ahead of it, यानि आप कहेंगे just इसके आगे, ठीक आगे, same as main pole in the direction of rotation, same as main pole ahead of it in DOR, direction of rotation में और motor के लिए अपन कहते है, similar सब कुछ लिखना है, बस just cable क्या कर देना है, आप कहेंगे behind, behind, जो आपके main pole है, उसके जैसा, अब इसका क्या मतलब हो, इस diagram से देख लो, अगर मैं बोलू कि यहाँ पर main pole की polarity मुझे discuss करनी है, तो ऐसे कहूंगा, यह अगर आपका machine है, मालने यह generator, तो इस inter-pole की polarity को अपन कहेंगे कि rotation में ठीक इसके बाद पहुना रहा है, south, तो आप कहेंगे, this is south for, south for, क्या कहूंगा, generator, और अगर मैं कहूं भई, इसके rotation में ठीक, पीछे कहूना रहा है, north, तो आप कहेंगे, अगर north की बात करें, तो north pole for किसके लिए हो जाएगा, आप कहेंगे motor, यह basically अपना difference है, आप यहां से कह सकते हैं, अभी पूछा जाए, तो इसमें पना answer कर सकते हैं, same as ahead of main pole in the generator, और behind होगा किसके लिए, आपके motor के लिए, याद रह जाएगा, कितने होते हैं, क्या होते हैं, सारे questions अगर बनते हैं, तो अपन बता सकते हैं, inter-pole की perception पर कि क्या-क्या property थी, done, बढ़ें आगे, number of inter-pole बेटा, आप कह सकते हैं, अगर number of inter-pole की बात करें, तो आप ये भी बात सुन लिजे, अगर आपको बोला जाता है कि number of inter-pole कितने होंगे, number of inter-pole के अगर मैं बात करूँ तो अपने पास दो बात हैं, अगर हम कहते हैं, low rating machine ह अगर हम कहेंगे, low rating machine है, और अगर हम कहते हैं, high rating machine है, दोनों प्रापर्टी है, low rating और high rating दोनों में तो, low rating machine में ये कहा जाता है, यहाँ पर हमेशा जो main pool हैं, वो होते हैं, mostly half, आप कहेंगे, half of main pool, ले सकते हैं, equal भी और half भी, high rating machine में आपन कहते हैं, they are simply, that is equal to, आप of main pool, clear, maximum equal to main pool, low rating, normally अपन कहते हैं, maximum होगा, तो उसके बराबर होंगे, यहोंगे, चेक हैं बड़े आगे, clear है, तो commutation में मेरे साब से कोई doubt नहीं रहा होगा, बात समझ में आगई, चलो, अब हम कह सकते हैं, किसकी बात कर सकते हैं, parallel operation की, एक last topic, इसमें लेते हैं, mechanical rectifier कैसे work करता है, बेटा, वो, वो conversion की बात है, अगर हम commutation में बात करेंगे, तो हमेशा जब rotate करेगा, commutator इस तरह से rotate करते हैं, कि उसके outer पर, यानि जो brushes उस पर attach है, वहां कभी भी polarity का mark change नहीं होता है, हमेशा plus minus ही रहता है, इसका मतलब क्या हो गया, अगर मैं armature में AC बना रहा एक तरह से commutation का output क्या होगा, DC होगा, यह कहा जा सकता है, main function of interpol, चले, okay, done, done, चले, आगे बढ़ते हैं, next, commutation वे पन यही चीज़ पुछे आती है, इसी को discuss करते हैं, next देखेगा, अगर कहा जाए, commutation के बाद, कि बही, parallel operation एक छोटा सा topic और हो है, generator के लिए, parallel operation, आजी, parallel operation क् में, ज्यादा कुछ नहीं, कुछ राता है, सबसे पहला point अपन कहा सकते है, parallel operation का मतलब है, दो या ज्यादा generators जो है, उनको क्या करें, inter-pool का material बिल्कुल सेम होगा बेटा, बिल्कुल सेम एज main pole अपन कहेंगे, वही, silicon skill के आप fabricated pole यहाँ पर इस्तमाल करते हैं, laminated ले भी सकते हो, नहीं भी ज़रत नहीं, क्योंकि pole शू को लिया जाता है, अगर हम कहें, अगर हम कहें कि बही किस तरह का, क्या आवाज clear आ रही सबको, चलिए, सोना नहीं है, सोना नहीं है, विल्कुल, सोना है जब subject खतम होगा, तब तक अपन continue पढ़ेंगे, same terminal voltage, खाना पेना कर लीजिए, साथ साथ करते रही हो, साथ साथ पढ़ते रही हो, quality same voltage, विल्कुल condition की बात करें, हाँ, condition के अगर हम बात करें कि, क्या-क्या standard condition होगी, सर, आज क्यों चुपते हैं क्या, छोड़ी हैं इन सबको, parallel operation में अपन कहते हैं, दो या ज्यादा machines जो हैं, उनको अगर अपन parallel में connect करके चला हैं, तो जो share करते हैं, वो load को, इस process को पन कह सकते हैं, इस process को हम कह सकते हैं, वो क्या कहलाता है, आपका parallel operation, share the load in running operation, share the load, आप कह सकते हैं, दो या ज्यादा machine, condition कई बार पूछे जाती है, कौन-कौन से standard condition तो आप जानते हैं, condition में आता है, that is same, same, क्या होगा भी, terminal voltage होगा इसमें, इसके वालाव अगर मैं कहूं, तो क्या होगा, same terminal voltage के वालावा, आप कहेंगे same क्या होने चाहिए, polarity होना चाहिए, same terminal voltage, same polarity, ये दो standard aspect ने अपने पास, और तीसरा अगर अगर आपन कहें, तो same EMF भी कई बार लिख दिया जाता है, same working EMF, लेकिन आप जानते हैं, ये जो दोनों condition है, ये क्या है, आप कहेंगे, ये आपकी necessary condition है, ये होने ही चाहिए, ये दोनों ही आपकी basically standard condition है, ये same EMF होना, आप कहेंगे एक तरह से desirable characteristic है, हो भी ये नहीं भी कोज़ अभी नहीं पड़ते हैं, ठीक है, हाँ, एक point जो अपन कह सकते हैं, एक point अपन यहाँ पर कह सकते हैं, कि अगर आपको बोला जाए, कि अभी parallel operation में, अगर हम use करते हैं, तो कौन-कौन से अपने पास दुविधाएं क्या हैं, parallel operation में क्या दिक्कतें आ सकते हैं, उनकी जरूर एक बार चर्शा किया आती है, कि जब हम load sharing के लिए generators को लगाते हैं, तो एक problem आप देखते हैं यहाँ पर, एक problem आप जानते हैं, parallel operation में जो मिलते हैं, वो कौन सी होती है, बताइए, step out of condition, याद है सबको, step out of condition, step out of condition बताओ, step out of condition क्या होता याद करो, step out of condition था बेटा, हम कहते हैं, जब हम दो generator को parallel sharing में रखते हैं, तो कहीं न कहीं अगर किसी एक का load increase कर जाए, किसी एक का load अगर increase कर जाए, तो क्या होगा, उसका load increase करने, अगर उसका input sharing increase कर जाए, speed बढ़ गया, प्राइम मोर से माल लीजे, तो वो अपना load increase कर देता है, ज़्यादा load को share करने लगता, तो एक condition आती है, जिसमें second generator जो है, वो fall out of step condition बाजाता है, यानि it is just about connected, just connected about this polarity, अब just connected है, अगर थोड़ा सा भी उसका terminal voltage gap हुआ, तो वो क्या करेगा, out of step यहीं, motoring mode में shift कर जाएगा, वो ना हो step out of condition, उसके लिए अपन कहते हैं, यह condition ना आए, इसके लिए हम कहते हैं, क्या होगा, आप करते हैं, use equalizer bar, हम इसके लिए क्या use करते हैं, equalizer bar इस्तमाल करते हैं, अब यह equalizer bar जो है, यह कब लगाई जाती है, किस में लगाई जाती है, बात बहुत पूछी आती है, कौन से generator से, जिनमें equalizer bar का use किया जाता है, और किस में नहीं, तो equalizer bar एक तरह से क्या है, अगर कोई पूछे ता, आप एक तरह का thick, आप एक तरह का thick conductor होता है, thick rod shape या conductor, thick rod होता है, जो provide गया जाता है, किस के बीच में, आप एक thick conducting rod होता है, जिसे provide गया था किस के बीच में, between, between armature, terminal of both machine, between armature, terminal of both machine, दोनों machine के armature, terminal के बीच में, ताकि उसके through क्या हो जाए, circulating current flow कर जाए, अगर हम equalizer bar provide करते हैं, तो circulating current के flow कर जाने पर, हम कहेंगो, उसके characteristic, adruptly, rest नहीं करेंगे, वो वैसे काम करता रहेगा, अब प्रश्नी ये बनता है, जो सबसे खास है, किन में equalizer bar necessary और किन में नहीं, कहां पर استعمال करते हैं, और कहां हम इस्तमाल नहीं करते हैं, ये बताऊंगो ये, equalizer bar पर question यहीं बनता है, कि equalizer bar किन में use की जाती है और किस में नहीं, तो अगर वो पूछे कि equalizer bar कहां पर استعمال करेंगे, ये question बहुत पूछा गया है, किन में necessary हैं इन्हें use करना तो आपने पढ़ा था, कि हम उन सभी generator में equalizer bar यूज करते हैं, ये देखो equalizer ring अलग है बेटा, equalizer ring equalizer bar में फरक है, हम उन सभी generator में equalizer bar पर इस्तमाल करते हैं, जहां पर ये out of step condition आने की probability ज़दा होती है, तो बताओ ज़रा मुझे कहां पर इस्तमाल की जाती है, याद करो, जिनका load बढ़ाने पर terminal voltage बढ़ जाए, और वो इस बात को support और करें, उन सभी generator में जिनके characteristic कैसे हैं, आजी characteristic कैसे हैं, rising characteristic हैं, और बोली ज़रा rising characteristic किन के होता हैं, उन सभी के लिए जिनका load बढ़ाने पर terminal voltage बढ़ जाए और इसके example हैं आपके पास, कौन-कौन से, अगर rising characteristic में कोई कुछ है, कौन से particular generator के लिए हम कह सकते हैं, हमें equalizer बार लगाना ही पड़ेगा, तो अपना answer क्या आता है, हम कहते हैं, इसके लिए बात की जाती है, equalizer बार लगाना ही पड़ेगा, that is series, इसके अलावा आप कह सकते हैं, आपका over compound, और series के अलावा कर कहें, तो कहीं न कहीं आप कह सकते हैं, flat compound, यानि इन सब में कहीं न कहीं, हमें necessary है equalizer बार को connect करना, याद आगया, इन सब के लिए अपन rising characteristic को इस्तमाल करते हैं, ठीक, तो यह चीज़ जहां रखेगा, आज, अगर ऐसा ही रहा, तो अपन सबसे highest peak तक लेके जाएंगे, इस marathon को, और synchronous में जो आपके doubts होते हैं, उनको एक PDF के विहाफ में आपको पढ़ा दूँगा, जिसमें समझने वाले सारे questions, जो आज अपने को मिलने वाले, उनको हम cover करेंगे, DC आप अक्सर अच्छे से पढ़ भी लेते हैं, तो फड़ा फड़ा अपने इसको revise करते चलते हैं, और last तक बने रहना है, अगर motivation है, तो भी हम पढ़ाते चलेंगे, फ्रिंस, फ्रिंस आगए हैं, series और ओर compound, बिल्कुल ठीक करें, series और ओर compound और इसमें भी, बिल्कुल यही है, मेराथन किसके लिए, हम तो रोज मेराथनी है, सुबह से शाम तक मेराथनी बने रहते हैं, आपके लिए मेराथनी ताकि आपका subject खुड़ा सा precise हो जाए, ठीक है, चले, और यहाँ पे जब तक comment चलते रहेंगे, तब तक जोश बरकरार है, कोई दिक्कती नहीं है, continuous मेराथन अपन लेते रहेंगे, चलो, बात करते हैं, तो net को थोड़ा सा, आज सही यूज़ करें, मुझे पता है, मैं आपके हमेशा अच्छे से आलत समझता हूँ, बच्चों को बोलता भी हूँ, कि और हम discuss भी करते हैं, आपस में सभी बैटके, कि बच्चों को इतना series क्यों दिखाएं, उन्हें means भी देखने होते हैं, उन्हें YouTube content पे भी जाना होता है, थोड़ा सा entertainment भी करना होता है, पढ़ा ही पढ़ा ही अपनी जगह है, बट stressful पढ़ा ही नहीं करनी है, लेकिन अगर मन बना कि थोड़ा परेशान हो लेंगे, थोड़ा परेशान हो लेंगे, तो आगे दिन सुख के बटा ये ध्यान रखेगा हमेशा, और जिसने सही समय पर मेहनत कर ली, वो minimum effort के साथ अपन का paper निकाल सकता है, अब आपके DRDो भी चलो clash कर गया, लेकिन मैं हमेशा से आज नहीं, हमेशा से बोलता है हूँ, non-tech important है, एक दिन में तयार नहीं होता है, अगर आप CBT1 के लिए तयार हैं, तो आपको tension लेने की ज़रूत है नहीं है, आपके अच्छे से तयारी आगे mains में दे, एक दिन में कुछ भी नहीं होता है, जो आज आपने पढ़ा है, उसी को revise करते चलें, आपका कम हो जाएगा, बिल्कुल सब पर, मेरा तो आप वो मारवडिम करते हैं ने, अपने की वे अपना ढुल ढुल के आशिरवाद है, सारा आशिरवाद आपको यह है, इमान लिजे, क्योंकि बहुत मेहनत से पढ़ाते हैं, और आप लोग अगर मेहनत उतिनी लगन से कर लें, तो सेलेक्शन पका, आज नहीं तो कल पका है, चेक है, पटना सेंटर, अभे कुमार करें पटना, अरे वाब बटे, देखिए कहीं पर कोई भी हो इतनी जेगे मैंने पढ़ाया, आप सब को पढ़ाया, इतने सालों से पढ़ा रहे हैं, तो बड़ा मज़ा आता है, हर दिन नया है, और हर दिन बच्चे को सीखता है, तो जैपूर, जैपूर से आकाश, बिल्कुल बेटा, जैपूर तो घर है तो इसलिए हो नहीं, प्रियाग्रा, स्यमन, कुश्वाह, बहुत अच्छे, लगातार बने रहे हैं, लास्ट में एक साथ ही जाएंगे और सुएंगे, चले, बिल्कुल होगा, ठीक है, कान पूर आईए, बिल्कुल बेटा, सबी जगाएंगे, जहाँ शिड्यूल लगता है, वहीं पहुंच जाते हैं, सराज खाना मना है, चले, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, यही यही जो शिवे है, चलो आगे बात करें, ठीक है, यह याद रहे जाएगा, step out of condition के लिए equalizer bar जो है, प्लीज, इंटरचेंज, इंटरचेंज, वापस एक बार रिकॉल करें, किसकी बात कर रहे हैं, चले, बेटा, आगे बढ़ते हैं, यह अपन कह सकते हैं कि जनेरेटर में जितने भी questions अपने पास कुछे आते हैं, वो अपन यहाँ पर discuss कर चुके हैं, mostly, अब बात करेंगे अपन motor की, motor से related, चले, जिस सर, जैपो जाना पड़ेगा, लखना वो नहीं आते हैं आप कभी, बिलकुल आएंगे बिटा, बिलकुल आएंगे बिटा, चले, आजाए यह बिटा motor पर, अगर मैं motoring application पर बात करूँ तो, DC motor, हाँ जी, DC motor की बात कर लें, क्या होता है, कैसे इसको पढ़ेंगे, समझते हैं, गया में center खुलवा दीजे, ठीक है, बताई भी, motoring application पर गर अपन है, तो सबसे पहली चीज, यह क्या करता है, यह आपके electrical, अगर हम input देंगे, उसे mechanical, mechanical output में convert करता है, बहुत सारी चीज़ है, जो development हो किसका है, जो points यहां पर अपने खास से उनको पढ़ेंगे, हम कह सकते हैं, हमें पढ़ना पढ़ता है, यहां पर development of force, जो force develop करता है, वो developed force कौन सा होता है, बताईए ज़रा, f equals to, हाँ जी, i.l cross b, i.l cross b, याद है सबको, clear, जी, sir, motor थोड़ा अच्छे से, sir, motor थोड़ा अच्छे से, ठीक है वेट, अच्छे से पढ़ा देगी, बिल्कुल, dinner, dinner सब करके बैठे, बिल्कुल, dinner करके बैठे, इस बार आते, selection चाहिए भी, ठीक है, अच्छे मैनत कर रहे हो, मैं देखता हूँ, आप consistent और बागे सभी लोग भी, लेकिन, कुछ लोग लगाता रकीरती, यह सब मनदब consistent आप अगर मैनत कर रहे हैं, तो आपका इस बार selection चाहिए, हमें भी वड़ी उम्वेद्यों हो जाते हैं, जो student काफी hard working है, उनके लिए, और कोशिश करें किस बार पक्का अपन नम्मर लेक्या है, और किसी किसी एक्जाम बूर फोर डालें, यह ध्यान रखें, क्योंकि अब result वाले दिन होते हैं, यहाँ पर अपने को मैनत करना है, और दिखाना है कि यहाँ भी selection करना है, चलिए, clear, हम भी फुरान है, हाँ, बिल्कुल पिटा सभी के लिए कर रहे हैं, बिल्कुल, जो consistent है, वो बि क्या हमें, सेंटर खुलवाएं, चलिए, बिल्कुल खुलवाएंगे, बात करते हैं, अब अगर बात करें पन फोर्स की, तो फोर्स क्या है, f equals to i dot l cross b, और इस अपन कैसे लिखते हैं से, आपने हैं, f equals to i l v, आपने हैं, sin theta, f equals to i l v, sin theta, यह आपका क्या होगा, developed force होगा, एक statement सा अपना याद करो, एक statement था, when force, कब maximum होगा, when conductor is placed perpendicular to magnetic field, तब अपन maximum force की development की बात करते हैं, clear, एक तो यह चीज़ अपने को ध्यान दखने हैं, अब यह developed force अगर आगया, तो अपन कहेंगे, machine का rotation की इस बेस्ट के होता है, क्योंकि आप कहेंगे, machine एक torque develop कर दे, torque अपन क कह सकते हैं, output अपना create हो जाएगा, कोई issue नहीं बेटा, कोई नहीं, चलो, अब torque जो है, उसके sense पर अपन बात करें, कि torque जो है, वो कैसे create करता है, machine develop कैसे करता है, इन सब को अपन consider करते हैं, कि क्या इसका sense है, और किस तरह से अपन करें, बिलकुल 90 degree पर, जब आपका theta जो है वो 90 है, उस case में आप कह सकते हैं, F maximum होता है, I, L, भी अपने इस तरह से लिखेंगे, एक motor की case में, developed force जो है, इन सब को अपन कैसे discuss करते हैं, उसको समझे, कोई भी motor की case में, जब अपन बोलते हैं, किस से दिया जाता है, सबसे पहले तो formula याद होना चाहिए, और किस के through, आ M, G, Flamming's which rule, M, G, याद है ना, तो आप कहेंगे Flamming, आप कहेंगे left hand rule, left hand rule के through, अपन हमेशे हैं यहापे, discuss करते हैं, कि भी force की direction दी जाएगे, Flamming, left hand rule, left hand rule में, अगर हम कहें, तीन चीज़ अपने पास है, एक होता है, यह question भी बहुत आता है, thumb, एक होता है आपके पास, that is first finger, आप कहेंगे, first finger, जिसे fourth finger भी कहते हैं और दूसरा आपन कह सकते हैं, second finger या middle finger, यह भी कह सकते हैं, अब यह बताएगे, किस-किस को represent करता है, फटा-पट से बताएगे मुझे, question भी काफी पुछे रहता है, left hand rule में क्या होगा, बोलो बटा, यह लेजे, Flamming left hand rule, याद Motor, यह लेजे, अब बोलिए, left hand rule में अगर हम बोलें, तो thumb, first finger, four finger, कौन किसके represent करेगा, thumb represent करता है direction of force बेटा, बिलकुल सही करें, यह represent करेंगा किसको, thumb represent करता है direction of force बेटा, और first finger किसको represent करता है, magnetic field, बिलकुल सही करें, बिल्कुल यह represent करता है किसको magnetic field को represent करता है जो कि आपके north से south की direction में होगा और last अपन कह सकते हैं यह direction किसके होगी current की आप गह सकते हैं यह आपके current की direction को represent करता है तो अगर current यह नहीं I पता है, field पता है तो आप double up force की direction पे calculate कह सकते हैं में काफी कुछ आता है इस question को याद रखेगा Flamming's rules है left hand इसी तरह से generator में भी था generator में right hand tool हो तो इसमें अपन force की जिए motion कर देते हैं ये same रहता है और second finger में अपन कह सकते है quality के sense पे बात किया रहता है वेलकुल वही sense उसी तरीके से ठीक है clear चलो आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं ये तो होगा force force जो है वो कितना aspect पर कैसे develop करेगा ये अपन development के भी हाँ पर लिखते हैं सबसे important term जो यहाँ पर होता है वो होता है back EMF क्या होता है back EMF back EMF का case कैसे है back EMF अपन बोलते हैं कि जब कोई motor जब कोई motor किसी जब कोई conductors magnetic field में रखे हैं और अगर आप current carrying बना दे input electrical दे दे तो current carrying conductor placed in a magnetic field experience of force हमेशा अपने इसी की बात करते हैं एक force लगेगा उस force को tangential अगर लग रहा है अभी अपने देखा कि torque develop करेगा और अगर torque develop करेगा तो machine will start rotating due to their developed mechanical power at shaft या output circuit पे जैसे mechanical power develop करेगा सौरब सिंग give me energy बिल्कुल बटा आशिरा साथ है आपके हमेशा हमेशा साथ है selection होगा और आपके घरवालों और मुझे इन दो जिनों को सबसे ज़्यादा कुशी होगी अगर आपका कही नमबर आता है बल्कुल सबसे ज़्यादा motivating तभी लगता है कि हाँ भई इसका जीवन सफल ठीक है कहीं ने कहीं आपकी उस सफलता में थोड़ा सा यह उगदान शायद मेरा भी रहेगा इसलिए हमें लगता है कि आपका जीवन सफल ठीक है इसलिए बहुत जनों से मुझे इस बार उमिदे हैं कि वो अच्छे से करके आएंगा कि बहुत consistently मैनट कर रहे है और result आना चीए यह मान की चली चली बलकुल बलकुल अब बताई भी क्लियर है अभी शेक मौर यह बिलकुल होगा प्रियागराज में भी होगा चलो देखें आगे अब बैक क्या होता है तो आप कह सिकते जिस इंस्टिंट पर आर्मिचर रोटेट करना स्टार्ट करता है वहीं पर फ्लक्स कट होगा और यहीं से एक डायनमिक क्यमफ इंड्यूस करता है इसे अपन ईबी कहते है इस बैक क्यमफ का इक्वेशन बिलकुल वही है जो सेम एज जनेरेटर है क्या होता है ईबी इक्वेशन तो फाई पी एन जड अपोन सिक्स्टी ए बिलकुल वही सेम फॉर्मुला है कुछ फरक नहीं है वही के ए फाई इंटू ओमेगा कोई फरक नहीं है मैंने कहा ना सेम है क्यों इसका आप गह सकते हैं अब्रिविशन जो अपन बैक करते हैं क्यों कहते हैं इसे बैक के एमफ बताओ क्यों बोला जाता है इस बैक के एमफ इसको बैक के एमफ इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसका नीचर लैंजलो से डिसाइड करते हैं अब अब अगर अपन कहें चले अब इसके बाद बात करें आगे अब बैक्यमफ का फॉर्मला बैक्यमफ की जनेरेशन की मोटर की जनेरिटिंग प्रॉपर्टी पर भी डिसाइड कर सकते हैं वो भी देख लीजिए पुछा जाता काफी कुछ objective questions यहां से काफी आते हैं developed power से पुछे आते हैं इसको डिसको डिसकस करते हैं एक मोटर के case में तो जब कुछ नहीं का जाते हैं एक शंट मोटर का example यह अपने यहां पर इसे एक मोटर है यह आपका शंट फिल्ड वांडिंग है इसके बिहाब पर यहां पर आपके पास supply voltage है देखो अगर मैं कहूँ यह supply voltage है input current draw करेगा armature current लेगा और यहां पर एक EB बनेगा तो आपके पास एक equation आती क्या that is V minus EB equals to IAR यह होता है V minus EB equals to IAR अब यहां से अगर मैं कहूँ तो अपने पास EB का equation क्या हो गया EB equals to V minus IAR अब यह तो हो गया vacuum of का ऐसा मानते वे पर ने पावर लिखते हैं PM तो यह PM निकल के आता है क्या EB into IA और यह बन जाता है V IA minus IA square R A अब आप देख पा रहें कि जो पावर है वो current का function है और जब हम कहते हैं कि पावर कब maximum यह काफी पार question पुछागे condition of maximum power developed बताओ फटा पट से comment section में condition of maximum power क्या होगी बोले condition of maximum power क्या होगी बेटा बताओ रामसरूप गुडएवनिंग बेटा गुडएवनिंग क्या होगी maximum power condition of maximum power में पन कहते हैं क्या होना चाहिए आप एंगे D upon D IA और किसको PM को differentiate कर दें और 0 कर दें तो यहां से निकल के आता है अपने पास result वो result आता है EB equals to EB equals to आप यह भ आप कहते हैं यहां से आता है IA RA equals to V by 2 एक तो यह और इसी को भी लिखा जाता है back game of के form में that is EB equals to V minus IRA वो भी बन जाता है V by 2 तो यह objective में काफे पुछे जाता है याद रखेगा EB equals to V by 2 यह condition बहुत objective में पुछे गई है कि कब होगा और efficiency भी यहीं से निकल के आती है क्योंकि के लिए बोलते हैं यह 50% होगा लेकिन हमें ध्यान है वो question जब कभी पुछे कितना होगा condition तो 50 किये लेकिन brush drop negligent लेने पर है अगर ideally पुछा जाए कितना होगा तो अपन हमेशा कहते हैं it will be always less than 50% अगर कभी option less than 50% दे रखा तो उसे अपन tick लगाएंगे यह हमें पता है तो अब motoring में बैक केमफ की property और भी बहुत deciding factor पर काम करता है इसलिए इसको अपन ऐसे governor भी work करते हैं अब types of motor वैसे तो motor में भी symmetrical types हैं लेकिन फिर भी अपन कहें consider करते वह तो यह बोल सकते हैं किसी भी motor के लिए जो types है types of motor गर में बात करूं properties की विहाब पर थोड़ा से इंशॉट देखते हैं को types of motor में separately जब भी नाम आता है separately excited अगर मैं कहूं motor तो इसका कोई क्योंकि एक ही चीज के लिए काम में लिया आता है कि जब कभी अपन को जब कभी हमें फिल्ड को अलग से वैरी करना हूं बहुत highly range में आप कह सकते हैं very extensive range यह अगर आप कहें एक ब्राड रेंज में एक sensitive speed control करना तभी जाके sensitive वाली इस बात को इस motor को यूज किया था otherwise इसका कोई other function अलग से नहीं है पढ़ा की नहीं पढ़ा बता हो क्या आप बता सकते हैं इस motor का कोई खास उपयोग कोई अलग से हो separately cable और cable आप कह सकते हैं wide range of speed control में यूज के लिए कहते हैं यह कहां इस्तमाल होगा wide range of speed control बस के वल यही wide range of speed control या फिर fine controlling में तो जितने भी आपके जो aspect है separately excited के wide range controlling के भी हापने क्योंकि यहां पर field जो है field को extensive range में क्या बनाया जा सकता है आप कहेंगे variable बनाया जा सकता है और इसके साथ कुछ और other application नहीं है कहां इस्तमाल करते हैं याद करो इसे कहां इस्तमाल करते हैं जितने भी आपके milling applications हैं उनमें जितने भी आप कह सकते हैं जो आपके steel rolling mill है steel या फिर आप कहेंगे rolling mills जो हैं उनमें अपन क्या करते हैं इसे इस use करते हैं ठीक इसके जानते हैं basically motoring application में सीध़ properties की बात करता हूं अगर कोई पुछे क्या properties है शंट में तो properties के sense पर वही है वही constant speed आप वहेंगे यह जो है constant load अगर है तो इसका speed जो है वह constant इसे अपन constant speed drive कह सकते हैं एक तरह से एक तरह से constant speed drive की तरह work करता है बहुत कम speed बदलता है इसलिए अपन यह भी बोल सकते हैं कि अगर speed बहुत कम change करता है so इसका regulation it has very good regulation good speed good speed regulation यह provide करेगा यह भी इसकी property है इसका speed regulation भी अच्छा होता है बलकुल यह भी कहा जा सकता है एक अच्छे speed regulation के साथ work करेगा properties के sense पर और अगर अगर अपन कहें तो किसी speed controlling property में अगर इसका regulation बहतर है तो दूसरा अपन कहते हैं कि भी इस shunt motor में कुछ properties में अपन कहें तो जरूर यह down है that less आप कह सकते हैं less इसका starting torque होता है तौर्क के बहाब पर थोड़ा सा अपन कहेंगे compensate करता है कम होता है इस application पर इसे उन सब जगह यूज़ किया आता है जहां पर अपन कहेंगे इस तरह की requirement के जड़ाते तो कहीं पर भी less starting torque अगर है उन जगहों पर अपने से समाल करेंगे आप करेंगे basically जितने वी आपके machine tools होते हैं अगर example कहें तो आप कह सकते हैं करते हैं motor generator set के लिए इसके अलावाद जो small fan है फंके उन में अगर इन सब में बात करें तो इन में भी स्मोटर कुछ कहा जाता है यह सभी इसके ब्लॉवर फैन वगर यह सभी में बिल्कुल बिल्कुल सही है नेक्स अगर मैं कहूं शंट के अलावा और प्रापर्टीज में वही है हाँ एक और खास बात शंट मोटर हमेशा आपन कहेंगे always आप रहेंगे इसके लिए एक बात हमेशा याद रखेंगे क्या इड़िज ऑल्वेज started at no load always started at no load no load पर आप इसे हमेशा शुरू करते हैं यह कहा जाता है always no load स्टार्टिंग इसके लिए दी जाएगी ड़न चलो आगे बढ़ते हैं next अगर मैं सिरीज मोटर की बात करूं इसके बाद सिरीज मोटर के से अब्रेवेशन पर काम करेगा सिरीज मोटर आप जानते हैं अपने टॉक की यह बहुत हाई स्टार्टिंग टॉर्क होते हैं इसका जो टीएस्टी है आप इसका टीएस्टी बहुत ज्यादा होता है इसलिए इससे सेफ स्टार्ट करने के लिए always आप इसके लिए हमेशा कहा जाता है तो always started always started at load इसे हमेश लोड से जोड़के start करते है regulation बिल्कुल ठीक करें poor होता है यहनि अगर हम इसका load increase करते है तो speed जो है वो काफी आपकी क्या होती reduce जाती है इसका मतलब है it has poor आपके स्पीड और regulation बिल्कुल ठीक बात है तार्क इसका जरूर हाई है जो कि प्रपोर्शन होता है ती प्रपोर्शनल टू आई-ए स्क्वायर यह अपन रिलेट कर सकते हैं अगर बात करें application की तो आपके इस basis पे motoring case में equation जो है वो बिल्कुल दोनों के लिए अलग नहीं है same ही है इसकी question जरूर अगर आप पूछे तो लिख देता हूं that is v minus eb equals to आपके आई-a ra plus rse इस पे यह work करता है प्लस आप कह सकते brush drop भी आपके लिए जाते है application में पन कहेंगे उन सबी जिगे जहां पे high आपके starting torque जो है जरूत हो उन सब भी application में इसको use करते हैं जैसे आप कह सकते हैं lift हो गया इसके अलगा अगर मैं कहूं तो hoist हो गया then traction हो गया traction application में या फिर आप कह सकते हैं railways crane जितने भी आपके इस तरह की etc आपके application उन सब में अपन कह सकते हैं इसी को इस्तिमाल किया रहा है ठीक टॉर्क प्रपोर्श्चनल टो आई इसका है बिल्कु ठीक करें यह सिरीज मोटर और शंट मोटर के application को अपने स्टडी किया डिफरेंशियल और आप कह सकते हैं cumulative के अगर बात के जाए उनमें भी अपन बोलते हैं है कि मीलीटिमिक जो है कि मीलीटिव मोटर इसके अगर बात करें और अगर में कौंद इफwritten है के कि डिफरेंशियल जो छॉनकी बात करें इन दोनुस में क्षार्दू ए उसको भी दिख लीजिए इन दोनों मोटर्स में नितीश पांडी क्या करें अरे बाव तैंक यू सो मच यह कम होने शुरू हो गया हूँ क्या इंटरनेट खतम हो गया बिटा लगे रहो जब तक आप साथ हैं तब तक पढ़ाते रहें और इसके बाद तो असलिए भी इसको खतम करके फिर पीडियोफ शुरू करेंगे पीडियोफ के तुरू आपको सिंक्रोनेस की बात करेंगे सिंक्रोनेस में जो जो क्वेश्चन्स अपने को स्ट्रेट कुछी आते हैं उन सबको अपन देखने वाले इसका पावर फेक्टर पर डीसी में तो पावर फेक्टर कोई रोल नहीं है वैसे नौर्मल अगर कुछ कहा नहीं जाए तो अपन बन नहीं लेते हैं हां बिलकुल बिलकुल अगर कुछ नहीं बोला गया हो तो फिर उसे बन ही कहेंगे क्लेर है ओके आगे बढ़े चलो अब इसमें क्या फरेकर बताओ कीब आथ करें तो इसमें अपन कहा सकते है क्या बेजिक इफरेंस है उसको देख लीजे डिफरेंशल कंपाउड और क्यमिलिटिमे अपन फरग करते कि यहां पर तो अपने पास वही पाई की जो वैलिवा लिखते से अपन दो Py è Consumer Plus आपके पास phi ac होगा है अगर हम लोड़ इंक्रीमेंट के साथ अगर fy increase करता है तो कहीं ने कहीं speed में variation इसके आपके आएगे लेकिन अगर यही डिफरेंशल है तो आप कहते हैं फाई पॉल्स टू पाई एसच माइनस के हैं फाई यहां पर आपन कहते हैं अगर यह कॉंस्टेंट है अगर इंक्रीज कर रहा है तो फ्लक्स रिड्यूस करेगा तो कहीं न कहीं इस मोटर में एन प्रपोर्शनल टुवन अपॉन फाई का सेग्मेंट आता है एक मत रैसी मोटर जिसमें लोड बढ़ने के साथ आपका स्पीड क्या करेगा कम आप कहसे हैं जिसमें नेगेटिव कमपाउंटिंग की वज़े से इस वज़े से बोला जाता है हाँ 160 MB बिल्कुल ऐसे शंट स्टार्ट करते हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं 25 वाला पह के रिचार्स कर लिए सर बेलकुल धयानन बहुत अच्छे चरे अगर हम कहें स्पीड के साथ लोड की वरिशन इसी वज़े से अक्सर कहा जाता है कि differential compound जो है differential compound जो है उसका regulation आप प्रॉपरली अगर कहें तो शंट के बहाफ में लिखा जा सकता है शीरीज की बहाफ में लिखा जाता है लेकिन अगर इसमें बोला जाये तो आप हैंगे एक मातर जिसमें speed increase नौर्मली इनके लिए कहा जाता है कि इन मोटर पे cumulative compound में यह never आप इनके लिए बोलते हैं they can be never overloaded they can be never overloaded यह कभी भी overload नहीं होती यह अपन कहेंगे, यह मोटर कभी भी overload नहीं होती क्योंकि अपने small variation पे speed को क्या कर सकता है maintain करता है, इन ही application के इनको हमेशा इस्तमाल किया जाता है ठीक है, clear तो types जो हैं, उनके अंदर पन basically long shunt, short shunt पन पहले से जानते हैं, उसी perception में ही इनको पूछा जाता है, अब आता है important aspect that is torque equation उसको देख लिए, इस motor का जैसी EM of equation था बैसी torque equation क्या होता है बताईए बटा torque equation क्या होगा, torque equation of motor torque equation, motor या machine दोनों की regarding कहीं, तो यह होता है basically TA और TA का जो formula है वो कहां से निकल क्या आता है, basically electro mechanical convergence से, यह आता है electro mechanical convergence से और इससे जो निकल क्या आता है उसका जो relation है, वो अपन दिख देते हैं TA, torque लिखा जाता है that is KA 5 into IA, यह तो बन जानते हैं सभी, लेकिन standard form क्या था, अगर वो भी आपको देखना हो तो TA था वही 1 upon 2 pi PZ upon A 5 into IA यह है Newton meter में, तो अगर अपने इसे put कर दें, तो यह बन जाता है कितना अंजी, कितना हो जाएगा, 0.159 0.159 PZ upon A यह भी है, इसी sequence में इसी को एक और तरीके से भी move किया जाता है, वो कहलाता है kg meter, वो भी यहाँ पर लिख देता हूँ मैं तक याद रहे, इसी को कह सकते है this is 0.016 PZ upon A और 5 into IA उपर तक यह unit था, Newton meter यहाँ बन जाता है बेटा, kg meter में यह फरक है, torque equation में याद रखेगा, इन दोनों को कही बार paper में पूछे जाता है, torque equation पे कि किसके proportionल होगा और क्या होगा एक में है 0.159, 0.01 क्योंकि यह relation कहां सा है यह relation कहां सा है, बहुत बार अपने use करते हैं, 1 1 kg, किलोग्राम, किसके बराबर होता है 9.8 newton के बराबर होता है यह हमने पढ़ा था, 1 kg equals to 9.8 newton फटाफट खापी के वापस आजाओ और फटाफट से वापस आजाए, आगे बढ़ते हैं और भी एक relation जिसके तूर इसे लिखा जाता है, torque equation में वो था कि भी T जो है, वो बराबर होता है किसके 60 upon 2 pi आजी, पूरा relation यह था 60 upon 2 pi, यहाँ पर क्या आएगा output power, जो भी है, this is simply P output, divided by आजी, P output तब लिखते हैं जब कौन सा power हो, shaft पर यहाँ पर आएगा, this is EB into IA developed mechanical power upon rotational speed, यह relation भी काफी इस्तमाल क्या था, T equal to 9.55, आप एंगे developed mechanical power, this is simply pm upon n, किसमे हैं यह newton meter में, अब इसी तरह से यह torque, अगर torque armature का है तो अपन यहाँ पर एक shaft torque भी लिखते थे, shaft torque लिखते से 9.55, यह हो जाएगा P output upon क्या होगा n, और अगर कभी चला के पूछले lost torque के बारे में भी याद रिखेगा, TA minus आप कहेंगे T, shaft कर देना और कुछ नहीं, कि torque equation के बहाँ पर अपने पास कुछ abbreviation आप बोल सकते हैं हाँ रोटी बना नहीं है बन जाएगा, बन जाएगा तो torque equation में कभी variation के बहाँ पर पूछता है, तो यह सब अपने electro mechanical conversion के बेस्ट आज़र, यह जो electro mechanical मेंने बोला, इसको कुछ इस तरह समझ सकते हैं वेटा यह relation हमेशे याद रखेगा, कि एक तो है अपने पास, em of equation देखो, बहुत बार यहां से question आता, em of equation क्या है, आप पहेंगे eb था, equals to ka phi into omega n, और दूसरा आपने पास अभी अभी अपने लिखा कौन से अभी, आप कहेंगे that is, आप कहेंगे torque equation, torque equation क्या है बोलो, torque equation है, ta equals to ka phi into i a, तो अगर आप गौर से देखें तो दोनों को क्या कर सकते हैं, अपन, cancel out कर दे, speed control, हाँ बिलकुल कराइंग speed control, उपाले इसके बाद वहिए speed control, speed regulation सभी points पाने वाले, निशेंद रहिए मैराथन है, तो अपन एक-एक point deliver करते वे चलेंगे निशेंद रहिए, एक-एक point deliver करते वे आज खाना नहीं है, महादेर सिंग, चले, कोई सुबह 8 गंटे लगातार लेने के बाद भी आप लोगों के लिए लगातार खड़े हैं ताकि आप खोड़ा सा अच्छे से revision कर पाएं ठीक, तो ये बने रहना है बने रहना है आज की शाम आपके नाम चलिए, बहुत रचे वेटा, धन्यवाद अब ये दोनों सॉरी अब ये दोनों अगर relation अपने पास हो बिल्कुल थो थो था भी आएगी और रोटी बनाने वाली तो क्यों वो भी क्या पता आपके साथ जॉब करना बेटा आज कल आपको पता है क्या आपने वो मूवी का डायलोग नहीं सुना है मारी चोरिया चोरे से कम है के पढ़ा की नहीं पढ़ा सुना है ना आमिर्खान की मूवी का डायलोग तो फिर छोरियां छोरे से कम है कि तो रोटियां तो देखो वो बात नहीं है चली हाँ बिल्कुल दंगल दंगल की बात करें किसी को तो बनानी पड़ेगी बिलकुल सही, चले, राजस्तानी उली, बिलकुल राजस्तानी अर्याने ही उली उसमें, सेहत के लिए हाने का रहिए, ओके, यहाँ पर अपन कह सकते हैं, conversion, दोनों को divide कर दू, सबस्क्राइब अगर मैं एक relation यहाँ पर लिकूं, डिवाइड करके, that is eb upon ta, अगर डिवाइड करेंगे तो यहाँ पताब cancel out हो जाएगा अगर इसमें cancel करेंगे तो eb this is omega n upon i a, जड़ा cross multiply करें eb into i a equals to t into omega n, अब गौर से देखिए क्या निकल क्या है, यह है आपके developed power, यह है आपके rotational power के corresponding, तो अगर कभी भी पूछें, हाँ topic खतम है, topic खतम है, तो अपन कहेंगे, यहाँ पर हमेशे याद रखेंगा जब इस power को, अगर कभी कुछ नहीं बोला गया by default, तो अपन कह सकते हैं, अगर उसको ने power को क्या मान लिया, constant मान लिया, तो अपन हमेशा torque और speed जो है, आपका जो torque और speed जो है, वो हमेशा inversely proportional होगा, कभी कोई question आजा है, तो हमेशा लगा सकते हैं क्या, that is N1 T1 और N2 T2, यह relation काफी बार काम करेगा, N1 T1 इकोल जो N2 T2, यह याद रखेगा, power को maintain करता भी, speed और torque का multiplication constant रहेगा, यहाँ तक को doubt किसे को, चलें, तो यह था आपने पास एक तरह से कह सकते हैं, equation based पे, जैसे मान लोग बोलता है कि आपके पास 1000 RPM पे motor चल रहे है, उसका torque इतने Newton meter है, तो बताओ, अगर speed को 800 RPM कर दो, तो torque कितना हो जाएगा, इस तरह से, ठीक, चलो, नहीं, पढ़ाई पे जान देजे बटा, पढ़ाई पे जान दो, सभी seriously पढ़ेंगे, अब एक topic आपने अकसर देखा है, हम दो चीजें बात करते हैं, एक होता है, speed, speed regulation, यह मैं हमेशा पूसता हूँ, समझाता हूँ कि क्या difference है, speed regulation और control में, regulation is all about, बटा, regulation क्या होता है, अगर कोई पुछे, regulation क्या है, तो आपन कहता है, regulation is the property of the load variation, अगर motor पर load जो connected है, वो vary कर जाए, तो आपने उस variable load के behalf पे, उस variable load के behalf पे, हम कहेंगे उसमें जो variation आते हैं, उसकी वज़े से speed पर जो change है, that is speed regulation, और अगर speed control की बात करता है, तब अपन कहेंगे, control का मतलब है, अगर उस motor की internal parameters में किसी change को अगर aspect करें और कोई desired speed पर अपन चलाना चाहें, तो उसके लिए किस तरह से change करेंगे, that is speed control, यह basic difference है दोनों में, एक speed control, क्या, saturation हो गए, please sir, रुकिए, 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 saturation नहीं आएगा, sir, आप कहां से हैं? नहीं, आम बेटा राजस्थान से हैं, राजस्थान, और वैसे हाँ, विल्वकुल पूछ रहे हैं, तो चूरू से हैं, जैपूर से हैं, सभी मान लिजे, सभी जगे घर हैं, native place चूरू है, चलिए, बात करें आगे, देखेगा, speed regulation की जब बात करते हैं, तो अपन कह सकते हैं, it depends on, आपके ही इसके लिए सबसे पहला point आता है, it depends, it depends on load variation, क्या है ये? load variation पर depend करता है, अगर अपन कहें क्या है, तो आपके सकते हैं, simply change, आपके हैं, change in speed, ये क्यालाता है, that is change in speed, change in speed from, from no load, from no load to full load condition, no load to full load condition, बल्कुल ठीक बात है, अब कई बार, अगर regulation, अगर इसका percentage value पूछा जाई है, पर relative aspect पर गए, और कहीं बताओ percentage speed regulation क्या होगा, तो इस formula पर पर गभी question आ जाते हैं, अगर लेना, that is no load speed, minus full load speed, upon full load speed, multiplied by 100, यानि इसकी relative value को, हमेशा किस पर निकाल जाता है, आपके यहाँ पर nl, और nfl क्या है भई, आप बोल सकते हैं, ये हैं आपका, that is no load speed, और अगर दूसरी बात करें, तो आप कह सकते हैं, ये कौन सा है भई, आपके लिए, that is full load speed, no load और full load speed के बीच में difference है, ठीक है, Mohit Sharma, भोजपुरी में पढ़ा है याना सर्फ दो मिनिट, अब ये पतना में सीख के जाएंगे, भोजपुरी आपके इस बार, पतना से सीख के जाएंगे, थोड़ी बहुत भोजपुरी, वेलकॉल, यहां तक तो regulation का अपने पॉर्मला देखा, अब regulation किस तरह बदल सकता है, speed के विहाफ़ पर, speed के variation को अपन कैसे लिखने हो देखो, हम जानते हैं, speed अगर control की बात करें, speed control की बात करें, तो अपने पास कई सारे method, जिनमेंस ऐसा कहा जाता है, कि एक motor के लिए, अपने पास basic equation था, याद करिए, कि वह EB जो होता है, motor के लिए अपन कहते हैं, EB जो है, वो proportional था 5 into N के, चिक, तो यहां से लिखा जा सकता है, N is directly proportional to EB upon 5, अगर मैं इसमें value put कर दूँ, तो N is directly proportional to V minus IARA, omic drops होगे upon 5, तो इस relation में अपन कहें, कौन-कौन से controlling aspect है, तो देखेगा, यहाँ पे controlling aspect के नाम पे अपने पास है, controlling aspect के नाम पे आपके पास voltage है, आप कह सकते हमारे पास एक तो voltage है, एक armature resistance है, और एक आप कहेंगे armature resistance है, और तीसरा armature का flux देखे लेए, एक filled flux है, तो इन तीनों से, हाँ, full load voltage के respect में निकालते हैं सर, बिल्कुल, उसमें हम हमेशा नहीं, voltage regulation full load के respect में, नहीं, transformer में, जब regulation निकालते हैं, तो आप no load voltage से divide करते हैं, हमेशा यहाँ पे नीचे आता है rated, हमेशा divide करते हैं किस से rated से, transformer के case में होता है, no load terminal voltage, और बागी सभी machine हो के aspect में होता है, वो full load terminal voltage, यह दोनों में difference है, ठीक, दोनों के बहाफ पे, वहाँ पे no load लेंगे, then, अब controlling में गर वो पुछे कि, कैसे कैसे control कर सकते हैं, speed control methods के गर वो बात करें, तो आपके speed control method में अपने पास, सबसे पहला आता है, आप कह सकते हैं, first method is, voltage control, कौन सा होता है, voltage control, देख रहे हैं हैं अपन, voltage के respect में speed बदल जाएगा, दूसरा method अपन यहाँ पर कह सकते हैं, armature resistance दिख रहा है, यह कहलाता है, that is armature control, यह भी अपन जानते हैं, और third one is, आप कह सकते हैं, flux पर है, that is field control, यह कहलाता है, अपना field controlling method, तीन तरह के method हैं, यहाँ पर अपन बोल सकते हैं, armature control, field control, और आप कहेंगे, third one is, पाने, pyq में full load voltage नहीं, बटा pyq में अगर दिया, तो वो नहीं होगा, गलत है, हम पढ़ चुके no load ही होता है, रुपाली no load इसलिए, क्योंकि transformer, static machine is, की design पर अपन no load terminal voltage को maximum लेता है, और rotating machines पर अपन कैसे लेंगे, उसके भी हाफ पर, हाँ, इन सब का aspect अपन discuss करें, armature control, बिल्कुल ही सारे point अपने, तीन तरह से अपन speed को control कर पाएंगे, यह तीन सब method अपने पास है, अगर one by one बात करें हैं अपन, सबसे पहले, अलग-लग methods या motor के regarding, तो shunt motor की किछ controlling methods आते हैं, उन सब को अपन aspect पर देखते हैं, अगर हम कहते हैं, voltage control, देखें सबसे पहले, अगर हम कहते हैं, voltage control method की बात करें, तो voltage control method में ऐसा बोला जाता है, कि speed जो है basically, इसमें जो speed है, N, वो directly proportional कि इसके आप कहा सकते हैं, voltage के, अब कहां से मिला यह speed directly proportional voltage, normally अपने कहा सकते हैं, proportional change करता है, लेकिन इसके method कौन से, तो यहाँ पर अपने पास, दो सब method अपने use करते हैं, एक कहलाता है, by using, आपने यूजिंग, by using, rectifier, यहाँ पर rectifier के नाम पर अपने कहते हैं, क्या यह इस्तमाल किया है, SCR, हम यहाँ पर SCR की use से, क्या करते हैं, इस्तमाल करते हैं, by using SCR या rectifier, क्या करेंगे, speed को control कर सकते हैं, और दूसर method, जो यहाँ पर आता है, उसमें अपन कहते है, क्या इस्तमाल किया आता है आपके पास है that is Ward-Leonard दूसरा मेथड इसमें आता है that is Ward-Leonard Speed Control Ward-Leonard Methods of Speed एक ये मेथड अपने पास इसमें भी आपका separate excitation के बहाफ पे इसको control किया गया दोनों ही voltage controlling की part है नहीं नहीं वो नहीं होगा बिलकुल वो नहीं होगा यही आंसर है अब इन दोनों में बगरफ है और एक और खास बात जो इन दोनों की है voltage control method जो है उसके लिए हमेशे कहा जाता है एक तरह का full range याद रखेगा पूछा जाता है कई बड़ full range speed control full range speed control method यह बोला जाता है full range speed control method इसे कहा गया full range speed control method इसे बोला गया अब कैसे यह control करता है अगर हम कहें यह कैसे control करता है इसको सीखना है तो समझी ध्यान से SCR और इन दोनों में अगर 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 देखें तो यहाँ diagram बगर है तो detail से होजएगा अपन basic keywords की बात का लेने जब SCR यूज करते हैं तो normally कुछ इस तरह का अपने पास एक circuit होता है देखे का ध्यान से यह basically जब भी इन सब की बात की जाती है तो अपन कहते हैं यह एक तरह से separately आपे इनकी तरह से यहाँ पे एक separately excited DC motor का case निकल के आता है इसमें यह preference होगा जब हम SCR बेस फिर बात करेंगे तो इसमें आपन कहते हैं कि भी कुछ इस तरह का circuit ही होता है गौर से देखेगा इसको आसान सी बात है बस किवल समझ जाना इन शॉट अपन देख लेते हैं क्या कर रहा है हम इसमें बोलते हैं कि भी मशीन में ही आपके पास आर्मिचर सर्किट है मोटर का इस मोटर के आर्मिचर सर्किट को हम कनेक्ट करते हैं सप्लाई से ऐसे और इस सप्लाई के बिहाफ पर जो भी यहाँ पर पावर सप्लाई थी इस सप्लाई के बिहाफ पर हमने यहाँ पे लगाया एक SCR जिसमें हम triggering के थूँ जिसमें हम triggering के थूँ यहाँ से input जो voltage है उसका VA calculate कर सकते हैं क्या निकल के आ रहा है और दूसी तरफ अपने यहीं चीज लिया यह field circuit इस field circuit के विहाँ पे भी अपने एक source connect कर रहा उसमें भी लगाया हमने एक SCR उसमें भी triggering angle के थूँ हम इसको मिलने वाला क्या control कर सकते हैं आप एंगे इसके थूँ जो भी input आएगा उससे क्या बदल जाएगा VF को control कर सकते है voltage के भी हाफ पे चिक चलो clear विटा बढ़े आगे हाँ बिल्कुल changing firing angle बिल्कुल सही कह रहे है बिल्कुल सही कह रहे है changing firing angle के भी हाफ पे है देखो अगर हम कहते हैं speed control है दोनों तरफ से देखा अगर हम दोनों तरफ source या supply अगर अपलाई करते हैं तो फरक क्या पड़ेगा हो समझेगा दोनों ही बिहाफ पे, जी, सीखे मस्ती बेटा, हो गया ये, कोई बात नहीं, हाँ, बिलकुल, बिलकुल, सप्लाई के बिहाफ पे अगर अपने पास दोनों साइड से हैं, तो अपन कह सकते हैं, आर्मिचर और फिल्ट पे दोनों का अलगलग कंट्रोलिंग देखते हैं, जब हम बोलते हैं कि हमें रिक्वार्मेंट है, हमें रिक्वार्मेंट है, बिलो बेस स्पीड, यह अगर स्पीड को कम या ज्यादा करना है, तो पहले अपन आर्मिचर सर्किट में बात करें, अगर हम आर्मिचर सर्किट में देखें, तो आप कहेंगे, आर्मिचर सर्किट में जो speed होता है एन वो किसके proportional था इवी इवी किसके proportional है वी माइनस आई ए आरे यहाँ पर आपको वी दिख रहे है कौन सा होगा वी यह होगा अगर हम firing के थूँ इस angle को increase करें अब कहेंगे कब खतम हो रही है क्लास में भी time बिटा पढ़ते रहे है क्लास में टाइम लगेगा आराम से पढ़ते रहे है निश्यन्त रहे है पढ़ते रहे है टेंचन फ्री रहने का मैराथन मतलब मैराथन हम जनेटर पढ़ चुके हैं अब इसको पढ़ रहे हैं कि यहां पर ने कहा कि अगर इस वहाब पर बोलें तो इस वी ए को कंट्रोल करना आपिश्य सर्किट में जो फाइरिंग है इस वोल्टेज को अगर आपन कहें फाइरिंग एंगल पर यह वोल्टेज फाइरिंग पर जो वोल्टेज मिलता है यहां पर आउट्पट वोल्टे जो होता है उसका एक fix formula है क्या लिखते हैं इसे अपन इसे लिखते हैं that two times of vm upon pi into cos of alpha यहाँ alpha firing angle है तो आप कहते हैं इस case में अगर हम angle firing अगर हम firing angle जो है उसे increase करते हैं जो कि यह normally अपन बढ़ा ही सकते हैं अगर firing angle alpha को हम increase करेंगे तो यहाँ पर cos alpha बढ़ेगा तो आप reduce कर जाए तो आपका speed भी क्या हो जाएगा कम तो आपका सिकते N भी क्या हो गया reduce इसी sequence में इसी sequence में इसका second aspect भी देखते हैं कि यह तो तब हुआ जब अपने क्या क्या armature circuit controlling की बात करी अगर यहीं अपन बोलते क्या होता अगर मैं filled circuit पे होता अगर मैं filled circuit बात को करता तब म function है and proportional to one upon five है then इस बार आपके पास five बदलना चाहिए था आपने का इस बार अगर हम alpha को increase करते field circuit में यहां से देखी तो आपका फिर से क्या होता आपका फिर से cos alpha क्या होता reduce होता cos alpha reduce होता तो आपने कह सकते हैं VF जो है वो भी reduce होता अगर VF reduce होगा तो बताइए वही IF भी क्या हो जाएगा reduce और IF reduce होगा तो flux कैसा होगा reduce अब देखे जरा अगर flux गटेगा तो speed क्या होगा बढ़ जाएगा यानि इस बार मैं कह सकता हूँ हम speed को बढ़ा सकते हैं तो गौर से देखें तो क्या कह सकता हूँ मैं एक तरह का full range speed control अपने को मिल रहा है अगर below base speed है तो इधर से और above base speed है तो इधर से यह दोनों आस्पेक्ट अपने को यहां पर मिल देखें बिलकुल मिल जाएगा ये बादचर्ट मत करिए बिलकुल यहां पर बादचर्ट नहीं करिए यहां से ब्लॉग कर देंगे बिटा चिक है ये सब बादचर्टें बंद करिए पढ़ाई पर जान दे बिटा हैं अब भूलेंगे यह हो गयाämänे बंवेसी थे यह हो गयाग्ट बिलोब comment विलोबेस lp और इसकी बात करें टiempo अपने पास आपके सिक्ते फिल्ड सर्कुट क्या हो गया इसे अपन बोलेंगे इस अब वेश स्पीड यह आपके बेस स्पीड से ज्यादा के लिए और बेस स्पीड से कम के लिए यह दो आसपेट अपने पास आ चुके हैं तो वोल्टिज अब वाइड लियोनार्ड भी क्या करता उसको भी देख लिए अगर हम बोलें दूसरा मेठेड जो अपने नाम लिया जैसे वाइड लिऊनार्ड मैतोड यह क्या कहता है वाइड लिऊनार्ड मै도ड भी तरह का speed controlling method है इस में क्या कहा जाता है इस में हम बोलेंगे इसमें भी speed को ही control करते हैं separate excitation से बस यहां पर machine तोड़ी से समझेगा इसमें बोला जाता है कि एक तौपन यूज़ करते हैं एमजी सेट और इस एमजी सेट के थुरू आप एक next mg set and motor यह अपना equipment required होते हैं जिसमें इसके थुरू इस mg के तुरू जो आप इसमें जनरेटर करें उसके वोल्टेज को क्या किया जाता है और क्या तरू कर सकते हैं इस कर देता हूं आपको बिल्कुल कह सकते हैं बिल्कुल कोल माइंस में इसक्माल होता है सही कह रहे हैं यह तरह का चाहिद को और शौ कन और आप सबसे बड़ी बात है इसके अध्वन्तिज जो पूछे जाता है इस अध्वन्तिज पे देखना सकते हैं कई सारे नाम यहाँ पर सबसे gonna चीज यह तरह का sensitive जो सबसे ज़्यादा पुछा sensitive speed sensitive speed control है यह तरह का sensitive speed control method वे था इस method में हमेशे कहेंगे sensitively यानि बहुत fine control अपन चाहते हैं तो अपन कर सकते है sensitive speed controlling method है दूसरी खास बात हम reversal switch को change करके इसके through reversal switch को change करके इसके through speed जो है उसे full range में एकता आप कहेंगे full range में speed को क्या करता है control करता है और दूसरा आपन कहेंगे full range speed control करता है पहले चीज़ तो यह दूसरा full range के साथ साथ यह बोले जाता है कि इसमें both direction full range speed control in आप कहेंगे both direction both direction of rotation दोनों तरह की direction of rotation में rotate कर सकता है क्या करके using कैसे आपेंगे using आपेंगे using reversal reversal switch reversal switch के द्वारा यह दोनों direction में rotate कर सकता है यह इसकी क्या है property है जिसको अपन यहां पर समझ सकते हैं एक और चीज़ बिलकुल advantage में आप कहते हैं advantage है इसका it has good speed regulation बिलकुल बड़िया इसका regulation बहुत बैतर होता है यह भी कहा जाता है और यह आपको regenerative यह आपको regenerative ब्रेकिंग जो है यह प्रोवाइड कर सकता है रेजनेटिव ब्रेकिंग जो है इसका in-build property है रेजनेटिव ब्रेकिंग जो है यह आपको provide कर सकता है यह इसकी property है एक यह चीज अपन कहेंगे बिल्कुल दोनों circuit के भिहाब पे गटना नहीं है बेटा गटना नहीं गटना ही है अपन जोश खताम ठीक इसलिए लगे रहे है फड़ा-फड़ से speed controlling पढ़ते चलते हैं यह हमने कहा कि इसके एक aspect पर जो questions पूछे आ सकते हैं उनको discuss किया sensitive, full range speed control, both direction, reversal switch, good speed regulation, resonative braking, अगर disadvantage है तो क्या है अगर कोई पूछे, what are the disadvantage behind it, क्या disadvantage है, disadvantage है पैसा लगता है बई, यहाँ पर आप कह सकते हैं इसे केवल वहीं इस्तमाल कर सकते हैं, अगर कोई पूछे कहां, तो आप कहेंगे एक तरह से costlier, आप कहेंगे costly method है, costly method है, तो आप कहेंगे इसे केवल वहीं इस्तमाल करते हैं, जहाँ पर आपका sensitive speed control required हो, और cost is secondary consideration, यहाँ जहाँ पर पैसा ज्वित्य प्रात्विक्त है, कि पैसा कितना लगे, controlling best होना चीज इसलिए पन कहते हैं, इसे हम इन जगहों पर, बहुत fine variations के लिए पन कहते हैं, इसे इसे इस्तमाल करते हैं, और wild Leonard method का अगर कोई पूछे, आप से application तो याद रखेगा, अगर कोई पूछे, applications के बारे में कहां इस्तमाल किया जाता है, तो य sensitive requirement हो, इसके अलावाद जो आपके meals जो होती हैं, उनमें अपने इस्तमाल करते हैं, lift, elevators, जो circuit हैं, उनमें भी अपन कामे ले सकते हैं, ये भी अपने का, और जो आपके locomotives हैं, आपके जो locomotives हैं, इनमें अपने से इस्तमाल करते हैं, ये सब इसके लिए पूछे गए हैं, lift, crane, locomotives, इन सब में अपने से यूज़ करेंगे, ठीक है, clear, बढ़ें आगे, बताइए, ये सुनो, बात समझ में आई की नहीं, अब हम basic उस पे आते हैं, armature or field control पे और उसको discuss कर लेते हैं, हाग, बिल्कुल सही है, coal, mine, screen, lift, elevator, diesel, locomotives, बिल्कुल ठीक बात, चलिए भी, दे एक आपके पास क्या, field control और दूसरा अपने पास आता है, armature control, इन दोनों को compare कर देते हैं, काफी पूछा जाता है, field control method जो है, वो एक तरह का आप कह सकते हैं, एक तरह का constant, क्या होता बेटा, power method, इसमें बहुत कम power requirement और वो हमेशा constant सही रहती, इस वाज़े से बोला गया है, किसे special motor के लिए लिया जाता है, या motor भी, ने ऐसा कुछ नहीं, वो separate excited motor सारी कैसे होंगी, जिनके field को अपन अलग से excited करेंगे, DC motors के लिए basically, आप इसी method को use कर दें, call minds में उसी को use के जा गया है, इसलिए बोला गया, DC, DC के भी हाफ तो, हाँ, field control जो है, वो constant power है, बिल्कुल सही है, today create history in online class, से लिए, बिल्कुल आपका साथ रहेगा, तो करते हैं, create, कोई दिक्कत नहीं है, constant power method सबसे पहला point, now, next अगर मैं वोनूं, तो constant power अगर होता है, तो armisher control में क्या होगा, इसमें आपन कहेंगे, compare करें, तो this is constant, this is constant torque method, constant torque method, यह अपन यहाँ पर कहेंगे, constant power और यह constant torque, next अगर अगर अपन constant power, constant torque पढ़ लिया, तो आप कह सकते हैं, controlling कैसा है, इसे हमेशा अपन यूज कर सकते हैं, field control को, अब ही कैसे, बताओ, above base speed, अब यह सारे question पूछे आते हैं, यह देखो, above base speed, और इसे कैसे use करते है हैं, इसे हमेश करते हैं, that is, that is, below base speed, below base speed, done, above base speed और below base speed के बहाफ पे, दोनों में कौन-कौन से sub methods हो सकते हैं, अगर वो कहें, तो field control जो होता है, उसमें reostate यूज किया था, armature controlling में एक और खास बात है, इसकी जो efficiency, it is simply low efficient, एक तरह का low efficient method है, याद रखेगा, क्यों, क्यों, कि resistance की बहाफ के losses बढ़ जाते है, armature में, यहां पर कहेंगे, field में फिर भी diverters वगरी यूज के आ सकते हैं, इसने फिर भी इसकी efficiency relatively अच्छी होती है, so above base speed यानी N greater than NB के लिए suitable है, और यहां पर आपन कहेंगे, below base speed यानी N less than NB के लिए suitable है, एक ये चीज अपने को ध्यान र यूस फोर अबव 40 अम भी बाकी है लगे रही है कभी किसी किसी दिन किसी किसी दिन कुछ इंटरनेट हमारे लिए भी कर्च करना पड़ता है और आप ऐसे आपके लिए पटा रभिंद्र थैंक यू सो मच पटा थैंक यू सो मच थैंक यू कौन हर शिता जोरी चले बढ़े आगे देखते नेक्स आगे इसमें बने रही इसी सरे है और पढ़ते रही अभी अपन मेराथन में निफ्टा देते इसी इसको और सिंकोनस को भी उसमें अपन PDF के भी हाग पर कर लेंगे तो जल्दी हो जाएगा कोई issue नहीं है चलो करके questions बहुत आते हैं अब graphical अगर इस चीज को समझना हो methods की बात करूँ मैं तो shunt में तो ये दोनों थे ही थे series में कुछ खास methods यूज किये गए उनकी अपन discuss करने वाले उनको भी देखेंगे field controlling method में कई तरह के example अपन यूज करते हैं अगर हम बोलें कि भी एक series motor है वो series पहले मैं इसका वो graph वाल आस्पेक्ट बतायता हूँ देख वो इस तरह से बना जाता है वेटा graph इसको समझेगा अगर हम कहें यहाँ पर लिया मैंने speed यहाँ मेरे पास torque और आप पे यह power तो हमेशा एक अपने पास base speed का कोई point होगा sorry यहाँ पर अपने पास base speed का point होगा that is nb इस nb के उपर बात करो तो मैं कहूँगा इस nb वाले point से इस nb वाले point से अगर मैं कहूँँ इस से इधर less than तो n less than nb की बात हो रही है इधर n greater than nb की बात होगी बस समझना इसको और कुछ नहीं जब हमने बोला कि constant power है देखेगा ध्यान से अगर मैंने का constant power है तो आप जानते p बराबर किसके होता भी 2 by n t upon 60 अगर मैंने का power constant हो गया field में तो बताव speed और torque क्या हो जाएंगे t proportional to one by n होगा की नहीं होगा torque speed के साथ ऐसे बतलेगा और power कैसे है बेटा constant है और अगर इधर की बात करूँ अब अगर इधर की बात करूँ चली चली बिल्कुल manage करिए manage करिए कोई नहीं हाँ बताई बताई ये हाँ roommate से वाइपाई उदहार बहुत अच्छे चली बने रहिए चली देखो इधर बात करते आगे आवाज क्लेर आ रही है न बोले सबको voice clear है या फिर change करें कुछ ठीक है इधर अगर बात करें पन torque के बहाफ पे तो आप जानते हैं फिर इस relation को लिखो तो आप कहेंगे P equals to 2 pi NT upon 60 इस बार मैं कहूंगा क्या constant है इस बार torque constant है तो आप कह सकते हैं power is directly proportional to क्या होगा speed यह basically अपने पास दो case आते हैं जिनको अपन plot कर सकते हैं बड़े आसानी से यहाँ देखेगा ध्यान से मैं कह रहा हूँ यहाँ पे अगर base speed से कम है तो आपने पाद base speed से कम में कौन लगता भई below base speed लगता armature control जिसमें torque है constant तो आपने का यहाँ से आगे का graph इस तरह जाएगा यह किसको plot कर रहा वेटा यह graph है टी का अगर मैं power की बात करूँ तो कैसा अब बताओ यह question बहुत पूछा जा था इसलिए important यह पावर की बात करें तो आप कहेंगे power में power में अपन बोलेंगे कि इधर से देखें अगर lower के लिए यह है below base speed यह है above base speed अगर below base speed पे जाते हैं तो हमारे पास है अगर below base speed पे जाते हैं तो हमारे पास क्या दिख रहा है आपके यह below base speed पर दिखता है कि armature control में power speed के proportional है इसका मतलब अगर speed बढ़ेगा तो आपका power भी इसका मतलब graph कैसा होगा straight line इस तरह से और उसके बाद क्या होगा उसके बाद क्या होगा field controlling की बिहाफ पे अगर मैं कहूं तो power constant हो जाएगा यह आपके line कैसे चले जाएगी बिल्कुल सीध है ऐसे यह किसका graph भीटा power का बास हो गया कम यह question बहुत पुछा जाता है याद tapping cable reduce होगा तो अपन cable flux गठा सकते हैं तो speed बढ़ेगा इसलिए दोनों side नहीं है एकी side बस one way ठीक है clear है चले कोई issue नहीं देखें आगे तो यह अपने एक revise कर लिया इस बहाने से की भी characteristic कैसे आते हैं controlling में अब एक field control वाली बात को अपन यहापर repeat कर लेते हैं अब अब अपन एक confuse हो गए किसमें confuse कहा है एक armature control एक field control है दोनों को लेना सिंपल सा था power constant है अब देखो एन less than nb की जब बात आती है मैं नीचे mark कर देता हूं confuse नहीं होई है mark कर देते हैं अपन कि अगर एन less than nb है अगर एन less than nb है तो हम कहेंगे किदर जा रहे हैं यह है आपका less than nb पर क्या होगा आप कहेंगे armature control और अगर n greater than nb है तो यहाँ पर क्या हो रहा है आप यह हो रह अब ठीक है अगर बोलो ना थोड़ा अब बोर हो रहे हैं अच्छा पड़ाई में ध्यान दीजिए पड़ाई में ध्यान दीजिए बोर नहीं होंगे ठीक है चला आगे बढ़े यह अपने पास कंट्रोल अब फिल्ट कंट्रोल एक और अप लग प्रॉपर्टी पे पुछ कि अ जुक्त के च्छा आता है उसके कीवर्ट में आपको बताएता हूं अगर हम बोलें किसी जो मोटर होता है उसके प्रेदर थोड़ा सा याद करो सिरीज्ट कर दो अप्रेदश में होता है क्या आरविछ हमर्य दा फिल्ड कंट्रोल मेथट अननम्टोलि ह Ort का भड़ा इं कि डाइवर्टर मेथड दूसरा इसमें आता है अपने पास क्या कहलाता है डाइट इस फील्ड डाइवर्टर मेथड तीसरा इसमें अपने पास आता है जिसमें करते हैं टैप्ड कॉयल टैप्ड कॉयल मेथड और नेक्स अपने किस में लेते हैं जो कहलाता है सिरीज पैरलल कनेक्शन मेथड याद आगे चारों यह चार मेथड अपन फ्लक्स कंट्रोलिंग में यूज करते हैं अब देखिए अगर हम बोले हैं है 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 अगर हम कहें इन चार आस्पेक्ट पर आर्मिश डैवर्टर क्या होता पहल Fuck do इसका मुत्स का मतलब और शिवर्टर ऑ आप कह सकते हैं कोत्य है का मतलब पैरलल व्रांच के resistance को shift करता है current में shift नहीं करेगा तो इन चारों methods में से अगर अपन कहें तो इन सभी में इन सभी को किस पर बोला गया यह सब field control method है सबसे पहली बात field control method के लिए basically क्या सही होना चाहिए बताऊ यह हमेशा क्या करना चाहिए n less than nb होना चाहिए कहने को तो ही बोलते हैं लेकिन यहां पर क्यों एक ऐसा method जिसमें ऐसा नहीं होता है वो कौन सा है आर्मिश्य डैवर्ट याद रखेगा यहां पर हमेशा n जो है वो greater than sorry field control में हमेशा अपन कहेंगे क्या होना चाहिए n greater than nb होना चाहिए speed क्या होगा भई field में बढ़ेगा न इसके अलवा इन तीनों में इन तीनों में यह अपन कह सकते हैं speed जो है greater than nb होती है और क्या change करके flux को change करते हैं क्या change करके flux को change करके अपन ऐसा कह सकते हैं कि flux controlling से इस abbreviation को gain किया जाता है यह सबसे important aspect होता है याद रखेगा summarize कर लीजिए कि अर्मिचर डावेटर में हम आर्मिचर के parallel में cryostat लगाते हैं और इसकी एक और standard condition होती है यहाँ पर हमेशा T जो है method में क्या रहता है constant maintain किया जाता है इसी condition पर इसको achieve किया जाता है field diverter में flux reduce होगा, speed बढ़ेगा, tapped coil में tapping reduce होगा, speed बढ़ेगा और अगर series parallel connection की बात करूँ तो इसमें भी अपन कह सकते हैं जो flux है वो इस तरह से create करता है कि parallel में अगर जोड़ दूँगा तो आपका MMF कम हो जाएगा और speed का होगा बढ़ जाएगा इस aspect पर इसको भी किया जाता है, ठीक, इस तरह से अपन कह सकते हैं अपने पास ये 3-4 method हैं जिसके through अपन create करते हैं चलें आगे, clear, ये अपने पास एक series motor के aspect पर अपन कह सकते हैं, control आ गया अब कुछ formula आपने और पढ़े होंगे, controlling में, speed control एक बहुत important topic अभी एक आपने ये method पढ़ा होगा याद करो, series parallel control in traction application बस इसको देख लेते हैं, series parallel control in traction application, ये क्या था भई series parallel control क्या था, traction में बता उ, traction application में ही कहा जाता है, कि जब आपके पास दो motors को, दो series motor को ऑपन किसमें चला दें ये traction application में क्या करते हैं, इसमें ऑपन कहते हैं, two series motors इसमें हम कहते हैं, two series motors जो है, वो किसमें connected है, आप कहेंगे, mécanical तो हैं वो एक तरह से mechanically तो वो है क्या that is coupled और आप कहेंगे electrically electrically वो क्या है आप कहेंगे connected, electrically कैसा है connected, connected इसका मतलब किसमे आप उने series में भी जोड सकते हैं और आप कहेंगे parallel में भी जोड सकते हैं, दो चीज़ें अपने पास है, series connection भी और parallel connection भी दो view open यहाँ पर ले सकते हैं series और parallel, अब अगर मैं कहूँ कि अगर series और parallel में जोड सकते हैं तो फिलाल यह आया कि भी क्या aspect मिलेगा, तो अगर मैं कहूँ series parallel control जब use करते हैं तो इसके result बड़े important है, हम कह सकते हैं जब इसे series में जोडा जाता है जब इसे series connection में जोडा जाता है तो इसके result जो आते हैं, वो होते हैं हम output मिलेगा यहां से torque तो क्या होगा, high और speed कैसा होगा, low इस तरह का output, और अगर इसे जोडा जाता है shunt में, यानि कि आप कहेंगे parallel में जोडा जाता है, तो क्या answer होगा parallel में अपना answer आएगा, क्या आप गेंगे torque मिलेगा आपको low, और speed कैं मिलेगा high, अब इसको थोड़ा सा याद रखने का एक तरीका पन ऐसे कह सकते हैं, कि इसको formulation में कैसे लिखा गया, वो देख लेते हैं, formulation के अगर मैं बात करूँ, तो इसमें याद रखेगा हमेशा, पहला result अगर मैं कहूँ, shunt और series के लिए, तो torque और speed को जब लिखते हैं, तो 4 times, विलकुल सही answer दे हैं, 4 times वाला ही है, shunt और series में result आते हैं, TSE equals to 4 times of TSH और दूसरा आता है, NSH 4 times of NSE, ये भी बहुत बार paper में आता है वेटा, इसको भी खूब पुछा गया, ये भी बहुत बार पुछा गया, क्या थोड़ी सी increase कर दो, विशाल, विलकुल देर देरे बढ़ा रहे हैं, वेटा विलकुल सही करें, NSE is 4 times NSE और NSS का relation देखो विलकुल ठीक कह सकते हैं ये अपना answer होगा, series और parallel connection में result काफी पूछे आता है, कब high torque मिलेगा कब low torque मिलेगा, तो result याद रखेगा important है, controlling के बहाब पे अगर कफी पूछे तो इधान रखना है ठीक है, clear, बिलकुल, ये आकड़ा बना रहेगा, मज़ा आएगा न, मैरा अपन जंडे काड़ देगा, बढ़ते रो, चलते रो, करते रहते हैं बिलकुल यही यही चाहिए और क्या, बिलकुल आगे बढ़े, next speed थोड़ी increase, गोल गोल गोने लगा speed divide होता है, 4 times, देखो, divide होता है वो तो multiply होगे न, shunt में shunt में 4 times है, वो divide होता है, बिलकुल ठीक है, लेकिन मैंने यहाँ पर क्या लिखा, parallel, shunt मतलब parallel, parallel में speed high है, और यहाँ पर series में torque high है, अब याद कैसे रख सकते हैं, बड़ा simple, simple सा तरीका है, series motor किसले famous है, high torque के लिए, और उसका series ही combination कर दो, और भी high हो जाएगा, तो बस इसी behalf के अपन कह सकते हैं, उसमें अपन यह abbreviation यूज़ करेंगे, ठीक, clear है, बिलकुल, अब आगे बढ़ते हैं, next topic पर यह था, अपना speed control, अगला topic लेते हैं पर इसमें आगे, speed controlling के बाद बात आती है, किसकी, speed controlling के बाद बात आती, characteristic की बेटा, characteristic of DC motor, क्या होते हैं, characteristic बताए, किस किस के बीच के relation को अपन characteristic कहते हैं, पांच minute break दे दो, चली, एक minute का मैं break दे देता हूं, मुझे characteristic के नाम बता दीजिए, फटाबट मैं भी पाने पी लेता हूं, just a minute का का अइ मुझे हैं, हैं का बाता हूं, का बाता दे पीच क्र сказं दे रचिजिए, युझे दे भाने पांच मैं गज प्ता हैं, φ dwतरूल आता हैं, हैं भी प्ता है, करसrict ईति को आltir ह्जिए, झाल झाल चलिए बात करते हैं आगे हास आंसर बता दी बड़ा सभी ने बहुत अच्छे यही डेडिकेशन आज बाग कहा गए वापस आजाई बागना नहीं मना है चलिए देखते हैं बिल्कुल इलेक्टिकल केरेक्टरस्टिक मेकानिकल और लोड केरेक्टरस्टिक बिल्कुल ठीक है रहे हैं करेक्टरस्टिक का मतलब यह होता है एक थी तार्क दूसर मेरे पास नेग जो बहाता है तर्क या आइड क्यांता होता है लिजो भी करना है देखिए ये तीन characteristic को plot करना different different motors के लिए यही अपने को बनाना है ये आपके basic characteristic है इन तीनों को different motors के aspect पर बनाएं तो किस तरह से relate करेंगे दो तरह की graph जिन से अपन बोल सकते हैं कंकडबाग आ चुगा है नाश्था अब सर बांटेंगे हो नहीं बिल्कुल अभी अगर आ सकते हो तो आज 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 रिचार्ज कर लिए कुछ नहीं एक हम यूज करते हैं यहां पर और दूसरा यूज करते हैं टी प्रपोर्शनल फाइंटु आईए जहां मैं एन लिख रहा हूं वह एक तरह से उस स्पीड के बिहाफ पे भी होगा टौर्क एक्वेशन और इसमें एक तो टी हो गया और दूसरा कौन सा है इन दोनों के बिहाफ पे ही इन ग्राफ को बनाए सिक ले लेते हैं पन्ड़्ी आई एक टॉर्क कार्मिशर करेंट किया यह रह hosting क्रिंट आगर मोटर है शंड्म कर्दकर अगर मोटर है अगर मोटर हैं शंट तो स्हिन मोटर में तो क्या होगा बिटा य क्योंकि भाइच एक पी अ और सिरी आख ओंनाट हो गार उसमें करींग अगर मैं इसको प्लॉट वाइस करूँ इस ग्राफ को बनाऊ तो कैसा दिखेगा अगर मैं इस क्रॉट करूँ तो कैसा दिखेगा मैं भी इस बार बड़ा काफी लंबे समय तक प्रियागराज रुका तो आपसे बड़ा एक अलग ही लगाव हो चुका है बिल्कुल हम भी मिस करते हैं आपको सभी को और अच्छे से मैनत करें फोड के एपेपर क्या होगा यहापर अगर करेक्टर स्टिक बनाऊं तो मैं आपकेंगे इस बार है टौर्ख और यह आर्मिशर करेंट तो आपकेंगे यहापट अगर मोें अगर अगरosis शुन्ट है तो यह तो होगाjam क्या होगा इक स्ट्रेटर्ट लाइब याइसा यह किसकेन वह होगा शुन तो लिए पाथ के अपने कहते हैं इस तरह का ग्राफ आगे बढ़ेगा यह किस के लिए आता है आपके इंट सीरीज तो बात आती है कि क्युमिलिटिव और डिफरेंशल पर क्या है तो जब कंपॉंड मोटर की बात आती है तो उसमें आपने कहते हैं दो तरह की बात है अपने लेंगे 5 कितना हो जाता है 5sh-5 से इसका मतलब ही हुआ शंट की जो लाइन है शंट का जो रेफरेंस है पैचान गए बिल्कूल पैचान गए सबसे आगे आगे राइट के अंदर फर्स सेकंड बेंच बिल्कूल पैचान गए morning batch यह शंट है और यह series है तो आपने कहा यह जो शंट है और series जो है उन दोनों के अगर मैं बात करूँ तो graph के characteristic कैसे जाएंगे शंट से भी उपर cumulative में हमेशा क्या होगा cumulative में हमेशा क्या होगा आप कहेंगे शंट में series एड कर रहा है तो अगर यह flux बढ़ गया constant के साथ saturation से पहले तो टॉर्क भी बढ़ेगा तो आप कहेंगे इसका graph हमेशा शंट से भी उपर मिलेगा तो आप कह सकते हैं यहां के जो characteristic हैं उनको कुछ ऐसे दिखा सकते हैं अपन यहां के characteristic हमें ऐसे दिखा सकते हैं कि अगर यहां से भी graph यहां से भी graph अगर उपर की तरफ shift कर रहा है तो यह कौन होगा आप कहेंगे cumulative होगा वही क्योंकि टॉर्क बढ़ रहा है इसके साथ और अगर मैं कहूं differential पर जाऊंगा तो फाइएसच माइनस फाइएसी तो यहां बताओ अगर इंक्रीज करेगा तो बताओ तो और क्या हो जाएगा कुछ कम अगर नीचे की तरफ आ रहा है तो यह क्या बन जाएगा वही differential यह लिजिए यह हो गया काप differential के सर अगर दोनों में से एक एक दे पूछे तो कौन लगाएंगी विफोर या आफर के स्टॉक सेरीज में पूछता है या फिर सब जब बैरी करता है नहीं बैरी नहीं करता है अंकेश सर मुझे पैचान कर दिखाओ बिल्कुल पैचाना वे बेटा जैपुर सांगी मुझे सब याद रहते हैं जो रेगुलर स्टूडेंट हैं याद रहते हैं अंकेश जैपुर सांगी अभी सारे मेरी परीक्षा मतलेने लग जाना ठीक है परीक्षा मतलेने लग जाओ याद रहते हैं कुछ फेस से कुछ नाम से यूँ सब याद हो आप बात करें फ्लक्स गटेगा तो टॉर्क इधर आएगा क्लियर है तो यह अपने पास एक रिलेशन आया जो टॉर्क आर्मिचर करेंट का पन कह सकते हैं होगा कि सर ओनलाइन निंबर्स पर भी बहुत बढ़िया पढ़ाया है सबको जानते हैं चलिए बहुत बिटा बटाए करेंए यह होगाओ है क्युलिती ओ दिफेरेंशल के लिए प्लक्स के लिए लिख सकते हैं keips characteristic कौन सा होगा आप कह सकते हों एक टार कारिमिचर करेंट अब हम कह सकते हैं कि अगर हम HOW तक करेंट अब इसे कैसे लिखए अब देखो, N यह थोड़ा सा tricky होता है, क्यों? क्योंकि आपके पास equation जो है, यहाँ पर लिखने होता है, मैं direct बताऊंगा आपको, आप समझ जाना, हम जानते हैं, N जब आप speed की बात करते हैं, तो आप पहेंगे speed के बिहाफ पर, आपके बास एक relation था, V minus EB equals to IR, उसी perception पर अग VEGA के characteristic यहाँ भी important हो जाता है, तो shunt के लिए गर मैं कहूं, अगर सबसे पहले मैं बात करों इसमें shunt motor के लिए, shunt motor के लिए अपन बोलेंगे कि वही एक no load speed, पहले motor के लिए finite no load speed होती है, उसके बाद आपका speed जो है, वो क्या करेगा, load के साथ गटेगा, आप के फर्स्ट आप बोल सकते हैं, इसमें एक finite no load speed होगा, आप एक no load speed होगा, उसके बाद, after that, अगर मैं load increase करता हूँ, तो आप केंगे speed जो हो गटने लगेगा, बहुत small gap will be there, अगर यही चीज़ series motor के लिए है, तो series motor में अपन कह सकते हैं, उसका जो no load speed है, उसका जो no load speed होगा, इसे अप अपन बोलेंगे, यह infinitely high होगा, very high, आप कहेंगे very high, तो आप कोई finite value नहीं बोल सकते हैं, इसलिए अपन हमेशा load पर start करते हैं, इसलिए at load, आप कहेंगे at load start होगा, और उसके बाद अगर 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 बोलेंगे कि जैसे load बढ़ाते हैं, तो इसका speed घटेगा, यह दो पीवाई की question करवा रहे थे, ओके SSJ, DRD दो, नितीश बेटा, इसके लिए आप मुझे message करना और अलग से बात करेंगे, एक shift के बाद, हाँ, आप मुझे message करेगा, अपन देखते हैं, चिक है, ओके, सुजीत, बिल्कुल, अब हम अगर कहें कि इसके characteristic कैसे हैं, cumulative और differential में भी देखेंगे, तो graph अगर अपन यह यहां बनाएं, तो कुछ इस तरह से आता है, जब इसके speed और characteristic को बनाए जाता है, आप यहां पर अपने पास है, that is speed, और यहां पर अपन ले रहे हैं, आपके पास load, यानि क्या armature करेंगे, अब यहां कैसे तो, एक shunt motor के लिए हमेशे finite no load speed होगा, तो आप यह उससे के साथ reduce करेगा, और फिर अगर अपन बोलें, पटना वाले को यह सब पढ़ाया ही नहीं, अभी नहीं, चले, अब यहां से आगे अपन कहें, कि अगर load के perception पर changes कैसे आ रहे हैं, तो अपन आप बोलेंगे, अगर cumulative motor अगर होगा, तो उसका तो shunt के in between चलेगा, तो आपने इ हैं, तो आपके cumulative तो कुछ ऐसा मिलना है यहां पर, cumulative के अगर बात करों, तो cumulative तो आप यहां से कह सकते हैं, इस तरह से आएगा इसके just नीचे, लेकिन differential क्या होता है वही, अभी अभी पढ़ कहा है थे, differential क्या कहता है, differential कहता है, n proportional 1.5 वही, इसके अगर flux weak हुआ, तो speed बढ़ करेगा, और बड़ेगा तो graph कहा जाएगा, उपर की तरफ shift करेगा, तो आप कहा सकते हैं, इस shunt से उपर की तरफ rise करते हो, यह किसके लिए graph है, differential, यह characteristic अपन कहा सकते हैं, इस motor के regarding, चलो clear, बहुत अच्छे से, बिल्कुल इसमें उपर की तरफ जाएगा, बिल्कुल सही कह करें, हाँ, चलो चलो, फटाफट से, फटाफट सोने का नहीं, सोने का तो आज मतलब भी नहीं है, बारावजे से पहले तो कुछ भी नहीं, चीक है, यह थे अपने characteristic अपन कह सकते हैं, जिसके विहाप के अपन आराम से graph को समझ सकते हैं, next point, next, तीसरा जो characteristic होता है, हाँ, इ इस पर जो based question है, वो कैसे आते हैं, तो graphically आएगा graph बना के आपको उसके characteristic match करने के लिए पूछ सकता है, third characteristic जो nt है, बिल्कुल इसी जैसा होता है, similar, आप कह सकते हैं, अगर मैं nt की बात करूँ, तो आप कहेंगे, same होगा, almost similar, तो आप कोई दिक्कत नहीं, इसी के जैसा ब बिल्कुल आ जाते हैं, बिल्कुल आ जाते हैं, बिल्कुल स्टार्टर में आ जाते हैं, चलो, यह लिजए स्टार्टर, next topic is DC Motor Starter, अंजी, स्टार्टर हम क्यों यूज करते हैं, सबसे पहली चीज़ तो important यह है, तो बहुत महरबानी होती सर, हो सके तो टेलिग्राम गुर्प के शियर करवा दीजेगा, सुजी कुमाद, ठीक है वेटा, बिल्कुल करवा देंगे, आप में जो मैसेज ड्रॉप कर देना, मैं आपको शियर करवा दूँगा, ठीक, हाँ, आप one-to-one क्लास के बाद कल मुझ हाता जाए, हाँ, limit the starting current, बिल्कुल ठीक करें, to limit the armature current, starting current limiting to reduce the loads, initial starting current, देखो, स्टार्टर, DC motor self-start तो होता है, अब अगर कोई self-start motor है, उसके बहाफ पर कहा जाए, कि क्या होगा, तो आप पहा सकता है, अगर self-starting motor है, तो कहीं न कहीं, तो कहीं न कहीं ये कहा जाता है, कि starting क बहाफ पर initially current यादा लेता है, क्यों लेता है जादा, उसका case क्या गयता है, क्यों लेता है जादा, उसको अपन यहाँ से देख सकते हैं, किसी भी motor के लिए, अगर हम कहें, कि वी माइनस EB इक्वल्स टू, आई ए आरे, यह expression था, यहां से आई यह क्या होगा, वी माइनस EB अ at starting, अगर मैं कहूँ, starting instant पर बता हो जादा, तो starting instant पर बिन कहते हैं, N0 होगा, और N0 होगा, तो EB0 होगा, अगर N0 पर EB0 होगया, back EMF0 होगया, तो बताइज जादा, इस current को क्या नाम देंगे, IST, current होगया, starting, और यह किसके बराबर आया, B upon R, अब बताए, applied voltage को control करने के लि from, इसके बिहाफ पर भी हाई, तो आप कह सकते हैं, this will, very high current, आप कहेंगे, at starting, starting current का magnitude बहुत जादा है, दिख रहे है, आप कह सकते हैं, so, IST basically कितना होता है, आप कहेंगे, यह हो जाता है, 5 to 7 times, 5 to 7 times of IFL, आप कहेंगे, full load current का 5 से 7 गुना, अब इतनी high current अगर हो, अगर इतन high current हो, तो क्या होगा, इतनी high current होगी, तो armature की जान निकल जाएगे, इसे कह सकते हैं, अपन, armature के साथ क्या होगा, आप दुरगटा देख भी नहीं स्वाएंगे, दोएं निकल जाएंगे, इसके दोवाँ दोवाँ उड़ा देंगे, आप कहेंगे, अगर यह इतना high current हो, अगर IST की इतनी high value होगी, तो आप कहेंगे, armature जो है, वो overheating से, overheat करेगा, और इस overheating से अपन कहेंगे, आप simply बोल सकते हैं, winding जो है, वो क्या कर जाएगा, burn कर जाएगा, इसका मतलब हम कह सकते हैं, motor को safe start अगर करना है, उसके requirement को चोर होगी, बिलकुल, आप कह सकते हैं, इ और यहां पूछा जाता है, starter क्यों use कियाते है, starter का use को पूछ ले, सबसे ज़्यादा यही question पूछा गया था, आप आप सकते है, use क्या है, use क्या है वही, क्या बोलेंगे, to limit, to limit, starting current, to limit starting current, यह इसका use है, starting current को limit करने के लिए पर क्या use करते हैं, starters इस्तुमाल करते हैं, clear, after live repeat video, दुआ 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 लिखा जाए, हाँ, बिल्कुल, लिखा जाए यह लो, burn कर जाएगा, आप कहेंगे, यह लिजे, दुआ उड़ा देंगे भई, इसका, इसका दुआ निकल जाएगा, done, अब ठीक है, अब चाप छोड़ दिये, ठीक है, अब safe starting के लिए पन कहते हैं, for safe starting, हमें इस IST को कम करना पड़ेगा, तो आप कहते हैं, इसके लिए क्या करें, हम कहेंगे, IST को अब ऐसे कहते हैं, क्यों न हम एक armature के साथ series में resistance लगा दें, जैसे हम कहेंगे armature के साथ series में resistance लगा दें तो, this is V upon RA plus, आप कहेंगे एक external resistance तो RS से मार कर देता हूं, याद रह जाएगा, IS, यह आपका starting resistance है, जैसी मैं इसमें add करूंगा, बोली, starting current क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो आपका से कहते हैं, for safe starting, we can provide this resistance in series with the armature winding, clear, यहां से यह बोला जा सकता है, आराम से अपने series को बोल पाएँगे, 4 hours completed, बिल्कुल अभी शेक, बिल्कुल completed, बिल्कुल complete हो गए, बिल्कुल पता ही नहीं चलता है, जब live में बच्चे होते हैं, और आप लोग पढ़ने वाले होते हैं, आदर से ज्यादे हैं, जिनको मैं जानता भी हूँ, और इतनी बार पढ़ चुकी लेकिन फिर भी आप बार-बार मुझे पढ़ते हैं, और इतना प्यार देते हैं, इसके लिए बड़ा गद-गद महसूस करते हैं, क्या कहीं, खास कर, बिल्कुल, बिल्कुल है, बिल्कुल है, आप लोगों के लिए वेराथने देखो, बिटा, आपका प्यार है, और निम्मस लेर्निंग को मैनत करते हैं, कोई भी हूच है, सुमिद सर, पाड़िदा सर, बाकी सभी, कोई भी, सभी, बराबर मैनत करते हैं, ताकि आपके लिए अच्छा content आपको लाते रहें, ठीक है, तो यही चीज़ बनाए रखना है, इसलिए, इसलिए हम टॉप पे हैं भी, आप सब की इतने प् कर पाते हैं, ठीक है, पता ही नहीं चला, तो अभी चलने भी नहीं देना है पता, छे गंटे तो क्रॉस करके जाऊंगा महाजाज, सिंक्रोनस भी पढ़ाना है बेटा, सिंक्रोनस की बिना थोड़ी होगा, इंटरनेट वापस से आ चुका है, आज एक अलगी record बना के चलते हैं, बिल्कुल, अलगी record बना के चलते हैं, record आप लोगों का प्यार और क्या है, बस पढ़ते रही है और एक भी question, अगर मैं कहूं एक भी क्यों, मैं तो class में बहुत दिन बात बोलता हूं, एक भी question नहीं, कोई भी question paper में है तो अपने note से तो बाहर नहीं आना, अगर कोशिश करेंगे, मैरा थर में cover भी करें, नहीं आएगा बटा, नहीं आएगा, कैसे revise करें, बट आपको तो सब simple कर दिये, कोशिश करते बटा, कोई भी center होना चाहिए, बिल्कुल होगा अमित, बिल्कुल होगा, power system के लिए नरुका सर को गुला दिया जाए, मैरा थर में, दयानन्द वो देखो, जो available हैं, जैसे हैं, उसी के विहाफ पी होगा, schedule के regarding अभी विहाफ लुक करते हैं, सर, यहां आजाईए, वहां जाईए, सब का सब management decide करता है, हम बस अपना continuous effort पढ़ाने के लिए आपको देते हैं, आपको जो पढ़ाएंगे, वो बहुत, बिल्कुल प्रियागराज में जल्दी आईए, सर, हांजी सर, आज कुछ तुफा नहीं करते हैं, विशाल कह रहे हैं, बहुत अच्छे, अब 12 बज़े आपको इंटरनेट वाला डेटा भी आचुका है, टेंशन नहीं है, तो नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, सभी, सभी, मैंने का न 100%, 200% देते हैं, और वो केवल आप लोगों के लिए, इसमें कोई फरक नहीं है, किसी में कोई फरक नहीं है, सभी एक से उपर एक है, जमान के चले, डन, चले आगे, गुजरात में भी सेंटर उपन कर दे, हां सारे कर देता हैं, मैं सोच रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ, रोज आपको कहता हूँ, नॉन टेक में आपको आदे पॉन गंटे में अच्छे से पेपर अटेंप्ट करना है, बचावा टाइम टेकनिकल और आपके रिजनिंग को देना है, और आज से जितने दिन बचे हैं, मैं राथन तक भी हो, रेगूलर बेस इस पे 50-50 क्वेशन 40 म में कोशिश करिए कि 50 क्वेशन कर पाएं, और उन में से हम 45 सही कर पाएं, यही स्पीड अभी आज से शुरू कर दो, मेरे कहने से आज से आज से आप रागू कर दो, पेपर वाले दिन पता ही नहीं चलेगा कब आप 40 मिन पे 45 क्वेशन सही कर देंगे, और 40 मिन न इसलिए बोलो कि बाकी की पेपर के लिए आपके पास समय अच्छा बच जाएगा चिक है clear आजी चलिए 2.3.4 पॉइंट आते हैं बढ़ा टॉपिक पर आते हैं चलिए स्टार्टर की टाइप्स अपने पास हैं उनको देख लेते हैं फटा फट से अगर मैं कहूं इस टाइप्स ऐस्टार टाइपस ऑफ स्टार्टर की बात करें स्टार्टर क्या हो जुआ कि टाइपस ये कहते हैं जिस परसरप्शन पर बोलेंगे तो टू-पॉइंट 3.4 पॉइंट बिलकुल आप सब जानते हैं वेथर और बने रही है पीछे कम हो गए हो तो देख लेना हम कहेंगे सबसे पहले बात करते हैं तो एक आता है टू-पॉइंट टू-पॉइंट स्टार्टर में बेसिकली अपन बोलते हैं कि इसमें कुछ खास नहीं वसे इस तरह बना कि बना सकते हैं कि लाइन होगा और फिल्ड और नॉर्मली टू-पॉइंट स्टार्टर क्योंकि फिल्ड और आर्मिश्र को कॉमन टर्मिनल इसमें आप यह भी कहते हैं हम एन वी सी केवल जो है वह आप एन वी सी यूज़ करते हैं यह बात भी बूली जाती है अगर मैं इसी चीज को कहूं कि अपने पास जो थ्री पॉइ स्टार्टर डाइगराम तो नहीं लेकिन सारे पॉइंट जरूर डिसक्स कर लेगे ठी क्या कहते हैं बताइए कि इसका क्या आस्पेक्ट है थ्री पॉइंट स्टार्टर बेसीकली बहुत सारे अब्रीविशन पर हम बोलते हैं इसमें अपने पास तीन बेसीक स्टंडर्ट इसे हम शंट मोटर के लिए काम में ले सकते हैं, चीक हैं, बिल्कुल LFA, लफा, लाइन फिल्ड आर्मिशर, अगर हम कहें, शंट मोटर की बात करें, तो शंट मोटर की आसपेक्ट पे बुला जाता है, लाइन फिल्ड आर्मिशर में, कि अगर 3 पॉइंट स्टार्टर है, अगर 3 पॉइंट स्टार्टर है, तो हम कहेंगे, शंट मोटर की आसपेक्ट पे, इस पे बहुत थोड़ी सी ड् स्टार्टर में बोलेंगे यहां पर कि इसमें NVC और OLRC दोनों इस्तमाल कि जाती है अब यह क्या होती है दोनों को देख लिए फड़ावट से अगर मैं बात करूं NVC के लिए नॉर्मली कहा जाता है यह एक तरह का 9 वोल्ट कॉयल है यह बोल सकते हैं क्यों बोल गया है क्योंकि यह इसे स्टार्टर को एक तरह से होड़ करते लेकिन जैसे इसकर वोल्टेज जीड़ होता है यह इसको ट्रिप कर जाएगा चैसे अब अहीं क्या बोलता है इसे हम्वात NBA को घ्र्राप Вам उप Hospital क्या जाता है अब उसके पहाब हैं आप यहाफ तब उसके cross voltage 0 नहीं हो जाए OLRC जो है वो एक तरह का क्या है आप नहीं OLRC एक तरह का overload relay है यह क्या एक तरह का overload relay overload relay का मतलब है जैसी machine overloading पे चलता है आप कह सकते हैं यह overloading relay है जो protection के लिए लगाया गया है जैसी motor overload पे चलेगा यह NVC को operate करके trip कर देगा तो दोनों का working जो यह से cumulatively decide के अगया है कि एक दूसरे को कैसे ही operate कर पाएं इसके इसको अपन यहाँ पर देख पा रहे है ठीक लगे रहे है अभी देखे 12 बजने से पहले पर इसको खतम करके दूसरे unit start कर चुके होंगे और आगे maintain करेंगे इसी चीज को पढ़ते रहे है ठकना नहीं है ठीक है बिलकुल भी ठकना नहीं है लगे रहे है सर एक्जाम के लिए must revision हो रहा है चली बहुत अच्छी बात है बटा बिलकुल अगर must revision हो रहे है तो 12 बजे तक भाग लिए तो आगे तो internet ताजा ताजा बैठा आपके लिए internet आई जाएगा कोई दिखरती है जितना आपन कर पाएं आच्छे से करेंगे बढ़ते हैं अगे nvc और olrc बोथ हार प्रिट प्रोवेड बिलकुल और बताए त्री पॉइंट स्टार्टर में मुझे फटा बट से comment section में बता दीजे कि क्या nvc और field किस connection में होते हैं series और parallel बोलेगा three point starter में nvc मैं पूछ रहा हूँ nvc and field nvc and field किस connection में connected होते हैं question पूछा जाता है series और parallel फटा बट answer आना चाहिए विकी हाँ series बिलकुल सर राजपुरा machine revision करा दीजे बिलकुल करा देंगे किसमे connected होते हैं series parallel दोनों answer देरें इसका मतलब confusion है अगर series में है तभी तो weak हो पाता है यही तो इसका drawback था याद करो यही तो drawback था इसका यह किसमे connected होता है series याद रखेगा बिलकुल nvc और field series connected है इसी वज़े से तो इसमें three point में कमी रह जाती है तो आप पहेंगे यहाँ पर series connected होते हैं बिटा यह question important है आ सकता है पेपर में important mark कर लेना यह पूछा जा सकता आप से अब three point starter का drawback था खाने के व्यवस्ता कर दिया जाए खाने के व्यवस्ता कोई बात नहीं सर ने भी नहीं खाया आपको बतायते हैं नहीं खाया है खाना क्योंकि खाना खतम करके खा के सुँगा मैं यह मान के चलिए ठीक बिलकुल बिलकुल और यह literally अपने आप से energy आती है जब यहाँ पे बस यह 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 प्यार ही बना रहे न चाहिए और मेहनत इसी तरह करते रहे है चलिए बात करते हैं सिरीज कनेक्शन वाली तो त्री पॉंट स्टार जो है बेसिकली ऑपरेट कैसे करता है इस वर्किंग से कोई question नहीं पॉंट स्टार्ट रहे है बता सकते हैं वेटा फटाफट से क्या होगा इसका थ्री पॉंट का disadvantage राजस्तान में टी आ गई है अचाय चाय सर को बड़ी पसंद रही चाय लगातार पीते रहता हूं थ्री पॉंट स्टार्टर का क्या drawback है यह बता देए जराबैक यह है ने डॉबैक क्या है देखेगा ड्राबैक होता है कि जब हम थ्री पॉंट स्टार्टर में हम कहते हैं जो shunt motor है जो आपका shunt motor उसके लिए अपन बोले shunt motor का जब हम three point starter से connected position में speed control करते हैं यह exam में पुछा जा सकता है और पुछा गया है speed control करते हैं किस से using field control या using flux control जब हम flux control method से जब हम flux control method से speed को control करते हैं using flux control तो field control method में चलो flux control method में अपन कहते हैं जब field को control किया जाता है उस case में उस case में जब field को control किया जाता है तो अपन कहेंगे field controlling में आपका speed कैसे act करता है बताओ n proportional होता है वेटा eb upon 5 ना के लिए अब जब हम holand control के तो basically क्या करते है फिट को weak करते है यह एक तरह से आप कहते हैं कि रियोस्टोट है कि हम एक तरह से wat क्या करता है इस पिक करते है एक तरह एक है का फील्ड-कोड करते हैं तो हम वीक करेंगे तो सीधी सी बात है speed बढ़ जाती है, बिल्कुल सही करें सर आज पहले machine करूंगा तब खाना खाऊंगा, हाँ मैं भी तब ही खाऊंगा कोई बात निया, आजाए field को अगर weak करते हैं, तो आप एंगे field weakening से speed बढ़ती है, done, लेकिन आपको ये भी पता है कि field weak होने के साथ साथ, आपका nvc और field, ये दोनों किसमे connected अपने बोला, ये दोनों किसमे connected थे, series connection में, अगर ये दोनों series connection में हैं, तो बताइए field जैसे जैसे weak हो रहा है, वैसे वैसे nvc का magnetic field nvc का magnetic field भी क्या हो रहा है, weak हो रहा है और अगर nvc का magnetic field weak हो गया तो बताइए इसके weakening होने पर एक point ऐसा आएगा जब आपका starter जो है जो आपका starter का handle है वो क्या करेगा off position पर चला जाएगा starter का handle off position पर shift कर जाएगा अगर starter handle off position में हो गया तो motor क्या हो जाएगी बंद और आप जानते हैं करने चले थे speed control और motor क्या हो का बंद तो आप कह सकते हैं this is a drawback अगर three points पूछा जाता है question three point starter का disadvantage क्या है disadvantage यह है कि इस से connected किसी shunt motor की speed को हम flux controlling से change नहीं कर सकते हैं अगर करेंगे तो motor will stop अगर motor बंद और इस बताएग क्या इलाज है इसका कैसे इसको दूर कर सकते हैं इस motor को हम कैसे इस drawback से बचा सकते हैं क्या करें हम कहेंगे इसे बचाने की सीधी सी बात है कि इस connection को सीधी से हटा देजिए और इसकी जगर क्या इस्सेमाल करें parallel link यूज करें और यहीं इसका answer है अगर आपसे बोला जाता है कि क्या होता है आप इसमें four point यूज करते हैं और एक extra एक extra लाइन टर्मिनल अपन यहाँ भी यूज करते हैं इस extra पैरल में connect कर देते हैं और जैसे हम parallel में connect करेंगे जैसे हम parallel में connect करेंगे वैसे आपका वो drawback क्या हो जाएगा दूर बस यहीं सबसे important aspect था कि कैसे अपने इसे कह सकते हैं बिल्कुल एन वी सी को जैसे हम फिल्ट के साथ parallel करेंगे तो आपका aspect जो है वो पहले वाला drawback दूर हो गया और यह तो आप कह सकते हैं compound motor के लिए यह कई सकते हैं चलो आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आपन कह सकते हैं अपने DC motor स्टार्टर पूरे होते हैं next topic लेते हैं that is starting methods आपने complete कर लिए तो आपन बात करेंगे इसके next method अपने पास आता है next topic अपने पास आता है testing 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 of DC motor जड़ा बताइए कौन कौन से test motor पर पर्फॉर्म किया जाते हैं कौन कौन से test motor पर पर्फॉर्म किया जाते हैं बताइए ब्रेकिंग भी है विल्कुल testing और ब्रेकिंग दो ही physical load connect जैसे एक motor है उसकी shaft है उस पर एक pulley लगा दें और उस पर weight लटका दें तो यह कौन सा हो गया direct loading weight को बढ़ा के motor की speed को कम कर सकते हैं friction से अगर यह direct load है तो यह low rating के लिए होगा और इस पर सीधा-सीधा example हो गया pulley brake test यह question पूछा गया है कि pulley brake test is a type of तो आप पहेंगे किस तरह का test है यह एक तरह का direct loading test से याद रखना है दूसरी category होती indirect loading test indirect loading test में दो type होते हैं कौन-कौन से पड़ावड बताऊ मुझे पड़ावड से बताई इंडिरेक्ट में कौन से दो type होंगे हाँ अगर यहां पर अपन बोले हैं तो देरा टू केटेग्रीज एक है अपने पास direct loading और दूसरा अपन कहेंगे indirect loading दूसरा है indirect loading direct loading और indirect loading में अगर अपन कहें तो दोनों में परक इतना सा है कि इसमें आपको एक physical mechanical load इसमें आपके पास एक physical mechanical load जो है वो क्या होता है required होता है जबकि यहां ऐसा कुछ भी नहीं है इस test इस test को गर perform करना है physical mechanical load वाले test को गर perform करना है तो इसका example पूछा जाता है कई बार याद रखेगा इसका example है that is break test break test उसका उधारण है और कहा पर use होगा आप कह सकते हैं इसे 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 यूज करेंगे लेकिन अगर हम कहें इसकी बात करें indirect loading पे इसमें अपने पास दो category है एक इस्तमाल करते हैं Swinburne test और दूसर अपन इसमें यूज करते हैं Hopkinson test इन दोनों को अपन यहां पर इस्तवाल करते हैं Swinburne और Hopkinson में क्या difference है इस test की ability यह है यह एक तरह का no load test है और इसमें अपन कह सकते हैं यह तरह का full load test फुल लोड लेकिन किस तरह का full load किस तरह का full load इंडिरेक्ट फुल लोड इंडिरेक्ट फुल लोड टेस्ट है नहीं की ऐसा तो no load test में अपन constant losses measure करते हैं और यहां पर अपन कहेंगे एक full load test में Hopkinson के through आप इसके जो भी rated low से उनको measure किया जाता है यह दोनों में basic difference है क्लियर यह दोनों में basic difference है यह अपन कह सकते हैं धन्यवाद तो हम लोगों को बोलना चाहिए ओके field test भी होता है बिल्कुल सही कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं एक और test पीपर लिखते हैं यहां पर जो कौन सा होता है field test यह भी कई बार paper में आ जाता है तो field test जो है आप यहाद पढ़िएगा इससे किस के लिए उसके रहे हैं हम इसे series motor series motor इसमें भी दो motors को coupled करके चलाते हैं यह एक तरह का field test आपका इस्तमाल किया जाता है ठीक clear है चल तो यह अपन कह सकते हैं इस category पर field test किस category को अपन यहाँ पर देखें इन तिनों में जो छोटे-छोटे points आपसे पूछे आ सकते हैं तो देख लेते हैं पुली brake जो है यह ने अगर मुझे कहें brake test जो है उसके अगर बात करें तो इसमें एक expression है सीधा सा और कुछ नहीं इसमें आप simply सीधा-सीधा नीटा का एक expression है वो याद रखते हैं क्या होता है that is output power इसमें आपन कहते हैं मशीन पर जो भी output अपने को मिला shaft के frame में output shaft power P output upon P input इसका expression है जो सीधा याद रखा जाता है आपको पता है सीधा-सीधा calculate का सकते है P output कैसे निकालते हैं वाटा याद करो डिरेक्ट लोडिंग में P output कैसा होगा टू पाइंटी भाई 60 से तो लिखते हैं लेकिन output power को कैसे लिखा जाते हैं आपे आप यह जो working torque है उसके perception पर working torque जो है वो आपके net torque के बहाब पर आता है अगर इसको calculate करना है तो सबसे पहले पन क्याते हैं वहाँ पर एक T net लिखा जाता है T net किसके बराबर होता है W1-W2 यह तो weight हो गया और इसको R से multiply कर दूं अगर तो यह आपकर radius हो गया तो क्या बन गया यह यह बन गया kg meter में 9.8 स W1-W2 और यह R यह बन गया newton meter के अंदर 1 kg equal to 9.8 अब अपने पास यह तो टॉर्क है अगर स्पीड से multiply करें गे rotational speed RPS में तो आप कह सकते है वहाँ से आता है पावर तो output power मिलेगा अपने को W1-W2 9.8 R into 2 Pi N यह आपकी rotational speed यहाँ से बन कहते हैं यह आगे अपने पास voltage में यह है output power तो आप कह सकते हैं नीटा क्या हो जाएगा एक voltmeter-a-meter लगा रखा तो this is output power W1-W2 this is 9.8 R 2 Pi N divided by divided by V upon I यह अपने पास efficiency का formula आता है याद रखे कई बार expression पूछ लिए आता है brick test के लिए इसका limitation क्या है केवल और केवल less load condition पे ही आप इसे applicable कर सकते हैं यही था ना याद करो हाँ विलकुल कि दूसरे testing और देख लो है दूसर टेस्ट अपने पास है कौन सा इसको याद करनो स्विन बन टेस्ट क्या था स्विन बन टेस्ट के अप्लिकेशन क्या आते है आप कह सकते है पहले चीज़ यह simply क्या है एक तरह का इसको है तरह मौशिन को नो योट पर चला एतना कि करते हैं इससके हैं क्या सकते हैं नौट एपलिकेबल नॉट केवल पर वッ और series motor ये series motor के लिए इस्तमाल नहीं होता है ये ध्यार रखेगा series motor पर लागू नहीं कर सकते हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं बिल्कुल सही answer है series motor पर लागू नहीं कर सकते हैं और बताइए इस test में no load पर चला कर machine को constant losses calculate करते हैं किसी भी उस पर efficiency निका सेगे इसके कुछ drawback थे इसके कुछ disadvantage थे वो क्या थे बटा disadvantage यह होते हैं इसमें हम ये consider ही नहीं कर पाते हैं किसको ये temperature rise ये temperature rise को consider नहीं करता है not consider ये temperature rise को consider नहीं कर पाता है दूसरा अगर पन कहें इसमें ये drawback है कि no load पर जो आपके पास iron losses थे ये कहता है कि iron loss जो है वो आपके from no load to full load क्या रहेंगे constant रहेंगे जो कि एक तरह का गलत statement है wrong statement है नहीं रहते हैं इस वाज़े से इसमें हमेशे एक error create करते हैं अगर ये error create करेगा तो आप कहा सकते हैं उनको consider नहीं करता है तो हमेशा एक errorful result हमेशा मिलेगा ये सब किस वज़े से हैं आप कहा सकते हैं इनको बोला जाता है कि इसमें हमेशा stray आप गहेंगे stray loss जो है उनके regarding compensation नहीं होता है इस वज़े से इसको कहां इस्तमाल कर सकते हैं पुछ है आता है तो low rating के लिए use करते है efficiency ठीक है simple test है वो सब बात है ठीक है लेकिन कहीं न कहीं आप गह सकते हैं इसमें aspect ज़रू मिलेगा तो ये वहाँ applicable होगा ये वहाँ use होगा इसको कहां इस्तमाल करें तो आप कहेंगे वहाँ पे applicable होगा जहाँ पे flex जो है वो क्या रिखा जाता है आप कहेंगे constant जहाँ field almost constant रहेगा उसमें फिर भी काम का है वहाँ पे फिर भी काम कर जाएगा उसके अलावा रही बिल्कुल जहाँ पर field constant रहेगा वहाँ पे एक काम का है इस वज़े से बोल सकते हैं बढ़े आगे चले next test इसमें आता है स्विन बन के बाद hopkinson hopkinson test क्या है वही hopkinson test में पन कहते हैं इसे कही नामों से जानते बटा एक तो क्या नाम दिया था अपन ने हमने कहा था back to back क्या बोलते हैं इसे back to back test comment section वे आंसर आजान चाहिए फड़ावड chat rate इतनी फास्ट होनी चाहिए less power required बिल्कुल उसका application था बिल्कुल सही कह सकते हैं back to back test है first case और दूसरा आप कहेंगे इसे बोला जाता है regenerative इसे कहते है regenerative test ठीक है और तीस आपन एक और नाम अक्सल जो test के लिए important use करते हैं कौन सा है आंसर आजाना चाहिए heat run test बिल्कुल ठीक heat run test बिल्कुल ठीक ये तीन कहेंगे क्यों कहते हैं back to back इसलिए क्योंकि इसमें दो identical machine है यूज होती है एक आज़े motor दूसरा आज़े generator वोसवज़े से heat run इसलिए क्योंकि एक machine का जो output energy ये heat वो दूसरी की running के लिए responsible है इस वज़े से और तीसरा कह सकते है regenerative इसलिए कि motor और generator जो है वो अपनी energy को regenerate करती रहती एक दूसरे के form में इस वज़े से regenerative test की वज़े से ही अपन बोल सकते है एक और चीज़ ये क्या है भी ये आपके एक तरह से कह सकते है add full load होता है एक तरह से add full load होता है full load इसलिए क्योंकि दोनों machine एक दूसरे पे loaded होती और full load पे होने के बाद भी बहुत कम power आप गहीं बहुत कम power less power is required less power requirement होती है क्योंकि cable power कितनी ली जाती है less power required होती only for losses आप कहेंगे only for losses क्योंकि बाकी तो दोनों machine है motor और generator दोनों एक दूसरे को power regenerate करती रहती है तो इसका application क्या है इसका advantage क्या है अगर कोई पूछ हो तो advantage यह है इस test का इस test का advantage कही बार पूछा जाता है जो stray loss related problem थी वो यहाँ पर क्या हो जाती है overcome हो जाती है उसको आप कह सकते है इसे overcome कर ले जाता है stray losses की जो दिक्कत थी उसे हम यहाँ पर overcome कर पाएं क्यों किस वज़े से कर पाएं आप कहेंगे due to due to load connected load condition loaded है due to loaded condition आप कह सकते हैं इस वज़े से loaded होने के वज़े से उस condition को अपन overcome कर पाएं यह अपन बोल पाएंगे और बताएंगे इसे कहाँ इस्तमाल करते हैं advantage थी हो गया और disadvantage क्या कह सकते हैं disadvantage यह बोला जाता है disadvantage यह कहा जाता है कि यह महेंगा भी costly है costly क्योंकि दो machine है required है और अगर मैं आप्लिकेशन क्या बोला जाता है तो application यह वहाँ होगा जहां पर आपके पास manufacturer हो similar machines जहां पर जहां पर आप पहेंगे जहां पर आपके पास manufacturer जो आपकी industries है manufacturer industries जो हैं वहाँ पर इस्तमाल करें क्योंकि वहाँ पर आपकी similar machines की required होती बिल्कुल manufacturer point of view से यह test आपके important हो जाता है clear है और कुछ आदारत बताईए series तो ऐसे भी नहीं होगा series में तो अपन कह सकते हैं hopkinson के लिए नहीं है series के लिए अपने दूसरी बात करिए वो field test होता है उसमें भी back to back होती है दो machine रन करके चलाते हैं industrial train बिल्कुल इन सब के अंदर अपन यूटिलाइज कर सकने हैं बिल्कुल ठीक है done बढ़ें आगे यह था अपना testing वाला point testing के बाद बात करते हैं है अपन किसकी अगर हम कहें brake test यह पढ़ लिया सभी हो गया now अब आते हैं अपन braking methods पे field test बटा दो सब एक बाद आती field test ही होता है जिसमें पन कहते हैं दो series motor है series motor को coupled करके चलाना mechanically coupled or electrically so connected they will transfer the talk to each other दोनों को एक दूसरे पर loaded condition में चला कि उसी random loaded condition में चलाएंगे तो effort आपका कम हो गया और दोनों को एक दूसरे के साथ run करके constant दोनों के identical फिर से वहीं अगर loaded है तो आप एंगे दोनों को एक दूसरे के साथ इस तरह से field मतलब दोनों के field overcome हो जाते हैं एक तरह सी यह बोला गया है और फिर चला के आप cascaded connection में बिलकुल hopkinson की तरह इपन बोलते हैं बड़ वो method कि इपरिवेशन पर जाता है सीरीज पर आप उसको start कर सकते हैं हाँ कर रहे हैं विराज कर रहे हैं last topic अपना जो है efficiency calculated है नि हाँ बिलकुल कर सकते हैं किसी भी load पर कर सकते हैं बिलकुल ठीक बात है चले next अब बात करेंगा हम किसकी synchronous start करने वाले हैं बिलकुल start करने वाले synchronous बोल दीजिए अगर कोई सो गया है तो अब तक उठकिया होगा synchronous का weight करते करते breaking बिलकुल breaking breaking methods breaking क्या होता बेटा breaking किसे खा गया पहल तो ये चीज़ देख ले breaking किसे कहा गया बताईए breaking methods का मतलब क्या है simply breaking का मतलब है हाँ बिलकुल breaking के aspect पर अपन बोल सकते हैं breaking तब कहा जाता है जब system में आपका जो energy requirement है उसकी बात किया सीधा breaking simply अपन कहेंगे it is opposite to the motoring action motor जैसे accelerate करता है तो breaking आपका ऐसे करता है ठीक है stop rotation भी बोल सकते हैं और सीधे सीधे अपन बोलेंगे talk जो है उसको opposite करने की instant बिलकुल incident stop भी और rotational आपके reduce करने की दोनों ही बाते हैं अपन यहाँ पर बोल सकते हैं there are certain breaking methods लेकिन उन सब में अपन कहा से थे electrical breaking जो है बहुत ही better justified है लेकिन electrical breaking जो है इन सब में बहुत ही better justified है कैसे electrical breaking methods के बात आती है अगर हम कहें electrical breaking क्यों use किया आता है electrical breaking आप use करने का main reason है किसमें कोई wear and tear की problem नहीं है बिलकुल now wear and tears ये भी कह सकते हैं कोई आपको mechanical wear नहीं चाहिए instant stop बगर आप provide कर सकते हैं machine की electrical running position पर ही इसमें noise नहीं होता है बिलकुल ठीक बात कर रहे है frictional या mechanical vibrations नहीं होते है इस वाज़े से method कौन कौन से पढ़ावड बता दीजे तीन method अपन यहां पर basically पढ़ते हैं एक कहलाता है अपना that is dynamic breaking दूसरा अपन कह सकते हैं इसमें आता है कौन सा बोलिए plugging दूसरा अपने पास plugging और third method जो अपन पढ़ेंगे that is regenerative breaking क्या परकत इन तीनों में करना क्या अपने को plugging, regenerative और dynamic डाइनमिक ब्रेकिंग जो है वो basically आप कह सकते हैं इसमें हम इसमें हम armature जो है उसको basically क्या कर देते हैं disconnect कर देते हैं supply से और disconnect करने के बाद आप कह सकते हैं किस पे उसमें जो developed power है उसके लिए कहा जाता है power being dissipated in external resistance किसी external resistance में उस power को dissipate करते हैं तो जब उसमें आप power को किसी external में dissipate करेंगे हाँ क्या करे रहे बटा हाँ अभी शेकुमार PDF मिल जाएगा बाबा PDF मिल जाएगा पढ़ते हैं इसी में अभी आगे synchronous में PDF के बिहाफ में पढ़ा रहा हूँ फटा फट कवर कर जाएगे कुछ दिक्कत नहीं रिकॉर्ड ऐसी थोड़ी बनते हैं हाँ लगिंग थ्री फेज में भी होता बिलकुल induction में भी यूज कर सकते इसमें किसने माना किया है breaking methods breaking as well as induction सभी में utilize किया गया है बिलकुल ठीक कर रहे है बिलकुल ठीक कर रहे है आगे बढ़े अब हम कह सकते हैं armature disconnect करके जैसे हम external resistance में connect करते हैं तो जो भी उसमें stored energy था वो सारा का सारा आपका किसमें चला जागा resistance में dissipate होगा तो इक तरह से थोड़ा सा इसमें waste तो है power energy loss तो होता है लेकिन फिर भी अपन कह सकते है बहुत बहुत बस इसका एक ही drawback होता है वो क्या है कि आपका breaking torque जो है आप कह सकते इसमें basically आपका breaking जो torque है उसका magnitude कम होता है और plugging के जब मैं बात करूँ तो plugging के aspect पे बात ये कहेगी plugging में हमेशा plugging में हमेशा आपके पास disconnection नहीं है यहाँ पे होता है इसको क्या एक और दूसरे नाम से जानते है यह क्या है it is sudden reversal इसे अपन कहते है reversal of current या फिर current reversal भी बोलते है एक तरह से बोलेंगे plugging is simply the method in which reverse the current in armature यह अपन कह सकते है इसमें आप एक तरह से reverse आप करनें इसे reverse current breaking भी बोला गया reverse current breaking के वैसे यहाँ पे बस इतना सा है कि आपका breaking torque का magnitude बढ़ जाता है काफी बढ़ जाता है क्योंकि EB back came up enforcing the current in opposite direction वो तो ही है EB जो है यहाँ पे add होने लगता add होगा तो breaking torque भी बढ़ जाएगा basically सभी breaking methods में हम एक या aspect पर बात करते हैं कि कैसे भी करके PE जो होता था हो क्या था that is KA5 into IA हम कोशिश करते हैं कि अगर हम IA को reverse कर दें negative कर दें तो आपका जो torque था वो shift होके किसमें बतल जाएगा breaking torque मतल जाएगा यह अपन plugging plugging जो है उसमें high breaking average torque होने की वैसे इसे अपन fastest इसे अपन fastest breaking भी कहते हैं अगर कभी प्रशन आ जाए तो याद रखेगा plugging जो है वो fastest breaking method है हाँ phase reversal उसके बहाफ पर बिल्कुल phase reversal उसके बहाफ पर जब अपन बोलते हैं dynamic is not applicable plain DC series इसलिए नहीं होगा कि उस amount का अपन response नहीं दे पाएंगा उस amount का response वो develop नहीं कर पाएगा इस वज़े से अपन कहते हैं कि वो develop नहीं कर रहा है अब अगर बात करें regenerative की अगर हम बात करें regenerative की तो ये क्या होता इसको सुनिए regenerative breaking का aspect जो है उसमें कहा जाता है इसमें basically अलग ही बात है regenerative में अपन कहीं इनसे relate ही नहीं करते हैं इसमें अपने reverse उसमें अपने disconnect किया इसमें हमने sudden reversal किया reverse current breaking में अपन कहते हैं current armature और field के terminal sudden reverse कर दिया आते हैं जिससे अपने को में regenerative breaking simply अपन कहा सकते हैं एक अलग category यानि कि over hauling load के लिए होता है overhauling type of load के लिए होता है या तो hilly areas वाले या फिर बता सकते हैं कोई overhauling load के लिए होता है इसके अलावा बताईए इसके अलावा बताईए overhauling load के अलावा कोई category बता सकते हैं बताऊ बटा इसके अलावा और कहां लगेगा मान लिजे चड़ाई उतार में तो लगता ही है इसके अलावा और क्या condition है इनके अलावा और कहां लगता है अगर कोई पुछे तो क्या जवाब देंगे traction भी है बिल्कुल traction में लगता है और वहाँ पे क्या करना पड़ेगा बताईए traction में हमें क्या करना पड़ेगा कि यह हो जाए आप किसी भी तरह से हमें यहाँ पे किसी भी तरह से हमें यहाँ पे current को reverse करना बेटा तो ज़रा देखो इसको थोड़ा सा समझेगा traction में क्या करते हम traction में हमें किसी भी तरह से current को reverse करना है तो हम बोलते हैं कि वही basically if जो होता है उसको i a से जादा कर देते हैं क्योंकि current जो है देखो i a जो है वो है v minus e b upon r a v minus e b upon r a हम चाहते हैं यह e b बहुत बढ़ जाए यह अगर field current आर्मिशेर current से जादा हो तो यह जैसी बढ़ेगा वैसे आपका e b बढ़ेगा और e b बढ़ेगा तो आप कह सकते हैं e b बढ़के अगर किसी sun आप कहें e b is अगर मैं कहूं e b is greater than b हो जाए current कैसा हो जाएगा negative और current negative होते हैं अपन कह सकते हैं breaking कैसा हो जाएगा आपका region ब्रेकिंग कैसा हो जाएगा region यह चीज अपन बोल सकते हैं बिल्कुल बारा बजने में कुछ समयशे बिल्कुल लगातार हो जाएगा और गाड़ी आपके अभी तक तिकी हुई है यह बड़ा ही मज़ा आ गया थोड़े कम हो रहे नीद आ रही है नेट खतम हो रहा है बारा बज़े डेटा हाजएगा पढ़ेंगे synchronous करके जाएंगे पूरा छोड़ेंगे नहीं आपको पता है complete करेंगे बिलकुल complete करेंगे निश्यन रही है clear है चलो बड़े आगे अब भी देखो अभी तक अपन good evening good evening के message करेंगे था भी good morning बागी है बिलकुल बिलकुल लगे रही है बेटा लगे रही है और इसी motivation पे हम भी लगे रहेंगे आपके साथ book लगी है sir अभी synchronous आपकी book मिटा देगा हाँ बिलकुल synchronous book मिटा देगा बिलकुल मिटा देगा 12 बजने का अभी देख़ी 12 बज़ा आज़ेते हैं कोई दिक्कत ही नहीं है ठीक है रंजीत बिलकुल आयात करें भूक लगे चले ठीक है यहां तक सो यह breaking method से जिनको अभी अभी रुकी है अभी समय बाकी है एक बज़े आता चंदन कुमार तो छोटा सा pack ले लो sir के लिए 15 रुपर ख़च करें कभी आखे कचोरी खा जाना sir से ठीक है आज़े यह अपने breaking method से जो अपने यहां पे कई इन सब में अपन कह सकते हैं एकदम कुछ भी करके complete करेंगे बिल्कुल बहुत अच्छे आज पानी से काम चला लेंगे reversal of rotation बहुत अच्छे देखी पढ़ाई अगर पढ़ाई अगर हम करें तो मैनत तो करनी पढ़ेगी न चलिए आजएगी बटा आगे बढ़े ये था आपने पास एक तरह से कह सकते हैं motoring aspect पे तो almost upon motor की सारी बातों को यहाँ पे detail से पढ़ चुके हैं कि किस तरह से किन किन points पर हम recall कर पाएंगे अब बढ़ते हैं आगे थोड़ा तो motor के basically यही सब point हैं जो आप से पूछे जा सकते हैं अब हम बात करेंगे अगले point of view पे कि synchronous machine में से कौन से points है जिनको किन यहाँ पे detail से study कर सकते हैं चलिए देखे बड़ा देखेगा यहाँ पे मैं आपको साथ साथ explain करते चलूँगा कुछ point जो required है उनके साथ ठीक है clear कोई दिक्कत तो नहीं हम दिक्कत तो नहीं क्या यहाँ पे दिख रहा है सबको थोड़ा वोद क्या यहाँ पे दिख रहा है सबको थोड़ा वोद क्या यहाँ पे दिख रहा है सर ट्रेन में से कोई ब्रेक लेते हैं जूम कर दें नॉट क्लियर चलो कोई बात नहीं छोड़ी आप इसी को अपन ऐसी पढ़ लेंगे कोई दिक्कत नहीं है जहां पर मुझे जरुत होगी वहां पर मैं बताता चलूँगा आपको मैं साइड में स्लाइड को अटैच करता हूँ ताकि जब आपको PDF मिले तो आप आराम से पढ़ पाएं कोई बात नहीं दिखने की जरुत है क्लियर की भी जरुत नहीं है दिख नहीं रहा सर कोई बात नहीं यहां मुझे आवश्यकों का मैं आपको बताता चलूँगा बात करते हैं चोड़िए आपको इसकी जरुत ही नहीं है कितनी देर और एक गंटा और फुल बूड कर दीजे अब ठीक है अब दिख रहा है बोलिए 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 किसी भी सिंक्रोनस मशीन में चले अब बात करते हैं अब सिंक्रोनस मशीन की चला लेंगे दो उस तक अब बलकुल कर दें उनव एपन सिंक्रोनस की सिंक्रोनस मशीन की भिहाफ पर बात करें तो कैसे अपन बढ़ना है चलो सिंक्रोनस मशीन में देखिए अपने पास दो तरह के आस्पेक्ट होते हम जानते है हम कह सकते हैं अगर हम बोलें कौन-कौन से आस्पेक्ट होते हैं थोड़ा और जूँ अभी बात करते हैं देखिए जस्ट ए मिनट अब क्लियर चेक है देखो किसी भी सिंक्रोनस मशीन में हमारे पास जो कंपोनेट अपन कह सकते हैं एक डबली एक्साइटेड मशीन को अपन यूज करते हैं सिंक्रोनस मशीन वो है जिसमें अपन दो तरह के एक्साइटेशन फॉलो करते हैं डबली एक्साइटेड मशीन के बिहाफ पर बात करते हैं W excited machine के अंदर अपन कहेंगे कि अपने पास synchronous machine जो है उसका stator और rotor दोनों तरफ excitation दिया जा सकता है, अगर machine motor है तो आपन कहेंगे motor के बिहाफ पे stator connected है इसी supply से और उसका rotor connected है किस से, motor के बिहाफ पे rotor किस से connected है, excitation से DC excited, तो आपन कहेंगे इस तरह से synchronous motor के दोनों end पर आपके supply available है, तो आप ऐसा कह सकते हैं कि एक synchronous machine को doubly executed machine के तरफ work किया जा सकता है, कहीं न कहीं किसी synchronous machine में, हाँ, इसा group नाम, चलिए, आगे देखें, अब किसी machine को अगर मैं कहूँ, एक synchronous machine है, तो इस synchronous machine में अगर बोला जाए, कि अगर मैं mechanical input दूँगा, electrical output, तो machine will works as generator, और एक synchronous machine के generator पर अपन कहते हैं हमेशां क्या किया जाएगा, एक DC हमेशा synchronous machine में अगर आपन use करें, तो आप इसके stator से electrical output अगर मिले, stator से electrical output अगर मिलने लगे, तो आप कह सकते हैं, हो machine में, उसका alternating aspect है, एक synchronous generator की तरफ भी हिप कर रहे है, और अगर motor है, वो double side excite कर दे, तो आप कह सकते ह machine को जिस नाम से जाना जाता है, वो क्या है, हाँ, वो किस नाम से जाना जाता है, बताइए, बताइए फटाफट से, किस नाम से जाना जाता है, क्या कहेंगे, synchronous machine को किस motor को किस दूसरे नाम से जाना जाता है, doubly excited motor, हमेशा क्या कहेंगे, इसे double excited motor कहते हैं, उसे हम double excited motor अपन क hydraulic brakes पे अपन काम लेते हैं तो नॉर्मली इसे double excited motor अपन कहते हैं चिक है, player है बड़े आगे चले, आप देखिए अगर मैं बूलूँ, इससे आगे बात करें अगर अगर पन कि इसी भी motor में किसी भी motor में, अगर इस aspect पे अगर हम कहें किसी भी motor में इस aspect पे कौन-कौन से application possible होंगे Just a minute Just a minute अगर तोड़ा सा issue है चेक कर लेते हैं अभी start करते हैं वेट पर मिनिट बस एक मिनिट का ब्रेक ले लीजे Just a minute बसे अगर ख़ अगर? झाल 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 चले अब आवाज आ रही सबको बताइए हाँ हो गया दो मिनिट बेटा आजेए बेटाइए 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 वो देखेगा बोर्ड पे देखे फड़ा पड़ से अगर हम कहें एक synchronous machine में बात करें पन किसकी construction की construction of synchronous machine किसी भी synchronous machine के construction के अगर बात किये जाए तो इसमें अपन हमेशा ही कहते हैं part 2 आप ही देखें बिल्कुल वो सब हो जाएगा विटा पढ़िए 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 ये side में रहेगा आपको जो pdf मिलेगा आप आराम से उसको zoom in करके देख सकते हैं मैं आपको इधर पढ़ाते चलता हूँ जो भी पूरा synchronous अपन उड़ा देंगे अभी देखें अब अगर बोलें synchronous machine में construction की बात करें तो basically अपने पास कौन-कौन से element होते हैं हम जानते हैं एक तो वही जो आप जानते हैं पहले से योक है एक तो हम जानते हैं पहले से कि वह योक अपन यूज़ करते हैं हम इस्तमाल करते हैं चार-basic element अपने पास एक योक धूसरा हम यहां पर यूज़ करतें streeter अगर एपन बात करने तो अपन इस्तमाल करते हैं क्या है यहां पर यहां पर यैड़ा ऋर्ट कमपोनेंट लके रहर और फोर्थ कंपोनेंट हैं अपोनेंटिग इनफर हैं विपर और से आ जाइए यह यह फटर्वर करने के लिए लिए यहां बेटा यह था यह हर्शिता हैं डिस्टर्ब करने के लिए काम नहीं है नहीं चलिए कि अध्युट से ब्स्टार्ट कर देतेन अपने योर्व 200 यहोग कउरो कश्टे counts Här आ गए हैं जे सर चलने देते हैं चलने देते हैं अब अगर बात करें पर चार बैसी component है stator, rotor, exciter और अपन कहा सकते हैं rotor अगर हम कहीं योग योग वही है cast iron, cast steel वही mechanical protection इसमें कुछ भी ऐसा चलग नहीं है अगर stator की बात करें तो यहां पर तीन basic element अपने पास stator में होते हैं stator में अपने पास तीन basic elements हो सकते हैं जिन में अपन कहा सकते हैं या तो stator में होगा winding और दूसरे अपन कहा सकते हैं अपने पास स्टेटर में या तो है अपने पास आपाएंगे वाइंडिंग और दूसरा अपन कहाते हैं बेसिक जो डिजाइन है that is slot और यहाँ पर सबसे ज़्यादा important component यही है जिसको अभी अपन details से देखें, slot की design slot जो होता है, बिल्कुल good morning, good morning, आप अधिदा सरा आगए है अगर हम कहें slot की designing की बात करूँ तो slots जो है, वो अलग-लग सबसे ज़्यादा question पूछा ही है जाता है सबसे ज़्यादा question पूछा ही है जाता है, अगर आपन ध्यान से देखें तो slot important है, slot क्यो important है, क्योंकि measurement जिंदाबाद हो गया चलिए, अगर हम कहें slots की important, slot basically तीन type के होते है, open slot type semi-closed और close slot तीन तरह के अपने पास slot है, हम कौन सा slot prefer करते हैं बताए which one is preferred, क्या कहेंगे तरहा three types, बिल्कुल ठीक करें open, semi-closed और close, हम किसको prefer करते हैं, क्यों करते हैं, इसके एक बड़ी important table है, वो अभी अपन समझेंगे, तो पूरी बात समझ में आ जाएगी अगर वो पढ़ेंगे, तो अभी पूरी बात अपने समझ में आ जाएगी, कि कैसे हम तीनों में एक फरक जो होता है, उसके निया भाई है, लेकिन open slot किसी एक basic advantage के वे से सबसे ज़्यादा use किया आते हैं, वो क्या कारण है, क्या कोई comment section में बता सकता है भी, open slot prefer करने का सबसे important aspect क्या है, क्यों? क्यों open slot prefer किया जाते हैं, बता सकते हैं, क्योंकि ये high torque offer करता है, क्योंकि जितना gap ज़्यादा होगा, जितना open slot अपनी, भी explain करता हूँ, क्यों? open slot type में हम हमेशा कहते हैं, इस वज़े से prefer किया आता है क्योंकि इसके design उसे constant बनाती अभी एक एक करके आपन detail से बात करते हैं, leakage flux के भी rotor जो है, वो basically अपने पास, फिर से अपन कहें, तो rotor भी अपने पास दो type का है, यहाँ पर, कौन-कौन सा ही उस करते हैं, हम कहेंगे rotor की structure में एक आता है अपने पास, that is salient और दूसरा कौन सा आता है, non salient बोल दो या फिर आप कहेंगे cylindrical type, यह दो तरह के rotor, और एकसाइटर अपन जानते हैं, एकसाइटर एक तरह का DC, आप पहेंगे shunt, एकसाइटर क्या है विटा, DC आप पहेंगे DC shunt generator होता है, एकसाइटर एक तरह का DC shunt generator होता है, इसके बहाब पे इसको क्या आ जाता है, ठीक है, cylindrical और non-silent कह सकते हैं, दोनों एक ही बात है, कोई दिक्कत नहीं है, data pack आने वाला है, class ऐसी जारी रहेगी, दो minute stage और अभी अपन बारावज आ देते हैं इसकी, चली, पढ़ते रहे हैं, मज़े आएंगे, और synchronous इनरजी तो मेरी तो double होगी, इतने लोग अगर बने वे हैं, तो पढ़ने के लिए और आज synchronous अच्छे से समझ के आते हैं, तो जो जो doubt है, फटा-फट revision अपन लेते वें चलेंगे synchronous का, तो चार basic aspect है, इन अपन बोल सकते हैं, सबसे important अगर question आता है, तो यहां तो आता है किस पर, slots की designing पर, यहां फिर निकल के आएगा कहां से, router से, चलो एक एक करके बना के देखता है, open slot जो होते हैं, यानि stator में, जो slots होन में भी अगर मैं बात करूँ किसकी, open slot के अगर बात करूँ तो देखे, यह basically क्या कहता है, कि अभी अपने पास मान लीजी, एक peripheral है, ठीक, इस peripheral में हमने का slot तो यह हो गया, इस तरह का structure होगा, और अब इसके बिहाफ पे आगे कौन होता है, आपके सकते हैं, इसकी बिहाफ पे आगे यहापर अपन rotor को भी लेते हैं, तो rotor basically यह होता है, हम यहाँ पर जानते हैं, यह आगे की structure है, जो अपन यहाँ किस तरह से फ्लक्स लें, तो open slot में आप देख रहे ही gap बड़ा ही ज़्यादा है, open slot में अपने को यह साफ-साफ दिख रहे हैं कि यहां पर gap है, तो आप कह सकते हैं, यहां air gap जो है, वो सबसे highest होता, देखो गटा, air gap ज़्यादा होने से क्या drawback आ जाता है, वही सबसे ज़्य गटा है, अगर मैं कहूं, air gap, air gap जो है, उसकी वाज़र परक्षिएगगा, अगर gap हाई है, अगर gap हाई है, तो हम कह सकते हैं, जितना ज़्यादा gap होगा, बताओ, उतना ही क्या बढ़ जाएगा जितना gap जादा होगा उतना ही क्या बढ़ जाएगा reluctance जो होता है वो increase करेगा जितना reluctance high offer करेगा उतना ही leakage flux क्या हो जाएगा कम हो जाएगा और जितना leakage flux कम होगा बैटा उतना leakage reactance भी क्या हो कम हो जाएगा और इस वज़े से अपन कह सकते हैं मशीन का voltage drop कम होंगे I into XL में आप कह सकते हैं voltage drop जो हैं वो कम होंगे इसका मतलब भी क्या देगा एक तरह से good voltage regulation किसी भी generator की basic demand होती है यह कि अच्छा regulation provide करे है कि नहीं air gap high reluctance high it will offer high reluctance then leakage flux get reduced leakage flux कम हुआ reactance कम हुआ तो अपन कह सकते हैं better voltage regulation इन सबको यही question सबस्यादा slot designing में पूछा जा रहा है एक तरफ aspect advantage है तो दूसरे disadvantage भी है दोनों की बात करेंगे अगर मैंने कहा armature reaction और इन सब के function को देखा जड़ा इधर भी तो देखिए दूसरा aspect भी है यहापे दूसरा aspect कहा वेटा दूसरा aspect यह कि यह तो leakage flux की बात आती तब तो यह था कि इस तरह से जो अपने पास यहाँ पे जो flux था इसे हम basically कहते हैं यह कौन था भी file था जो अपनने कम कर दिया gap को बढ़ा के लेकिन एक दूसरा flux भी है जैकिन दूसरा flux भी है जो यहाँ पे link करता है वेटा यह इसे अपन कहते हैं यह तो था leakage लेकिन यह कौन सा है यह है useful यह कौन सा है useful flux और useful flux के path में gap बढ़ गया तो आप कहीं न कहीं यह कहींगे useful flux को आप कम करें open slot type में दो बातें अपने पास निकल के आती है good morning good morning बेटा बिलकुल सही करें voltage regulation का case समझ में आया अब इदर साथ साथ चलिए अगर मैं कहूंगा कि gap यहाँ बढ़ जाता है तो कहीं न कहीं इसके path का reluctance बढ़ता है useful flux कम होता है useful flux अगर कम हो जाएगा तो अपने पास drawback है ना अगर useful flux कम हो गया तो अमें उतने flux को maintain करने के लिए आपको more exciting more exciting current जो है वो क्या करने पड़ेगी draw करने पड़ेगी और exciting current जादा draw करने पड़ेगी तो वही तेक तरह से अपने पास एक drawback की आता है तो कहीं कम कह सकते हैं कि यह भी एक चीज अपने पास एक importantly आती कि जहाँ advantage है हुआ disadvantage भी है air gap वगरे बढ़ने पर दूसरे drawback भी size भी बढ़ जाता है issue होता है इसका sizing issue भी अपने पास निकल के आएगा यह चीज भी अपने बोल सकते है clear? बोले समझ में आया की नहीं है बिल्कुल यह दोनों point आस पास हमेशा पूछ गए है तो दियान रखेगा open slot में जैसा कि अपने यहां देख पा रहे है open slot design अगर होगी तो इस slot में leakage flux get reduced leakage flux get reduced useful flux भी reduce हो रहा है तो कहीं न कहीं अपन कहते हैं इसके aspect पर अपने पास drawback rate हो जाता है done तो यह तो एक case अपने कहा है इसके लिए अगर मैं इसी बात को semi-inclused पर कहूं यह तो अपने इसके लिए बोल दिया और भी बहुत सारे point यहां पर अपन mention कर सकते हैं देखेगा इस side में अपने इस PDF में पढ़ते रहेंगे तो अपने को recall कर जाएगा अगर हम कहें दूसरे point में तो एक तो अपने leakage का देख लिए regulation देख लिए gap बढ़ गया एक torque का भी आता है जब open slot की बात करी है अपने तो open slot में एक और चीज़ अपन कह सकते हैं advantage में अपन कह सकते हैं और कोई फर्क आपके सकते बिलकुल जितना वेटा gap increase करता है उतना ही आपका size जो है वह बढ़ जाता है sizing का इक शुआ गया यानि आप कह सकते है size क्या हुआ increase कर जाएगा clear size भी increase कर जाएगा ये भी अपन increase करिए और इधर देखे size अपना increase कर गया और एक और drawback अपन कह सकते हैं यहां पर कि जितना gap बढ़ता है उतना ही आप कह सकते हैं non-uniformity उतना ही non-uniformity create होती और non-uniformity की वज़े से अपन बोल सकते हैं system में जो noise है वो बढ़ेगा और दूसरा harmonics भी बढ़ेंगे system में noise भी बढ़ेगा harmonics भी बढ़ेंगे ये दोनों चीज़ें अपने पास आती है तो कहीं न कहीं अपन कहते हैं कुछ advantage है तो कुछ disadvantage है दोनों ही बाते हैं बिल्कुल बिल्कुल चलो चलते रहें कोई दिकर नहीं पूरा पढ़ेंगे पूरा पढ़ेंगे अच्छे से करके जाएंगे ठीक है चलो आगे बढ़ें ये अपने पास एक open slot के भी advantage को अपने डिसकस किया semi-closed के बात की जाती है semi-closed में पन कहते हैं कि यहां पर थोड़ा सा gap क्या हो जाएगा कम जितना थोड़ा सा gap shrink होगा उतने आप कह सकते हैं mixed advantage और disadvantage की बात आती है और जैसी हम बात करें third one that is closed one closed one की जब बात की जाएगी तो अपन कहेंगे closed structure में कहीं न कहीं closed structure में अगर अपन इस चीज को कहें तो अपने पास gap जो है वो बढ़ गया तो आप कह सकते हैं size आपके पास gap कम हो गया size कम हो गया harmonics कम यह सब कम क्या यह table सबको दिख रहा है फटा फट से देख के मुझे बताईए yes or no क्या यह table सबको दिख रहा है बताईए क्या सबको यह table दिख रहा है अब check करें हाँ क्योंकि यह सबसे important यहां पर aspect है देखेगा इस table में अपन यहां पर mention किया है कि भी slot open semi close close तीनों में क्या फरक जितना air gap open slot में हमारे पास open slot में हमारे पास सबसे ज़्यादा था gap उतना ही आपका size large है और size की अगर air gap ज्यादा है तो reluctance जो है वो भी क्या है ज्यादा reluctance ज्यादा है तो leakage flux जो है 5L वो कैसा है आपके पास कम इस वज़े से आपका leakage reactance में drop कम और regulation अच्छा साथ में एक coefficient और विड़ा PSY synchronizing power coefficient उसके भिहाब पर यह कहा जाता है synchronizing coefficient में कि वो one upon xl के proportion होता है तो जितना xl के value अपन देख रहे हैं जितना xl value कम होगी उतना आपका stability बढ़ जाएगी किसकी बात करें अपर आप आप गेंगे हम stability की बात करें stability जो है वो PSY से represent करते हैं जो xl के बहाफ पे इसकी value increase कर जाती है यह अपन कहा सकते हैं लेकिन जितना gap बढ़ता होता है harmonics बढ़ जाते हैं यह एक drawback है कि harmonics सिधा air gap के proportion होता है normally synchronous machine में हम इस चीज को अपन कहा सकते हैं कि harmonics जादा है size बढ़ा है यह दो drawback के बाद अगर बाकी चीज देखें तो सब बढ़िया है कि भी आपका leakage कम, voltage regulation बहतर, stability अच्छा इस वज़ए से we will prefer the open slot type in this system आप कहेंगे क्यों हम open slot prefer करते हैं उसका reason यही है इसी वज़ए से अपने लिए important थी, तो construction में जो slot में बात है वो सबसे जादा पूछा जाता है, याद रखेगा slot में इसी चीज को सबसे जादा पूछा गया है, PSY हाँ, EV upon access, बिल्कुल EV upon access होता है, PSY EV upon access होता है, sin delta का cos delta हो जाता है, बिल्कुल ठीक करें, confirm बिल्कुल सही करें, EV upon access cos delta जो ह होता है, उसका derivative लेता है, तो sin का derivative cos हो जाता है, बिल्कुल proportional है उसके, ठीक है, clear, हाँ, drawback यही इसी लिए पन कहते है, we will prefer this type of design, done, चलिए, आगे पढ़ें, next, next आपन कहते हैं, rotor की structure की बात करें, अगर, अगर हम बात करें किसकी, rotor structure की बात करें, तो उसको देखे, rotor में एक basically हमारे पास दो बाते हैं, देखे, इतर मैं दिख देता हूँ, अगर हम rotor की बात करते हैं, तो अपने पास यहाँ पर दो बाते हैं, rotor में हम सबसे पहले अगर बोलें, तो आपके पास है मान लीजे, saline pole, saline pole structure में क्या कहा गया है, saline pole structure में ऐसा बोले जाता है, rotor जो से कहते हैं, poles होते हैं, और जितने जादा pole बढ़ाएंगे, उतना alignment अपना बढ़ता जाएगा, जितने number of poles अपने इंक्रीज करेंगे, उतना इसका डाया बढ़ेगा, तो आप कहसकते हैं, यह basically standard अपने पास एक rotor है, और यहाँ अपन ऐसे stator frame करते हैं बाहर, तो आप कहसकत हैं यहाँ पर, कि salient pole की पैचा नहीं कहा है, that is non uniform air gap, non uniform air gap यहाँ पर लिया जाता है, यह सबसे important line यहाँ पर आती है, कि non uniform air gap यहाँ पर अपने पास होता है, then non uniform air gap के बहाफ पे, बिल्कुल non uniform air gap होना, यहाँ पर क्या create कर सकता है, बताओ, non uniform air gap में flux distribution भी होगा, तो इसकी ब पैचान, salient pole की क्या है, इसका diameter हमेशा length से जादा होता है, तो आप गेंगे, L जो है, वो D से क्या होगा, कम होगा, यहाँ पर, axial length जो है L, वो क्या होगा, कम, और इसका जो diameter हो, हमेशा क्या होगा, जादा, इससे अपन यह भी कह सकते हैं, इसमें poles जो होते हैं, poles, वो भी क् हाई, और कितने, mostly high, आप कह सकते हैं, 6 to 14 number of poles अपन इस्तमाल करते हैं, इसकी जो speed होती ही, बटा, वो क्या होगी, यह speed हमेशा इसकी low होगी, high poles है, तो speed कम हो जानी है, कितनी कम होती है, आप कह सकते हैं, 375 से, अब 1000 rpm तक की, इस speed पर इसे rotate कर पाते हैं, तो low speed alternator है, इसी TPP और NPP नहीं होगा, नहीं, TPP, LPP नहीं होगा, कहां इस्तमाल करेंगे, आप इसे इस्तमाल करेंगे, hydro plant में, hydro plant में low rpm पर run किया जाता है, इस तरह के alternator को, low speed है, इनका alignment vertical है, बिल्कुल ठीक है, जब rotate करेंगे, तो non uniformity की वज़े से आप कह सकते हैं, इनका जो noise production है, वो relatively क् होगा, high होगा, ऐसा बोला जा सकता है, same इसको relate करेंगे अगर अपन cylindrical shape में, तो cylindrical में इसका abbreviation अलग होगा, cylindrical में क्या होगा, अगर पूछा जाए, cylindrical structure में क्या फरक होता है, देखे, cylindrical जब अपन बात करेंगे, उसमें इसका फरक इतना सा आता है, कि इसमें variation कुछ इस प pole type rotor, cylindrical या non-salient में जब इसी structure की बात करेंगे, तो अपन कह सकते हैं, इसमें हमेशा हम length और diet की अगर बात करते हैं, तो सबसे पहला point अपन कहते हैं, कि इसमें poles क्या होते हैं, कम, और इसके speed कैसी होती है, high, और कम कैसे भी, आपनेंगे, ये basically 224, और speed की बात करेंगे, तो 1500 से लगभग 3000 RPM, एक तो ये question बहुत कुछ राता है, इसी लिए अपन कह सकते हैं, ये क्या है एक तरसे, high speed, आप कहेंगे, एक तरसे high speed alternators कहलाते हैं, high speed alternator की वैसे इन्हें अपन कह सकते हैं, इन्हें हम turbo, turbo alternator system में भी use करते हैं, turbo generator की होने के साथ-साथ, ये कहां पर इस्तमा सकते हैं, ये stator और rotor structure में एक uniform gap लगी, यहां पर हमेशा almost आप एक uniform gap होगा, ये अपन कह सकते हैं, इस बार आप कह सकते हैं, इसमें क्या होगा, एक तरह का uniform, आपका gap maintain होगा, noise level उनके विहाब पर कम होगा, जो चीज़ यहां important है वोई है कि यहां पर length पर होते हैं pole, turbo alternator, high rating या आप कह सकते हैं, big size alternator के लिए use किया गया word है, big size alternator के लिए use किया गया word है, ये अपन बोल सकते हैं, चिक, चलिए, आगे बात करें वही, next अपन लेता हैं इसमें, ये तो constructional point की बात हुई, अब आता है कि वी काम कैसे करता है, इसको समझ लेजे, working principle के एकर में ब इसमाल कर रहे हैं, तो as the alternator इसमाल करते समय, केवल ये aspect अपने लिए important होता है, कि वो कैसे work करेगा, तो किसी भी working principle में, alternator की size पर कहा गया है, कि अपने पास एक rotor है, उसको prime mover से गुमा दीजिए, और rotate करते हैं, तो आपका flux भी कैसा हो जाएगा rotating, अगर उसे अपन गुमा जाएं, where we can get notes, notes आपको provide हो जाएंगे, PDF upload हो जाएगा, उसको आप पढ़ सकते हैं, आराम से सीच को, और notes को भी, बिल्कुल निशिन रही है, ठीक है, बने रही है बिटा, बने रही है, थोड़ा सा आपन जोर और लगाएंगे, तो शायद पूरा कर जाएं थोड़ी देर म है, ठीक है, तकने का नहीं, अगर हम working principle की बात करें, तो एक synchronous machine as an alternator अगर work कर रहा है, तो आपन उसमें कहते हैं, as an alternator, सबसे पहले, rotor जो होता है, as an alternator हम कहेंगे, जो rotor है, उसके field को excite करते हैं, अपन, field आपका DC excited है, तो rotor का field अगर DC excited है, तो आपन कहें, पाइयार flux है, जि इसको हम move करते हैं, prime mover से, तो prime mover से जैसे move किया, इसके speed क्या हो जाएगी, synchronous, अब synchronous speed बगर यह run कर रहा है, तो आपेंगे, यह तरह का क्या बन गया, rotating magnetic field, और इस rotating magnetic field में कौन रखें, stationary conductors, इस rotating magnetic field की थुरूप, जब conductors को cut किया जाता है, जब, हाँ, जब मैं कहेंगे, rotating magnetic field को जब conductors कट करते हैं, तो conductors के cut करने पर आप कह सकते हैं, जो stationary, stationary आपके पास stator में conductors हैं, हम कहेंगे, इसके बिहाब पर, जब के पास stator में conductors हैं, उन conductors में एक EMF क्या करता है, डवलब करता है, और इस developed EMF से ही अपन कह सकते हैं, इस stator पर output को justify गया था, जो output है, वो इसी mean पर मिलेगा, अरे, कोई दिकात ने बड़ा, पढ़ते रही है, हम ऐसे पढ़ाते रहेंगे, ठीक है, तो एक working अगर मैं कहूं, तो basically बहुत आसान है, हम कहेंगे rotor जो होता है, उस rotor को क्या कर दीजे, rotate करिए prime mover से, फिर field excite कर देंगे, तो rotor का magnetic field, DC magnetic field, north pole, south pole, fix हो गया, अब यह लगातार, मैं कहूंगा, यह rotate करता रहेगा, अगर मैं कहूं, लगातार, यह rotate करता रहेगा, तो आप कह सकते हैं, इस rotating magnetic field में stationary conductor, जब इस flux को cut करेंगे, तो एक EMF produce करेगा, और उस EMF को पन कह सकते हैं, वो AC होगा, जो status है, output के तोर पे लिया जा सकता है, not self is starting, वो motoring mode पे जाएंगे बटा, यहाँ तो generator है, तो generator के aspect पे तो अपना input कैसा होता है, mechanical input होता है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, यह basic working हो गया, done, अब बात करते हैं, आगे, आप एक और चीज़ जो important है, वो क्या है, बताओ, एक और question यहाँ पे important aspect पे पुछा जाता है, क्या important point पुछा जाता है, बताओ, यहाँ पे कहा जाता है, कि हम क्यूं, हम कहते हैं, इसमें क्यूं हम, वाई, हम कहते हैं, जो field है, उस field को अपने कैसा लिया, समझना इसको बेड़ा, field जो है, उसे कैसा लिया हमने, हमने का, field को हमने निया rotating, और जो अपने पास conductor है, conductor है, उ उसे अपने कैसा लिया, उसे हमने लिया, stationary, field को rotating और conductor को stationary लेने के बीचे क्या करने है, यह question बहुत पूछा जाता है, बिल्कुल, rotor पर field होता है, बिल्कुल सही करे, rotor पर field है, और stator में आपके stationary conductor windings है, अब अगर मैं बोलू कैसा हम क्यूं करते हैं, हम ऐसा क्यूं करते हैं, इसके पीछे reason क्या है, क्यों ऐसा पूछा आते हैं, प्रशन बहुत आता है, important है, देख लिए इसको, क्यों ऐसा किया गया, rotating field जो है, where a pdf will be uploaded sir, बेटा अप डेलिग्राम ग्रूप पर आ जायेगा, निश्यन रही हो जायेगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक, चलिए, अगर मैं किस तरह से work out करता है, अगर इसको समझना है, तो आप कह सकते हैं, किसी भी behalf पर less slip ring, हाँ, कौन-कौन से point हो सकते हैं, इसके वैसे सा बोला जाता है, बताओ, कौन-कौन सा ऐसे point है, इसके वैसे से कहा जा सकता है, वो सोचिए, हम कहेंगे कुछ चीजें जो यहाँ पर important, क्य हम कहेंगे, अगर conductors कैसे हैं, stationary हैं, तो उन्हें easily, आप कहेंगे, easily winding जो है, उसको अगर stationary हैं, तो क्या करेंगे, हम easily cooling और maintenance provide कर सकते हैं, अगर वो stationary, दूसरा आपन कह सकते हैं, अगर stationary तो आपन कहेंगे, DC excitation, अगर हम देते हैं उसे, तो आसानी से DC excitation देने पर two slip ring, आपका काम two slip ring में हो जाएगा, जो कि आपके कम लगते हैं, तो slip rings कम required हैं, ये भी आपन बोल सकते हैं, विश्नु, पटना में कब अब तक रहेंगे, अभी है बेटा, बिल्कुल है, आप आके मिल सकते हैं, बैटर कुलिंग मेंटेनिंस बिल्कुल सही कह रहे हैं, दो slip ring क्या आउशकता होगी, ये भी कह रहे हैं, और field जो होता है, तीसरा आपन कहते हैं, जो अपना field है, आपका जो field है, वो light weight होता है, उस speed क्या हो जाएगा, possible होगा, इनरश्या कम है तो आप कह सकते हैं, high speed क्या होगा, possible होगा, light weight होने पर, इसे आसानी से अपन high speed पर rotate कर सकते हैं, ये सारे point को collectively use करके आपन बोल सकते हैं, और यहां से आप side से पढ़ लेंगे, तो चीज़ें लिख रखें मैंने, आराम से पढ़ पाएगे, high speed अगर है, तो आप कहा सकते हैं, easily आप उसे more power rating पर use कर पाएगे, ये सब आसपेक्ट अपन लेते हैं, इस वज़े से field is rotating and conductors are stationary, एक ये point अपने पास मिलेगा, next आ जाईए इस पर, अब आते हैं अपन किसी EM of equation के regarding, उसको समझ लीजे, किसी alternator में, हम किस तरह से किसी EM of equation के भिहाब पर पढ़ सकते, देखो, EM of equation का जो aspect है, उसको मैं directly आपको बतायता हूँ, क्या आपन करने वाले, EM of equation, समझ येगा सीधे, किसी alternator की EM of equation, basically generator के तरह ही है, क्या point अपने पास, EM of equation देख लें, EM of equation of alternator, किसी alternator की EM of equation का पन किया सकते हैं, same as BC generator है बिल्कुल, जैसे वहाँ पर किया था उसी तरह से, जब formula पन यहाँ put करते हैं, तो यह आता हो ही से, that EM of equals to N d5 upon dt, इसी function को अपन solve करते हैं, इसमें भी अपने पास वही है, that is d5 upon dt, इसे aspect को solve किया आता है, जब इसे solve करते हैं, finally जो अपने पास terminate करके आता है, answer, वो किसके बराबर होग का, उध्यान से सुनिए, यहाँ पर d5 upon dt में, d5 तो अपने कहते हैं, p5, और dt की बात आती तो कहते हैं, 60 by N, तो अपने पास e जो है, यह जो average induced EM of होता है, इस EM of के वहले निकल के आ जाती क्या, that is p5, p5 n upon 60, इस तरह से, अब p5 n upon 60 में जानते हैं, जो n है, वो किसके बराब होता है, 120 f upon p, और इसको जब put कर देंगे, तो आपके पास standard जो आपने पास EM of equation निकल के आती है, उस पर देखें, अगर मैं EM of equation पर जाऊं सिदा final, आप कहेंगे, that is final EM of equation पर जाएं, तो क्या निकल के आती, e equals to 4.44 f5 t kp kd, बताए बताए यह किस-किस को represent कर रहे हैं, frustration हो गया, थोड़ा motivation, विश्नुक, पटना में आप कब तक रहेंगे, अभी हूँ बटा, आप कब तक, कभी मिलना के लिए अगर आना चाहें, तो आ सकते हैं, कोई issue नहीं, अभी मैं हूँ, ठीक है, हाँ, बिल्कुल, यहाँ पर कौन-कौन से factor यहाँ पर represent किया रहे हैं, ब number of turns, pitch factor, distribution factor, यह पांच आपने पास एकतर से design factor हैं, इन सब के उपर ही depend करता है, इन सब पर यह depend कर सकता है, frequency, flux, pitch factor, distribution और turns, अगर मैं कहाँ number of turns बढ़ा दो, तो बढ़ जाएगा, यह अपने पास per phase है, अगर हम line में यूज़ करेंगे, तो simply root से multiply कर दीजे, root 3 से, यह आपका पर phase EMF है, अगर line पर लिखना हो, तो इसे simply root 3 से multiply कर देगे, line बोल्टे जा जाएगा, ठीक, आगे बढ़ें, अब pitch factor, distribution factor क्या है, important part यह आता है, जिसको अपने को सीखना है, क्या होता है pitch factor, और क्या होता है distribution factor, चली, बात करते हैं, बताई बेटा, क्या होता है pitch factor, बोलो, बताएं, क्या होता है pitch factor, हम बात करें किसकी pitch factor और distribution factor, pitch factor किसे represent करता है, क्या बोलेंगे, पिच और distribution factor किस बात को represent करता है, क्या कहेंगे, हाँ जी, pitch factor और distribution factor इन दोनों के case में यह कहा जाता है, कि जब किसी system में, हाँ जी, जब किसी system में अपन बोलेंगे कि winding जो है, अगर जब किसी system में, जब अपन induced DMF करते हैं, या armature जो develop करता है, उसमें हमेशा एक source of harmonics रहता है, मतलब हमेशा higher order terms पर रहते हैं, उन higher order terms को eliminate करने के लिए, harmonics के elimination के लिए, we have to use the winding being short-pitched and distributed, अगर winding short-pitched है, तो pitch factor हो गया, अगर winding को concentric नहीं लेकि distributed लिए है, तो क्या हो जाएगा, distributed factor हो जाएगा, ये दो factor अपने पास आते हैं, अगर हम कहें, harmonic elimination के लिए, बल्कुल, अगर हम कहते हैं, pitch factor, यानि कि kp की बात करें, या distribution factor ये करें, तो winding, अगर मैं कहूंगे, कब define होगा, तो ये तब है, जब आपने winding को कैसा लिया है, जब उने winding को कैसा लिया है, short-pitch, जब winding को हम short-pitch लेते हैं, तो बताव अभी पीछे पढ़के हैं, क्या answer था, winding को जब short-pitch लेते हैं, इसका मतलब क्या है, winding, being short-pitch इसका मतलब है, कि coil span pole-pitch से कम है, यही बढ़ा था अपने, coil span pole-pitch से कम है, तो winding, being short-pitch, तो यहाँ पर एक short-pitch angle होगा, जिससे corded angle भी कहते हैं, winding को short-pitch या फिर simple अपन कहा सकते हैं, that is, corded winding भी अपन इस्तमाल करते हैं, ऐसा करने पर, system में harmonic को eliminate किया जा सकता है, अब kp का एक formula होता है, जो आपने यहाँ पर निकालते हैं, वो होता है kp equals to cos alpha by 2, अब यहाँ पर alpha by 2 में, जो short-pitch angle है, alpha, यह है, alpha क्या है यहाँ यहाँ पर, आपने, this is short-pitch angle, यह आपका short-pitch angle को represent करता है, तो winding, अगर आप एक बार SSE में question पूछा गया है, हाँ, एक बार SSE में question पूछा गया है बटा, कि for full-pitch winding the pitch factor will be, तो क्या जवाब दोगे, फटा-फटा answer दीजे, for full-pitch winding the pitch factor will be, क्या answer देंगे, फटा-फट से बता दीजे, for full-pitch winding pitch factor के लिए क्या answer दोगे, बोलिये, बोलिय क्या साही answer होगा एक बिल्कुल ठीक अगर winding full pitch है full pitch winding के लिए alpha कितना होता है अगर आपको बोला जाए कि winding अगर full pitch है तो full pitch में अपन कहेंगे alpha तो होगा ही नहीं 0, जब alpha 0 है तो kp कितना हो गया, आप कहेंगे cos 0 और cos 0 की value कितना हो यह question कई बार पुछा जाता है और अगर winding क्या है, full pitch नहीं होगी short pitch है, तो alpha 0 नहीं होगा तो हमेशा kp की value क्या होगी less than 1, 1 कह सकते हैं हमेशा एक से कम होगी, यह question बहुत पुछा जाता है याद रखेगा, winding being short pitch अब pitch vector अगर यह है kp, तो आपको कहता है harmonic elimination के लिए क्या करें वो कहता है, harmonic elimination में क्या करें, तो यहाँ पर एक बड़ी बात समझने को मिलती है, कि यह harmonics क्या होते है पहले तो यह अपने को पता होना अच्छी इस slide पे काफी कुछ मैंने लिख रहा है, आप आराम से distributed है, तो distributed है पहले कह सकते है short pitch और full pitch भी ले सकते है integral slot और fractional slot भी ले सकते है तो यह सब को क्यों use किया गया था आप कहेंगे to reduce harmonic to to eliminate आप कह सकते है harmonics harmonics के elimination के लिए अपन कहते है winding को क्या use करते हैं, short pitch short pitch and distributed short pitch and distributed यह अपन कहेंगे है, ऐसा क्या आता है, अगर short pitch है, अगर short pitch है तो अपन KP की बात करते हैं और अगर distributed है, तो अपन किस की बात करते हैं KD की बात करते हैं, इन दोनों को calculate क्या आता है, KP and KD अगर दोनों one-one है, तो winding कैसा है harmonic elimination में, KP की बात आती है, तो harmonic elimination में कहा जाता है कि KP की value for nth order harmonic, याद रखेगा, यह formula है भी सीधा सीधा क्यों KPN equals to बन जाता है क्या, आपके पास cos n alpha by 2 cos n alpha by 2 for nth order, तो अगर कहें eliminate करना है, तो आप बोलेंगे, यहां से निकल क्या आता है यहां से निकल क्या था, अगर हम eliminate करेंगे, तो क्या करेंगे, to eliminate this harmonic, to eliminate this harmonic, KPN should be equal into 0, this must be, आप पहेंगे, cos of n alpha by 2, यह भी 0 हो जाए, जब इसको solve करते हैं, यहां से alpha निकल क्या आता है, 180 degree upon n, तो आप कह सकते हैं, अगर हमें nth order harmonic eliminate करना है, तो आप पहेंगे, उसके लिए short pitch angle कितना होना चाहिए, 180 y n, यह काफी कुछे आता है question, objective में आता है, अगर 5th order harmonic, बताइएगा, 5th order harmonic को eliminate करना हो, तो short pitch angle क्या होगा, बोलो बड़ा, 5th order harmonic को eliminate करना है, तो short pitch angle क्या होगा, यह answer दे देजिए, अगर eliminate करना है, तो short pitch angle क्या होगा, क्या कहेंगे, अगर 5th order को eliminate क जाती है 180 degree opponent में अगर for an example मैं कहूं कि वह फिफ्ट ओर फिफ्ट ओर हार्मोनिक है तो आप गहेंगे यहाँ पे put कर दें n की value कितना 5 वह तो तो अलपा कितना निकल गया आएगा आप गहेंगे 36 डिगरी 5 रखते कितना आएगा 36 डिगरी यह question भी है आपके objective में आएगा पेपर में कि 36 डिगरी से अपने को क्या करना पड़ेगा इसे eliminate डन बढ़े आगे चले नेक्स देखेगा अब अगर बात करें हम distribution की समझे इस सीच को distribution factor क्या होता है इस पर थोड़ा सा winding के base पर इस बात को समझेंगे यहाँ पर मैंने दो diagram बना रखें इन से आप अच्छे से समझ सकते हैं क्या होता है distributed और क्या नहीं हम कहते हैं factor है हमारे पास distribution factor किसकी बात हो रही है केडी क्या होता बढ़ा केडी winding को हम दो तरह से align कर सकते हैं या तो winding होती ही कैसी या तो winding होती ही short pitch या फिर होती full pitch यह किसके उपर था pitch factor पर तो हम करते ही या तो winding होती है concentric या फिर होगी distributed तो concentric winding में ऐसा बोला जाता है कि आपके जो कुछ fix slots है कुछ fix slots है उन्हीं में ही सारा conductor mount कर जें that is concentric otherwise क्या हो जाएगा वो आप कहेंगे distributed होगा तो concentric और distributed winding में बड़ा फरक है जिसके भी हाफ इसको समझा जाता है तो अगर मैं बोलूँ concentric और distributed case पर तो यह इस diagram को आप अच्छी से देखे आपको समझ में आ जाएगा concentric winding यह होता है जिसमें आप कहते हैं सारी winding कुछ fix slot में हो गया जैसे आपके बहुत सारे slot unused है अगर बहुत सारे slot unused होंगे तो उनमें slot harmonics develop करेंगे जो unused slot होंगे जो unused slot होंगे वो क्या develop करेंगे जो unused slot होंगे वो slot harmonics develop करेंगे और जो slot harmonics होंगे उनकी वैसे अपन कह सकते हैं उनके distortion के लिए उनको reduce करने के लिए हम कहेंगे winding being distributed तो अगर हमने का कि concentric है तो harmonics आते हैं तो distributed use करके कैसे eliminate कर दूँ तो हमने का winding को equally slot में बाट दिया जाए अगर winding को equally slot में divide कर देंगे तो slot harmonics का जो error है वो compensate हो जाएगा इस तरह से पन कहते हैं winding wing distributed in all the slot among this तो अपने पास जितने भी slot दिख रहे हैं अगर मैंने कहा winding को मैं फैला देता equally तो सब के सब में कहीं न कहीं देखे conductor mount हो जाता है तो यहां से पन बोल सकते हैं distributed winding use करने पर आपके पास एक तरह से slot harmonics के elimination की बात होगी एक तरह से distributed winding और किसे कम करता है बताओ कल को objective question आजा है distributed winding से reduce कर सकते हैं precisely किसको प्रियाद रखेंग अपना जवाब है higher order harmonics क्या जवाब होगा बोलो अगर पूछता है चला कि distributed से किसको कम करते हैं तो क्या answer देंगे हम कहेंगे higher order harmonics को क्या कर सकते हैं कम बेलकुल इस से हम higher order harmonics को क्या अगर सकते हैं eliminate कर सकते हैं यह बात भी यहां पर होती है ठीक है बात समझ में आई कि ने चलो तो आपके distributed से higher order terms eliminate हो जाएंगे formula आपने को याद होना अच्छी बहुत पुछ जाता है important है इसका formula क्या formula होता है kd equals to sin m beta by 2 upon आप कहते हैं m sin beta by 2 फटा-फट बता दीजे मुझे m beta और sign क्या है m बताईए sign m beta by 2 और m sin beta by 2 यहां पर जिसको अपन m लिख रहे हैं जिसे हम म लिख रहे हैं यह होता है slot per pole per phase इसे हम बोलते हैं फेजब्ट इसे क्या कहते हैं face belt और इसी तरह से जिसको में beta लिख रहे हैं वो क्या है beta कहलाता है slot angle यह कहलाता है slot angle और M beta जो है M beta को collectively लिखते है sigma M beta क्या कहलाता है sigma इसे कहते है phase spread इसे क्या बोलते है phase का पैलाओ phase spread और यहाँ पी जो phase spread है यही आपका deciding factor है आप कहते है M को phase belt एक phase belt कितना cover करता है angle that is आप कह सकते है एक phase belt में कितना आपन कह सकते है angle cover किया जाता है उसी के बिहाफ पे अपन face belt को design करें slot per pull per face के बिहाफ पे तो यह basic aspect अपने लिए important हो जाता है जब भी अपन कहेंगे तो किस तरह से होगा ठीक है बात समझ में आई कि नहीं आई पिर धीरे धीरे आंकड़ा बढ़ रहा है synchronous का नशाय भी synchronous पढ़ते रहे चलिए लगे रहेंगे साथ में खतम करके ही जाएंगे इसको यह अपन कह सकते है चीक चलो देखो बिटा आगे बिल्कुल अब अपन कह सकते हैं इस की फॉर्मले को थोड़ा सा आगे अपने अप्रिशीट करते हैं कैसे यसे लिखा जा सकता है क्या होता है यहां पर मैंने उन सब को पर फेज को कवर करता है और तीसरा हां जी और कितना देर बस मैक्सिमम एक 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 गंटे तक अपन कर देंगे इसको पूरा सर कितने पेज बचे रहें ऐसे मत करो भी मोटिवेशन नहीं कोना है पढ़ना है ठीक है पढ़ना है खूब सारे बचे हम ही माल लिजे फेज स्प्रेड क्या होता है ता आप कहा सकते हैं फेज प्रेड जो फेज बेल्ट है उसमें कितना एंगल कवर करिंग उसे कहते हैं जि सबस्ति वो जरब कर कोई पूश ले कि इन सिग में मॉथे इंगल ए कृष्प्रेड वह कितना होता आप कहिंगे इक्वल इंट्वंने इंट्टय यॉप आपन आप कहिंगे रहने कुछ में रैड इूसम नहीं करेंगे विल्कुल नहीं करेंगे ठीक है विल्क्ल ठीक करें केाद करیں इसको पना explain कर जैते हैं जैसे हमने केडी का फरम्ला लिखा लिखा ता भी किभिए अगर मैं फ्रीट इन अशुरी इन sihता और की बात करें अगर मैं फ्रीट से नहीं तो आदर से और हरमनिक के लिए हूँ आप होगा वो किसके बरावर होगा अब अपने एन फ ओडर के लिए कर फॉर्मला लिखें तो के डि क्या था पहले दियो बता हो के डिता साइन अगर मैं कहुं हार्मॉनिक को एलिमिनेट करना है अगर मैं बोलू हर्मॉनिक को अ क्या करना है eliminate करना है तो आप कहेंगे kdn equal to zero और kdn equal to zero करते हैं तो यहाँ से जब solve करते हैं तो अपने पास निकल के आता है sigma ब्रावर 360 degree upon n और यहाँ से अगर मैं बोलू कि मुझे fifth order harmonic example के तोर पे अगर मुझे fifth order harmonic जो है उसको क्या करना है eliminate करना है तो आप कह सकते हैं उसके सिक्मा कितना निकल के आएगा 72 डिग्री देख लिजे कितना निकल के आएगा 72 एनफ ओडर harmonic elimination के लिए यहाँ पर क्या requirement होगा आप कहेंगे 72 डिग्री अंगल clear है बोली yes or no clear है 360 upon 5 बिल्पूल कह सकते हैं वो था 35 36 डिग्री यह अपने पास हो जाए गई आगे पढ़ें next slide पर चलते हैं तो इस तरह के formula पर अगर कोई based question है तो इस slide में मैं attach कर रखें आप यहाँ से पढ़ सकते हैं sir frequency match हो गई है आप अब चलने दीजे class चलती रहेगी ऐसे ही चलती रहेगी अबस आप बने रहेए इतना ही कहूंगा बस बने रहेए ठीक है तो AP और KD पर कई बार questions पुछे आते हैं उसमें कई बार एक short pitch angle का formula है जो importantly अपने को पुछे जाता है मैंने question attach कर रहे हैं आप पढ़ लीजेगा चलो बात करते हैं next element पर that is synchronous impedance क्या होता भी इस term से क्या मतलब है synchronous impedance यह क्या होता है synchronous impedance क्या है अगर अपन कहें अब synchronous impedance बिल्कुल synchronous impedance होता है जड़ेस यह का होता है जड़ेस जड़ेस simply वही है किसी synchronous machine का impedance उसे बन जड़ेस कहते है इसमें basically एक additional component आ जाएगा जैसे किसी भी winding आदिंग वपन resistance reactance कहते हैं लेकिन एक नया component आपन यहां पर आड़ करके बोल रहे हैं वह आपन कहते हैं आर्मिचर रिएक्शन के आर्मिचर रिएक्शन रियक्टेंस जिसे किसे represent करते हैं एक्स ए से क्या क्या हो गया आरे एक्सल अंजी आरे एक्सल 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 यह तीन component है अगर इन दोनों को add कर दूं किसकी बात कर रहो मैं second or third की अगर इन दोनों को collectively add कर दूं तो इसे नाम दे दिया जाता है एक्स और यह किसके बड़ावर होता है आप कहेंगे एक्सल प्लस एक्सल इसे क्या बोला गया है इसे क्या नाम दिया गया है इसे कहते हैं सिंक्रोनस इसे कहते हैं सिंक्रोनस रियक्टेंस सिंक्रोनस रियक्टेंस और आर्मिचर रियस्टेंस अगर मैं इन दोनों को merge कर दूं तो तो जो component बनेगा उससे बन क्या नाम देते हैं जडिस कहते हैं synchronous reactance और armature resistance इन दोनों का combination क्या कहलाएगा आपका synchronous reactance कहलाएगा ठीक है clear बढ़े आगे भी चली देखे ये तो होगे अपने पास आवाज clear आ रही सबको चलो चलो चलने देते हैं गाड़ी ये तीन component के बहाफ के अपने बढ़े कौन सा component सबसे major part रखता है synchronous impedance का सबसे major component कौन सा ही answer दे दीजे synchronous impedance का frame sing क्या कह रहे है बटा civil की नहीं है क्या civil की थी ना होगे योगी शायद तक class कतम हो सकता है hopefully क्या होगा बोलिए कौन सा component सबसे major part रखता है क्या कहेंगे तीन basic component इसे armature reaction सबसे कम होता है कितना कम यहाँ पे मैंने mention कर रखा है आराम से आप पढ़ेंगे तो clear हो जाएगा armature resistance पे एक SSE में question आयवा इसको देख लीजे skin effect जो होता हमने पता है कि AC में resistance हमेशन DC से जादा होता है कितना होता है 1.5 times SSE 2015 का question है if the DC resistance of armature winding is given by 0.5 ohm then its AC resistance will be, आपको simple क्या करना था आप कह सकते है 1.5 times कर दीजे जो भी अपना answer अपना जवाब हो जाएगा 1.5 times, date गुना हो जाता है उसका AC resistance, यह question पूछा गया है 1.5 times of, यह अपने mention कर रखा है, देख लेना यहापर 1.5 times of, आप कहेंगे DC resistance होगा, leakage reactance basically leakage flux की वाज़े से होता है जो आपन देख रहे थे slot के designing में जिसको open slot लेके अपन काफी कम कर सकते हैं, इसका perception भी almost कम ही होता है, तो अगर resistance की बात करूँ अगर, तो armature resistance almost कितना होता है, आप के fraction वाई जाले हैं तो बहुत कम, लगबग 1%, अगर मैं कहूँ लगबग 1% या नहीं, per unit का 0.01 हिससा भी नहीं है, दूसरा अगर मैं कहूँ leakage reactance वागर कितना होता है, यह almost 10 to 12% की पास, आसपस 10 से 11, 20% अपने कह सकते हैं और last अगर मैं कहूँ, almost आपका तीसरा, यह कितना होता है अपने कह सकते हैं, 90%, तो यह fraction, almost आप कह सकते हैं, 10 to 12 या 80 to 90% की आसपस यहाँ पे मिलेगा, इसे अपन कह सकते हैं it is 10 to 15, और almost 80 to 85%, इस fraction तो, सबसे dominating component कौन सा, अगर कोई पुछे हैं, तो आपका हैं सबसे dominating होता है, armature reaction reactance, सबसे highest component कौन सा होगा, armature reaction reactance, skin effect पर भी यही होता है, हाँ, 1.2 से 1.8 है, हम average value में multiplier 1.5 ले ले लेते हैं, ठीक है, average में multiplier 1.5 ले लेते हैं, यह 3 basic component को मिला के अपन कह सकते हैं synchronous impedance अपने पास मिलेगा, बढ़ें आगे, चलिए, synchronous impedance पे related question है कुछ, मैंने pdf में share कर रखें, इनको आप बढ़ेंगे तो आराम से कर सकते हैं, चलो भी, vector representation पे आते हैं वेटा, vector representation क्या कहता है, इसको समझ ले, vector representation में हमने यहाँ पे explain किया है phasors को, किसको क्या है, phasors को देखेगा, vector representation की पहले equation अपने लिए important है, वो देख लो क्या है, हमने यहाँ पे phasor को represent किया है, चलिएगा, देखेए, vector क्या कहते हैं, आप कह सकते हैं, इसका equation क्या है, characteristic equation की बात कर रहे हैं यहाँ पे, हम यहाँ पे कहते हैं, एक तरह से हम characteristic equation लिखना चाहा रहे हैं, generator की regarding, तो क्या कुछ बन सकती है, circle clear नहीं दिख रहा है, अभी कर देते हैं वेटा, इसकी बात कर रहे होगा, विक्की के मर, क्या पूछ रहे हैं वापस एक बार revert कर दीजिए, बिल्कुल जो जो एक एक बंडा बैठा है, उसी के लिए में वो खेड़ा हुए आपके, excel जो है, वो leakage flux के लिए वेटा, excel किसके corresponding आप एंगे, leakage flux के corresponding, जितना leakage flux हाई होगा, उतना leakage reactance ज्यादा होगा, तब यह अपने थोड़ दिर पहले पढ़ा था, कि अगर open slot design ने अपन लेते हैं, अगर open slot अपन design लेते हैं, तो उसमें क्या होता है, air gap बढ़ने पर leakage flux कम हो जाता है, reactance कम हो जाता है, यहाँ पर excel का domination कम है, यह अपन कहेंगे, कौन जादा है armature reaction component यहाँ सबसे major priority पे अपने को मिलता है ठीक है, सबसे जादा कौन है armature reaction, यह अपन कह सकते हैं ठीक, अब अगर मैं कहूँ बिल्कुल, हम आराम से पढ़ेंगे कोई दिक्कत नहीं है, जिसका नाम मेरा चलने दिजिए, कोई दिक्कत नहीं, अपने को अच्छे से पढ़ना है, खतम करके जाएंगे, आराम से आप time की परवा मत करिए, मेरी परवाना करिए खुद बस क्योल चलते रहने दिजिए characteristic equation में पन कहते हैं किसी generator की equation नहीं हो सकते हैं उसमें कितना em of double up हुआ, उसमें से सारे drop गटा दीजिए, terminal voltage आ जाएगा तो आप कह सकते हैं कैसे लिखेंगे हम हम कह सकते हैं कोई em of double up हुआ था उसमें से all the drops गटा के उदर ले जाएं तो v plus क्या हो जाएंगे, सारे drop को add कर दे, drop कौन कौन से हो सकते हैं आप एंगे i a r a हो गया, j times of i a xl हो गया plus j times of i a x a हो गया, अगर इनको combined भी कर दे, e equal to v plus i a common r a plus, क्या हो जाएगा, j times of xs, यह अपन कह सकते हैं इसको भी combined कर दें तो क्या हो जाएगा, v plus i a common zs, यह अपने standard equation होती है, अगर कोई पूछे, कि em of terminal voltage plus इसके बराबर होगा, phasor exam में आता है, phasor means में बनाने के लिए आ सकता है, as such कुछ ऐसे नहीं पूछे जाता है, कि phasor आए गई, नहीं, phasor as such कुछ ऐसे नहीं, बस यहां से अपने कुछ चीजें सीख सकते हैं उनको देखते हैं, phasor में हम बोलते हैं कि वी कैसे बनता है उसको पहले समझने, phasor में यह कहा जाता है, phasor में हम ऐसे बोलते हैं कि em of equation के बिहाफ पर कैसे depend करेगा, तो हम reference clear करते हैं, reference में कहते हैं, हम v fix कर दिया, जैसे यहां पर देखें, हमने कहा v fix है, तो v fix है तो v में drop add करने हैं, तो आप पहेंगे, अगर registive load है, अगर हमने कहा कि यह बही registive load है, तो registive load में क्या बोलेंगे, registive load की case में जो voltage है, जो voltage है, उसी direction में कौन हो जाएगा, आप में जो voltage है, उसी direction में कौन हो जाएगा, iar, तो v plus iara plus iaxl plus, यह दोनों को मिलाकि अपने एक साथ भी लिख सकते थे, ia access भी बोल सकते थे, synchronous, तो आप यहां पर देख पार हैं, कि e और v लगवग बराबर है, इंडक्टिव में current lag करता है, अगर मैं कहूं, अगर है, इंडक्टिव में current अगर lagging होगा, तो यह spread कर जाएगा, थोड़ा सा बढ़ेगा, और यह angle भी अपने पास delta जो मिल रहा हो भी बढ़ेगा, तो e greater than v होगा, और leading power factor में current अगर lead कर जाता है, तो current की leading property पर हम कह सकते हैं, current की leading property पर e की value less than v आ जाती है, तो यहां कहीं जाके हमें बोला जाता है, कि negative मिलने लगता है क्या voltage regulation यह इस aspect पर, क्योंकि e less than v हो गया, इस तरह से negative regulation का sense जो है, चले, इस तरह से vector representation में अपन यह दिखा सकते हैं, कि graph का alignment क्या है, इस e और, बल्कुल पाने peeling बटा, T break कर लिया, वहने साथ-साथ, साथ-साथ होता रहता है, यहां पर e और v के बीच का difference जो है, e और v के बीच का angle है, उसे पन dealt करते हैं, यह अपना एक तरह से क्या कहलाता है, load angle भी कहलाता है, यह तरह से load angle भी कलाता है, कि load के perception पर किस तरह से बदल जाएगा, ठीक, तो यह बात हुई अपने say sir related, now, next, armature reaction को अपने को समझना है, बिल्कुल ठीक है, armature reaction, armature reaction क्या है, पहले इसी topic को अपन देख लेते हैं, बता ही बच्चे, armature reaction किसे कहेंगे, synchronous machine में बड़ा important है, table से अपन इसको उड़ा देंगे, armature reaction, चलिए, armature reaction किसे कहेंगे, armature reaction किसे कहेंगे, किसी भी machine में पन बोलते हैं, armature flux का main flux पर जो effect है, बिल्कुल उसी तरह से demagnetizing, cross magnetizing, यहाँ पर एक और है बई, यहाँ पर एक और कौन सा मिलता है, effect of flux तो है, लेकिन उस effect की वैसे पन कह सकते हैं, उस effect की वैसे कहा जा सकते है, कि basically, effect of flux तो है, लेकिन यहाँ पर इस armature reaction की वैसे बार तीन basic component अपने को मिलने वाले है, हम कहेंगे, जो वहाँ था, उसके अलाव भी है, एक होता है, magnetizing, दूसरा होता है, अपन कह सकते हैं, demagnetizing, और तीस अपने पास है, that is cross magnetizing, तो question कई बार क्या आता है, वो सुनिएगा ध्यान से, exam में यह वाली path important है, question यह पुछा, voltage regulation बिल्कुल करा दें, Krishna भी, इसे की just बाद है, अगर अपन कहेंगे, question क्या है, question आता है, कि किसी synchronous machine as an alternative generator पर, इस तरह के load पर armature reaction कैसा है, अब देखो, अगर generator है, तब तो load कैसा होगा, inductive, capacity यह सब, लेकिन अगर motor होगा, तो क्या पुछेगा, motor होगा, तो वो पुछेगा आपसे, कि भी, over excited पे, under excited पे, normal excited पे, किस तरह का armature reaction होता है, तो इसको एपन एक बड़ी table और उससे आराम से पढ़ सकते हैं, और हमने पढ़ा भी इस चीज़ को अच्छे से, कि भी किस तरह से act करता है, तो वो चीज़ अगर सूचें, तो आप किसी भी मशीन में, armature reaction की जो property है, वो इन तीन तरह की जा सकती है, magnetizing यहाँ पर अलग है, यह देख पा रहे हैं, हाँ, the armature current सा setup with producer, बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं, cross, RLC, बिल्कुल याद कर रहे हैं, इसको अपने एक और तरीके से ध्यान कियाता है, याद करें, cdm, वो machine, cdm machine होता है वैसे, पैसे वाली, उससे से अपन दिखाएंगे, तो यहाँ पर तीन तरह के armature reaction है, magnetizing support करता है, flux बढ़ाता है, demagnetizing reduce करता है, cross में अपन कह सकते हैं, distortion आते हैं, तो हम यहाँ phasor से अपने इससी को अच्छे से समझ सकते हैं, हम यह reference ले लेंगे, हम यह reference ले लेंगे, कि भी reference ले लेंगे कि flux इतना है, जैसा कि यहाँ phasor में आप देख पा रहे हैं, मैंने यहाँ का alternator के लिए reference flux ले लिया, तो उससे EMF 90 lag करता है, और motoring case में यह EMF से back EMF 180 degree shift करता है, तो आप यह just E की opposite वहाँ पे supply voltage होता है, इस reference पर हम एक table से इस armature reaction को आसानी से पढ़ सकते हैं, गौर करें तो यहाँ पे सब कुछ explain किया हुआ है, और पढ़ा भी रखा है अपने देखा होगा, कि armature reaction alternator के लिए पूछा है, तो आपने कहा सबसे पहले no load पे बनाया, कोई reaction नहीं है, जैसे हम कहते हैं कि resistive load लगाएंगे, तो resistive load के लिए EMF की phase में current होगा, तो आप कह सकते हैं, आर जब भी होता है, magnetizing जो है, उसके लिए तो fix कर दें हम चाहें, कि जब भी आपका UPF होगा, unity power factor बोलूँ या फिर resistive load बोलूँ, इसकी बात होगी तब भी magnetizing word तो आना है, इसके बाद inductive और capacitive पर इसके nature जो हम क्या करते हैं, शफल कर जाते हैं, cdm में, इस चीज को अपने एक table से अच्छे से समझ सकते हैं, आपको ध्यान है, अपने पहले भी देखा है, और इस table को मैं सीधा draw करके दिखा भी देता हूँ, आपको तक याद रहे, अगर एक table से अपने इस को याद करें, तो बहुत बैतर समझ पाएंगे, armature reaction को, यह देखेगा, इस table से अपने इस सीध को explain कर सकते हैं, बड़े carefully, अगर आपको यह समझ में आगी, तो अपना काम हो जाएगा, देखेगा, कैसे करना है, फड़ा वड़ा question अगर आता है, तो अपन कैसे टिक लगाएं, मान लिजे मैंने आपसे कहा, मान लिजे मैंने आपसे कहा कि, मशीन है अपना, मशीन है, synchronous generator, ठीक है, और मैं आपसे कहता हूँ, synchronous generator पर आपको बताना है, किस तरह का armature reaction होगा, तो अपन कहते हैं, सबसे पहले generator है, और आपको पूछा गया, किस तरह का load पर होगा, तो आप बना सकते हैं, कि इस table में अपन कहते हैं, तीन तरह के अपने पास होते हैं, तो आप यहाँ पर generator और यहाँ पर motor लिख दिया, इधर load लिख दिया, और आपने का, तीन तरह की load property है, resistive, inductive, capacitive, और combination की बात करों, तो RL और RC, ठीक है, इसी क्रम में लिखेंगे RLC, अब resistive, inductive, capacitive पे अब जड़ा सोचो, आर्मिश इरिक्षिन की तो तीन property मैंने बताई, क्या होती, magnetizing, demagnetizing, cross-magnetizing, इन तीनों को, इन तीनों को alphabetic order में अगर मैं arrange कर दूँ, तो बताईए सबसे पहले क्या आता है, alphabetic order में arrange कर दूँ, तो क्या आता है, c, then d, then m, यह क्या बन गया भी, cross, then demagnetizing, और magnetizing, तो सीधा सीधा जरूर, put कर दें, this is c, d, or m, किस के आगे, किस के आगे भी, rlc के आगे, तो cross demagnetizing, और अब जानते हैं, कि motoring case में भी यही होने वाल है, बस क्यों shuffle हो जाएगा, तो r तो रहेगा same, यह तो बिलकुल same रहेगा, लेकिन इनको interchange कर दें, और उसके बाद इनके combination की बात है, इनको भी interchange कर दें, तो सीधे-सीधे अपने पास एक act आ जाता है, जिससे अपन calculate कर सकते हैं, कि कैसा होगा, तो जब भी पूछे, बस motor में याद रखो, motor में याद रखो, क्या होता है, motor में होता है, over excited, under excited, normal excited, यह तीन शब्र, और generator की केश में पन कहते हैं, load कैसा ह पन कह सकते हैं, और इजिली question निकाल देंगे, बचावा कल सुबह देखनें, कोई बात है, यहाँ से question कैसा आता है, अभी राज पूछन है, चलो question की बात करी लेते हैं, आप से पूछा गया, कि synchronous motor है, ठीक है, एक synchronous motor है, और उसमें बोला गया, कि आपका जो excitation है, वो है under excited, under excited condition में आप रन करें, under excited condition में रन करें, तो आप से बोलेगा, बताइए armature reaction कैसा हो, बटाइए पूछता है सीधा, तो आप इन सबसे पहले हम RLC वाली सारी बात पढ़ें, अब हमें ध्यान है कि synchronous motor under excited condition में किसकी तरह चलता है, बोलो, किसकी तरह चलता है, आंसर दीजे, अगर under excited condition में आप से पूछा है, तो किसकी तरह चलता है, बोली, under excited में किसकी तरह चलता है, inductive, मेरा प्रश्न है, under excited में कैसे चलता है, inductive, यानि lagging load, तो जैसे ही मैंने का कि यहां भी under excited है, inductive पे गई, inductive के आगे बताएए, क्या दिख रहे है, आपके क्या दिख रहे है, magnetizing को अ अपना answer निकाल सकते हैं, कि किस excitation condition में आप का आर्मिच इरिक्षन कैसा होने वाला है, अगर यह table याद हो जाती है, तो अपने को बड़ा आसान हो जाता है, इसको समझना, ठीक है, बड़े आगे, चलो बड़े, Characteristic आपने पड़े, Characteristic की बात करते हैं, बड़े, Characteristic of alternator को अपन study करेंगे, क्या क्या आप होते हैं देखी, Characteristics क्या क्या है, Characteristic of alternator, इसमें अपने पास वैसे ही है, एक तो आता है, अपने पास OCC, इसी तरह से दूसरा आता है, SCC, open circuit Characteristic तो वही पिछली बार जैसा पड़ा था, E and IF के बीच का एग्राफ है, और ये भी किस पे बनाया जाता है, आप simply कहा सकते हैं, no load के भी हाफ पही है, magnetizing, short circuit जरूर यहाँ पर अलग है थोड़ा सा, IA versus IF आप कहा सकते हैं, ये एक तरह का linear Characteristic आता है, कैसे आता है आपके पास, linear Characteristic जो क्या आप कहा सकते हैं, straight line, पर बता सकते हैं क्यों होगा straight line, answer दीजिए, why short circuit Characteristic are straight line Characteristic, ये पुछा जाता है बहुत कि इसे हमेशा straight line Characteristic में क्यों पढ़ते हैं, बोलो, speed increase के रिए, बिलकुल करते हैं, बटा करते हैं, short circuit Characteristic क्यों straight line होता मेरा question ये है, क्योंकि objective में बहुत पूछा जाता है क्यों ये straight line है, कारण क्या होगा, क्यों ये straight line है, बता ये फटा फट से, क्या reason है, क्योंकि, क्योंकि short circuit Characteristic में अपने पास, अगर equation देखें तो अपने क्या होगी, E equals to V plus I A, क्या लिखेंपन, XS मालने हैं, अगर मैं कहता हूँ short circuit Characteristic है तो V क्या होगी जीरो, जैसे V zero हाट अपन कहेंगे, E is directly proportional to Jedis, Jedis किसके proportional है, XS, XS के proportional है और आपने कहा, EMF खुद किस पे, XS के proportional है, sorry, यहां पर किसके proportional है, I A, और आप जानते है, EMF जो होता है, वो E किसके proportional होता है, आप कहते हैं, IF, तो आप बहुत बताईए, यहां पर दोनों कैसे दिखने हैं आपको, I A, it directly proportional to IF, तो आप कहते हैं, कैसे Characteristic में लेंगे, स्टेट लाइन, इसी वज़े से आप कहते हैं, open circuit और short circuit Characteristic में, यह अपने पास, saturation, armature flux, main आ रही है, saturation मत होईए, अभी खतम कर देंगे, थोड़ी जेर में, एक तीसरा Characteristic इसमें आता है, that is, ZPFC, तीसरा आता है, ZPFC, ZPFC Characteristic क्या होता है, इसको भी सुनिएगा, इसमें अपन बोलते हैं, कि वही सबसे पहले, सबसे पहले अपन बोलते हैं, इसमें क्या बनाया जाए, ZPFC किसकी बीच का Graph है, देख लेते हैं से, this is zero power factor Characteristic, यह आपका Graph होता है, terminal voltage, और किसकी बीच में, terminal voltage और field excitation के बीच में, V और IF की बीच का Characteristic है, आपका ZPFC, तो ZPFC में अपन कहेंगे, V और IF के बीच के Graph में, कैसे इसको create किया जाए, voltage का, voltage का field के साथ, तो terminal voltage में अपन कहते हैं, कि अगर field excitation को change करेंगे, तो कैसे बदलाए, तो normally ऐसा कहते हैं, कि load constant maintain करके, ऐसा नहीं किया हैं, आपके यह, अगर OCC है, तो इसी से IA ZS के बराबर difference पर, IA ZS के बराबर difference पर इस तरह से अपने पास ZPFC character सिखाता है, यह जो gap है, यह आपके IA ZS voltage drop को create करता है, कई बार पूछे जाता है, ट्रेंगल बनाते हैं, ट्रेंगल, ट्रेंगल में अपन कह सकते हैं, बिल्कुल ट्रेंगल बनता है, 48 ट्रेंगल जो MMF method में अपन पढ़ेंगे, वहाँ पे अपने पास आता है, ZPFC, load characteristic और external को देख लिए, load और external क्या कहते हैं, समझे, load characteristic basically बोलता है, load characteristic किसकी बीच का graph है, अगर बात हो रही किसकी load characteristic, कि load characteristic में अपन लेते हैं graph किसकी बीच में V, terminal voltage और field excitation अपन कहेंगे IF, और अगर यही बन जाए external, वैसे देखो तो आप कह सकते हैं, यह बिल्कुल वही हो गया, विशले वाला लेकिन बस इसमें फरक क्या है, इसमें फरक है कि अपना power factor जो है, variable होता है, कई बर object में सीधा EC line को पूछ लिया आता है, कि कैसा graph होगा, तो एक सीज़ याद रखेगा, कि जैसे हम excitation बढ़ाएंगे, या फिर आप बोल सकते हैं, जैसे हम excitation को improve करते हैं, किसी fix point पर, तो leading category, leading, आपने जैसे leading nature बढ़ेगा, leading characteristic जो है, वो बढ़ता जाएगा किसके साथ, अगर अगर अपन excitation में terminal voltage बढ़ते हैं, leading बढ़ेगा, तो इस case में आप कहेंगे, terminal voltage भी क्या करेगा, increase करेगा, तो अभी graph आजए, व्याद रखेगा, जो सबसे highest peak मिलता है, वो किसके लिए हुआ, आपके leading के लिए सबसे lowest की तरफ जा रहे हैं, जैसे ऊपर की characteristic के बात करते हैं, external characteristic के अगर बात करें, तो इसमें कहा जाता है कि यह आपका terminal voltage और किसके बीच का graph होगा, IA के बीच में, यहाँ पर आपन कहते हैं, किसी generator के external characteristic के इस तरह से बदलते हैं, V और IA में, जैसा आपन नॉर्मल किसी भी generator के लिए बनाते हैं, जैसा आपन लेग जैसे आपका leading nature बढ़ेगा, terminal voltage क्या करेगा, increase करेगा, normally एक ही line पर सबसे अधा question कुछ आता है, कि leading nature terminal voltage के साथ कैसे आपका shuffle करता है, इस point को पन represent करते हैं, ठीक है, चलिए, तो इसी तरह की कुछ questions मैंने इसमें रख रखे हैं, slide में, आप यहाँ से देख पाएंगे, कि किस तरह से characteristic को अपन change कर सकते हैं, जैसे ए ग्राफ आप देखिए, कि आपका question है gate का, हमने का यहाँ पर E और V लिया, और यहाँ पर filled excitation है, तो आप बोल सकते हैं, इसने पूछा है, कि कौन सा, यहाँ पर कौन सा characteristic, आपको बोला गया, point rate, power factor, leading को शो करता है, किसी rated load पे, तो अ यहाँ बात जो है, वो zero power factor के जैसे characteristic मिलते हैं, उसमें उपर जाएगा तो leading और नीचे आएगा तो lagging, तो कौन सा characteristic सही होगा, यह वाला, जैसे कि अपर इसमें देख पार हैं, अंजनी सर, बिलकुल सर, full of energy, बच्चे हैं, हाँ, बिलकुल उपर वाला होगा, जी सर, बिलकुल offline class के बाद energy बच्चों के बच्चों सही आती है, बच्चे हैं तो अपने energy है, जी जी सर, चलिए आगे देखें, next point, load का effect अपन पढ़ चुके हैं, regulation वाली point को अपने consider करेंगे, देखेगा, regulation पर क्या effect आता है, यह एक important point हो सकता है, regulation इसको अपन अच्छे से देख लेते हैं, बताईए बटा, voltage regulation, voltage regulation क्या कहता है, सबसे बड़ी बात यह है, दुबारा बता दीजे, question, question इसमें PDF मिल जाएगा, question की बात करें बटा, question में यह था, इस question में यह था, कि अगर मैं कहता हूँ, बहुत सारे characteristic दे रखें, तो पहचान कैसे करें, OCC कहां से जाएगा, आप कैसे सकते, OCC जाएगा बटा, आपके हमेशान, origin से, अब OCC से just आगे, अगर अपने को graph दे रखा यह वाला, तो आप कह की कि इसके बाद में मैंने जो graph पना है, वो कौन सा होता है, ZPFC, OCC के ठीक बात, जो IJS characteristic drop के बाद आता है, वो है ZPFC, और ZPFC, zero power factor characteristic का तो अगर कहें कि किसी variable value पर है, तो बिलकुल इससे आगे किसी दूसरे load पर होगा, तो आपने का ठीक, आगे IF double dash पे similar characteristic अपने को मिले, जितना rise करेगा उपर के तरफ वो क्या कलाएगा, उपर के तरफ characteristic मतलब leading nature, downward है तो कैसा होगा lagging, आप कहते है terminal voltage किसमें बढ़ता है, उपर की तरफ बढ़ता है, इस तरह से अपने match कर सकते हैं कि कौन सा point, बिलकुल कौन सा point यहाँ पर होगा, इस तरह के question पूछे आते हैं इस तरह के question आते हैं, यह same question आपके paper में आया होगा है, जैसे मैंने discuss किया, regulation की बात करें, क्या होता है voltage regulation, हाँ जी, क्या structure, voltage regulation किसे कहेंगे, क्या कहेंगे बताओ, नंबर भी बता दीजिए अपना doubt और pdf के लिए, यह बेटा नंबर मेरा यह है, लिख लीजे, यह लिए, नंबर यह है, यह लो, मैं अलग से भी इस pdf को आपको send कर दूँगा, जिसको भी doubt हो, तो cable pdf, यह notes वाला, और साथ में ची, synchronous का पुरा pdf, प्लस अपन कह सकते हैं, जितने भी questions यहां से आ सकते हैं, दोनों बात हैं, बस आप बने गई हैं, अभी अपन कहतम करेंगे, उसके बाद सब ही जा के आराम से rest करेंगे, बिलकुल, और थोड़ी ही देर में हम शायद 6 गंटे क्रॉस कर जाएंगे, और इस marathon में बड़ा जा आ रहा है बेटा, आप सब हैं, तब मज़ा बिलकुल आएगा, बिना student के काई की मेरा था में, continue कर रहें हैं, बिलकुल कर रहें, just a minute, just a minute बिलकुल कर रहें, हाँ, अब आप मुझे इस number पे message drop कर दें, whatsapp कर दें, और call भी कर सकते हैं, classes के लावब आप इस पे drop कर दें, आपको जो भी आपके notes हैं, आपके doubts हैं, और साथ में कोई PDF है, तो अपन इस पे send कर देंगे, ठीक है, और telegram group जो official group है, उसमें पे अपन send कर देंगे, कब तक चलेगा, पर कितना बज़े जाता है, तो ये rise in terminal voltage भी हो सकता है, decay भी हो सकता है, rise और decay दोनों हो सकता ही, अपन जानते हैं, rise और decay दोनों, बिल्कुल, अगला topic विटा, अविराज SCR है, वो बता देंगे, अभी just बता देंगे, बस, अब जोश नहीं खोना है, आप थोड़े देर और बने रही है, अगर हम कहें, regulation क्या है, तो आप कह सकते हैं, formula अपन सब जानते हैं, वही, no load, full load difference वाला, पहले से पढ़ा है, no load minus full load upon, rated voltage और rated यहां पे कौन होगा, full load terminal voltage, अगर आपको बोला जाए, किसी alternator के case में, और अगर आपको बोला जाए, किसी transformer के case में, तो अपन गया, regulation किसके proportion नहीं था, आप कह सकते हैं, voltage regulation basically, आप कहेंगे, voltage drop का function है, और यहां पे drop basically 3 component के वैसे है, RA, XL और XA, जिसमें सबसे highest drop किसके वैसे आते हैं, dominating XA, इसी वैसे alternator का regulation हमेशा कुछ high values पर भी अपने पास होता है, SSC के exam center आ गए हैं, अब बेलकुल चलो चलो, best of luck ब हाँ, अब हम आते हैं, regulation के लिए सबसे important question पूछे आता है, कि regulation जो है, calculate कैसे करते हैं, ठीक है, regulation के calculation method क्या है, उनको समझ लेते हैं पर, चलिए बता रिए, regulation के calculation method क्या है, methods to find voltage regulation, इसमें अपने पास कुछ short tricks हैं, कुछ चीज़ें हैं, जो पूछे आती हैं, सबसे पहला method जो इसमें होता है, वो है अपने पास, सबसे first method है, that is, direct loading method, direct loading method वैसे तो कुछ नहीं है, लेकिन अपन simply कह सकते हैं, अगर machine पर अपन कोई rated load connect करके उसे चलाएं, और फिर उसका पूरा को पूरा load disconnect कर दें, तो no load से full load तक, उसके across लगे, terminal voltage में कितना change आया, अगर verbally, visibly देखा जाता है, तो उसे अपन कह सकते हैं, कि वो regulation होगा, लेकिन आप खुद बताइए, क्या ऐसा method prefer किया जाएगा, mostly नहीं, क्योंकि, जैसे जैसे rating बढ़ती है, वैसे वैसे एक चीज फिजिबल नहीं हो पाती है, कि आप system पर उतना ही connected load लगा कि उसको अपन क्या कर सेगे, fulfill करे तो normally आप कह सकते हैं, यह method जो convenient नहीं है, लेकिन आप कह सकते हैं, low rating जो है, उसके लिए, यानि laboratory purpose पर suitable होता है, और इसमे हम system पर rated voltage जो है, उसकी value इस terminal voltage की बहाफ पर निकालते हैं, जहाँ पर आपको meter देख रहा है, अगर एक बार मैं कहूंगा, full load लगा दूँ, और फिर म आगया है, कौन सा दें, ऐसे जिन्तमी लोगों के doubt है, वो मुझे personal message करें, मैं सोच के उनके विश्य के साथ क्या हो सकता है, क्या करें, आपकी तैयरी कैसी बात कर लें, उसके बाद discuss करें, आप call पर बात कर लें, number मैंने बताई दिया, और शाम को साथ पज़े बात, उसके आप बात करके पूछ सकते हैं, अब डिसकस करेंगे और जो बैतर लगे और उसके लिए आपको राय दूँगा मैं, ठीक है, चली, next method इसमें आता है, पढ़ाया भी EMF method या नहीं, नहीं पढ़ाया तो बात करते हैं, बताई ज़रा, EMF method, दूसरा method इसमें होता है, एक अपन EMF method का और किस नाम से जानते हैं, इसे कहते हैं, synchronous impedance method, जैसे नो, इसे कहते हैं, सब पढ़े हैं, इसे हम बोलते हैं, that is synchronous, जो जो पुछा जा सकता है, synchronous impedance method, क्यों बोले जाते है synchronous impedance, क्योंकि हमें पता है कि जो E equals to है, वो V plus क्या है, I, A, ZS है, और अगर मैं बूलूं कि E minus E कैस V की बात कर रहा हूं, तो यह किसको represent करता है, बताइए, यह represent करता है, voltage, यह represent करता है किसे, voltage regulation को, यह represent करता है विटा, that is voltage regulation को, अगर voltage regulation को represent करता है, तो यह voltage regulation किसके proportion दिख रहा है, डाक्रिट जैडेस के, और जैडेस यहाँ पर synchronous impedance है, जैडेस यहाँ पर synchronous impedance है, बिल्गुल, synchronous impedance method के property जो होती बही बार पुछी आती है वो यह कि synchronous impedance method में जो jds आता है वो कैसे निकाले तो आप कहते हैं इस के लिए हमें OCC इस method के लिए हमें OCC और आप कहेंगे SEC required होते हैं हम कुछ ऐसे करते हैं विटा इसमें देखेगा आप कहते हैं पहले तो OCC plot कर लेते हैं पर इसमें पहले तो हम इसमें OCC plot कर लेते हैं कि यहां से open circuit characteristic बना लो यह लिए OCC हो गया फिर हम कहते हैं एक short circuit characteristic बनाते हैं यह भी बना दिया this is SCC आपको बता है यह किसके बीच का graph हो यहां पर क्या लेंगे यहां पर है filled excitation और इस पर क्या लिया जाएगा इस पर लिया E और दूसरा है आईए फिर हम कहते हैं किसी common excitation की value पर जैसे कि यहां इस point को उपर बढ़ा जाते हैं और फिर देखते हैं कि यह point यहां कहां कट कर रहे हैं इसके लिए कोई value है जिससे अपने कहेंगे short circuit current और यहां कहां कर रहा है यह आपने पास V open circuit तो यहां से निकल क्या आता है कि जैड एस बराबर होगा V open circuit अपन आई short circuit यह अपने पास synchronous impedance आ जाता है इस method से तो इस method में एक छोटा सा drawback है वो क्या हो सुनिए इस method का drawback यह है जो जैसा कि आप इस graph में देख पा रहे हैं वो यह drawback है इसमें कि हम बोलते हैं कि जब भी zs calculate करते हैं तो normally यहां पे जब zs की value को calculate किया जाता है तो zs जो है वो हमेशा saturated जो है zs जो है unsaturated उससे क्या आता है कम आता है अब इस वज़े से system में एक आप कह सकते है error create होती या फिर आप कह सकते है value आपकी गलत आती है और इसी वज़े से पन कहते हैं इस method को हम कहते हैं यहां पे आपका value ज़्यादा पड़ा जाता है more emf आप कह सकते है read किया जाता है अग optimistic है कि pessimistic है optimistic pessimistic क्या होते है आशावादी निराशावादी याद है optimistic और pessimistic optimistic और pessimistic का मतलब है अगर कोई चीज आपकी actual value से ज़्यादा read की जा रही है तो आप कह सकते है that will be pessimistic निराशावादी उसको और घटाया नहीं जा सकता तो अक्सर पूछा जाता है कि अगर more emf पढ़ जाता है किसे from आप कहेंगे from actual from actual value actual value से अगर ज्यादा पढ़ रहा है अगर यह actual value से ज्यादा पढ़ रहा है इसलिए इसे नाम दिया जाता है क्या आप कह सकते हैं इसे बोला जाता है किस method से pessimistic किसे बोला गया है that is pessimistic method pessimistic method बोलने का main reason यह है क्योंकि यह actual value से ज्यादा emf read करता है so normally अपन कहें है बिलकुल निराशावादी बिलकुल सही गर रहा है निराशावादी विधी है क्योंकि यह actual से ज्यादा value को क्या करता है read करता है then clear है बढ़े आगे चले अब आते हैं अपन अपन next method पर जो किये mmf mmf method पढ़ा है सबी ने क्या होता है mmf method किसे कहेंगे बोलो इसका क्या approach था next method अपने पास है that is mmf method mmf method में क्या बोला गया क्या इसके approach क्या क्या कहती है बताऊ पड़ा वड़से बताईए क्या actual से कम actual से ज्यादा क्या कहा जाएगा इसके लिए actual से कम ये actual से ज्यादा क्या बोलेंगे actual से कम, क्यों, कैसे करता है, क्या method है इसमें हम बोलेंगे कि EMF और MMF में एक basic difference है EMF method में जो leakage reactance था, उसको तो माना और वहाँ पर एक assumption लिया, EMF और MMF में एक assumption अपने पास है EMF जो होता है, EMF method, उसमें ऐसा मान लिया जाता है, assume करते हैं वहाँ पर हमें ऐसा assume करते हैं, कि भी x a जो है, उसे xl का एक part मान लिया जाता है जो की basically गलत है, ऐसा अपन assume करते हैं, कि जो x a है, वो इसी में ही शामिल कर दीजे जो की गलत है, इसके वज़ए से error create होती हो, saturation वाली लेकिन इस बार अपन कहते हैं, mmf जो है, इसमें बोलते हैं अपन कि आपका xl है अब पूरी calculation अगर mmf में तो इसका assumption जो है, इसमें यह assume कर लिया जाता है क्या assume करेंगे, armature resistance तो चलना है कि लिजेंट, लेकिन आपन कहेंगे, यहाँ पर xl जो है, उसकी वज़ए x a x से बहुत ज्यादा है तो आप कहेंगे, इसे, इसी में ही component माले है, अब actual में होना तो क्या चीए, leakage reactance अगर होता है, तो हमेशा emf की तरह calculate होगा और अगर armature reaction है, तो mmf की तरह create होगा चीए, लेकिन हम कहते है, emf method में सारी calculation को voltage form में करते हैं, तो वहाँ का जब श्यान है कि armature reaction is to be taken as a part of leakage reactance, जबकि यहाँ पर अपन यह assumption ले ले लेते है, mmf में कि lower value जो की xl है, is to be taken as a part of armature reaction, यानि इसे mmf की तरह मान लिया, और दोनों क्या होगे गलत, जबकि zpfc क्यों correct पढ़ता है, क्योंकि इसमें दोनों को separate calculate किया आता है, इस बहाँ पे, तो normally यहाँ पर अपन यह assume ही कर लेते हैं, कि इधर लिख रखा है, सब कुछ आप आराम से पढ़ेंगे, तो दिख जाएगा, कि इसमें हमने xl को एक part मान ल देगा, आपेंगे this method read, आपेंगे इसमें आपन कहते हैं, reads less, less voltage regulation, less voltage regulation, less voltage regulation than actual value, यह actual value से क्या पढ़ता है, कम पढ़ता है, अगर यह actual से कम पढ़ेगा, इसका मतलब क्या होगा, अगर यह less value पढ़ रहा है, तो आप कह सकते हैं, less पढ़ रहा है, इसलिए इसको क्या नाम दिया जाता है, optimistic method इसे हम बोलते हैं, it is a simply optimistic method, optimistic method है, क्योंकि यह actual value से कम value को read करता है, यह इस बात के लिए बोला गया, तो यह एक point और अपन add का सकते हैं, इस case में, then इस तरह की questions भी आपको slide में मिल जाएंगे, अच्छे से आप इन्हें attempt करिएगा, और समझ सकते हैं, next अपने पास आता है, zero power factor method, जिसे portier triangle method भी नाम दिया गया, zero power factor method, यह फिर अपन कह सकते है, portier triangle method, देखीगा, यह क्या है वई, यह कहलाता है, ZPF method, और इसमें एक triangle बनता है, इसलिए से portier triangle भी बोला गया, इस method में normally अपन कहते हैं, कोई assumption नहीं है, आरे तो negligent है, इसमें XL को calculate करते हैं, as EMF, और XA को calculate करते हैं, as MMF, तो अगर दोनों को as EMF और as MMF, दोनों को उनकी actual values की तरह ही पढ़ा जाता है, इसमें हम क half and hour, half and hour बस, half and hour इसके बाद खतम करते हैं, हो गया लगबग, ठीक है, half and hour उसके बाद खतम करते हैं, बस, ये 50 बने रहने दीजिए, ताकि last में जाते जाते आराम से करते हैं, सबसे best कोनों का, बिल्कुल best method, JPFC माना जाता है, क्योंकि उन दोनों में तो error source था, इसलिए इस ये एक अच्छा method है, इसके लिए calculation, आप एक portier triangle की थ्रू करते हैं, इसमें एक triangle बनता है, इसमें portier triangle बनता है, जिसके बारे में बात कहले दें, portier triangle जो बनता है, उसमें विसिकली इस तरह से, एक portier triangle बनता है इसमें, जिसमें कहते हैं, ये वाला distance जो है, वो leakage reactance को और जो horizontal, यह vertical line, और जो horizontal line है, यह अपन कहते हैं एक तरह से armature के MMF को दिखाता है, यह point कई बार पुछे आता है, the vertical line shows and the horizontal line shows, इन दोनों की बहाफ पे पर कहें, इन दोनों की बहाफ पे, नींद आ रही है, बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं, कोई बात नहीं, कोई बात नह देखिए, बचाव आप कल देख सकते हैं, तो कल देख लीजेगा, मैं इसको खतम करूँगा, आदे गंटे के अंदर और रुखते हैं अपन, ठीक है, तो यह अपने पास एक method आता है, जिसमें अपन actual value को read करेंगे, ऐसा कहा जाता है, next अगर अगर अपन कहें, तो आपके पास आता है, last method जिसे बोला गया है, ASA, ASA method में क्या कहा है, ASA method, American Standard Association method है, जिसमें यह बोला गया है, कि हमेशा आपन क्या करते हैं, correct value read करते हैं, और इसकी सबसे खास बात है, एक JPF, MMF का combination है, इसमें बस एक चीज़ आपन बोल सकते हैं, कि cylindrical और salient दोनों के लिए as well as लग method में आपन बोलेंगे, यह आपका most accurate method आपन कह सकते हैं, सबसे जादा है, यहाँ पर एक calculation आपन बोल सकते हैं, जो कहीं जाती है, कि सबसे best कौन है, तो आप कहते हैं, mostly JPF को कहते है, ASA में saturation वाला case है, उसको भी शामिल के लिए आता है, EMF actual से ज्यादा पढ़ता है, MMF actual से कम पढ़ता है, और actual value को read करता है, JPF और ASA, तो आप इन सब को true value read करने के भी आप पर कैसे पर, optimistic कौन सा है, अगर पूछा जाए तो MMF, pessimistic कौन सा है, EMF, और actually यह सही read करेगा, तो आप कहेंगे, आपका JPF method, यह कई बर objective में पूछा गया है, अब ध्यान रखिएगा, आप complete कर आई है, vertical line को फिर से, जान बाकी, चलिए, यही वच्चों का support ही तो expect करता हूँ मैं, और कुछ नहीं, चलिए, इस method पर अपन का, vertical line वाला base, आप उस point पढ़ेंगे, तो vertical हमेशा इसलिए, क्योंकि उपर वाला graph OCC है, नीचे का है JPFC, तो OCC से JPFC जो बाता है, तो आप जानत आप ने open circuit और ZPFC में IA XL drop को consider करके गटाया गया, इस वज़े से वो ऐसा लिखा गया, OTA triangle में vertical line IAXS drop को mention करती है, चिक, हाँ जी, इसी के आप चर्चा कर रहे थे, SCR, SCR यह लिजे, short circuit ratio आगया है, क्या होता है, SCR इसकी बात कर लेते हैं, किसे कहा जाता है SCR, बोलीगा, SCR जो है, वो एक particular term को represent करता है, that is short circuit ratio, साथ थोड़ा पास, हाँ, बिल्कुल करा दे बेटा, SCR एक short circuit ratio है, जो represent करता है, दो तरह के parameter, किसको represent करता है, आप कहते हैं, short circuit ratio जो है, basically, IFM और IFA, क्या होते हैं, बताओ, यह है आपका field excitation current required to generate rated open circuit voltage, यह open circuit voltage के concentration पे, और आप कहेंगे, यह किसके लिए generate करता है, यह आप कहेंगे, short circuit current के भीहाफ पर, तो जब हम SCR निकालते हैं, इन दोनों का ratio लिया जाता है, इसलिए अपन कहते हैं, दोनों filled current है, तो एक तरह का unitless quantity, जब finally अब आप calculate करेंगे, तो SCR का formula आता है, open circuit voltage के लिए तो अपन सीध हो गया, तो बताओ E किससे divide होगा नीचे, इधर जब voltage लिखूंगा, इस perception पर क्या आएगा, IA, ZS, जब IA, ZS आया तो अपन इसको नीचे shift कर देंगे, तो आप कहें, SCR equal to क्या हो गया है, 1 upon IA, ZS upon E, जब बताए किसको represent कर रहे है, actual drop in synchronous impedance upon base voltage, देखे जान से, actual drop in base impedance upon Nimbus bullet train is coming into the, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, Z per unit, बिल्कुल ठीक करें, short circuit ratio, यहाँ पे Z per unit के perception पर आगया, per unit impedance को represent करता है, और यहीं से आप बोल सकते हैं, it is equivalent to ZPU, तो बहुत सारे case तो इसी पर हो जाएंगे, अब ZPU है, तो directly किसके proportion कर दूँ, आप क actual है, तो 1 upon, आप कह सकते हैं, XS, और अगर XS पर आगया, तो आप कह सकते हैं, it is also proportional to 1 upon, आप कहेंगे, XS का function है, तो XA भी आगया, अब यहाँ तक पहुँचने के बाद, armature reaction और different function को आप इसमे एड़ कर सकते हैं, different relation, कोई भी parameter किस तरह से इसका function होगा, कहीं न कहीं, उसक voltage और rated short circuit current के perception के लिखे जाते हैं, चीक है, चलिए, पढ़ लेजी का, यह important है, इसकी बहाँ पर कर पाएंगे, यहाँ पर आगी कुछ point में हमने mention कर रहा है, इस related aspect पर, किस-किस point को कैसे relate करके लिखा जा सकता है, वो सब आपको इस slide में मिल जाएंगे, costing, SCR की कैसे change की जाती यह, वो सब, अजी, change in speed and excitation, एक important aspect होता है, कि हम alternator पर कैसे change लाएं, कि उसकी बहाँ पर उसका output shift कर जाएंगे, कोई भी machine, अगर synchronous machine उसमें अपने पास दो तरह की change अपने पास हैं, आप कहा सकते हैं, अगर हम, अगर हम, उसमें speed को बदलते हैं, और अगर हम कहें, उसमें exc excitation को बदलते हैं, तो speed और excitation, speed और excitation की बात हो रही है, speed और excitation अपन कहेंगे, speed को चाहिए, pdf मिलेगा सर नोटस का, बिलकुल यतंदर मिल जाएगा, ये last, last जो आपका pdf हो, ये भी अलग से आपको attention, जिस जिसको चाहिए, आप message drop कर दीजेगा, प्लेज कुझे, या फिर एक telegram group पे आपको, मैं आपको provide कर दूँआ, ठीक है, कोई patient रही, कोई दिक्कत नहीं, मिल जाएगा, आप सब बस इस मामले में patient रही है, कह दिया तो मैंने आपको मिल जाएगा, ठीक है, ये tension मतले, पूरा को पूरा synchronous machine का ये जो आपका है, ये अलग से आपको pdf मिल करेंगे, कोई दिक्कत नहीं, अगर मैं कहूं, excitation, speed जो होता है, एक तरह से आप कह सकते हैं, ये एक तरह से आप कहेंगे, system में active power control है, इसका, active power में किसी भी तरह का, आप कह सकते हैं, control, और ये basically कहां से पन करते हैं, active power है तो मैं कहेंगे, ये system के kilowatt change करता है, excitation जो है, इसम में अपन कह सकते हैं, ये एक तरह से field excitation है, ये आपका system का reactive control है, क्या कह सकते हैं, ये एक तरह से reactive power, reactive power control है, अगर reactive power control है, तो आप कहेंगे, इसमें system में के, वी, ए, आर आपके shift करते हैं, एक बहुत छोटा सा trick है, जो यहां से आप इसका काम कर सकते हैं, अगर कोई पूछत के लिए, अगर किसी machine के लिए, उसके active, अगर मैं कहूँ अब prime mover में इस apply increase कर दी, prime mover मतलब उसका input mechanical, अगर मैं कहूँ उसका excitation change कर दी, question बहुत आता है, कि अगर दो alternator है, parallel में चल रहे हैं, किसी एक का excitation बढ़ा दें, तो क्या होगा, दूसरे का prime mover गठा दें, तो क्या कि ये, एक directly proportional to power factor, दूसरा inversely proportional to power factor हो जाएगा, दोनों के भीहाफ पर आपका काम हो जाएगा, आराम से आप कैसे कहें, चले, ये, इसमें आपको कोई भी question नहीं, load sharing का मैंने बना रखा है, उसके भीहाफ पर आप आराम से समझ जाएंगे, कोई tension नहीं, SCR अपने पहले generator के भीहाफ पर, और एक shift, चली, अब बात करते हैं, motor की, synchronous motor के aspect पर, synchronous motor क्या है, synchronous motor के aspect पर, अगर मैं बोलू हूँ, तो किसी भी machine में, motoring application के बन बात किरते हैं, तो बहुत सारी चींज अपने पास आती है, synchronous motor, basically, synchronous motor को basically अपन कह सकते हैं, सबसे पहले, एक different एक तो आप high rating में बना सकते हैं, सबसे पहला aspect होता है, इसे हम, किसके लिए famous है, high rating, और कहेंगे साथ में, that is constant speed, constant speed तो अपने को बताईए, जिस पर चलती है, वो क्या है, n is equal to 120 f by p, तो आप कहेंगे, constant speed तो ही है, constant speed और high rating के लिए क्लिए क्लिए होता, prefer, और normally आपके, n जो है, mostly किस तक, तो आप कहेंगे, 600 rpm तक इसको basically design किया जाता है, ये भी कहा जाता है, अब कहेंगे कि अगर ये motor prefer की जाती है, किस पर, poles वगरे क्या होंगे, एक जो सबसे important बात है, जो इसके लिए कहते हैं, वो क्या है, not self starting, synchronous motor जो है, वो self start नहीं होता है, बिल्कुल, ये self start नहीं होता है, याद रखेगा, synchronous motor self start नहीं होता है, self start नहीं होता है, तो इसे auto start बनाने के लिए अपने कह सकते हैं, इस पे दो तरह की method अपने पास हैं, एक auto synchronous अगर बनाने क्या करेंगे, हम damper winding यूज़ करेंगे, और दूसरा, prime mover या pony motor, बहुत सारे starting methods अ बनाने के लिए system में क्या कुछ exist करते हैं, उनकी बात करते हैं, doubly excited है, बिल्कुल ठीक बात है, double दोनों point पर excitation है, एक आप कह सकते हैं, दूसरी important चीज़ है, जो induction से लग हो किया है, ये आपके variable, आप कहेंगे variable power factor, variable power factor पर क्या करता है, रन करता है, ये कैसे हैं, variable power factor कैसे, आप कैसे हैं, excitation को आप कहेंगे change करके, अगर इसके excitation को बदल दें, तो different power factor पर चलेगे, ये question बहुत पुछा जाता है, कि कैसे चला सकते हैं, तो आप कहेंगे normally excited है, तो ठीक है, अगर over excited कर दें, तो किसके तरह चलेगा, capacitive या नहीं, अगर over excited कर दें, तो किसके तरह चले पिर कैसा हो जाएगा, आप कहेंगे as a inductive load, यानि आप कह सकते हैं, उस system में आपका lagging power factor और normal excitation पे एक running UPF या resistive load की तरह वग करता है, ये question भी कई बार कुछा गया है, कि different power factor condition पे कैसे run करेगा, एक synchronous motor, तो excitation को change करके, mostly इसकी preferred structure जो है, वो salient type ही होती है, क्योंकि high speed rpms और stable condition बनाने के लिए वही prefer करते हैं, ठीक, एक ये conditional statement दिया जाता है, एक question आता है, क्यों self start नहीं करता है, आसान सा है, यहीं से समझ सकते हैं, why synchronous motor is not self starting, क्यों नहीं होता है, क्या जवाब देंगे बटा, synchronous motor self start इसमें नहीं करता है, क्योंकि इसमें जो net torque है, एक पुरी rotation का, वो सेलेंट पॉल मशीन इतला है, ऐसी है, किसकी बात कर विड़ा, torque equation, हाँ, उस पर बता देंगे भी torque equation आ जाएगा, net torque उसका 0 है, बिल्कुल, अगर हम कहते हैं, क्यों नहीं करता है, तो आप कहते हैं, अगर rotor को free move भी करें, तो इसलिए नहीं करता है, क्योंकि rotating, अगर आपका 5S जो है, इसका region है कि 5S जो है, यह तो है RMF, इसकी speed कितनी है, आपने कहा synchronous, लेकिन जो 5R है, rotor का, वो क्या है, not synchronous, not NS, आप गएंगे synchronous speed नहीं, उस पर तो धक्का जो लगता हुई है, इस वज़े से जब वो rotate करके आता है, तो वापस से अपना orientation रिवर्ट कर लेता है, और T net जो है उसका, आप कह सकते हैं, वो क्या रहता है, 0 ही रहता है, और T net 0 रहें कि वैसे यह क्या नहीं करेगा, self start नहीं हो पाएगा, एक यह कहा जाए, पुर एक पुरे चक्कर के लिए इसका net और क्या बना रहता है, 0, इस वज़े से खुद से self start नहीं हो पाता है, अब वो कर करने के लिए क्या करे है, अगर कोई पूछे, sir, pdf नहीं send किये, नमन चौधरी, studies, 45 minutes maximum, ओके, चलिए, अगर हम कहें, studies, studies तो बहुत कुछ कहती है, लेकिन अपन यहाँ पर, जब तक इसको खतम नहीं करेंगे, तब तक, तब तक इसे नहीं छोड़ेंगे, ठीक है, चलिए, pdf send कर देंगे, निशन रही है, pdf send कर देंगे, synchronous motor self start, क्यों नहीं हो तो देख लिए, अब कैसे करें, how can we start this synchronous motor self starting mode, self start करने के लिए, operate करने के लिए अपनी बोलते हैं, कि बेलकुल, आपको भेज देंगे, निशन रही है, pdf में जाएगा, आप मुझे भेज, मैं गुरूप पे send कर दूँगा, टेलिग्राम गुरूप पे, वहाँ से आप attach कर के लिए सकते हैं, अगर आपको बोले जाए कैसे करें, तो आप कहेंगे, rotor as well as skater, दोनों magnetic field की speed अगर synchronous कर दें, तो ये हो जाएगा, अगर दोनों की speed up कर दें synchronous, तो फिर magnetic locking में क्या करता है, ये run करता है, इस aspect पर अपन कैसे thing चल जाएगा, ऐसा करने के लिए, ऐसा करने के लिए क्या किया जाए, तो आपने का ऐसा करने के लिए खुज से तो possible है नहीं, तो दो method होते हैं, या और फिर उसे prime mover की तरह run करिए, उस पर एक pony motor लगा के induction से start कर दो, कैसी भी करके हमें initial torque देना पड़ेगा, एक बार run कर जाए, फिर जैसे speed up हो के synchronous के पास पहुंचता है, उसी समय उसके field को excite कर देते हैं, तागि magnetic locking में क्या करता है, वो move करेगा, तो जिस पर induction नहीं चलना अची है, वहीं यहाँ पर आप कह सकते है, magnetic locking required होता है, एक fixed speed पर running condition को establish करने के लिए, तो अपर यहाँ से देख पारें, working principle को, कि यह rotor है, यह prime mover है, तो आपने का supply 3 phase है, तो stator तो 5S पर move करी रहा है, लेकिन अगर मैं कहूंग, rotor को भी अगर गुमा दे, prime mover से, तो आपके stator rotor magnetic lock कर जाएंगे, और फिर synchronous speed पर run करने लगेंगे, और machine का output characteristic justified हो जागा, एक बर जैसे synchronous के पास पहुंच जाता है, वैसे अगर आप prime mover हटा भी लें, तो फिर machine अपने continuous orientation के लिए, stator से power को draw करने लगता है, और फिर उस पर run करेगा, इस तरह motor self start हो जाता है, अगर हम बोलें, vector representation में basic equation की बात है, मैं लिक देता हूँ, क्या equation हम पर यहाँ पर use करते हैं, देखेगा, किसी generator के लिए लिखाता है, वैसे motor के लिए क्या हो सकते हैं, motor में अपन कहते हैं, हम V apply करते हैं, और E उसका oppose करता है, जैसे हम EB करके लिखते हैं, और यह कहाँ पर जाता है भी, आपन पर साथ में आप हैंगे, दोनों reactance component भी हैं, तो अपने पास equation क्या जाएगा, basically V equal to EB plus IARA plus J times of IA axis, यह अपना standard equation है, अगर अपन कहें motor के case में, यहाँ जिसको अपन EB लिख रहे हैं, बार-बार वो एक तरह से, आप पो लेंगे, जो developed EMF होता है, उसी का ही sense है, बिल्कुल, same DC motor generator के जैसे ही, इतने में class करते हैं, इतने में, थोड़ा सा time, mostly hardly be sprint, 20 minutes में इसको finish कर देंगे, ठीक है, अब इसकी कुछ vector forms दे रिखेंगे, यहाँ पर इनको आप अच्छे से समझ लेना, मैं V का reference अगर लेके चैनूँ, तो अपन कह सकते हैं, तीन case अपने पास बनते हैं, कि अब हम machine में, excitation जो है, E की value, यह जो E अपने एक तरह से लिख रहे हैं, EB की case में, इसे EB जो लिख रहे हैं, यह developed excitation voltage की value को बोल रहे हैं, अगर इसे अपन increase या decrease करें, तो तीन special cases में, normal, over, और under excitation के बहाफ पे, तीनो case में हम कैसे कैसे इस पर find out कर सकते हैं, यहाँ पर अप को vary करेंगे, तो किस तरह का output मिलेगा, तो over excited, under excited, normal excited, graph representation, बिल्कुल generator जैसा ही आप revise कर लेजीगा, यहाँ से, power flow, हमने जैसा वहाँ पर पढ़ा था, उसी case में, power flow के लिए बस एक important relation होता है, जो आप हमेशे याद रखे, जो सबसे यादा पूछा जाता है, developed power का, वो यह है आपको अगर पूछे हैं कि P की value क्या लेखे हैं, तो P equals to EV upon axis और यह निजे sign delta, अभी थोड़े दिर पहले अपने इसको भी represent किया था, और एक और point था, अगर याद हो, तो PSY, जो कि आपका stability बताता है, जो कि आपका stability बताता है, वो भी देखा था, PSY, DP upon D alpha, जो आप कहते ह से, PSY से stability find out कर रहे थे, वो भी access का function है, और यह भी आपका कहा है, synchronous reactance पर, आप कह सकते है, represent करता है, इस load angle के perception पर करता है, यह और भी दोनों के form पर अपन कर सकते हैं, condition कहा है, maximum power की, उच्छी आती कई बार याद रखेगा, when theta और delta बराबर, internal angle जो है, वो सीधा-सीधा, maximum power delivery, बिल्कुल eb upon x, eb upon x से कह सकते हैं, eb upon x delta से कह सकते हैं, torque equation अभी जो power लिखा, उसी से torque लिकल के आता है, केवल इस form में ही लिखना है, और कुछ नहीं, आप कह सकते हैं, motor के लिए, torque जो है, वो इसी relation पर लिखा जाता है, जो torque के लिए लिखा, torque और power उसी तरह से relate करता है, t equals to 2 pi, t equals to 60 upon 2 pi ns, और अभी जो अपने पास power था, वही, जो developed power के scenario में है, eb upon zs, cos theta minus delta, e square minus zs, cos theta, यह के बिल power flow से अपन सिंपली निकाल सकते हैं, सीदे-सीदे, ठीक, different cases जो है, यह alternator के case में अपने जो पढ़ा, वही है, कि तीन तरह से work करता है, torque के अगर बात करें, तो आप चार नाम यहाँ पर इस्तमाल करते हैं, एक होता है, आपका starting torque, जो कि zero है, एक होता है pull-in torque, pull-in torque का मतलब होता है, जिस पर आपके synchronous speed पर आ जाए, synchronous में आ जाए, that is pull-in, फिर जैसे load बढ़ाते हैं, वैसे आप कहते हैं, एक तरह से उसका retardation बढ़ता है, alpha बढ़ता ह जैसे आप load बढ़ेंगे, एक point ऐसा आएगा, जिस पर क्या कहेंगे, हम वो retardation इतना हो गया कि आप just out from synchronous हो जाए, उसे हम कहते है pull-out torque, maximum torque जिस पर वो से हट जाएगा, उसे अपन कह सकते हैं, उसे अपन कह सकते हैं, कि वो maximum torque जिस पर synchronous condition से बाहर आ जाए, that is pull-out torque, तो pull-in, pull- out, pull-into synchronous, pull-out from synchronous, on the condition of आपका सकते हैं, load variation, alpha की value के बहाफ पे, या जिसे delta भी अपन लिख सकते हैं, load angle के बहाफ पे, इसको define किया आता है, ठीक है, एक ये case अपने पास मिलता है, justice perception पे, और एक अपन बात करते हैं भी, pull-out maximum की बहाफ पे था, starting methods, चलिए, important point ये निकल के आता ह है, कौन-कौन से method से हम start कर सकते हैं, इसको देख लीजिए, अगर कोई बोले आप से, कि भी, starting methods कौन-कौन से, starting method of synchronous motor, starting मतलब self-starting, एक अपन जानते हैं, अपन किसे करते हैं, simply, एक होता है, हमारे पास, that is pony motor, pony motor क्या होता है, पोनी motor एक छोटी, आप कह सकते हैं, small size induction motor है, pony motor एक तरी कि आप कह सकते हैं, एक induction motor ही होती है, जिसमें, जिसे shaft पर ही अपन अटेच कर देते हैं, small induction motor है, जिसे इसकी shaft पर attach कर देते हैं, जिसकी वज़े से, जब वो drive करेगा, तो उस पर as a load, इसका shaft होगा, यह उसको अपने साथ rotate कर पाएगा, इसले से अपन कह सकते हैं, small induction install होती है, जो उसको एक तरह से आपको starting condition provide करने के लिए दे गई है, दूसरा अपन कह सकते हैं, इसमें एक method अपने पास, कोनी motor के अलावा आता है, आप पहेंगे prime mover using, आप पहेंगे prime mover, prime mover को use करना, यानि mechanical input दे के चलाना, यह तो simply अपन कहेंगे, एक तरह से same as alternator हो गया, ए little excite करके magnetic locking कर दी जाती है, तो यह बिलकुल as an alternator पन कह सकते है, prime mover को supply करके, third aspect जो इसमें आता है, third aspect जो आता है, वो है आपका damper winding, जो सबसे important है, damper winding, damper winding का case का वेटा, वो समझे, damper winding basically, damper winding आप यहां पे देख पारें, हमेशा किस पर mount करते हैं, हम salient poles पे लगाते हैं, damper एक तरह से short circuited conductor होते हैं, जो pole पर है salient, जब-जास motor के salient pole की बात करते हैं, damper winding को अब एक और नाम से भी जानते हैं, damper winding जो होता है, damper winding को एक और नाम से भी जाना जो तो बड़ा, इसे कहते हैं हम, squirrel cage winding, squirrel cage winding क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि यह बिलकुल as a squirrel cage induction motor की तरह ह इसका जैसे squirrel cage induction motor होता है, induction में squirrel cage rotor होता है, short circuited होता है, एंडरिंग से, वैसे यह है, तो आपने जब motor just about to start है, तो इसकी starting synchronous की वो एक squirrel cage induction की तरह होती है, run करता है, speed up होता है, जब about to synchronous है क्योंकि reach तो कर नहीं पाएगा, उस समय फिल्ड को excite करके और क्या किया जाता है, इस में आपका EMF zero हो जाएगा, कोई भी rotor EMF जैसे बनता था, induction का वो नहीं बनेगा, क्योंकि relative speed नहीं रहेगा, और कोई नुपसान भी नहीं है, एक और फाइदा ये करता है damper आपको, वो क्या है, आप कहसकते है hunting जो है, इसको भी तो reduce करता है, hunting क्यों reduce करता है, अगर कभी speed synchronous स कमिया ज्यादा होगी, वैसे damper winding के अंदर EMF develop करेगा, जो कि motoring और generating action के बिहाब के उसको speed अप करके, वापस इस synchronous speed पे ले आएगा, तो आप ऐसे नेखता हूं, एक तरह से इसको, इसकी speed को regulate करके, वापस synchronous पर लाने के लिए responsible भी होता है, ये भी इसके सापिक शापन बोल स वाए sudden change in load, अचानक से कोई fault आजाए, अचानक कोई fault आजाए, sudden change हो जाए load में, या supply system में excitation बदल जाए, या harmonics की वैसे, इन सब reasons से अपन कह सकते हैं, hunting होता है, अब hunting कैसे overcome कर सकते हैं, तो आपन कहेंगे damper conductor से अपने पास reduce करने के लिए, उसके अलावा आपन system को stable design करें ताकि hunting को आप कम कर सकें, ये भी एक आपके पास positive aspect रहता है, अब damper windings की different condition, ये भी एक important slide है, इसे भी ध्यान से पढ़िएगा, जो भी मैंने बताया था कि अगर NS speed पे, तो कोई दिकत ही नहीं, कोई current नहीं, अगर speed synchronous से बढ़ गया, तो आप कहते हैं किस तरह का, इस बार क torque develop करता है, generator की तरह आप कह सकते हैं, उसमें torque develop करता है, और अगर speed घट जाए synchronous से, आप कहेंगे as a, आप कहेंगे motoring जो torque है, वो उसमें क्या होता है, develop होता है, कुल मिला कि इन दोनों कंडिशन में हम कह सकते हैं, वो उसको वापस से synchronous तक लाता है, उस condition तक वापस लाने के ल होता है, हाँ जी, अब यह बताइए, condenser क्या होता है, अगर कोई पूछ ले आप से synchronous condenser, इसमें क्या कहेंगे, synchronous condenser क्या है, यह भी question examination में बहुत आता है, synchronous condenser, synchronous condenser कह दूँ, यह synchronous capacitor भी बोले जाता है, इसको एक ही बात, क्या है synchronous condenser, फट आफट से बताएं, synchronous condenser या synchronous capacitor का मतलब क्या है, यह बताइए, बेलको, दो चीज़ें यहाँ पर अपने को बोलनी है, आप केंगे यह तब होता है, आप केंगे एक synchronous motor ही एक तरह का, जिसमें आपने बोल सकते हैं, दो बातें एक साथ हो, क्या synchronous motor को आप कह दें, run at over excited condition, एक तो यह है, और दूसरा आपन कह सकते हैं, साथ में क्या बोले जाए, that is without, without mechanical load, यह भी साथ में, without mechanical load, run at synchronous condition, और दूसरा कहेंगे, without mechanical load, हिंदी में PDF मिल जाएगी, क्या, मिल जाएगा, क्रिक्ष्णा मिल जाएगा, आप जी message, one to one message कर दीजेगा, आपको provide कर देगा, ठीक है, हाँ, synchronous condenser जो है, वो motor का ही एक application जिसमें अपन कहते हैं, इसे over excited तो चलाया जाए, और साथ में, without mechanical load, without load, इसलिए तक कि range specifically बढ़ जाए, और over excited इसलिए, क्योंकि इसको power factor है, आप इसे कह सकते हैं, synchronous condenser का basically जो use है, वो use कहां किया जाता है, आपके ही power factor, power factor जो है improvement में, power factor improvement device की तरपन क्या करते हैं, इसे इसे इस्तमाल करते हैं, ऐसे power factor improvement device, आप इसे इस्तमाल करते हैं, कई बार इसी से प्रशन पूछे गए, बढ़िएगा, एक topic अपने पास आता है, जो यहाँ पर object में का आफिक पूछा गया है, वो क्या है भई, इसके लिए दो characteristic curve है, characteristic आप कह सकते हैं, कर्व होते हैं, अगर मैं कहूं, V curve, यह क्या है, और दूसरा बनता है अपने पास, inverted, inverted V curve अपन बोल सकते हैं, V curve and inverted V curve, क्या होता भी, V और inverted V curve का मतलब क्या है, क्या specifically अपन कहेंगे, इसके case में क्या कहा जाएं, V curve and inverted V curve का क्या segment कहता है, नॉर्मली, हम, बताइगा, आंसर दीजे, किसके बीच का graph है बटा, field और armature, बिल्कुल आप कह सकते हैं, यह एक तरह से basically excitation, यहाँ पर IF जो है, इसे अपन बोलते हैं, और नॉर्मली कह सकते हैं, एक तरह से excitation, जो है, वो कैसा है, variable है, excitation को बदल कर, इसको बदल कर, हम दो तरह के characteristic बनाते हैं, अगर V curve है, तो आप बोलते हैं, यह किसके बीच का होगा, अंजी, IA versus IF, और अगर हम बोलते हैं, inverted V curve है, तो किसके बीच का होगा, this is power factor versus IAF, एक तो यही point सबसे ज़्यादा पूछे राता है, कि दोनों के बीच का graph है, किसका किसके सापिक्ष है, ठीक है, एक है आपका IA versus IF, दूसरा है, power factor versus IAF, inverted V curve और simple V curve, basically excitation में change है, excitation में change के बिहाफ पे, excitation को बदलने पर आप जानते हैं, कि आप उसे साथ synchronous condenser economical है, economical है, लेकिन बहुत high rating के लिए बटा, synchronous condenser जो है, बहुत heavy rating का power factor अगर अपने को improve करना, उसी के लिए पन काम मिलेते हैं, और यह अलग से बनाएगी device है, कोई specifically ऐसे ही नहीं है, हम अलग से इसे बनाते हैं, device के रूप भी यूज़ करते हैं, कर्व देख लिए आपके सामने, V और inverted V कर्व, यहाँ पर दो question है, जो बार-बार पुछे जाते हैं, उनको यहाँ पर note down कर रखा, देखेगे, V कर्व अगर होगा, तो आपने को पता, अगर भी excitation change करेंगे, सबसे important is important, गर हम excitation जो है, उसको अगर हम change कर रहे हैं, तो आप कहेंगे, KVAR, यह क्या होगा, आप कहेंगे, change होगा, KVR change होगा, लेकिन system का active power, kilowatt क्या रहेगा, constant, अब kilowatt कैसे लिखा जाता, बताओ, V I cos 5, यह न, V I cos 5 क्या रहेगा, constant, V I cos 5 में V को बूल जाएए, आप simply कह सकते है यहां से, तो आप कहेंगे, I, तो आईए, और cos 5 क्या होगा, power factor, इन दोनों का multiplication क्या रहेगा, आप कहेंगे constant, अगर दोनों का multiplication constant है, तो आप बोल सकते हैं, अगर armature current बढ़ेगा, तो power factor गढ़ जाएगा, और अगर power factor बढ़ेगा, तो armature current गढ़ जाएगा, तो normally, इन दोनो का multiplication constant के बहाब पे एक कर्व बनाया जाता है, multiplication constant के बहाब पे इसे बनाया जाता है, बहुत जोर की नहीं दा रही है, चैली, कोई निवास, अभी थोड़ी देर में अपन कतम करते हैं, 7 hours होने वाला है, आरे, बहुत मज़े आ गया आस तो, बिलकुल, कोशिश है कि हर एक point को पन लेका चलें, बाकि तो, देखे, रिविजन करेगा, कोई doubt है तो आप पूछ सकते हैं, जब हम कहते हैं, इस V और inverted V curve को बनाया, तो अपने जो इधर शेप में दिखा है, यह अपने पास V curve, जब हम V curve की बात करते हैं, तो आप simply यह कहेंगे, कि वह सबसे पहले सोच लो क कि वही क्या होगा, तो आपने का पावर फेक्टर जो है, वह अगर मैं 1 ले लूँ, तो इसकी कौन सी वैल्य होगी, maximum, अगर पावर फेक्टर 1 है, इसकी मैक्सिमम वैल्य तो आप कहेंगे, current कैसा हो जाएगा, minimum हो जाएगा, तो minimum हो जाएगा, तो आपने का एक point अपने को म जाता है कि minimum current at UPF उसके बाद दोनों तरफ rise करता है, तो उसका shape हो जाता है भी, ठीक, ठीक, अब अगर इस तरफ अपना आएं, तो आपने का अगर इधर आते हैं तो आपने बोलते हैं कि normal excitation के बहाब पर दो है, उसके बाद power factor और IF के बीच का अगर graph बनाएं, तो normal excitation की value अगर मैं बूलूँगा, तो power factor मैं maximum होता है, अब maximum मतलब यह power factor 1 हो गया है है इसके बाद अगर दोनों तरफ खटूँगा तो power factor एक से कम होगा, चाहे इस तरफ जाओं, इधर जाओंगा, तो भी power factor क्या हो रेडियूज, और इधर आओं तो भी power factor क्या हो रेडियूज, तो तो अगर यह V कर्व था तो यह क्या बन जाएगा inverted V कर्व, clear यह V था तो क्या हो जाएगा inverted V कर्व हो जाएगा, अब इन दोनों के perception पर यह बोला जा सकता है, कि वह एक question बार-बार पुछ रहा था जो यहां सबसे important note लगा के लिखा है देखिए, इसमें बोला गया कि भी change in excitation अगर होता है, तो यह तो आपने explain कर दिया इदर, कि भी excitation में change करते हैं, तो आपका lagging और leading case पर यह चीज बदल जाएगा, synchronous motor को अगर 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 किस पर वर्क करेगा, यह ज़्यादा तर पढ़ लेना, यह बहुत question रिपीट करता है, उसका power factor जो क्या करेगा, आपका simply shaft load remove करने पर leading की तरफ क्या होगा, shift हो जाएगा, वो क्या होगा, leading की तरफ shift हो जाएगा, ऐसा यह graph basic electronics में है, आप बिलकुल हो सकता है, यह आपका shrink हो जाता है, leading की तरफ shift होता है, यह important है, बाकि अपने characteristic बना रहे हैं, यहाँ से आप easy ली हैं, थोड़े से topic अपने बचे हैं, समझें, क्या होता है, basically two reaction थोड़ी, यही समझना ज़री है, हम जब कहते हैं, हमारे पास दो तरह की machine है, एक है salient एक है non salient, जब हम non salient की बात करते हैं, अगर हम non salient की बात करेंगे, अगर हमारे पास है non salient, non salient machine में हमेशा एक case क्या है कि यह stator है, यह rotor है, ऐसे आपन बना देते हैं, और फिर बोलते हैं हाँ यहाँ यहाँ पे gap कैसा है, uniform, अगर gap uniform होता है, तो अपने पास हमेशा आपके पास अगर uniform gap होता है, तो आप कहेंगे armature reaction भी कैसा होता है, uniform ही होता है, और uniform armature reaction होगा तो अपन कहेंगे, normally केवल xa लि present करने के लिए, normally ऐसा होता है, लेकिन अगर हम कहें, एक पसेंट बच रहा है बैटरी, हाँ आभी करते हैं, बस थोड़ी देर कावर है, अगर हम कहें, backward resistance की value भी, forward backward resistance कौन सा बेटा, अच्छा, इस case में, या फिर synchronous के case में, या फिर आप उसकी बात करें, induction के case में, वो induction motor में आएगा न सिंगल phase के समय, आरती वो induction motor में आएगा, वहाँ पर बता देगे, यहाँ पर अपने लेका कि single reactance required है, non-salient machine के लिए, लेकिन अगर मैं कहूं, बेलकुल, पूरे 7 गंटे होने में, दर बस 15 मिनट बाकिए, 15 मिनट बेट और कर लो, काम हो जाएगा अगर हम कहें, इसके अंदर अपने पास होता है, तो xa की value को define करते हैं, एक single reactance से, लेकिन, लेकिन, अगर हमारे पास है synchronous machine, और synchronous machine में अपने पास है, salient pole, non-salient नहीं होके, अगर मैंने का salient pole machine अगर use कर रहे हैं, तो आपके सामने हैं, कि वहाँ पे हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, non-salient में क्या फरक हो जाएगा, अगर अपन कहें, देखेगा, अगर मैं कहता हूं, non-salient था तो ऐसा था, लेकिन salient pole अगर होती तो क्या फरक होता, salient pole में अपन कहते हैं, अगर ये है, अगर हम कहते हैं, ये है stator, और rotor की जब बात करते हैं, दूसमें अपने पास कुछ ऐसा आता है, इस तरह से, तो वहाँ पे हम कहते हैं, ये gap अलग है, और ये gap अलग है, तो एक तरह से, एक single reactance required नहीं होती, हमें वह तरह की reactance required होती, इससे armature reaction को अपन create करते हैं, इसका मतलब सीधा सा है, कि armature reaction को वहाँ represent करने के लिए, यहाँ पर armature reaction को represent करने के लिए, हम कहते हैं, XA जो होगा, वो दो तरह का होगा, क्या, XAD और आप पहेंगे, XAQ, दो तरह का reactance अपने पास required होगा, armature reaction direct access पर, और armature reaction, नींद का सर दिख रहा है, armature reaction direct access पर, और armature reaction अपने कह सकते हैं, quadrature access पर, so two reaction theory इसलिए required होती है, क्योंकि आपका armature reaction direct और quadrature access पर अलग लग होता है, इस वज़े से अपने कहते हैं, कि हमारे पास salient pool machine में, एक two reaction theory की requirement बढ़ जाती है, इसी वज़े से एक salience ही भी आती है, क्योंकि अगर दोनो reactance अलग लग है, तो दोनों पर आपका reactance का value अलग है, तो there is a salience in between the both reactance, यह value 0 नहीं है, इसी वज़े से ऐसा बुला गया है, अगर हम ऐसा कहें, तो फिर कई बारी पूछा रहा था, क्या relation होता है, तो देखो, दो बाते है, xad है और xaq है, इनके उसको समझे, direct access और quadrature access में एक छोटा सा difference है, शेव सिंग, बापरे बाव अभी तकला, शेव सिंग, अंजी, train में भूमनेशर, बिल्कुल, तभी मैंने देखाज आई live कैसे नहीं, हमेशा रहता है, बस अभी अपन 7 गंटे पूरे करके खतम कर देंगे, मैरा थन को, last topics हैं बस अभी last के और हैं, विश्णो भी live है, बलगी, regular आरती, शेव सिंग, विश्णो, हयार, ये सब regular स्टुडेंट, अविराज भी तब से live है, जब से देख रहा हूं, सीमा कुमारी live, चले, बहुत अच्छे बेटा, बस ये last strength तक भी अपन 50 से नीचे नीच तूटें, यही चाहिए अपने को, 50 स्टुडेंट्स अगर अभी तक देखने हैं, इसका मतलब आपके लिए like marathon है, XAD और XAQ की अगर बात करते हैं, तो direct और quadrature axis पे जाता है, ऐसे देखो, कि D और Q axis में क्यों ऐसा हो गया, direct axis जो होता है, उस पे पन कह सकते हैं, direct axis जो होता है, उसमें XAD हमेशा XAQ से ज़्यादा है, कारण क्या है, क्योंकि वहाँ पर आपका, आप मेंचे reaction का value, leakage flux के भिहाफ पर define क्या आता है, ठीक है, leakage flux के भिहाफ पर, यह यह आप पीछे अपने कर रखा है, ध्यान से देखेगा, जब हम D axis पे होते हैं, और Q axis पे होते हैं, तो gap की बात है Direct axis पे यानि North-South quality वाली इस axis पे हमारे पास gap कम है, जब gap कम है तो reluctance कम होगा, reluctance अगर कम होगा तो बताइए, reluctance अगर कम होगा तो वहाँ पे armature का flux क्या हो गया, बढ़ गया, armature flux बढ़ गया, तो armature reaction भी बढ़ गया, तो आप कह सकते हैं, हमेशा D axis पर armature reaction ज़्यादा है, और armature reaction के proportional armature reactance भी बढ़ी है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ सीधा सीधा, कि direct axis पर armature reaction की value हमेशा ज़्यादा है, किसकी वज़ए, quaditure axis, क्योंकि quaditure axis पर क्या है, air gap हाई है, reluctance हाई है, तो आप कह सकते हैं, वहाँ पे आपका armature का flux कम link करेगा, तो armature reaction भी क effect, तो आपन कह सकते हैं, हमारे पास यहाँ पे दो तरह की reactance को offer करना पड़ा, एक D और Q, अब direct axis की दोनों component में अपने को और क्या add करना पड़ेगा, वही X A तो आ गया, साथ में Excel आएगा, तभी तो अपने पास total synchronous reactance बनेगा, वही अपने यहाँ पर कहा है, कि आपने यहा यादा था, तो दोनों में Excel ली तो add हुए, तो अपना relation फिर से वही आता है, कि भी D axis पर हमेशा Q axis से क्या मिलेगा, यादा है, यह बहुत पूछा जाता है question, important है, और कई बार paper में आया, याद रखेगा, और basic relation क्या होता है, वह अपन 1.6 multiplier से attach करते हैं, 10 minute और है, और अभी आराम से सोईगा, खापी के, चली, एक test के data है, जो मेरे पास, यह paper में आज कल objective काफी पूछा जा रहा है, slip test वाला, देख लीजिए, किसकी बात कर रहा हूँ है, slip test, slip test क्या कहता है, पूछा जाता है, slip test क्यों calculate क्या जाता है, याद है की निया, फटा-फट से बताईए, हा पूछ रहा है आप से, slip test का क्या perception है, बदाओ, slip test जो है basically, अपन क्यों calculate करते है, हम कहते है, D और Q axis पे जो आपका दोनों reactants है, उन्हें calculate करने के लिए, अब एक छोटी सी बात बस यहाँ पर अगर याद रह जाएगी तो अपना काम हो जाएगा, ठीक है, बस एक छोटी सी बात अपने को याद रखने है, कि भी XD जो है, और XQ जो है, वो क्या होगा, आप जानते है, XD की value हमेशा XQ से ज्यादा होती, तो अगर यह value high है, और यह value relatively कम है, हम इन दोनों को relation पे लिख रहे हैं, तो कोई भी चीज़ अगर high है, तो आप कह सकते हैं, basically किसका ratio है, reactance है, त direct access पे ज़्यादा कब मिलेगा, जब numerator high और denominator low हो, तो आप कहेंगे, यहाँ पर क्या लगा दो बेटा, max, और यहाँ पर क्या लगा दीजे, minimum, so Vmax upon I minimum, यह ratio किसको शो करता है, Vmax upon I minimum, यह किसको शो करता है, बताओ, किसको शो करता है, आप कहेंगे direct access, direct access पे reactance क्यों ज्यादा रहा है, यह बात समझ में आए कि निये two reaction theory, क्यों required है synchronous में, इसी को पन explain के, आजकल यहाँ से question बहुत पूचा जाता है, आजकल इस line पे question बहुत पूचा जा रहा है, इसलिए याद रखीगा, यह सबसे, सबसे ज़्यादा critically asked question है, यह ध्यान दखेंगे, तो V maximum और high minimum का यह ratio है, वह आपके d के लाएगा, इसी तरह से xq की अगर आपन बात करें, तो इसमें कह सकते हैं, इसकी वाली low-cup आ सकती है, जब numerator कैसा हो, कम और denominator कैसा हो, high, तो आप कह सकते हैं, यह चीज बड़ी आसानी से आप याद रख पाएंगे, अगर कभी पूचा जाएगे, तो एक rotor क speed, excitation की वहाद पर बोला है, वाकि अपन इसी तरह को याद रखें, कि xd और xq कैसे calculate करते हैं, हम slip test के थुर calculate करते हैं, clear है, बताइए, clear, चले, आगे बढ़ते हैं, synchronous machine में, अगर हम कहें, तो एक चीज आपको और ध्यान लखने है, synchronous machine की कुछ application जो है, battery के साथ साथ, खुद की battery भी discharge हो रही है, बस, अभी बस खतम करते हैं, थोड़ा सा minute, थोड़ा सा इंतजार और करिए, अगर हम कहें, तो एक आपने पढ़ा है, that is special motors, उसकी भी अपन थो सारी motors आपको पढ़नी है, जो induction पढ़ने के बाद समझ में आती है, किन-किन को आप study करें, किन-किन को हमें study करना है, वो समझ लेते हैं, synchronous motor के बिहाफ पे, हम जब पढ़ते हैं, तो special motor के aspect पे, एक तो सबसे important motor होड़ता है, अपने पास, hysteresis motor, बताई ज़रा, क्या होता hysteresis motor, पटाफट से aspect बता दीजे, जैसा मैंने कहा, आपने पास 4-5 मिनट 6 है, उसमें इन सब को पूरा करते हैं, बताईए, क्या होता है, बोलिए, अब last ही है, बिल्कुल last है, अगर hysteresis motor की बात करें, तो इसकी specialty क्या है, ये एक तरह से अपन कह सकते हैं, एक synchronous motor होता है, single phase induction की तरह मैं बताऊ इसका, अगर मैं आपसे constructional features में बोलूँ, तो stator इसका किसके जैसा है, इसका आपको अगर बोला जाए, stator किसके जैसा है, और अगर आपको बोला जाए, rotor किसके जाए, तो याद रखेगा, rotor की खास बात क्या होती है, इसके rotor में कोई भी, no winding, no slot, ने तो कोई winding है यह बिल्कुल solid होता है, यह बिल्कुल solid structure होता है, किसका बना होता है, फटापड से बताइए मुझे, rotor किसका बना होता है, material बताइएगा, rotor किसका बना होता है, बिल्कुल सही करें, बिल्कुल सही करें, cobalt steel, cobalt steel और एक नाम और लिखवाता हम आपको, दूसरा कौन सा है, है फटवधड पताः कोबाल्ट स्टीछ और दूसरा कुट सा नाम है हाड क्रॉम पुछा जाता है ये है दूसरा इस हाड क्रॉम कोबाल्ट स्टील और हार्ड क्रॉम का अगर लेंगे तो इसका फाइदा क्या है फाइदा है इन दोनों के इन दोनों के लिए high high hysteresis loss इने आप कहेंगे same as, आप कहेंगे same as induction motor, आप कहेंगे जो आपका squirrel cage, same as induction motor कह सकते हैं, इंडक्शन motor के दो लेते हैं, normally अपन इसमें दोनों structure ले सकते हैं, हम split phase भी बना सकते हैं इसको, और हम इसे shaded pool भी बना सकते हैं, दोनों structure पर बना जाता है, अगर आपको torque बढ़ाना हो, मोटर की खास बात कहा है, squirrel cage जैसा होता है, बिल्कूल ठीक है, और split और shaded pool construction दोनों में बना जाता है, सबसे खास बात इस hysteresis motor की है, कि इसका जो operation है, वो noiseless होता है, noiseless operation, इस noiseless operation का work, current कहा हैं, क्योंकि इसके rotor में कोई winding edges नहीं होता है, run किसके बिहाफ पर करता है, यह पुछे आता है, यह खास कर पुछे आता है, कि इसका running किस principle पर है, तो shaded pool induction motor में, hysteresis motor में पन कहते हैं, basically noiseless है, और यह run भी करता है, इसका जो torque है, वो hysteresis angle की property पर आता है, यानि material जो है, stator में जो लिया वो किसका, आपने का silicon steel waste पे, और rotor में लिया वो किसका, आपने का cobalt steel पे, तो दोनों material के regarding, हमारे पास एक hysteresis create हो जाता है, और उस hysteresis की वज़े से, आपके motor में एक running torque create हो जाता है, तो आप कहते हैं, two-field theory के behalf पे motor run करता है, यह mostly कहां यूज़ करते हैं, हम कहेंगे इसे इसे इस्तमाल करते हैं, हम music system, music system में और इसके अलावा आपन कहें तो tape recorder में, tape recorders में इसे यूज़ करते हैं, एक और motor जिसके बारे में अक्सर question पुछे आते हैं, वो था आपका stepper motor, stepper motor क्या कहता है भी, stepper motor वो है जो step angle में run करें, step angle में क्या करता है, move करता है, और इसमें आप एक sequence से, sequence से पन क्या करते हैं, इसमें stator की जो phases है, इस stator की जो phases उनको energize करते हैं, इस stator की phases को energize करते हैं, sequence में अगर अपन इसको energize करेंगे, अगर हम इसे sequence में energize करेंगे, तो हम बोल सकते हैं, sequence energization की बहाफ पे एक step angle मिलेगा, और इस step angle की value को लिखा जाता है किस से यह step angle बराबर होता है alpha से गर मैं denote करूँ तो यह होगा 360 degree upon m into p क्या है भी यह m और p बोले यहाँ m किसको represent कर रहा है और p किसको कर रहा है बोलेगा यहाँ m और p किसको represent कर रहा है बता बताईए यहां M और P किसको represent कर रहा है बता ही, M है यहां पर step angle बतारे हैं बिल्कुल step angle ही, step angle जो है यहां पर M और P को represent करता है M है आपके पास stator pole, M यहां पर अपने पास नहीं, P है यहां पर अपने पास आप कहेंगे rotor के pole और M पोल आता है आम कहलाता है आपके पास stator की phase stator phases को rotor poles को represent करता है अगर हमें machine में rotor pole और stator phases की संख्या दे रखियो तो अपन सीधे सीधे क्या calculate कर जाएंगे step angle अपन calculate कर देंगे alpha की value क्या होगी इस बहाफ पे करमेंदर क्या कह रहे हैं बिल्कुल stator phase और rotor poles अगर हम step angle निकालेंगे तो machine एक stepping rate में कती करता है यानि इसके लिए अगर कभी speed भी define करते हैं तो कैसा होता है speed जो है आपन कैसे कैसे लिखा जाता है इतने step per second एक stepping rate होती है और कई बार इसी को rpm बगर में निकलवा लेता है question के भी हाँ पर तो stepping rate को rpm या rps में कैसे convert करते हैं ये भी समझने ना अगर slot दिये हुए हैं तो कैसे करें अगर slot दिये हों अगर slot दिये हों तो half कर दीजिए अगर हमें दिया गया है कि stator में 8 slot हैं इसका मतलब phase कितना होगा 4 phase का machine होगा अगर आपको यहाँ पर slot दिये हैं तो just उसको half कर दीजिए वो किसको represent करता है उसके जैसे मानलो अपने पास stator में 6 slot हैं तो 6 slot है तो कितने phase की winding को represent करता है 3 phase को तो जितने slot से उनके half कर दीजिए उसके भी हाफ पर represent कर जाएगा ठीक है इसी तरह से और भी motor से जिनको अपन इसके बहाफ पर पढ़ सकते हैं लेकिन वो induction perception पर काम कर दीए हाँ शराग motor की बात करें शराग motor बेटा क्या होता है इसे अपन variable reluctance पर आपर कर सकते हैं एक extra winding लगा कर इसे अपन synchronous और induction दोनों के combined application पर यूज करते हैं यह भी एक आपका special purpose motor है जिनके इंडक्शन पढ़ने के बाद आप और बहतर समझ पाएंगे ठीक है चलिए तो आज की class खतम करें हम हो गया अपना quota पूरा चलिए बहुत अच्छे अभी अभी last तक भी बहुत बढ़िया विटा इस तरह से अगर जैयन महुत सब मनाया तो फिर तो मज़ा ही आ जाएगा आज की class को खतम करते हैं थोड़ी सी कास बात आपके साथ कर लेता हूं कि अगर हम इस तरह से भी पढ़ रहे हैं आज जो मशीन को दो टुकड़े में तो पढ़ाईं ऐसा कुछ नहीं होता seven hour complete हो चुके हैं और कुछ बचा हो तो discuss कर दो से बहुत बहुत धन्यवाद मज़ा आगया मज़ा आगया क्यों कि आप लोगों का motivation साथ साथ रहता है और आपके लिए ही बटा यह class है किसके लिए आपके लिए पीडिएफ बिलकुल telegram पर send कर देंगे किसी को भी नहीं पहुच पाता है तो आप क्या कर सकते हैं और वापस से reward कर सकते हैं आपको one to one message करके Hindi English जैसा भी आपको convenient हो आपको मिल जाएगा चलिए खतम करें आज की class slip and speed हाँ यह सब बचता है बिलकुल आप सब लोग बने रहे और अपनी class successful ही रही साथ साथ गंटे कि इस बार मैंने marathon साथ नहीं बलकि 15 गंटे हो गया है क्योंकि सुबह 8 गंटे class और उसके बाद यह साथ तो आप कह सकते हैं 15 hours continue marathon पढ़ा पाएं चले good night class good night wish you best of luck आपका बविश्य सुखद हो और इसी तरह से आगे पढ़ते रहें ज्यादा दिन नहीं पढ़ना है selection तक पेपर है आगे DRDO है तो याद रखें non-tech important होता है हमेशा आपको कहते हैं railway के vacancy कभी भी आ सकते हैं उसके लिए भी stage 1 आपको important है एक दिन में non-tech नहीं होगा technical और कल से जो आपको DRDO के लिए जो marathon शुरू हो रही है दिन में एक बज़े से वो भी आपने must learning पर regular basis पर कर सकते ह और बाकी जो आपका schedule properly चल रहा है उसे करें कल आपको mock test है उस पे भी आप बात करें उस mock test को enjoy करें क्योंकि जरूरी है कि हम कितना तयार कर पाएं खुद को उसको अपन recall कर पाएं चेक कर पाएं और चेक करने के लिए important है कि अपने एक test दें और mock test के बहाने से ही अपने इस आपका धन्यवाद निम्बस learning इस तरह से आपके लिए और भी ऐसी marathons इस week में लेके आने वाला है उन सब में इसी तरह से बने रही है सभी faculties के साथ बहुत मैनत करते हैं सब लोग आपके लिए चले wish you best of luck thank you so much best wishes आपको thank you